हाँ जी दोस्तों क्या हाल है क्या हाल है क्या हाल है I hope you are all doing really really well दोस्तों यह है आप लोगों के एक mega revision आपके पूरे के पूरे CA inter company law और other law का जो November 2023 attempt ले relevant है दोस्तों यह जो revision वीडियो आप देखने वाले यह दो parts में आपको मिलने वाला है part 1 जिसमें हम पूरा company law revise करेंगे और part जिसमें हम other law यानि कि आपका Indian Contract Act आपका Negotiable Instrument Act और General Clause Act revise करेंगे जो आपका part 2 होगा other law वह जादा detailed होगा और यह वाला जो revision वीडियो होगा company law का यह पूरा exam oriented होगा जो तोस्तों यह revision वीडियो जो आप देखने वाले हो क्या यह November 23 ले amended है जी हां यह 100% amended November 23 ले except for some minor changes in section number 135 आपका जो CSR बाला section है उसमें कुछ minor changes है जो आपके notes में already highlighted होंगे green में उसके अलावा यह पूरा amended revision 99.99% revision amended है दूसरा दोस्तों क्या यह वही revision videos है जो already YouTube में uploaded है दोस्तों यह अलग-अलग YouTube में videos upload हुए थे कुछ 6 मैने पहले कुछ 1 साल पहले कुछ 18 मैने पहले तो मैंने ज इंता करने की जरुवत नहींगे क्या यह वही है बस यह समझ लो अगर आप यह video देखेंगे तो भी चलेगा अगर आप YouTube में कोई अग रिविजिन वीडियो देखोगे independent chapter का तो भी चल जाएगा इसके benefits के हैं दोस्तों यह video के इसमें आपको 100% coverage मिलेगा हमारे Institute of Chartered Accounted of India का 100 100% module coverage मिलेगा आपको in the least time possible दूसरा ना तो इसमें कुछ extra कराये गया है ना तो इसमें कुछ कम कराये गया है पूरा उतना ही जितना आपके exam ले relevant है दोस्तों exam oriented revision है चौता आपके question bank का भी coverage जिसी revision से हो जाएगा क्या बात कर रहे हूं से नहीं जूट बोल रहा हूं question bank के जि इसका जो notes है वो भी आप लोगों के लिए freely available है all you have to do is नीचे description में telegram का link है वहां पी जाहिए और आपको मेरे notes मिल जाएंगे उसको printout मार लीजिया and you are all set to go for your intermediate exams अच्छा सर जाते जाते एक आखरी सवाल का जवाब दे दीजिया हम ये video देखे कि super 50 देखे दोस्तों super 50 जो but this is the video that you go to and this is the video that you rely upon ठीके super 50 में उतर ही important होगा but 100% coverage करना जरूरी है दोस्तों आगे शुरू करने के पहले आपसे एक request है ये video को like जरूर कर देना अब भी नहीं लिकुल भी अभी नहीं video देखिये जो chapter अपकी मर्जी वो chapter देखिये अगर तो chapter में कोई भी ऐसा point आएगा जहां पर आपको लगा अरे यार क्या पढ़ाया है भाई या अगर आपको लगा हां यार ये concept तो मैंने इस तरीके से समझा ही नहीं था जिसे मेरे को revision से समझा तो जब आपको ये moment realize होगा आपको समय पर रुख करके like जबूर कर देना because you know that your appreciation is my motivation and it will help me to reach out to a lot of number of students तो दो लाइक जबूर कर देना जब आपको समझ आ जाए और वीडियो एंजोई कीजे मिलता हूं मैं आपसे अगले वीडियो में until then take care this is your CA buddy signing off सर आज की class में हम पढ़ने वाले preliminary दोस्तों preliminary क्या chapter है सर यह बहुत important chapter है आपके exam में 5 number तक का भी यह chapter आता है बहुत आसान है सबसे नहीं chapter प्रिल्म में लिए तो companies act के introduction की बहत करता है कि companies act बनाने का objective क्या था मतलब what is the preamble of companies act the object was to consolidate and amend the law relating to companies हमको क्या करना था consolidate and amend the law relating to companies सर यह कब आया था companies act को president का ascent मिला था 29th August को और official gadget में publish हो गया था 30 तारीख को अहां पर मिला था 29th August को ascent मिला था और 30th August को publish हो गया था हमारे official gadget में उसके बाद सर आपके companies act में total 29 chapters होते हैं उसमें सर आपका 470 sections होता है total जिसमें से आपको CA inter के syllabus में सिर्फ 148 section तक पढ़ना है और साथ schedule होते हैं मेरेको उमीद है यह सारी बात है आपको नहीं नहीं लग रही है I hope these things are not new for you बुले अरे हा इतने सारे sections होते हैं अच्छा हमको 148 पर पढ़ना है वो भाई revision है ठीक है में की बात सेना सर company का होती है सर आप पूछो कि you may ask what is a company an incorporated association अच्छा सुनो कुछ ऐसा हो सकता है कि कुछ बच्चे है जिनके पास मेरा edition 1 है जो पहला edition था यह edition 2 आ गया है ठीक है tension लेने का नहीं ठीक है अरी बात सुनो सर company क्या होता है company is an incorporated association which is an artificial person सर क्या natural person है नहीं artificial person है having a separate legal entity with a perpetual succession in common seal एक separate legal entity होता है perpetual succession होता है यह definition हो गया सर company का मेरे को पता है अब तुमको कम से कम डेर साल हो गया यह definition याद करते हुए अब सर वो चीजों पर आजाओ जो आपको याद नहीं है सबसे पहला सर section 1 से शुरू करेंगे what does the short section 1 क्या बात करते है सर चार चीजों के बारे में short title क्या है extent क्या है commencement क्या है application क्या है तुम लोग सर मेरे साथ साथ सारी चीज़े याद कर लोगे ताकि घर जा करके आपका मेहनत काव हो जाए मेरे साथ साथ क्या करोगे याद कर लोगे short title, commencement, extent or application short title क्या होगा सर companies act 2013 short title क्या होगा नॉर्मल लाम extent extends to the whole of India including Jammu Kashmir के excluding Jammu Kashmir सर आपका exclude कुछ नहीं होता आप तो सारा include होता है thanks to Amitra तो आपका extend होगा to the whole of India sir, किसको कब से comments होगा from the date as may be notified in the official gadget जब आप official gadget में notify करोगे तब से applicable होगा sir, applicability किसको किसको है आप मेरको बताओ किसको किसको applicable है सबसे पहले इन्होंने कहा हर company को जो इस act के अंडर इंक्परेट हुआ है यह previous company law में इंक्परेट हुआ है company is incorporated under this act और under any other previous law दूसरा sir, insurance company, banking company और electricity company यह तीन special तड़ा के company है insurance company, banking company, electricity company यह तीन companies है जिन लोगों को यह provision applicable होगा पर सुनो इन तीनों के ना special इन तीनों के ले special act भी बन रखे insurance के ले बन रखे insurance act बन रखे banking के ले बन रखे banking regulation act और electricity के ले बन रखे electricity act तो sir, अगर कभी ऐसा हुआ कि Gesetz अगर यह special act और companies act में contradiction होता है तो जीतेगा कॉन specialty act मतलब liquidity act जीतेगा insurance act जीतेगा या आपका banking act जीतेगा या आपका companies act नहीं जीतेगा अगर दोनों के बीच में conflict आया आप यू समझे लो से यह बीवी हो गए और यह affair हो गया, अगर कल को लडाई हो जाती आपस में भिढ़ जाते हो, तुम ultimately क्या choose करोगे, तुम तो नलायक हो तुम मत बोलो, नॉर्मल इंसान क्या choose करेगा, वो sir wife को choose करेगा तो मैंने क्या कहा, applicability it applies to companies which are incorporated under this act और under any other previous law, दूसरा it is applicable to insurance company banking company, electricity company पर, आगे क्या लिखा है sir except where provisions are inconsistent with that of the act, अगर inconsistent है, तो act में जो लिखा है, वो माल लेना, और last sir, कोई भी company कोई भी company, अगर किसी special act के अंडर form हुई है, तो sir, वो special act के अंडर form हुई है, उसको भी applicable हो जाएगा, जैसे कि आपका LIC हो गया जैसे कि आपका Reserve Bank of India हो गया यह सारे एक special act के अंडर form हुए, तो इनको भी apply हो जाएगा, और last में क्या लिखा है sir such body corporate, incorporated by any act such body corporate क्या लिखा है such body corporate, incorporated by any act for the timing enforced, as may be notified by CG, मतब CG ने अगर को body corporate को notify कर दिया ना, उसको भी provision applicable हो जाएगा, कूल मिला के sir 6 लोग है जिनको यह provision applicable होगा सबसे पहला companies, जो companies इस act के अंडर बने हैं, और जो previous act के अंडर बने, previous act कौन सा था sir companies act 1956 था उसके बाद sir, 6 special company थे insurance, banking, electricity और special act वाली company, और last में बोडी corporate body corporate को भी यह provision क्या हो जाएगा applicable हो जाएगा, कौन से body corporate को वो body corporate को, जिसका नाम CG ने prescribe किया है, जैसे की sir, आपका हो गया, FCI full profession of India, NOCI national highway authority of India, sir क्या नाम से company लग रहे, नाम से company लग रहे, अरे बाबा, company होते तो उनके नाम के आगे, limited, private, limited word, तो generally तो आता ना, generally तो आता ना पर नहीं है sir, यह लोग special body corporates है, जिन लोगों को companies act burn करके apply करवाया गया है अरे बोलो समझे क्या, हाँ sir अब से उसके बाद section 2 क्या है definition, उपर वाला इतना important फिर भी नहीं था sir, definitions है जो definitions में आपको पढ़ाऊंगा, वो आप एकदम याद करकी जाओगे sir, sir, सबसे पहला definition हम लोग क्या पढ़ने वाले, सबसे पहला definition हम पढ़ने वाले, associate company की, what is an associate company जा होता है sir, associate company associate company मतलब in relation to other company, in relation to other company, associate company means a company, in which the other company has significant influence क्या कहा मैंने, तो company की अगर बात करे, to in relation to other company, associate company means a company, in which the other company has significant influence, sir, significant influence होना रूरी है, what is not a subsidiary, sir, significant influence मतलब, kya, significant influence मतलब, more than equal to 20% of voting power, more than equal to 20% of voting power होना रूरी है पर, sir, more than 20% तो 60% भी आता है ना, पर कर 60% हो गया तो, तो तो subsidiary बन जाती है ना, तो कौन सी associate, तो law ने बोला, अगर आपके पास significant influence है, पर वो आपकी subsidiary नहीं है, तो वो क्या बनेगी, आपकी associate company बनेगी, and it includes a joint venture company, sir, joint venture company क्या होती, joint venture मतलब जहां दो अलग-अलग companies मिल करके एक joint venture बनाते हैं, जहां वो सारे assets को share करते हैं, सारे liabilities को share करते हैं, उसको कहते है joint venture company, तो joint venture company भी include हो जाता है, associate company के definition में, तो sir, अगर आप से कोई पूछे, associate company क्या होता है, आपके मन में दो word याद आने चाहिए, एक तो significant influence होना ज़रूरी है, but is not a subsidiary, and it includes a joint venture, significant influence, but not a subsidiary, sir significant influence, sir, जैसे joint venture का एक example देतो, जैसे Maruti Suju की, Maruti Suju की joint venture है क्या, समझने के लिए अच्छा concept है, Maruti Suju की joint venture है, अब sir, इसका explanation दो, इसकी बाते बताओ, point, significant influence मतलब क्या sir, significant influence मतलब, at least 20% of voting power, बताओ कितना, at least 20%, दोस्तों, यहाँ पे लोग खराब करके आते है, at least 20%, maximum 20%, minimum 20%, तु लेकिन मतलब तो समझो, कम से कम 20% होना चाहिए, voting power का, sir, paid of share capital लिखाए क्या, नहीं, voting power लिखाए, अब sir, paid of share capital की 20% of what, total voting power अगर आपके बास है, या फिर अगर आप control और participation in business decision under an agreement, अगर आपके बास stakeholding नहीं है, पर आप business decision में participate करते है, क्यों participate करते हो sir, क्यों कोई agreement होग तो law यह कहता है कि उसको significant influence माना जाएगा, यह हो गया sir, आपका significant influence वाला provision, significant influence मतलब at least 20%, joint venture मतलब क्या होता है sir, joint venture मतलब, joint arrangement whereby the parties have joint control of the assets of the arrangement, having right to net asset of the arrangement, मतलब क्या sir, आपके बास joint control है, तो उसको joint venture माना जाएगा, sir, associate company मतलब significant influence but not a subsidiary and it includes a joint venture, ठीक है, अब sir, एक general line जो आपक जगे लिखे में मिलेगा, कि भाईया, अगर आप fiduciary capacity में कुछ hold करते हो, अगर आप क्या hold करते हो, shares which are held in fiduciary capacity, भरोसे के capacity पे hold करते हो, तो उसको नहीं count करेंगे, किस चीज़ के definition में, जब आप associate गिंती कर रहे हो, या जब आप subsidiary गिंती कर रहे हो, तब ये fiduciary capacity वाले shares hold count नहीं होंगे, यह हमने बहुत detail में समझा था सर, पर अभी revision है, मेरी बात सुलो, fiduciary capacity मतलब किसी और के benefit कले, या किसी आपकी भरोसे पे अगर hold कर रहे है, तो वो share किसी और का है, उसको मैं मेरा count नहीं करूंगा, तो जब associate या subsidiary count कर रहे हो, तब ये वाले shares count नहीं होंगे sir, fiduciary capacity मतलब क्या, जो legal या ethical relationship of trust है, fiduciary capacity मतलब क्या, legal और ethical relationship of trust, sir, आपको समझा जाए, बहुत easy है, section 2 clause 6, section 2 clause 6 क्या कहता है, significant influence होना चाहिए, बट subsidiary नहीं होना चाहिए, और उसमें joint venture आ जाता है, significant influence मतलब, या तो 20% of voting power, या फिर right to participate in business decisions, समझे, sir, ये हो गया आपका associate company का definition, अब sir, उसके बाद जरा आजाओ, 2 clause 11 में, sir, 2 clause 11 किस बारे में बात करता है, 2 clause 11 बात करता है, BC के बारे में, body corporate, sir, body corporate मतलब क्या होता है, law ने बोला, body corporate includes, sir, means नहीं लिखा है, क्या word लिखा है, includes a company incorporated outside India, आपने India के बाहर कोई company incorporate की है, but it does not include two things, पहला, cooperative society और दूसरा, such body corporate as में भी notified by CG, तुम sir, red में जो highlight कर रखें, keywords उसका एक बार importance देखो, चार keyword highlighted जो है, उसको याद करके आपको पूरा sentence समझ में आ जाता है, body corporate में क्या आता है, sir, देखो, company मतलब क्या होता है, 2 clause 20 में company का definition लिखा हुए, company मतलब क्या होता है, company means any company incorporated under this act, और under any other previous company law, या तो इस act में बनी है, यह previous company law में बना है, वो क्या बना है, company, तो companies अब body corporate क्या होता है, body corporate मतलब, India में जो बनी भी company है, वो तो body corporate है, लेकिन जो India के बाहर बनी भी company है, company incorporated outside उसको हम क्या कहते है, बॉडी कॉर्पेट कहते है, जैसे कि सर आप कहलो टेसला, जैसे कि आप कहलो फेस्बुक, जैसे कि आप कहलो इंस्टाग्राम, जैसे कि आप कहलो और बहुत सारी चीजे, यह आपके कंपनी is incorporated outside इंडिया है, इसमें सर, cooperative society include नहीं होता, और body corporate in corporate and notified by CG include नहीं होता है, सर आप लोगों को याद होते जायना, तो मेरे साथ आगे बढ़ते जाना, मेरे को बताते जाना, आगे सर, आगे सर, आगे सर, हम आगे चलते जाएंगे, अभी तो हमने बस शुडू किया है, सर उसके बाद books and paper की बात क documents, minister, register, minutes, register, सारी चीज़ा आजाती है, बने आप उसको paper form में maintain करो, या electronic form में maintain करो, सर देखो, एक होता है books of accounts, एक होता है books and paper, books of accounts एक छोटा तर्म है, books and paper बड़ा तर्म है, books and paper में books of accounts भी आते है, इसके अलावा और क्या आता है, उसके अलावा deeds आते है, voucher आते है, V से क्या है, आपका vouchers, और D से क्या है, documents, मतलब सारे words, जो भी ध्याना हैंगे, आपको लिख क्या आजाना है, पर वैसे, as such, books and paper का definition important नहीं होता, पर अपना ही institute का बरोसा, है, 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 यूट्यूब पर वीडियो, ऐसी बाते क्या कर रहो, सारा बरोसा है, सार अपने को, उस समेटा हुआ, पूरी चीज क्या होती है, financial statement, उसी का backend वाला version, उसी backend वाला work, वो सारा क्या होता है, books of accounts, books of accounts में क्या आते है, वैसे financial statement में क्या आते है, balance sheet, P&L, cash flow statement, उसी का सस्ता version देखो, books of accounts में क्या आते है, books of accounts includes records maintained in respect of, इसको क्या करते है, records maintained in respect of, all sums of money received and expended, जो भी पैस आया और खर्चुआ, all sales and purchases, all assets and liabilities, तुमको ये तीनो समझ आया, cash flow statement, P&L और balance sheet, ढंक से ने लिका इनोंने, cash flow क्या निका, sums, money received and expended, P&L का क्या निका, all sales and purchases, और assets and liabilities, और सर्पोस्ट, item of cost under section 148, अगर cost का वे आइटम है under section 148, तो उसको भी books of accounts के definition में लिया गया है, तो सर् चार चीज़े आती है, cash flow statement, P&L, balance sheet, और cost accounts, सर् आपको बता है, एक section 148 है, एक दिन आएगा जब हम 148 भी पढ़ेंगा और खूश हो जाएगे कि हाई ला, सथम हो गया है, पूरा companies act, पर सर्, section 148 के है, cost audit है, cost accounts है, वो बोलता है कि कुछ companies को cost record maintain करने पढ़ते है, तो वो record को भी books of accounts का part माना जाएगा, अगर उसको section 148 applicable है तो, ठीक है, तो सर्, चार चीज़े हो गए, sums received and expended, sales and purchase, assets and liabilities, और items of cost, उसके बाद सर्, आगे बढ़ते है, company का मतलब आपने पढ़ लिया, company means a company incorporated under this act, और under any previous law, सर्, यहाँ पर जो बीच में है, section शुडवार है, उसका क्या म में यहाँ पर, control तो में पढ़ाऊंगा, लेकिन debenture जैसे, तो debenture में नहीं पढ़ाऊंगा, क्यों कि हम जब section 71 पढ़ेंगे, जब हम debenture का provision पढ़ेंगे, वहाँ पर debenture का definition पढ़ेंगे, यहाँ पर पढ़ेंगे, जादा थोड़ी समझाना है, तो sir, control मतलब क्या होता है the right to appoint majority of the directors, the right to appoint majority of the directors, अगर एक company में 10 directors है, उसमें से 6 directors तो तुम ही appoint कर दे रहो, दूसरा, control the management or policy decision exercisable by a person, acting individually or in concert, मतलब क्या आप company का management, यह policy decision exercise कर रहो, including by virtue of their shareholding or management rights, मतलब सब रेको दो ही बाते हैं, सबसे पहला, यहाँ तो majority directors को appoint कर रहो, यह दूसरा, तों company के management decision ले रह हो, तुमको management decision लेने का हग पॉन दे रहे, या तो तुम shareholding बढ़ा रखते हो, इसलिए है, या फिर तुम्हारे पास कोई और management rights है, या फिर कोई भी agreement के दुबसे, तुमको यह right मिल रहे है ना दोस्तो, तो तुम यह right exercise करो, तुम्हारे पास control है, ऐसा माना जाएगा, क्या बाते हो रही है, शाला का बेटा, अपने को फिर exam oriented batch करना पड़ेगा, ठीक है, सर, control मतलब क्या होता है, control मतलब क्या होता है, अच्छा आपने को बता, अच्छा जाने दो, अभी छोड़ दो, control मतलब क्या होता है, it includes my virtue of shareholding or management rights, or shareholder agreements, or voting agreements, or in any other manner, तो सर, control में यह सारी लेकिन सर, management or policy decision कैसे आप control करोगे, आप कैसे control करोगे, बताना सरा, या तो आपके पास shareholding rights है, या management rights है, या किसी प्यों power के वज़े सा, आप control कर रहे हो, दोस्तों ये definition एक बार याद करो, control के definition में दो चीज़े आती है, कौन कौन सी चीज़े, पहला, the right to appoint majority of directors, अगर आप majority of directors को appoint करने का right रखते हो, दूसरा, to control the management or policy decision, management or policy decision किसका सर, company का, ये policy decision को control करने का power कहा से आ रहे है तुमारे पस, by shareholding or management rights, by shareholding or management rights, और shareholder agreement, ये तीन word याद कर लो, इसके वज़े से अगर आपके पास ये rights आ रहे है, तो आपको control कर रहे हो, ऐसा माना जाएगा, क्या समझ आई क्या, ठीक है सर, सर, उसके बाद हमने एक बार expert का definition देख लेना है, जो definition आपको याद करना है, वो मैं बताऊंगा, पर सर, expert का definition, एक basic definition देख लो, अभी तक तो एक ही main definition, अभी तक तो main definition, एक ही हमने पढ़ा है, associate company, वही अपने लिखना होता है, सर, वही अपने को याद करना है, तो बार की definition सुनो सर, जैसे की expert हो गया, expert में कौन-कौन आता है, दोस्तों देखो, expert में CA आता है, CS आता है, cost accountant आता है, उसके अलावा expert में engineer आ जाता है, उसके अलावा expert में registered valuer आ जाता है, उसके अलावा plumber आ जाता है, उसके अलावा software engineer, नहीं सर, आपका engineer आ लब क्या? Registered Valuer, CA, CS, Cost Accountant, और any other person who has the power to issue a certificate in pursuance of law for the timing and force. Law, अगर आपको power देता है कि आप certificate issue कर सकते हो, जैसे अगर advocate को power दे दिया, तो उसको भी क्या माना जाएगा? expert माना जाएगा. Sir, अब engineer तो कई बार certificate देता है, engineer तो कई पार certificate देता है, जैसे कि मानलो ये घर है, ये घर का मैंने किसी engineer को बुला है, मैंने बोला पूरा मेरे को area वेरिया सब measure करके दे, CA तो area measure करके नहीं देगा, engineer measure करके देगा तो इसलिए उसने चुछ certificate दिया, और उसने बोला इतना length है, इतना है, तो वह चीज को हम क्या मानलेंगे, valid report मानलेंगे, क्योंकि वह एक expert ने दिया है, क्यों, क्योंकि वह certificate issue कर सकता है law के pursuence में, समझे क्या बिटा, अरे बोलो, समझे क्या, मालिक समझे क्या, वो क्या था सर, expert का definition कहां पे लिका था, 2 clause 38 में, बहुत जादा important नहीं है, clause, पर एक बार कले, जो मैं clause अभी बताऊंगा, वो याद कर लेना, दोस्तों, अभी important clause शुरू होंगे, सर सबसे पहला financial statement, इसका definition important है, मेरे साथ साथ याद करो, सर financial statement क्या होता है, सर financial statement में 5 चीज़ा आती है, मेरे साथ याद करो, तहला, balance sheet, P&L, cash flow statement, balance sheet, P&L, cash flow statement, यह तीनों आपको पता है, चौता, explanatory note, चौता क्या आता है, या statement, उपर जो तीन statement बनाया है, अच्छा, सॉरी, statement of changes in equity, क्या बोला मैंने चौता वला, statement of changes in equity, पांच्वा बोला क्या होगा है, explanatory note to the above 4 statement, यह जो उपर 5 statement है, इसका explanatory note भी कहाँ पर आ जाएगा, financial statement में, तो 5 चीज़ा financial statement होती है, balance sheet, P&L, cash flow statement, statement of changes in equity, SOCE, उसके बाद सर, पांच्वा क्या आ जाता है, explanatory note, जो यह पांचों से attach होता है, यह पांचों को मिला के क्या बोलते है, financial statement, पर सर, P&L जो होता है, profit and loss, यह हर company में नहीं बनता है, कुछ-कुछ company not for profit organization होती है, not for profit organization होती है, सर कुछ-कुछ company, वे companies जो not for profit organization होते हैं, उसमें profit and loss के जगा क्या बोलते है, income and expenditure, income and expenditure account उसको बोलते है, अब सर एक बात बताऊं कि यह जो cash flow बनाने का concept है, cash flow, चार ऐसे companies है, जिनको cash flow बनाना optional है, क्या बोला मैंने, चार ऐसे companies है, जिनको cash flow बनाना optional है, सब से पहला, one person company, दूसरा, small company, तीसरा, torment company, चौता, company, a start-up, and private company which is a start-up, यह चार company को cash flow बनाना क्या है, optional है, तो सर मैंने कहा, सुनो मेरी बात, financial statement में 5 चीज़ा आती है, balance sheet, PNL, PNL का दूसरा नम क्या है, income and expense account, फिर उसके बाद cash flow statement, उसके बाद soki, statement of changes in equity, यह बोलो अपने मुँसे, अपने जुबा केसरी, वही बैठके आवाज दो, चाइट बाद से कुछ नहीं, वही बैठके आवाज से बोलो, statement of changes in equity, और पांच बाद क्या है, आपका explanatory smoke, जो यह उपर के चारो statements है, उनका, सर्थ cash flow statement जो है न, वो चार companies को applicable नहीं होगा, पहला, one person company दूसरा, small company तीसरा, government company चौथा, private company which is registered as a startup, यह लोगों को cash flow include करना है तो करो, नहीं करना है तो मत करो, हम आपको option दे रहें by the use of word में, सर यह होगया आपका financial statement, और सर अगला important definition है आपका financial year, सर financial year क्या होता है, मेरे को simple आप बताओ, सर अगर मेरी company incorporate हुई है 1st April, अगर मेरी company incorporate हुई है 1st April, ध्यान से सुनना, 1st April 2024 को अगर मेरी company incorporate हुई है, तो मेरा financial year क्या bend होगा, सर मेरा financial year end होगा 31st March 2025 को, तो सर वही अगर मेरी company incorporate होती है, 31st December 2024 को, तो मेरा financial year क्या bend होता, मेरा financial year end होता, सब तभी सेम सर 31st मार्स 2025 को इसके एक दिन बाद अगर incorporate होती, मालनो मेरी कंपनी incorporate होती 1st Jan 2025 को, तो मेरा financial year कब end होता, मेरा financial year end होता 31st मार्स 2026 को सर, 2026 को हमेशा याद रखना, financial year शुरू होता है इस साल, तो खतम होता है अगले साल सर, अगर आपकी कंपनी 1st Jan 2025 के बाद 1st Jan के बाद incorporate होई है तो अगले साल के 31st मार्स को financial year को खतम होगा, financial year usually क्या होता है, financial year is a year that starts on 1st of April of a particular year and ends on 31st मार्स of the next year but, if it starts on 1st of January of that particular year, then it will end on the next year का 31st मार्स, sir financial year का definition बहुत simple है, देखो क्या लिका है financial year in relation to a company or body corporate, body corporate के भी यह financial year होता है, it means a period ending on 31st of March, every year हाँ साल जो 31st मार्स को खतम होता है and where it has been incorporated on or after 1st day of January, then on the 31st day of March of the following year, मतलब सर सुनो, following year मतलब क्या, अगर आपका company जो है, वो 31st, 1st Jan के बाद incorporate हुआ है, तो अगले साल के 31st मार्स को खतम होगा, समझे क्या, अरे मालिक, बोलो समझे क्या, हाँ सर, सर इसको याद करने का एक दूसरा concept यह रख लो, कि आपका financial year में minimum आपको 3 months लगेगा और maximum आपको 15 months मिलेगा, financial year कभी भी 3 मेना से कम नहीं हो सकता और कभी भी 15 मेने से जादा नहीं हो सकता 3 मेने से कम नहीं हो सकता, 15 मेने से जादा नहीं हो सकता, और last line यह सुन लो financial year कभी भी same year में खतम नहीं होता मतलब अगर मेरा incorporation 2023 में हो आए ना, तो मेरा first financial year 2024 में ही आएगा, बस बात खतम, पर सर अब उससे जादा important बारत है, जिस पे question आता है मेरी बात चुनो, law क्या कहता है, अगर तुम एक ऐसी company हो, तुम अगर एक ऐसी company हो, जो company incorporated outside India के इंडा के बाहर वाली किसी company के या तो तुम holding लगते हो, या subsidiary लगते हो, या associate लगते हो क्या रिष्टा कहलाता है sir, या तो आप इसके holding हो, या फिर ये आपका holding है या फिर आपका कोई associate है, जो भी तुमारे बीच में रिष्टा है, अगर तुम किसी बाहर वाले company से, company incorporated outside India से, holding subsidiary associate का relation रखते हो, तो तुम central government को application दे कर के बोल सकते हो, hey cg, please allow me a different financial year, sir ऐसा हो सकता है, मेरा financial year 1st April से 31st March है, लेकिर उसका financial year 1st January से 31st December है अग, sir, हम दोरों को क्या करना है, consolidate वो वाला नहीं, consolidate मतला, books का जो होता है, नलाएको हमको क्या करना है, consolidate तो consolidate करने के लिए, sir, consolidate करने के लिए, ऐसा हो सकता है, आना जनाना साल है, तो हमको दिक्कत होगी, तो हमने क्या बोला, central government को बोल करके, हम financial year अपना, दूसरा अप्रूव करवा सकते हैं, हमारा financial year क्या हो सकता है, 1st January से लेकर के, 31st December तक का भी हो सकता है, और ऐसा भी हो सकता है, कि हमारा financial year पूरे-पूरे साल का नहीं, साल से कम period का हो, मतलब 9 मैने का year हो प्रस मैने का year हो गया, जैसा जिसको ठीक लगे, जैसा central government अप्रूव करे, पर याद रखना, central government के पास अप्रूव करने का power है, पर central government अप्रूव करने के लिए obligated नहीं है, मतलब जरूरी नहीं है कि central government अप्रूव करेगा ही करेगा, अगर उसको जमेगा, तो वो अप्रूव कर देगा, सर समझे क्या, अरे बोलो समझे क्या, हाँ सर, तो ये वाला paragraph पढ़ो एक बन, financial year, provided that where a company or BC which is holding, subsidiary or associate of a company incorporated outside India and is required to follow a different financial year for consolidation of its accounts outside India, CG में, on an application made by that company, in such form and manner as may be prescribed, allow any period as its financial year, सर इतना सादा तुमको tension नहीं लेना है, अगर तुमको बहुत भारी language रगा ना, एक बार देखो मैं कीवर्स कैसे highlight कर रहा हो, वो पढ़के देखना समझा है क्या, provided that where a company is a holding or subsidiary or associate of a company incorporated outside India and is required to follow a different financial year for consolidation and is required to follow a different financial year for consolidation, कहां गया रही, हाँ, for consolidation then CG में, on application whether or not such period is a year, sir अब एक बार जो मैंने highlight किया वो पढ़के देखो सिर्फ जो मैंने yellow मैं highlight किया सिर्फ उत्ता पढ़के देखो अरे मालिक समझे क्या, तो sir, CG क्या कर सकता है, allow कर सकता है, अगर उसकी इच्छा होगी तो, उसके पाद, sir, free reserve का definition पढ़ेंगे, बहुत है, important है, sir, free reserve का definition हमको सबसे जादा काम कहा आता है, dividend वाले chapter में, free reserve क्या होता है, sir, free reserve मतलब हर वो पैसा, जो आपके balance sheet में है, भी distributed as dividend, ता लिकाई, sir, free reserve means, such reserves as per latest audited balance sheet, which are available for distribution as dividend, हर वो पैसा जो आप dividend के तरह बाढ़ सकते हो, जैसे कि, sir, एक example दो, capital redemption reserve, यह reserve free reserve है, नहीं, sir, यह कहां से free reserve है, free reserve तो होगा, dimension redemption reserve, ना, है, यह कौन से reserve की बात करें, अरे बाबा, यह सब capital redemption reserve, dividend redemption reserve, capital redemption reserve, यह सारे जो reserves है, यह सब fixed reserves है, यह free reserve नहीं है, इनका कोई specific purpose है, तो, sir, free reserve क्या होता है, वो reserve जैसे कि general reserve हो गया, वो है reserve जो dividend distribution के लिए available है, पर, sir, दो तरह के चीज़े कभी भी reserve में नहीं आती, सबसे पहला, following shall never be treated as reserve पहला, any amount representing unrealized gain और notional gain, sir, जो चीज तुमारी हुई ही नहीं है, उसको तुम reserve कैसे बोल सकते हो, unrealized gain या notional gain क्या होता है, आज, sir, मैंने मानलो iPhone करीदा, मानलो, मानलो, बेटा, मानलो, हज मैंने अगर iPhone करीदा, और मेरा iPhone खरीदने के बाद, आज iPhone की price double होगे, मैंने खरीदा मानलो 20,000 रुपे में, और iPhone की price होगी 40,000 रुपे, sir, आपको कौन देखी गए 20,000 में, वो सब बात में बात करेंगे, पुलना तू ऐसा बोलेगा कि भाई 20,000 रुपया का इफोन 40,000 रुपया हो गया चले काम करते पार्टी करके आते अरे तो मेरा भिखना भी तो चाहिए न 40,000 में तो law ने बोला national gain या unrealized gain से जो reserve बनाया वो free reserve नहीं होता है उसके बाद सर अगर आपने किसी asset का carrying amount change करने के लिए carrying amount मतलब क्या sir carrying amount means the amount at which an asset is shown in the books of accounts जो आप अपना balance sheet और P&L बनाते हो तो जो asset को जो price पर दिखाते हो उसको हम carrying amount कहते है अगर carrying amount को change करने के वैजे से आपने कोई amount reserve के तरह दिखाया न तो उसको आप free reserve में मत डालना बिटा free reserve मतलब सर वो पैसा जो available for distribution as dividend है अगर dividend देने के लिए available तो ही उसको free reserve बोलोगे sir समझे क्या sir बहुत important definition था समझे क्या हाँ sir एक बार बोलो यह चार वर बोलो अपने मूह से free reserve मतलब क्या available for distribution as dividend बात खतब समझे चलो sir आगे बढ़ते sir government company क्या होता है बहुत important है और बहुत आसान भी है government company मतलब अब तुमको pro level के हो चुके हो government company means a company in which either central government और state government और central government and state government together have not less than 51% of the share holding यहाँ पे exactly क्या लिखाए से देखो not less than 51% of the paid up share capital अगर central government और state government और partly cg या partly sg मिला करके at least 51% of the paid up share capital होड़ करते है तो वो government company बन जाती है and it includes a company which is a subsidiary of a government company अगर आप किसी government company के subsidiary हो तो आपको भी government company माना जाएगा तो sir government company बनने के दो तरीके या तो आप में cg या तो आप में sg या फिर दोनों मिला करके 51% of paid up share capital है उससे जाधा hold करते है या फिर दूसरा तरीका है आप किसी government company के subsidiary हो तो दोनों case म sir 2 plus 40 क्या था आपका financial statement 2 plus 41 क्या था financial year 2 plus financial reserve का free reserve का definition देखो sir 2 plus 43 उसके बाद 2 plus 45 में government company का definition है समझे 40 41 43 45 ठीके sir consulting company का definition विल्कुल भी important नहीं है sir इसको छोड़ दो अब आजाओ sir key manageral person के definition में ये थोड़ा से important है sir key manageral person मतलब क्या sir key manageral person मतलब ज्यान से सुनना key manageral person means a person who is key to the management of the company वावा sir यही definition सुनने तो आये है क्या बोले sir key manageral person means a person who is key to the management of the company sir key manageral person कौन होता है sir actual में sir key manageral person means MD, manager और CEO, company secretary, CFO, whole time director और such other officer not more than one level below the director who is in whole time employment designated as key MP and such other officer as may be prescribed sir आइसन कैशन याद होगा तुम आइसन याद करो ना पहले लिख लो CEO, फिर लिख लो CS, फिर लिख लो CFO यह तीन वर्ट तो साथ में लिख सकते हो और sir CEO बोल लो, या managing director बोल लो, या manager बोल लो एक ही बात है या आगे चलके तुम CA final में समझोगे पर sir तुम CEO बोल लो, manager बोल लो, managing director बोल लो एक ही बात है तो sir यह हो गया आपकी एक बात, दूसरी बात हो गया CS और CFO, उसके बात लिटा whole time director भी तो महनत कर रहे है whole time director भी तो महनत कर रहे है, तो sir whole time director आ गया, उसके अलावा sir जो आपका board of director होता है board of director के एक level नीचे जो लोग है, जिसको आपने KMP का नाम दिया, वो लोग भी key manageral person हो गया और इसके अलावा कोई भी और officer prescribed दे, तो उसको KMP बोलेंगे, तो sir कौन-कौन आ गया, आप देखो CEO या managing director या manager, CS, CFO, full time director और board of director के नीचे जो लोग है board of director के नीचे जो लोग है, उन लोगों को क्या बोला जाएगा, key manageral person बोला जाएगा शर्त ये है board of director के एक level नीचे, मैं रिपोर्ट करता था एक जिने को, वो रिपोर्ट करता था CEO को, वो रिपोर्ट करता था board of director को मैं भी key manageral person हो गया, क्या, निकाल जींगे न, मैंने को company से कोई बात भी नहीं करेगा, आके की भाई बुरा लगा तुझा रहे तो इसलिए मैं नहीं हुआ, तो कॉन board of director के एक level नीचे जो लोग है, वो लोगों को भी key manageral person माना जाएगा sir manager में HR भी आएंगे, sir manager में HR manager नहीं आएगा, sir यहाँ पर जो manager है न, यह वो finance manager, यूँ ही कोई manager नहीं है, यह manager उतना ही बड़ा है जितना CEO है, मैंने क्या बुला, यह manager उतना ही बड़ा है जितना CEO है, यह हमारा CA inter का concept नहीं है sir, final का concept है, पर manager मतलब वो नहीं HR manager हो गया है, एक बड़ा नेवल होता है sir manager का, जिसको हम manager मानते है, sir नाम में manager लगाया थे लिसे manager नहीं होते है विटा, ठीक है, अब sir अगला most important definition रिकनाई, stock exchange का, listed company का, दोस्तों, listed company का definition आपके November 2022 attempt में, 6 number, 5 number का आया था, if I am not wrong, 5 number का आया था, listed company का definition, sir, listed company का definition, पूरा का पूरा definition आ गय याद रहे, sir, listed company काहा पर defined है, section 2 plus 52, sir, एक बात बताओ, हम ना पढ़ा ही करते वकित यह सोच रहे थे, कि पिछले बार paper में आया था, तो इस बार आने के chances कम है, ठीक कर रहे ना, sir, हम, हाँ, बिल्कुल ठीक कर रहो, पर जब November 2023 में पढ़ना पढ़ेगा ना, तब ऐसा मत कर क्या, sir, ऐसी बाते क्यों कर रहो, अरे बेटा, ऐसा नहीं होता है, तुम्हारे सारे गेमना institute को पता है, उसका किसी दिन मन संकेगा न, उन्हेंगा difficult paper बनाना है, सब छोड, November 22 का paper, May 23 में डाल दे, उसको पता है, आदी जनता, smart work के नाम पे, यह सारी चीज़े करके जाती है, उसको पता है, पूरा target audience attack हो जाएगा, जिसको जिस पर target करना था न, चुन-चुन के attack हो जाएगा, ऐसी चीज़े मत करना, please questions कई बार उटके repeat भी होते है, sir, अगर आपको concept में धम लग रहा है, उसको पढ़ के जाओ, छोड के जाने का नहीं है, sir, listed company क्या होता है, listed company मतलब म of its security, listed on a recognized stock exchange is called as a listed company, लेकिन, sir, central government न, कुछ company को listed company के definition से हटा सकता है, cg जो है, it में prescribed companies which will not be considered as listed companies, sir, उसमें इसने तीन category के companies decide किये, पहला, public company, पहला, कौन से public company, sir, वो public company, जिनका equity shares, जो है, वो listed नहीं है, तो क्या listed है, sir, या तो इनका, या तो इनका non-convertible debt security listed है, या फिर, sir, इनका redeemable preference share listed है, क्या listed है, redeemable preference share listed है, और non-convertible debt securities या redeemable preference share listed है, और ये दोनों न, private placement basis पे issue हुआ था, कौन से basis पे, private placement basis पे issue हुआ था, as per SEBI regulation, तो लो ने बोला, बेटा, लो ने बोला, तुम न, listed company के definition में नहीं आओगे, कौन सी company, sir, कोई ऐसी public company, जिसका equity listed नहीं है, debt listed है, क्या ऐसा होता है, companies का, कि equity listed नहीं है, debt listed है, अरे धेरो सारे companies है, धेरो सारे companies है, जिसका equity list नहीं है, लेकिन debt listed है, या preferential listed है, वो किस basis पे issue हुआ था, जर private placement basis पे issue हुआ था, और SEBI regulation के हिसाब से issue हुआ था, तो लो ने बोला, जाने दो, उसको listed company मत बोल, उसके बा रखा है, same, जो उसने private placement basis पे issue किया था, same, जो SEBI regulation के हिसाब से issue हुआ था, तो लो ने बोला, ये private company को भी जाने दे listed मत बोल, क्योंकि या debt तो list कर रखा है, equity थोड़ी नहीं list कर रखा है, private company तो equity वहीं से भी नहीं list कर सकता, क्या कह रहे हो सार, अरे बाबा, private company का definition पढ़े प्राइवेट कंपनी में maximum 200 member हो सकते, तो वह तो equity वैसे भी नहीं list कर सकता, समझा क्या नंदन चंदन, नंदन चंदन समझा क्या, सर, public company हो गया, private company हो गया, अब उसके बाद कौन सी company बची सर, उसके बाद बची public company, जिसका equity share listed है, और recognize stock exchange इंडिया के नहीं सर, बाहर के foreign jurisdiction मे listed है, तो लॉने बोला बेटा, बाहर listed है न, तो उसको listed company मत बोल, foreign jurisdiction में अगर listed है, पर इंडिया में listed नहीं है, तो उसको तु क्या मत बोल, उसको public company, उसको listed company मत बोल, तो sir, मैंने क्या कहा, listed company के definition में क्या क्या आता है, listed company में, कोई भी securities अगर आपने list करवा रख रख है, तो Lister company के definition में तीन तरह की companies नहीं आते Public company, private company और public company Public company कौन से जिन्होंने अपना equity share नहीं list करवा रखा है Non-convertible venture list करवा रखा है Private placement basis पे या redeemable preference share list करवा रखा है Private placement basis पे या फिर सर वो private company जिसने non-convertible venture list नहीं करवा रखा है सर आप लोगों के class के notes में माना जाएगा, listed company माना जाएगा अच्छा मेरे regular batch वाले बच्चो तुमको मैंने वादा किया था Listed company का definition पढ़वाऊंगा 500 सुपा तक, कल चुपने 500 सुपा तक आपका listed company का relevant section मैंने बहुत detail में समझाए तो मैं upload कर दूँग आप लोगों के इसी channel पे प्लीज जा करके उसको देख लेना प्लीज जा करके उसको देख लेना अगर इसमें समझ आगया तो very good कोई problem ही नहीं है तो नहीं समझ आए तो वहाँ पे जा करके देख लेना सिदार्थ पूछ रहे दीपू, ने दीपा, you here हाँ मैं तो हूँ भाई, दीपा का पता नहीं मेरे से चलेंगा क्या काम सिदार्थ मतलब सुनो मेरी बात सुनो manager सर, managing director यह वाला definition हमको पढ़ने की अभी जरूरत नहीं है जान निकल जाएगी manager और managing director के definition पढ़ने में अभी के लिए hold करो, कल की class में पढ़ लेंगे sir, net worth मतलब क्या होता है यह सबसे important है आपका net worth मतलब क्या होता है sir, net worth मतलब पढ़ो मेरे साथ net worth means aggregate of मैंने इसको तीन पार्ट में डिवाइड किया है एक कुछ add करो, फिर कुछ deduct करो और कुछ चीज को ignore करो क्या कहा मैंने, add करो, deduct करो, ignore करो तो sir, add में क्या क्या आता है सबसे पहले तो आप paid up share capital add करो all reserves add करो, security premium add करो और debit or credit balance add करो क्या कहा मैंने, paid up share capital add करो all reserves add करो, securities premium account add करो और debit or credit balance of P&L add करो यह चारो चीज़ा add करो गे था सुनो, यह चारो चीज़ा आपको add करनी पड़ेगी paid up share capital, all reserves, security premium account और debit or credit balance of P&L sir, यह कोई बहुत बड़ी बात थी नहीं यह तो normal है, हम वही add करते हैं paid up share capital, plus free reserve, plus security premium account sir, free reserve के जगा बस यहां पे इन्होंने all reserve लिखाए, और P&L का balance भी लिखाए sir, मैं चार बार इसले बोल रहा हूँ था कि आदो आपको, चार बार इसले बोल रहा हूँ था कि आपको यादो, तो चार चीज़ा add करोगे sir उसके बाद आप उसमें तीन चीज़े minus करोगे तीन चीज़े क्या minus करोगे accumulated losses, आपको सर बहुत जादा समझा नहीं पाऊंगा revision है लेकिन आपके जितने भी accumulated losses है minus कर दो अपका deferred expenditure कुछ अगर balance sheet में दिख रहा है उसको minus कर दो और कोई miscellaneous expense है जो return off नहीं है तो उसको minus कर दो सर यह आपके balance sheet में यह 3 दर्द होते हैं अगर मालो आपका कोई loss दिख रहा है कोई deferred expenditure है या कोई miscellaneous expense है जो return off नहीं हुआ है उनको minus कर दो तो थोड़ा-थोड़ा आपका P&L का balance ठीक हो जाएगा basically P&L का balance ठीक करने की कोशिश कर रहे और सर दो चीजों को कभी include मत करना कोई revaluation of asset हुआ है अगर तो उसको मत डालना जो revaluation reserves create हुए न उसको reserve में include मत करना और right back of depreciation और amalgamation sir right back क्या होता है sir right off loss होता है right back profit होता है profit जो है भी right back of depreciation और amalgamation उसको include मत करना sir ये concept अपने accounts के sir थोड़ी दिर में जैसर पढ़ाने आने वाले है वो आपको बता देंगे but sir right back of depreciation और amalgamation को include नहीं करना है sir चार चीज़ आड़ करना है बहुत important है बिटा मेरी बात मानलो में बिना important की चीज़े पढ़ाता ही नहीं हो चार चीज़े आड़ करना है तीन चीज़े minus करना है और दो चीज़े ignore करना है चार चीज़े कौन सी आड़ करना है चिला के बोलो के वहाँ से आवाज निकलनी चाहिए चाट गया भाड़ में पहला टेप शेयर कापटिल दूसरा all reserves बिट से बोलो all reserves free reserves देला किया मैंने नहीं मैंने बोलो all reserves तीसरा security premium account it is a matter of time before इससे question बन करके आजए एक पूरा का पूरा net worth में धना दिन एक question बना देंगे कि यह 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 data है net worth बताओ company का maths का paper थोड़ी है ऐसे ही आता है वो बोलेगा फिर हमारे इदर तो ऐसे ही होता है आईसे ही बोलेगा पहला हो गया paid up share capital दूसरा हो गया all reserves तीसरा हो गया security premium account चौथा गया हो गया आपका debit or credit balance of P&L उसके बाद सर क्या तीन चीज़े minus करोगे accumulated losses जो है आपका deferred expenditure जो है और तीसरा miscellaneous expense not written off जो है और उसके पर दो चीज़े ignore कर देना एक revaluation reserve और दूसरा right back revaluation reserve और दूसरा right back सर बताओ याद हुआ क्या बताओ याद हुआ कि जितना इस समय में याद हो सकते है अगर याद हुआ तो जो एक बर वीडियो को like कर क्या हो पहले क्यों like क्योंकि तुम like करोगे ना तो मुझे हमेशा में यह बोलता your appreciation is my motivation तुम लोग like करोगे अच्छे-चे comment करो तो में पढ़के लगेगा हो इतना अच्छा पढ़ात है और अच्छा पढ़ाएंगे फिर समय से नहीं हो तो प्लीज वीडियो को जबूर like कर देना बगवान मेरी दुआ है जो लोग like करेंगा दूसरा right back हो गया सर चलो आगे बढ़ते है officer in default के definition में आते है दोस्तों मेरे को समय की टौती होती दिख रही है तो हम थोड़ा साना आगे करते है वापस आएंगे section 2 clause 60 पे 2 clause 60 एक pending रख रहा हूँ वापस आएंगे उस पे सर देखो आगे definition one person company क्या होता है sir one person company means a company जिसमें सर्फ एक ही member होता है one person company मतलब जहां पे सर्फ एक ही member होता है हाँ हाँ चल चल पाप को मत सिखा ठीक है two clause क्या होगे sir 62 two clause 62 one person company के बारे में बात करता है उसके बाद sir two clause 68 बेहद important है sir private company मतलब क्या होता है दोस्तों ये देखो private company मतलब क्या होता है मेरे साथ देखो private company मतलब वो company जिसका minimum paid up share capital है minimum paid up of shares from one member to another, वो restrict करता है, एक भी जगे से restricts the transfer of shares, shares इतनी आसानी से नहीं भीकेंगे, दूसरा, limits the number of members to 200, क्या करता है, limits the number of members to 200, मतलब सर, आपका maximum number of members कितने हो सकते हैं, 200 हो सकते हैं, और तीसरा सर, prohibits, क्या prohibit करते हो सर, आप private company हो ना, तो आप public से subscription मंगवाना prohibit करते हो, क्या, you cannot invite subscription from public, you cannot invite public to subscribe to the securities of the company, तो उसको यह नहीं बोल सकते हैं, कि हमारे shares को subscribe करो, it is strictly prohibited, prohibited means, no means no, वो prohibited होता है, ठीक है, अब सर, दोसों के limit की बात करने, जहां से exam में question आया था, पिछले attempt में भी, पिछले attempt में या, उसकी एक attempt पहले, सर, दोसों का limit में, ध्यान रखना, दो लोगों को include नहीं करेंगे, दो लोगों को कौन से, दो लोगों को include नहीं करेंगे सर, अगर मेरी बात, प्रीज ध्यान से सुनना, दो लोग कौन से include नहीं होंगे, आपके जो former employees है company के, जितने भी पुराने employees है company के, जो जब employee थे ना, तब उन्होंने shares खरीदा था, employee नहीं रहे, वर shareholder है, अभी भी member है, या फिर जो भी existing employees है company के, इन लोगों को 200 के limit में नहीं गिनोगे, क्यों sir, क्योंकि usually आप employees को ESOPS के नाम पे shares देते रहे तो, उनको member के limit में गिनोगे तो 200 के उपर चला ही जाएगा, तो employees के capacity में उसको shares दिया है तो फिर उसको मत गिन, उसके अलावे sir, joint shareholder को क्या करोगे, अगर मैं और नीधी एक company का shares मिल करके खरीदते हैं, मैं और नीधी अगर किसी company का shares मिल करके खरीदते हैं, तो मेरा नीधी के जो shares है, उसको हम दोनों को अलग-अलग member गिना जाएगा, कि इजाक्TER 200 member चलते किया, जी हाँ चलते हैं, सर 2 के जाएगा जस्रेफ का, नहीं ऑथ नहीं चलता है, तो दूसो एक नहीं चलता है, ए क्शलता है, यह, याद कर लो 2 के जाएगा, यही लाइन तुमकों एक्सेक्षाव में masihlove olme करने में help करेगी, दो संटाहृ नहीं चलता है 200 चलता है यह हो गया sir आपका private company के definition में 3 points क्या आते हैं आप sir private company के definition में यह सारे points कवर हो गया और मैंने सारे points कवर कर लिए आप sir last में क्या line लिखा है यह जो minimum paid of share capital वाला point है यह section 8 company को apply नहीं होगा provided उसने section 92 और 137 का compliance कर लिए आप टीके तो क्या करूं मैं मैं क्या करूं नहीं apply होगा अरे बाबा वैसे भी minimum paid of share capital किसी लिए नहीं दिया है अभी तक तुम आला कि आया नहीं है अभी पहले से इसको exemption चाहिए अभी तक minimum paid of share capital prescribed भी नहीं हुआ यह बोला मैंको पहले exemption दे दो ना अरे ले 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 ना चल निकल तो सर सेक्शन 8 कंपनी को क्या बोले minimum paid of share capital वाला जो है सेक्शन 92 और 137 का compliance अगर करते हो तो apply नहीं होगा सर 92 क्या है सर annual return आएंगे उस पर 137 क्या है सर financial statement आएंगे उस पर यह दोनों का comply करोगे तब ही आपको exemption मिलेगा सर यह हो गया आपका private company मक्षन जैसा important definition उसके बाद सर मेरको बचाओ prospectus की हुंदा है सर प्रोस्पेक्टर का definition जाने तो अपन चाप्टर 3 में पढने वाले है वैसे भी जिसमें shelf prospectus, red airing prospectus सारी चीजा आती है अब नहीं समझ आएगा पर सर पॉब्लिक कंपनी का definition important है what is a public company? a public company is a company which is not a private company सर सुचो काश private company का भी definition ऐसे ही होता कि private company means a company which is not a public company बेहत मज़ा आता पर सर पॉब्लिक कंपनी means a company which is not a private company and has a minimum paid up share capital as maybe prescribed इधर फिर आ गया not applicable to sectionate company चलो ठीक है ignore करो पर सर एक बहुत important point याद रखना समझ गए कि जो private नहीं होता है वो public होता है समझ गए minimum paid up share capital होना चाहिए पर सर सुनो अगर एक private company है जो अपने articles में भले तीन point डालती है क्या कि restrict कर रहे है हुमारा limit लगा रहे members पर prohibit कर रहे है पर फिर भी अगर ये private company किसी public company की subsidiary है ना public company की subsidiary है ना तो इसको भी फिर public company ही माना जाएगा और हर वो provision जो public company को अपलाई होता है वो इस private company को अपलाई हो जाएगा मतबसर दिल से भले ये private company क्यों ना हो पर law के perspective से इसको public company माना जाएगा मैंने आपको इसका logic बताया था अगर इस तरीकी से आप नहीं मानोगे अगर इस तरीकी से deeming provision आप नहीं लगाऊगे तो reliance industry क्या बुलेगा यार मैं तो public company हूँ मेरे को तो पुरा का पुरा act application भी लो जा रहा है बहुत compliance से छोड़े काम करता हूँ मैंना अपने नाम पे कम business करता हूँ मैं एक private company खोल लेता हूँ प्राइविट कमपनी के नाम पे करता हूँ तो लो ने बोला करना है ये private company पर हम इसको क्या मानेंगे public company मानेंगे तो सर इसलिए इन्होंने क्या concept बनाए deemed public company का तुम दले दिल से तुम बने AOA से AOA से क्या हो private company हो फिर भी उसको क्या मानेंगे public company ही मानेंगे क्या तुमको मेरी बात समझ आई बेटा अरे बोलो did you understand बेटा सर तेकि related party का definition भी पिछले बार question आया था related party का definition भी हमको देखना पड़ेगा पर एक चीज समझ नहीं आती law का अपने institute का खतम होता है final का शुरू होता है वो समझ ही नहीं आता है सर related party पूरा पूरा final का concept है पर चलो ठीक है ये भी हम लोग कर लेंगे अभी relative का definition सुनो सर relative मतलब क्या होता है सर अगर मैं Hindu undivided family की बात करूँ तो सारे members जो होते हैं वो एक दूसरे के relative होते है बाकी सर अगर मैं individual की बात करूँ father mother brother daughter son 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 brother sister son daughter son's wife और daughter's husband ये आपके relative होते है सर कौन-कौन देखो father mother यहां हो गया spouse फिर हो गया brother sister फिर हो गया son daughter son's wife daughter's husband ये सारे हो गया आपके relative अब सर कुछ step लोग भी आते है step मतलब क्या आपका step father step mother step brother step sister step son बस step daughter नहीं है step father step mother step brother step sister और step son बस इतने लोग relative के definition में आते है अगर आपका मन कर रहा है यह बोलने का step son step wife भी आएंगे तो पहले तुम step का concept आराम से बैठ करके सीखो इंटरेट में बहुत सारे resources है जिससे आप step का concept सीख सकते हो पर क्या आपको PhD करनी है नहीं सर मेरी बात सुनो आप अगर एक इंसान हो अगर तो आपकी spouse आपके father mother brother sister son daughter son wife daughter husband और step किसके father mother brother sister son के step यह सारे लोग आपके relative के definition में आते है समझे सर husband और wife के sibling आते हैं अगर नहीं भीया मैं तुमको बता दू हमेशा से मैं तुमको बोलता हो मैं सर्फ जरिया हूँ जो तुमको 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 तुमारी सोच से मिलाता हो मैंने कुछ नहीं बोला तुम सिर्फ अपने सोच से मिलके आते हो और तुमको ऐसा लगता है च्छी यार बहुत बुरा अदमी हूँ यार मैं तुम ही लोग हो भाई मैं तो कुछ नहीं बोला मैं तो तुमको लॉप पढ़ा रहा हूँ तुम पता नहीं क्या-क्या सोच रहा हूँ दोस्तों small company अरे रुख जाओ बस करो आप public company नहीं हो मतलब आपको private company होना ज़रूरी है दूसरा small company मतलब वो company जिसका paid up share capital जो है न वो एक limit के अंदर है क्या limit है sir paid up share capital is less than 50 lakh rupees और such higher amount as CG में prescribed which shall not exceed 10 crore rupees which shall not exceed 10 crore rupees क्या काव मैंने देखो यहाँ पर language क्या लिखा है small company means a company paid up share capital of which does not exceed 50 lakh rupees और such higher amount as may be prescribed which shall not exceed 10 crore rupees and और एक क्या condition देखेंगे sir एक और condition देखेंगे कि आपका जो turnover है न it should be less than 2 crore rupees और such higher amount as CG में prescribed which shall not be more than 100 crore rupees sir देखो यह definition आपका पहले पढ़ा हुआ होना चाहिए आपको सारी provision समझ में आयो होनी चाहिए आप ऐसा बिल्कुल भी इसको यह मत सोचना अभी सारा समझ आ जाएगा यह lower limit क्या है 50 lakh का यह maximum limit क्या है 10 crore का यह सब हमने class में बहुत discuss किया है यह central government कि लिस्लाब है हमने बहुत central government जब तू paid up share capital समझाएगा न तो तू 50 lakh से 50 lakh से 10 crore के बीच में समझाना और जब तू turnover की limit बताएगा न तो तू 2 crore से 100 crore के बीच में बताना जो भी limit तेरे को बतानी है अब सर central government ने अपना power use किया और बोला हम चाहते है paid up share capital 4 crore से कम हो और हम चाहते है turnover 40 crore से कम हो तो 4 crore और 40 crore का limit सेट किया है सर central government ने पहले सकंबर 2022 के पहले यह limit था 2 crore और 20 crore पर सर उसके बाद amendment आया है आपके बास अगर addition 1 है तो यह amendment noted नहीं होगा प्लीज बस इतना करना जहां पे next page में 2 crore और 20 crore है वहाँ पे उसको काट करके 4 crore और 40 crore कर लेना पर यह 4 crore और 40 crore होने चाहिए सर यह क्या होगे आपका small company का definition small company का definition अगर मैं आपको बोलो simple याद करना है तो simple यह समझो सर अगर बहुत जादा complicated नहीं करना है base base रखना है तो बोले सबसे पहले तो भाई private company होनी चाहिए public company नहीं हो सकती दूसरा आपका paid up share capital जो है न वो 4 crore या उससे कम होना चाहिए and turnover जो है न वो आपका 40 crore या उससे कम होना चाहिए तब ही जाके आप एक small company बनोगे पर दोस्तों यह word and पर ध्यान देना मतलब सर अगर आपका paid up share capital जो है वो 3 crore है तो आपका turnover जो है नहीं सर तो आप small company नहीं बन पाओगे यह होगया सर small company पर सर कुछ team companies है जो कभी भी small company नहीं कहलाए जा सकते पहला अगर आप holding या subsidiary company हो किसके किसी के भी सर आप अगर holding या subsidiary हो अरे holding मतलब तू किसी का पपा है subsidiary मतलब तू किसी और तीसरा सर कोई company अगर special act के अंडर बनी है तो यह तीनों company को कभी भी small company का status यह small company वाला benefit जो है नहीं मिलेगा holding का subsidiary हो या sectionate company हो यह special act में बने होए company हो आप अपने आपको कभी भी small company मत कहना सर क्या आपको मेरी बात समझ आई अब सर last important definition पढ़ो last important उसके बाद मैं खतम कर दूँगा आपका officer in default view रहा सर आपकी क्योंकि accounts की class है साड़े 8 बजे से सर मैंने क्या कहा subsidiary company क्या होगी subsidiary company देखो हम लोग भी इस तरीके साब का schedule manage कर रहे है ताकि आपको कल को चल कर कि कोई conflict ना आए उतना ही पढ़ाई करो जितना इतने समय में हो सकते आपने अभी जितना मेरे साथ एक गंटे में पढ़ा वो शायद ही आप एक गंटे में कुछ से पढ़ते तो मेरी बात आराम से सुनो खतम हो जाएगा पता भी नहीं चलेगा ऐसी पूरा syllabus अब मेरी बात सुरो सर सब्सेटरी कंपनी सब्सेटरी कंपनी मतलब क्या होता है सब्सेटरी कंपनी मतलब ध्यान रखना सब्सेटरी कंपनी का definition होता है means a company in which the holding company controls the composition of the board या तो board का composition control करते हो या फिर exercise is more than half of the total voting power either on its own or together with one or more subsidiary मतलब सारय या तो control करते हो board का composition या फिर आप more than half voting power exercise करते हो more than half मतलब आदे से जादा voting power exercise करते हो पर सब्सेटरी कंपनी दो तरीके से बन सकते हो या तो आप more than half voting power exercise करते हो या चांट्रोल करते हो composition of board sir controls the composition of vote मतलब या तो आप सारे directors या majority directors को appoint करने का power रखते हो the power to appoint all the directors और majority of the directors is called as controlling the composition of the way तो sir law ने बोला subsidiary company कैसे बनती है holding company के लाप subsidiary तब बनोगे अगर holding company आपके composition को control करती है या आप में more than half voting power exercise करती है या तो directly या through other subsidiaries पर हाफ voting power exercise करती है पर sir एक बात याद रखना such class of companies as may be prescribed shall not have more than such layers of subsidiaries as may be prescribed मतलब sir simple word में अगर ये बोलू तो law ये कहता है दो layer से जादा तुम्हारी subsidiary नहीं होनी चाहिए मतलब तुमने एक subsidiary में invest किया वो subsidiary ने एक और subsidiary में invest किया बस दो layer से जादा subsidiary नहीं होनी चाहिए क्योंकि sir इससे black money का use बहुत जादा बढ़ जाता है अगर दो से जादा layer of subsidiary हो तो law ने कहा कि जितना हम prescribe करेंगे उससे जादा layer नहीं होने चाहिए prescribe इन्होंने दो layer किया है हमारे लें relevant नहीं है अब sir उसके आगे में एक बात सुरो sir company shall be deemed to be a subsidiary company even if the control is of another subsidiary company of the holding company मतलब sir माल लो यह holding company है यह holding company की एक subsidiary company है यह subsidiary company का एक और subsidiary company है तो sir यह subsidiary को इसकी भी subsidiary माना जाएगा अरे हाँ ना पता है ना बेटे का बेटा बेटा ही होता है ना क्या बात कर रहे हो तुम पता है हमको बाप को मात सिखा sir law में क्या लिखा है law में लिखा है a company shall be deemed to be a subsidiary company even if the control is of another subsidiary company ठीक है sir समझ गए उसके बात क्या लिखा है sir composition of the board shall be deemed to be control if the company exercise power to appoint or remove all or majority of their directors आदे से जादा या सारे के सारे directors पे control तुमारा है ना तो उसको holding subsidiary के relation ले count नहीं करेंगे अगर आप fiduciary capacity में hold करते हो अगर आप कौन से capacity में hold करते हो fiduciary capacity में hold करते हो अब sir सुनो ना मेरा मन नहीं मानता आधा दूरा काम करने का एक मिनट दो मिनट और लगेगा आपको मैं फटाक से officer in default का definition बता देता हो तुम समझ जाओगे काम हो जाएगा तुम समझ जाओगे काम हो जाएगा thank you मनु बेटा पर इसमें spam करने की क्या जरुरती मेरी बात सुन लो थोड़ा सा सर officer in default क्या होता है बस दो मिनट में खतम हो जाएगा officer in default में सबसे पहला आता है whole time director whole time director आता है दूसरा आता है key manageral person तीसरा अगर आपका key manageral person नहीं है तो चो director को हमने authorize किया है वो बन जाता है officer in default OID मतलब sir officer in default ये two clause 60 में defined है वहले आता है whole time director फिर आता है key manageral person पर अगर key manageral person नहीं है तो वो director जिसको authorize किया था वो person जिसको authorize किया था तो फिर सारे के सारे director क्या बन जाते है officer in default बन जाते है सारे के सारे director क्या बन जाते है officer in default बन जाते है उसके बाद sir हर वो director जिसको वो contravention के बारे में aware था जिसको पता था वो contravention के बारे में वो भी क्या बन जाएगा वो भी responsible बन जाएगा पांचमा सर उसके बाद कौन हर बो person जिसके advice या instruction या direction पे गलत short form बन गया जिसके और भी गलत बन गया सर कोई भी person जिसके direction पे instruction पे advice पे क्या होता है person जिसके direction instruction और advice पे board of director काम कर रहा है ये person भी responsible हो जाएगा अगर ये person जो है न ये professional capacity में अगर advice दे रहा है तो फिर ये liable नहीं होगा professional capacity में अगर advice दे रहा है तो liable नहीं होगा मतलब सर कोई अगर इंसान है उसके कहने पे अगर board चलता है जिसे कि माल लो नीता अम्मानी के कहने पर हमारा Reliance Industry का Board of Director चलता है तो अगर नीता अम्मानी के कहने पर Board of Director चलता है तो नीता अम्मानी वो person हो गई जो जिसके Direction Advise ये Instruction पर Board काम कर रहे है तो वो भी Responsible होगी पर नीता अम्मानी अगर Professional Capacity में वो दे रही है तो फिर वो Responsible नहीं होगी और Last Sir अगर Shares Transfer की बात है किसकी बात है Shares के Transfer की बात है तो तीन लोग Responsible हो जाते हैं Sir पहला Shares Transfer Agent मतलब जो Agent Responsible है ट्रांसफर के ले दूसरा Registrar ये कौन सा Registrar हो गया Sir ROC वाला नहीं ये Registrar to an issue हो गया और तीसरा आपका Merchant Banker ये लोग कौन हो जाते हैं Sir ये लोग Responsible हो जाते हैं ये शेर ट्रांसफर ये लोग Merchant Banker जो हैं ये लोग Responsible हो जाते हैं ये क्या हो गया Sir आपका पूरा प्रोविजिन हो गया Officer in default का क्या आपको मेरी बात समझ आई क्या आपको मेरी बात समझ आई हा सर ये आपका Officer in default का definition था कोई बहुत बड़ी बात नहीं थी बहुत जादा important नहीं है पर एक बार बस आपको exam में लिखना पढ़ गया था तो एक बार भी आया तो हम क्यों छोड़के जाएंगे भाई हम तो पढ़के जाएंगे सर इससे जादा definitions आपको chapter 1 में अभी फिलाल करने की जरूरत नहीं है वक्त के साथ साथ आगे सारे definitions खतम हो जाएंगे जैसे जैसे हमारे chapter खतम होंगे शुरू करते हैं बिना किसी देरी के सर चाप्टर 2 in corporation of a company and matters incidental there too ये चाप्टर जो है ये चाप्टर करीबन up to 10 marks तक भी आजाता है आपके exam में सर आपको समझना पड़ेगा कि company को जो बनाता है उसको हम क्या बोलते हैं उसको हम बोलते हैं promoter उसको हम क्या कहते हैं promoter तो एक promoter of a company होता है उसके अलावा सर इस company में हम MOA AOE के बारे में बात करेंगे पांस तरह की companies होते हैं तुमको पता है limited company, unlimited company limited में दो तरह का limited by shares, limited by guarantee limited by guarantee में दो तरह का without share capital, with share capital unlimited company में दो तरह का without share capital, with share capital तो इस तरीके से मिला करके पांच तरह के companies होते है उसके बाद सर मैंने क्या कहा section 3 से शुरू करते है यह जो आपका chapter है यह section 3 पर शुरू होता है 22 पर खतम होता है 3 कहता है formation of a company आप company form करोगे तो क्या चीज़े रखोगे ध्यान सर देखो F पहले आता है कि I पहले आते F पहले आते है तो section 3 formation है section 7 जो है incorporation है section 3 कह है formation है formation of a company अगर आप एक company form करना चाहते हो तो it may be formed only for lawful purpose सिर्फ legal purpose क्लिए बनाओगे ऐसा नहीं कि आप लोगोंने murder करने के लिए company बना ली अब जो lawful purpose क्लिए बनाओगे वो public company होगी अगर तो उसमें minimum 7 members होगे private company होगी तो minimum 2 members होगे और 1 person company होगा तो minimum 1 member होगा यह लोग member कैसे बनेंगे sir subscribing to the memorandum and complying with the requirement of this act आप subscribe करोगे memorandum को उसके बाद बात करते हैं दोस्तो 1 person company के बारे में 1 person company 1 person company में क्या होगा आपको एक nominee बनाना पड़ेगा sir nominee कैसे बनाओगे nominee का नाम आप अपने memorandum of association में लिखोगे पर जिसका भी नाम nominee में डाल रहे हो न उसका written consent आपके पास होना जरूरी है और यह nominee का role क्या है कि जो sole member है अगर उसकी death हो जाती है इसकी death है incapacity अगर member की death है incapacity होती है तो अप sir यह जो written consent आपको मिल रहे है यह आप ROC के पास file करोगे company के incorporation के वक्त आपको पता है जब section 7 में company का incorporation होगा तो आप यह वाले documents को ROC के पास file करोगे अप sir क्या nominee अपना consent withdraw कर सकता है जी हाँ जब उसकी मर्जी at any time वो withdraw कर सकता है कोई problem नहीं है क्या वो क्या आप nominee को replace कर सकते हो मालनो मेरा चोटा भाई है happy उसको मैंने nominee बनाया क्या मैं happy को हटा करके किसी और को ला सकता हो विलकुल ला सकते हो आप एक notice दोगे in the prescribed form company को intimate करोगे company उस चीज को जा करके registrar को intimate करेगा पर यह जो change है न इसको alteration of memorandum नहीं माना जाएगा अब आपको समझ आएगा कि section 13 जो है वो alteration of memorandum की बात करते है वहाँ पर आपको बदा है memorandum alter करने के लिए ऐसार वैसार बहुत सारी चीज़े करनी पड़ती है बहुत सेंपल है एक public company में minimum 7 member होने चाहिए private company में minimum 2 member होने चाहिए तुम लोग chat पे प्लीज मेरे को yes sir yes sir no sir no sir बोलते जाओ तुम लोग जितना interact करोगे उतना जल्दी में आगे बढ़ पाऊँगा ठीक है चलो sir section 3 है क्या कहता है member to be severely liable in certain cases जब एक गंटे में पूरा revision होएगा ना तभी अंदर से मज़ा आएगा तो मेरे साथ पूरा ध्यान दो अपना hundred percent members to be severely liable in certain cases क्या कहता है अगर minimum number of members कितने होते minimum numbers होते 7 या फिर 2 7 या फिर 2 अब आप एक बात समझो अगर minimum number of members 7 या 2 होते उससे अगर कम होगया तो company अगर कम होने के बाद 6 मैना तक business कर सकती है पर 6 मैने के अंदर उसको वापस से number of members लाना पड़ेगा बट अगर वो 6 मैने से जादा business कर रही है जबकि number of member कम हो रहे तो जितने member है जितने member है जो धंदा चला रहे है जिनको पता है कि हमारा number of members कम हो रखा है, वो लोग personally liable होंगे, they will be jointly and severally liable for the whole debts contracted during the time and can be severally sued. मतलब वो 6 मेने के बाद जित्ता भी उन्होंने debt उठाया है, उसके लिए severally liable होंगे और उनके उपर, अकेले के उपर भी case किया जा सकता है. क्यों? क्योंकि उनको पता था, they were cognizant of the fact that company के पास 7 से कम member है, फिर भी company अपना धंदा चलाये जारी है, 6 मेने तक चलाया, उसके आगे भी चलाये जारी है. ठीक है? यहाँपे सर्ट jointly and severally नहीं लिखा है, यहाँपे सर्ट separately लिख दिया है. उसके बाद सर्ट section 3 हो गया, 3 हो गया, उसके बाद 4, 5, 6 जो है, आपको पता है, हम आगे पढ़ेंगे, उसके बाद आजो 7 पे. आप अगर एक company incorporate करना चाहते हो, तो company incorporate कैसे करोगे, मेरी आँखों में देखागर जब मैं बात करता हूँ. मैं तुमको revision करवा रहा हूँ, मेरी बात सुनो. सर, आप एक company incorporate कैसे करोगे? अगर एक company incorporate करना है, तो आप जाओगे registrar के पास, ROC के पास, कौँछे ROC के पास जाए सर्फ, जो जगे पे हमारा registered office बनने का proposal डाला है, वहाँ के registrar के पास जाओगे. सब तक कहा communicate करोगे मेरे से, उसके बाद 3, 4, 5 बाइक साथ आते है, तो आपको particulars देने पड़ेंगे, first subscriber के और first directors के, subscribers के और directors के, क्या particulars दोगे, name होगे, address होगे, nationality होगे, ID proof होगे, ये सारी चीज़े दोगे, और साथ में identity proof भी attach करोगे, पर, जब आप first director की बात करो, तो first director का दिल भी दिन भी दे देना, दिन नंबर भी दे देना, और first director से related, आपको first director का interest in any BC, BC मना बोडी corporate और any other firm वो भी देना पड़ेगा, and the consent to act as a director, first director की दो और चीज़े आपको देनी पड़ेगी, एक तो उनका interest in any other body corporate, उनका और कहां-कहां पर मन लगा हुआ है, वो बताना पड़ेगा, और यहां पर भी मन लगाएंगे, ऐसा consent लेना पड़ेगा, यह तीन चीज़े आपको देनी पड़ेगी, तो पहला हो गया AOE, AOE, MOE, दूसरा हो गया address, तीसरा, चौथा, पांचवा क्या हो गया हो गया है, यह तीनों, छटा आपको आउज़ाता है, declaration, आपको declaration देना पड़ेगा, क्या declaration, यह declaration आपको देना पड़ेगा, कि जो act और रूल से उसका पूरा-पूरा compliance हो गया है, ऐसा declaration कौन देगा माली, इक दो लोग देंगे, सबसे पहला तो आपका जो CACC advocate, जो आपको company incorporate करने में help कर रहे है, वो आपको एक declaration देगा, और दूसरा, हर वो इंसान जिसका नाम आया है, person named in the AOE, ताहिए वो director हो, manager हो, यह secretary हो, वो लोग भी बोलेंगे कि act का compliance हो गया है, और last में, आपको declaration देना पड़ेगा, यह declaration important है, जो subscriber और first director देंगे, जिसमें वो तीन बाते लिखेंगे, सबसे पहला, मैं किसी भी offense के लिए convict नहीं हुआ हूँ, दूसरा, मैं fraud के लिए या Miss V.S.N. के लिए guilty कभी भी नहीं पकड़ा गया हूँ, पिछले पांच साल में, और तीसरा, जो भी information आपने दिया है, वो true and correct है, to the best of our knowledge, तीन चीज़े क्या, मैं convict नहीं हुआ हूँ, किसी offense के लिए, मैं guilty नहीं हूँ, fraud या Miss V.S.N. के लिए, पिछले पांच साल में कभी भी, और तीसरा, मैंने जो भी information दिया है, वो correct or complete है, यह साथ document ले करके जाओगे, आप किस के पास, हारोसी के पास, सर पहले पांच तो याद हो गए थे, पहला पांच के है, MOA, AOA, address, particulars of subscriber, particulars of first director, और first director का interest और consent, यह पांच चीज़े होगे, फिर आपको दो declaration देना पड़ेगा, पहला declaration क्या दोगे आप, कि भाईया, देखो हमने act से compliance कर लिया है, देख वो आ गया, आपको declaration की, आपने act से compliance कर लिया है, और एक क्या declaration दोगे, कि भाईया, हम लोग convict नहीं हुए, guilty नहीं है, और हम लोगों ने क्याने किया है, सारे documents फाइल कर दिया, सच-सच, समझे मालिक, उसके पाद जब आप ROC के पाद जाओगे, ROC बदले में आपको एक certificate of incorporation देगा, और साथ में corporate identification number देगा, COI देगा और CIIN देगा, और सुनो, जो भी copy आपने ROC के पास फाइल किया था था अभी, उसको आपको preserve करके रखना पड़ेगा, अपने registered office में, जब तक company का dissolution नहीं हो जाथा, जब तक company बंद नहीं हो जाती, उसके बाद मेरी बात सुनो, सर मेरी बात सुनो, बड़े ध्यान से, मेरी बात सुनो, सर अगर आपने company को incorporate करते वक्त, कुछ false information दिया, या कोई material information को दबाने की कोशिश की, जूट बोला, या सच चुपाया, false information दिया, या material information suppressed किया, तो आप liable हो जाओगे under section 447, पर क्यों, क्योंकि अभी तक company incorporate नहीं हुई है, पर अगर वो जूट के basis में company incorporate हो जाती है ना, तो ध्यान रखना, जो promoter, first director और जिन्हों ने declaration दिया, वो लोग सारे 447 के लाए बलूँगे, मतलब जो individuals involved थे, उनको तो 447 में fraud के ले पकड़ेंगे, साथ में जो tribunal है ना, 447 का revision सार, अपन थर्ड चाप्टर के revision के साथ करेंगे, अब सार सुनो, जो tribunal है ना, वो order pass करेगा, जिसमें order में वो क्या बोलेगा, 5 चीज़ है, Mr. Lowa, Lowa, क्या बोलेगा सार, Mr. Lowa, M, R, L, O, W, M क्या है बताओ, management, वो company का management चीन लेगा तुम से, R, removal of the name of company, L, liability will be unlimited, O, others, W, winding up, तो मैंने बोल लिया ना, सार, आप बोलो न, Mr. Lowa, Lowa, उसमें A नहीं है, Mr. Lowa, M, क्या हो गया सार, आपका management, management चीन लेगा आपका tribunal, क्या बोलेगा, to pass order for regulation of the management of the company, in public interest, or in the interest of the company or member, क्योंकि public के हित में, इसले हम management करेंगे, दूसरा, R, removal of the name of the company, तीसरा, L, liability को क्या करेगा, unlimited कर देगा, O, other orders as it may, D, FIT or W, W, company का winding up भी कर सकता है, पर कोई भी order देने के पहले, tribunal क्या करेगा, OOB देगा, opportunity of being hurt देगा, और उसके बाद उनकी बात है, सुनने के बाद ही, order pass करेगा, समझें से, मैंने क्या बोला, incorporation of a company में, अगर तुम जूटा information देते हो, या सच्चा information छुपाते हो, तो क्या होगा, तो बेटा, दो चीज़े होगी, तो क्या होगा, मिस्टर लोग का order pass करेगी, अब समझें, लेकिन मिस्टर लोग का order pass करेगी, उसके लिए आपको opportunity of being hurt मिलेगा, और उसके बाद मैंने आपको क्या बोला, अगर company incorporate करना है, एक बहुत प्यारा form आता है, spice form, spice form का क्या मतलब है sir, simplified pro forma for incorporation of a company, electronically, simplified pro forma for incorporation of a company, electronically, तो spice form लेकर के, आप एक company incorporate कर सकते हो, एकदम आसानी से, एक form में सारी चीज़े हो जाती है, उसके बाद sir, one person company के बहुत important provision है, मेरी आखो में देखा, जब मैं बात करता हूँ, sir, one person company में, एक nominee वाला provision है, जो हमने पढ़ लिया, जो Indian citizen है, और जो resident of India है या otherwise है, क्या बोला मैंने, वो natural person जो Indian citizen है, और resident of India और otherwise, resident of India होगा या नहीं होगा, उससे फरक नहीं पढ़ रहा है, पहले पढ़ता था, बात में इन्होंने amendment करके, और otherwise अड़ कर दिया, तो अब फरक नहीं पढ़ता है, जो लोग मेरे वीडियो को speed में चला के देखेंगे ना आगे, मत देखना बिटा, मत देखना, नहीं देखोगे, गलत करोगे, इसी speed पे देखो बहुत है, मैं already 2X पे चल रहा हूँ, मैं अगर slow चलता, तुम 2X कर देते, मैं already 2X पे चल रहा हूँ, resident मंझे वो, जो पिछले financial year में 120 दिनिया, उससे जाधा रहा है, उसके बाद सर मैंने क्या कहा, सर मेरे को एक बात बताओ, क्या आप 2 company में soul member बन सकते हो, क्या आप 2 one person company में soul member बन सकते हो, नहीं, क्या आप 2 one person company में nominee बन सकते हो, नहीं, at any given point of time, तुम सिर्फ एक जन के हो सकते हो, soul member, तुम क्या सोच रहे हो, at any given point of time, इंडिया में, तुम एक ही जन के हो सकते हो, soul member और एक ही जन के हो सकते हो nominee, ठीक है, अब सर्फ एक जन के हो सकते हो nominee, समझो, मैं एक company में soul member था, और दूसरे company में nominee था, एक company में sole member था, दूसरे company में nominee था, यहाँ पे जहाँ पे में nominee था, वो nominee वहाँ पे जो sole member था, वो गयो, वो गयो, तो मैं जो nominee था, वो अब sole member बन गया, मैं यहाँ पे भी sole member हूँ, यहाँ पे भी sole member हूँ, तो मैं तो दो जगा member बन गया, तो उसका क्या, तो law ने बोला, अग हो गया तो मेरे 180 दिन के अंदर eligibility criteria meet करना पड़ी का sir minor का क्या minor का कुछ नहीं बोले ना वो member बन सकता ना वो nominee बन सकता कोई काम का नहीं है अब sir उसके बाद conversion की बात करते है one person company जो है ना वो कभी भी section 8 company मेंने convert हो सकता है अपको बथा शेच्च्च्ट कंपनी बनने ले गया आपको बरफेक छेट एंट पर अब्शार को कुछ नहीं बन सकता और section 8 company क्या होसे कोई normal company अपने आपको section 8 में convert कर वा सकती है नवं पर्परसेन company बोला ने नवको ऊपना तो one person company ही रहे उसके अलावा sir one person company जो है ना public या private company में convert हो सकते process जो है वो हमारे service में नहीं है उसके बाद sir last और सबसे important point अगर आप एक one person company हो तो ऐसा business बताओ जो आप नहीं कर सकते वो है non banking financial investment activities including investment in securities of body corporate BC के security में पैसा नहीं डाल सकते आप और non banking financial investment activity NBFC मतलिको NBFC नहीं NBFI non banking financial investment activities आप नहीं कर सकते अरे बोलो समझा क्या हाँ sir अब section 8 बटाओ section 8 क्या है sir formation of a one of a chair company with charitable object sir एक ऐसी company जो तीन condition meet करती है उसको section 8 company बोला जाएगा कौन सी तीन condition sir पहला वो company के objects क्या है तो मैंने आपको याद करने का तरीका बताया है 12 के बाद आपको melt और सपोर्ट स्पोर्ट करनें और अघर सपोर्ट करण說र और सब्रिक्षण हो गया social welfare का काम कर लिया यह सारी चीज़े आती है तो यह आपके पास options होते हैं तो यही सारे तो objects लिखे हैं आप research कर रहे हो education में arts, science और commerce है और sports है और others में यह चारो है तो यह सारे काम अगर आपके objects में आता है तो आपको क्या मान लिया जाता है पहला दो यह आपका object है दूसरा इटके जो company का profit है न वो आप इन objects के लिए use करना चाहते हो और तीसरा आपकी company dividend नहीं देगी the company prohibits the payment of the dividend अगर यह तीन condition meet होती है पहला सर OPD है object, profits and dividend objects, profit and dividend objects आपकी यह है profits आप object के लिए use करोगे dividend आप prohibit करोगे OPD अगर meet करता है तो एक section 8 company जो है वो बनती है, कैसे अप company जाएगी central government के पास, बोलेगा हो यह central government सुनना, यह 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 objects है हमारा तो central government में आपको section 8 company का license देगा, क्या देगा section 8 company का license देगा, सर जब भी section 8 company बनते हो ना, आप limited liability वाली company बनते हो एक तो charity का काम कर रहे हो, उपर से unlimited liability नहीं हो सकता, charity का का काम कर रहे हो, तो तुमको limited company ही बनाएंगे उसमें सर आपको private limited या limited word आड़ करने की जरुवत नहीं है ध्यान रखना, section 8 company को private limited या public limited या limited word आड़ करने की जरुवत नहीं है, आपको limited company का privileges मिलेगा, sir क्या section 8 company में एक firm member बन सकता है, एक firm, क्या section 8 company में member बन सकता है, जी हाँ पर sir, एक firm, क्या normal company में member बन सकता है, नहीं, पर वो section 8 company में बन सकता है, क्यों, कह दिया सो, कह दिया कह दिया सो, कह दिया, ठीक है एक सेकंड रुख जाओ, कोई दर, कोई एक सेकंड रुख जाओ, बस हाजी, सर्सुनों मेरी बात मैंने क्या बोला आपको मैंने आपको ये बोला, मैंने आपको ये बोला कि आपका additional आपको क्या करना पड़ेगा additional points क्या है आपके ध्यान से सुनो, section 8 company है अब आपने section 8 company बन गए तो आप अपने memorandum का या articles का alteration करोगे तो आपको CG का approval लगेगा CG के approval के बिना आप अपना alteration नहीं कर सकते CG के approval के बिना आप alteration नहीं कर सकते ध्यान रखना अगर MOA का और AOA का क्यों क्योंकि इसी के object clause के basis पे आपको approval दिया और दूसरा आप अगर अपने आपको convert करवाना चाहते हो किसी और type की company में तो आपको SR pass करना पड़ेगा general meeting में आप SR pass करके convert करवा सकते हो यहां तक तो ठीक था अज़र आगे की बात सुनो आपका revocation of license का कहानी शुरू होते है मेरी आखो में देखो मेरे तरफ book छोड़ दो ऐसी ऐसी book की मेरे तरफ देखो sir revocation of license कब होता है license तुमको हमने भरोसा करके दिया था पर अगर एक sectionate company its act का contravention करती है या जो license के जो terms है उसका contravention करते हो या फिर आप अपने business को fraudulently चला रहे हो आप अपने नाम के आगे private limited या limited word आड़ करना पड़ेगा और नाम आड़ करके आप ROC को intimate कर दोगे कि भाई हमारे लग गए ठीक है आप sir revoke होने के बाद उसके आगे जाएगा central government अगर उसको लगता है public interest में यह जो company है ना उसको या तो हम wind up कर देते आप अगर wind up करना चाहो तो wind up भी कर सकते हो पर sir wind up मतलब क्या सारे assets बेच और liability पेगी है अब sir assets बेचने के बाद माननो अगर कोई surplus asset बच गया तो उसका गया जो surplus asset बच गया उसका आप दो चीज़ कर सकते हो या तो जो asset है उसको वैसा का वैसा किसी और section 8 company को दे दो जिसके similar objectives है या फिर आप वो asset को sell करो जो cash आएगा उसको insolvency and bankruptcy fund में जमा कर दो किदार insolvency and bankruptcy fund में जमा कर दो और इससे आपका winding up का process खतम हो जाएगा समझे क्या तो पहला sir आप अगर section का contravention करते हो लाइसेंस का contravention करते हो या fraudlently affair conduct करते हो public interest जो public interest के against है company आपको ऊब देने के बाद ऊब क्या होता है reasonable opportunity of being hurt देने के बाद company आपका license revoke कर देगी company को बोलेगी company convert करा अपना status और नाम add करने के बाद तुम registrar को inform करोगे सर जहां आपका license revoke होता है और cg को लगता है कि भईया public interest में हमको यह दोनों चीज़े करनी चाहिए winding up या फिर amalgamation तो आप वो करोगे उसके बाद sir winding up और dissolution के बाद अगर कोई surplus asset बचता है और officer in default को लगेगा 25,000 से 25 लाक तक कफाइन जिसमें section 447 कभी fraud का तुमको penalty लगेगा 10 लाक से 1 करोड यहाँ पे 25,000 से 25 लाक और यहाँ पे section 447 भी आ जाता है अगर आपने section 8 का contravention किया है ठीक है यह तीनों point आपको पता है कुछ नहीं बात इसमें नहीं है चलो sir उसके बाद section 9 effect of registration अंदर नहीं जाओंगा आपको already पता है बच्चो वाला provision है section 8 effect of registration क्या होता है कि sir जब आप register हो जाते हो जब आपका registration हो जाता है तो company अलग हो जाती है member अलग हो जाते है दो separate legal identity हो जाता है डोनों अलग-अलग होते है एक दुसरे के उपर कोई इनका लेना देना नहीं होता है ठीक है बस और कुछ नहीं है सर इसमें और कुछ भी नहीं है section 9 में उसके बाद मैं सोच रहा था section 10 भी आपको पढ़ा देता पर चलो memorandum अगेरा खतम कर लेते हैं तो section 9 हो गया अब वापस 4 पर आ जो 4 है memorandum of association 5 ए article of association और 6 यह है कि memorandum और association जो है act का overriding effect होता है इन दोनों पर 4th के है sir memorandum of association आप मेर से आगे चलोगे वह आच होता है वह आपका base document होता है उसको हम public document भी कहते है public document कहां पे लिखा हुआ है section 399 में लिखा हुआ है कि memorandum public document होता है और हर इंसान जो company के साथ deal कर रहा है यह क्या हरकते कर रहा हूं मैं अभी तो बहुत दूर है valentine's day सुनो सर मैंने क्या बोला सर अगर यह इंसान यह इंसान अगर company के साथ क्या कर रहा है अगर कोई dealing कर रहा है dealing सही में dealing कर रहा है तो उसको उन document का public knowledge होना बहुत ज़रूरी है it is presumed to have knowledge of the memorandum because memorandum अगर आप objects के बाहर जाके काम कर रहे हो तो उसको अल्ट्रा वाइरिस सुदा आक्ट मानते है अपके बंद करके देखो कौन सा चहरा आ रहा है आपके बंद करो छे क्लॉस देखो अपने एक कोरा खागजे उसमें लिख लो पहला कहा है उब्जेट क्लॉस बाइब्द क्लॉस पहले क्लॉस दालते हो ऑप सेट आप स्टे diplom प्रेजिस्टरक्ष क्लॉस क्लॉस दालते हो स्टेत ऊजिजिस्टर सु अबिस का सित जालो तीसदिमिट क्लॉस ढालते है और मैंं ने ओर अगर इनका लिमेंट्ट एक है तो to क्या होगा और face value पर share क्या होगा वह आप authorized share capital clause डालते हो और last में आप nomination clause डालते हो अगर आपकी one person company है तो आप यह बताते हो कौन कौन nominee है और उसके पहले सार आप एक subscriber to memorandum भी डाल देते हो कौन कौन सब्सक्राइबर है आंके खोलो आंके खोलो सर यह पांच clauses यह छे clauses आप डालते हो पर सर सुनो यह आपके memorandum में आता है उसके बाद सर मेमोरांडम में आने के बाद इसका shortcut अपने बनाया थे एनार होलो very good अब सर उसके बाद सुनो name clause उसके बाद सुनो name clause name clause का क्या provisionation ध्यान से सुनना name clause में थीन चीज़े कभी नहीं होनी चाहिए पहला आपका नाम undesirable नहीं होना चाहिए सबसे पहला आपका IOU identical नहीं होना चाहिए दूसरा offense नहीं होना चाहिए किसी act के अंडर तीसरा undesirable नहीं होना चाहिए आई ओ यू आई ओ यू वैसा वाला हो नहीं अरे सुनो IOU identical नहीं होना चाहिए किसी और existing company के नाम से तूसरा offense नहीं होना चाहिए under any law for the time being enforced और undesirable नहीं होना चाहिए किसके opinion में CG के opinion में यह तो तीन prohibition हो गया prescription है अगर आप कोई ऐसा नाम use कर रहे हो जिससे ऐसा impression आ रहा है कि तुम्हारी company का central government या state government से patronage है या फिर कोई ऐसा नाम use कर रहे हो जो आपने prescribe कर रहा है तो आपको CG का prior approval लेना पड़ेगा अगर आप कोई ऐसा नाम use कर रहे हो जिससे ऐसा लगता है central government या state government का patronage है support है आपको या दूसरा कोई words जो आपने prescribe किया है वो use कर रहे हो तो आपको CG का prior approval लेना पड़ेगा सर नाम रखने के बाद approval लोगे नहीं चलेगा approval लेकर के फिर नाम रखना पड़ेगा आपको प्राइर approval word is very important या पर previous word is very important इसका आपको question दिखेगा question bank में right अब सर rule no.8b में इन्होंने नाम दिये हैं कौन कौन से नाम दिये हैं ये सारे नाम सर और ये सब तो यादी नहीं होगा सर ये दो कॉलम तो यादी नहीं होगा शुरू का तीन पहले एक बार पढ़लो बस उतना ही अगर ये नाम अगर आप अपने नाम में जोड रहे हो ना तो आपको previous approval लगेगा सर ये नाम अगर हिंदी में भी आप इंडिया के जगा भारत वर्ड यूज़ कर रहे हो तो भी आपको CG का prior approval लेना पड़ेगा अगर अगर कोई government के scheme का नाम जन धन यूज़ना scheme का नाम है आप जन धन company खोल रहे हो तो को scheme के नाम पे या भारत नाम या इंडिया नाम ये सब भी यूज़ कर रहे हो previous approval लेना पड़ेगा और तो हदों के सुनो अगर तुम अपने नाम में bank, mutual fund, insurance इस तरह के words यूज़ कर रहे हो तो आपके कोई regulator होंगे Reserve Bank of India, SEBI ये लोग सब regulator होंगे तो regulator का जो भी compliance है वो आपने comply कर लिया है ऐसा आपको एक declaration देना पड़ेगा that by the applicant that all the requirements by the respective regulator has been complied with मतलब मानलो अगर मैं bank word यूज़ करना चाहता हूँ तो मैं जब apply कर रहा हूँ ना तो मेरे को बोलना पड़ेगा कि bank को कौन govern करता है RBI, RBI के जो भी conditions है वो सारे मैंने meet कर लिये हैं तुम मेरे को चुप-चाप दे दो ना रेजिस्ट्रेशन ठीक है समझें के आवाली गोलो हां की नहीं अरे बोलो येस और लो चलो साथ आगे बढ़ते हैं अब सर उसके बाद मैंने आपको बताया था अगर आप एक government company हो तो आपको नाम के आगे suffix लगाने की जरुवत नहीं है अगर आप एक sectional company हो भी suffix लगान OPC word use करना पड़ेगा आपको क्या करना पड़ेगा bracket में OPC और आगे private limited लिखना पड़ेगा समझें अरे बोलो हां ठीक है उसके बाद सर reservation of name की बात करते हैं आप अगर चाहो तो आप अपना name reserve करवा सकते हो सर देखो दो लोग नाम reserve करवाते एक तो नया company और एक existing company अगर आ identical तो नहीं है ना, कोई offense तो नहीं, undesirable तो नहीं है, अगर उसको सारी चीज़े ठीक लगेगी वो आपका नाम reserve कर देगा, कितने दिन कले नाम reserve करेगा सर अगर आप एक new company हो तो 20 दिन कले और अगर existing company हो तो 60 days कले, किसको जाधा time मिल रहे है, किसको जाधा time मिल रहे है, existing company को जाधा time मिल रहे है क्यों क्योंकि हमको existing company पे जाधा वरुस है नहीं company का क्या है अगर आपने अपना नाम reserve करवा दिया और बाद में पता चला कि जो आपने documents furnish किया था वो जूट है या incorrect है तो क्या होगा सर तो फिर सुनो अगर company अभी पर अगर आपकी company इंकॉर्पेट नहीं हुई है तो अगर आपकी company इंकॉर्पेट हो चुकी है तो सुनो यहां पे आप फस जाओगे यहां पे registrar को power दिया गया है, कि registrar reasonable opportunity of being hurt देने के बाद, तुम तीन चीज़े कर सकते हो, company को order करो, कि company तुम अपना नाम change करो, और यह जो नाम change करने का हम order दे रहे ना, तीन मेने के अंदर कर देना, OR pass करके, तीन मेने के अंदर कर देना, सर देखो, यह order कौन दे रहा है, यह order registrar दे रहा है, registrar खुद कभी भी winding up का order नहीं दे सकता, winding up का order कौन देता है, winding up का order कौन देता है, बच्चो, winding up का order देता है, tribunal तो registrar क्या करेगा, tribunal को application देगा, कि भाया, यह ले winding up का order जरा सा pass कर देना, बस सर मेरे साथ सुनते रहो, खतम हो जाएगा, क्या मज़ा हैगी आपको उसके बाद, सर, MOA के forms लिखे हुए यहाँ पे, सुनो, MOA के forms क्या है, आपको पता है न, कैसे लिखते हैं, limited company, unlimited company, limited by shares guarantee, unlimited company, shares guarantee में, guarantee में दो पाट होगा, without liability, with liability, sorry, without share capital, with share capital, unlimited में भी दो होगा, without share capital, with share capital, पिर, जब आप MOA की बात करोगे, ABCDE लिख देना, जब आप AOA की बात करोगे, FGHIJ लिख देना, सर, आप समझ रहे हैं, revision class में समझा नहीं पाऊंगा, पर में को पता है, आप समझ गये, मेरको पता है, आपनने class में लिखा है, इसको कार दो, इसको कोई relevance नहीं है, अब आज हो doctrine of ultra virus क्या कहता है, doctrine of ultra virus ही होता है, यह company के object से, आपको चार point याद करना होगा, PVRS, यह आपका object clause है, object clause के अगर बाहर जाके आप काम कर रहे हो, तो जो काम किया वो void है, वो prohibited है, प्रोइबिटेड जाही नहीं सकते है, चले गए तो वो void है, void अगर काम कर लिया, तो अगर सारे members भी approve कर दे, पि वो ratify नहीं कर सकते, और ना ही company, ना ही या बाहर वाला party एक दूसरे को sue कर सकता है, सर, अगर आप outside object clause जाके काम करते हो, तो doctrine of ultra virus applicable हो जाता है, और आप लोग क्या नहीं कर सकते, आप लोग अब PVRS हो जाता है, P prohibited है, एक तो मत करना, V कर लिया तो void है, R ratify नहीं कर सकता, कोई member के assent देने से कोई फरक नहीं पड़ता, और S एक दूसरे को sue नहीं कर सकते, सर, दो case law था, जो ये चार मेरे चीज़ा आपको बताई न, ये कैसे decide हुआ था, ये case law से decide हुआ था, ये law में नहीं लिखा है, case law से आया, तो सर, law में क्या नहीं लिखा हुआ है, तो दो case law क्या है, राजेंदरनात्धधः दतता वर्सेच शेलेंदरनात्मुखर जी, और दूसरा क्या है, आश्बरी railway carriage वर्सेज आईरन, रसेजेश रिची, सर, राजेंदरनात्धः दतता वर्सेच शेलेंदरनात्मुखर जी में क्या decide हुआ था, यहाँ पर यह डिसाइड हुआ था मेरी बात यह सुनना कि अगर आप अल्ट्रावाइरस Act नहीं कर रहे हो अगर आप इंट्रावाइरस Act कर रहे हो मतलब वो जो company के power के अंदर है पर वो respective director के power में नहीं था तो law बोल दा इसको ratify कर सकते हो company कर सकती थी पर जिस director ने किया वो नहीं कर सकता था तो आप shareholder से ratify कर वा सकते हो कोई problem नहीं है क्योंकि इंट्रावाइरस टुदा Act है Sir house of lots वाले case में Ashbery railway carriage versus Richie के case में क्या हुआ था आपको यादे Ashbery railway carriage ने Richie को थोड़ा सा finance दे दिया था finance दे दिया था जबकि उनके MOA में कहीं भी finance देने का power नहीं था तो बहुत लड़ाई हुई उनके बीच में और लास्ट में house of the lots नहीं ये बोला कि जब Ashbery railway carriage company है उसने जब Richie को finance दिया ना उसने अल्ट्रावाइरस Act किया अल्ट्रावाइरस Act वॉइड होता है रिची जाकर के आप Ashbery के उपर case नहीं कर सकता क्यों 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 क्योंकि यार रिची को memorandum निकालना चाहिए था क्योंकि memorandum तो एक public document है और रिची को पढ़ना चाहिए था और पढ़के देखना चाहिए था यार तू तो मेरे को सब भी एक transaction valid है, सब भी एक transaction void रहेगा, क्यों? क्योंकि ultra virus act है, मतलब तुमने अपने limit के बाहर जाकर के काम किया है, पर सर, आज के जमाने में ये provision का कोई relevance नहीं है, क्योंकि आजकल चुटकी में SR pass करके memorandum change हो जाते हैं, आपको पता है न, SR pass के memorandum का object clause बदल डालो, समझे? अरे बोलो समझे क्या? हाँ सर, lobby like, हद में रहो, correct, चलो सर आगे बढ़ते हैं, उसके बाद सर अपनने section 5 पढ़ना है, article of association बहुत easy है, article of association क्या बताता है, सर, company का internal rules and regulations बताता है, वो बाहर की चीज़े नहीं, अंदर की चीज़े बताता है, company कैसे operate करेगी, आप मेरी बात ध entrenchment provision डाल सकते हो, entrenchment provision जब भी याद है, तो याद करना है एक ताला, यह ताला क्या बोलता है, आपको generally AOA amend करना है न, alter करना है तो आपको SR लगते है, पर कभी-कभी आप एक entrenchment provision डाल सकते हो, कि यह provision AOA का amend करने के लिए, आपको more restrictive process than SR लगेगा, word बोलो सर, क्या बोला मैं more restrictive than those applicable in case of SR, वो आपको conditions लगेगे, पर तब शायद 80% approval, 90% approval, इस थरा का आप condition डाल सकते हो, सर यह entrenchment provision डालोगी कभी, दो समय पे डाल सकते हो, या तो company के formation के वाक्त, या बाद में amendment करके भी डाल सकते हो, अगर आप amendment करके डाल रहे हो, तो आपको ध्यान रखना, public company की case में SR लगेगा, और private company के case में सारे members का consent लगेगा, सारे members का consent लगेगा, तब भी आप क्या कर सकते हो, amendment करके entrenchment provision डाल सकते हो, पर public company के case में क्या लगेगा, आपको SR लगेगा, और जब आपने AOA में entrenchment provision डाल दिया, तो एक बार अंटी को भी बता देना, ROC को, कि ओ मैडम, डाल क्या, what is the effect of entrenchment provision, that to alter a particular provision, condition more restrictive than SR would be required, दूसरा, कब डालोगे, अरे provision, कब डालोगे entrenchment provision आप AOA में, दूसरा, आप कब डालोगे, या तो formation के समय, या alteration के समय, या फिर amendment करके, amendment अगर कर रहे हो, तो public company में 75% और private company में all members का approval आपको लगेगा, उसके बाद सार, आप एक notice दे IJ है, पर है FHGI, जो बच्चे आप लोगों को, जिन्होंने नहीं पड़ा है, वो जो नहीं समझ लें, उनको छोड़ दो, कोई बात लें, आपको जो समझाया गया, आप उसी से समझ लो, कोई problem नहीं है, चोलो से, आगे, सार, doctrine of indoor management बहुत आसान है, doctrine of, जो मैंने public document वाला point पताया था, कि आपका memorandum एक public document होता है, उसका क्या context था, memorandum उसमें लगता था, doctrine of constructive notice, मतब एक company, अगर, एक company के साथ, अगर कोई इंसान डील कर रहा है, तो यह माल लिया जाता है, इसको constructive notice है, इसको पहले से memorandum के बारे में पताया है, पर सार, उसका एक exception आया, doctrine of indoor management, जो outsiders को protect करने आया, और बोले, outsider are not supposed to be aware of the internal affairs of the company, they can only believe in what the company is saying, तो sir, अगर, यहाँ पे लिखा है, कि person dealing with the company cannot be assumed to have knowledge of internal problems of the company, अगर की बात है, हमको नहीं पता, भाई, stakeholder need not inquire whether the necessary meeting was convened, और held properly, etc., यह जो doctrine है, indoor management का, यह protect करता है, outsiders को, external members को protect करता है, और, और, वो यह बोलता है, that people are entitled to presume that internal proceedings are as per document, मतलब बाहर वाले इंसान को, अगर आपने बोला, SR pass हो गये, तो वो आपकी बात पर मान लेगा, SR pass हो गये, वो पूरा PhD नहीं करेगा, meeting बुलाई थी, क्या यह हुआ था, क्या वो हुआ था, अब sir, doctrine of indoor management क्या है, पहले doctrine of constructive notice आया, उ doctrine of indoor management लाने का reason क्या था, उसका reason दो था, सबसे पहला, company के अंदर क्या हो रहा है, वो बाहर वालों को पता नहीं होता, it is not a matter of public knowledge, घर की बात घर में ही रहती है, और दूसरा, अगर आप doctrine of indoor management नहीं लाते है, तो company इसका misuse करके, creditors के पैसे देने से बच जाता, अगर आप doctrine of indoor management नहीं लाते, तो doctrine of constructive notice यूज करके, company creditors के पैसे देने से बच जाता, the company could escape the creditors, escape कर जाते, चुपके निकल जाते, कैसे, आप बोलते, अच्छा, loan हमने लिया था, हमने नहीं लिया था, हमने नहीं लिया था, हमसे तो पूचा ही नहीं गया, तो इस तरी किसा आप outsider को escape कर जा पर तीन case में साली, तुमको भी नहीं protect करेंगे, पहला, knowledge of irregularity, अगर तुमको पहले से पता था, अगर तुमको पहले से पता था, कि यहां पे गड़बड है, फिर भी तुमने काम नहीं किया अडंग से, तो फिर हम आपको, हम आपको protect नहीं करेंगे, in case the outsider has actual knowledge of irregularity within the company, the benefit of DIM will not be available, दूसरा negligence, अगर आप थोड़ा सा भी effort डालते हैं, अगर आप थोड़ा सा minimum effort भी डालते हैं, तो आप discover कर लेते हैं, जो irregularity है, पर आपने वो effort डाला ही नहीं, क्यों बोले, doctrine of indoor management है, law बोला, उस समय में हाथ छोड़के चला जाओंगा तेरा, उसके बाद, sir, forgery का case, अगर forgery का case आता है, तो law जो है, वो सोनपरी के तरह काया बोजाता है, बोले, एक तू बिक तू जिम पदू था, तो sir, forgery के case में क्या होता है, अगर forgery हुआ है, तो sir, nothing can validate forgery, forgery is void, forgery is फुड़ा का पुड़ा वॉइड, तो law ने बोला, forgery के case में, doctrine of indoor management applicable नहीं होगा, because forgery is null and void, ठीक है, sir, यह आपका doctrine of indoor management था, तो doctrine of constructive notice होगया, doctrine of indoor management होगया, अब आगे समझो दोस्तो, section 6, act to override memorandum, यह act to override memorandum क्या है? Act to override memorandum मतलब क्या है, sir, act or memorandum यह article में, यह agreement यह resolution में, एक तरफ कौन कौन है, memorandum, article, agreement, resolution, एक तरफ है act, दोनों में से किसका पलड़ा भारी है, sir, act का पलड़ा भारी है, अगर act और इसमें conflict होएगा, तो act जीतेगा हमेशा, act to override memorandum, association, articles, agreement, resolution, सारी चीज़ों को क्या करता है, override करता है, पर सर सुनो, अगर दोनों में conflict आया, तो यह वाला जो provision है, memorandum का article का, यह void मान लिया जाएगा, यह valid माना जाएगा, बहुत simple है, sir, उसके बाद हमारा 6 के बा आपने MOIA, ROC के पैस दे दिया और company form हो गई, तो क्या होता है, sir, company और member एक दूसरे को binding हो जाते है, इससे क्या कर रहे हो, sir, binding हो जाते है, मतलब, company, members bind हो जाता है, company को जो पैसा promise किया है, वो देने के लिए, और company bind हो जाती है, members को जो service बोला है, वो देने के लिए, मान लो, अगर member ने बोला था, मैं share करी दूँगा, एक share 10 रुपे का था, 10 रुपे के पीछे आपने 5 रुपे भी दे दिया है, 5 रुपे और देने का है, तो जो 5 रुपे आपको देने का है, वो आपका strong liability है, आपको देना ही पड़ेगा, अगर आप company को पैसा नहीं दोगे, तो company आ साथ रखना company और member एक दूसरे से bind होता है, member member आपस में bind नहीं होता है, मतला आप भी reliance का share old करता हूँ, मैं भी reliance का share old करता हूँ, हाँ मैं और company, और आप और company bind होगे, पर मैं और आप bind नहीं हुए, ठीक है, मैं और आप bind नहीं हुए, समझे, all monies payable by a member to the company, shall be debt due from him to the company, सम section 13, section 13 का है sir, alteration of memorandum, alteration of memorandum बहुत खतरनाक section है, मैंने आपे summary बना की रखा है, आप ये summary से पढ़ लो, class में जो लिखा था, उससे भी पढ़ लो, और जो बाद में देख रहे हैं, तुम लोग इसको note भी कर सकते हो, अगर तुमको चाहिए तो, मेरी बात ध्यान से सुनना sir, आपके note से देख लो, काम चल जाएगा, नहीं, तो ये बाजुआला summary से भी पढ़ लेना, आपका काम चल जाएगा, और मैंने यह आपे पूरा crisp manner में summarize कर दिया है, सुनलो ध्यान से, sir, अगर आपको memorandum का alteration करना है, सबसे उपर, जिनको चाहिए आखे बंद कर लो, मैं म समझा दूंगा आपको एकदम, अगर आपको memorandum का alteration करना है, सबसे उपर आप ये ध्यान रखो, कि आपको तीन चीज़े करनी पड़ेगी, सबसे पहले SR pass करना पड़ेगा, दूसरा ही section का compliance करना पड़ेगा, और तीसरा ROC को altered memorandum देना पड़ेगा, क्या बोला मैंने, पह पहले वाले तीन पर focus करते है, name, state और आपका object, अगर आप अपना name clause change करना चाहते हो, company का नाम change करना चाहते हो, सबसे पहले आपको central government का approval लेना पड़ेगा, central government मतला मोधी जी देंगे approval, नहीं सर, मोधी जी ने ये task दे दिया ROC को, ROC का approval होगे, कि भाईया ये नाम छोड़ पड़ेगा, but otherwise अगर आप अपना name change करें तो approval लेना पड़ेगा, दूसरा, उसके बाद आप ROC को intimate कर देना, कि भाईया name change का approval तो आप ही ने दे दिया है, अब आप इसको note भी कर लो, और ROC आपको fresh certificate of incorporation दे देगा, नाम change effective तब से हो जाएगा, जबसे आपको COI मिला है, क् प्रीस समझे क्या, हासर, उसके बाद मेरी बात समझो, state change, अगर मैं करनाटका से महरास्टर आ रहा हूँ, जैसा reliance ने किया था, तो सबसे पहले मेरे को central government का approval लेना पड़ेगा, कौन देगा सर, CG के बहाफ में approval, इस बार ROC नहीं आएगा, इस बार regional director आएगा, regional director आपको approval कितने दिन के अंदर, जिस दिन application दिया, उसके 60 days के अंदर approval मिलेगा, सर, approval में वो तीन चीज़े चेक करेगा पहले, कि क्या, तुमारे पास अपने creditor का या debenture older का consent है, अगर consent नहीं है, क्या तुमने adequate security प्रवाइड कर रखी है उनको, या तीसरा, क्या तुमने adequate provision बना रख या ना, उसके बाद मैं intimate करूँगा ROC इसको, दोनों ROC को, कि approval आ गया, approval आ गया, और intimate करने के बाद, जो मेरा final ROC है, final ROC मतलब, जहां पर मैं जा रहा हूँ, मैं महरास्टर आ रहा हूँ, तो महरास्टर का जो ROC है ना, वो मेरको एक नया certificate of incorporation देगा, और उसके बाद मेरा state change effective हो जाएगा, सर देखो, एक करना टका में ROC था, एक महरास्टर में ROC है, मैं दोनों ROC को बताऊँगा, कि मैं state change कर रहा हूँ, पर मैं को CEO icon देगा, मेरा destination वाला ROC, कौन सा, महरास्टर वाला ROC, क्या तुम समझे, अरे मालिक बोलो हाँ, new वाला, correct, समझे सर, बोलो हाँ साब हाँ, साब हाँ, कसा में तुमको हाँ, बोलो, जल्दी कसा में तुमको हाँ, बोलो, तैंक यू, चलो सर, आगे बढ़ते, object clause की बात करते, object clause की बात करते, मेरी बात चुनो, object clause, object clause की बात करते, object clause में आपको बताया था, दो चीज़े होती, एक तो ordinary, एक extraordinary, ordinary object clause क्या था अगर मेरे company का object clause change करना है SR pass करो, change करो, ROC को बता दो क्या बोला मैंने SR pass करो, change करो, ROC को बता दो 30 दिन के अंदर ROC को बता देना, कोई बड़ी बात नहीं है मतलब खुल मिला के बोल रहा है SR pass कर लेना ठीक है, पर सर एक extraordinary clause भी था कि अगर मैंने public से पैसा raise किया है उसमें से कुछ पैसा unutilized है और अब ये unutilized पैसो का मैं object change करना चाहता हूँ तो लॉग ने बुला फिर देख बिटा, तिरको सबसे बहले SR pass करना पड़ेगा, SR pass करने के लिए जो भी SRगा details है, वो तिरको newspaper में चापना पड़ेगा और website में चापना पड़ेगा सर कितने newspaper में चापू दो, English और vernacular Vernacular मतलब क्या, जहां मेरा registered office है बहा का जो local language वाला newspaper है, वो vernacular newspaper होता है उसके बाद तीसरा, जो dissenting shareholder है जो नाराज shareholder है, उन लोगों को exit offer दिया जाएगा exit offer कौन देगा, सर, या तो company का promoter या shareholder in control, promoter कौन सर, जैसे reliance के promoter में मुक्येशंबानी आते है, वर shareholder in control में शायद नीतामबानी भी आ जाती है, तो वो exit offer देगे सेभी regulation के हिसाब से, और जब एक बार आपका object clause change हो जाएगा, आप आरोशी को 30 days के अंदर intimate कर दो गे, सर, dissenting shareholder मतलब आपके नाराज फूपा जो होते हैं, तो नाराज फूपा को आप exit offer दोगे और बोले के चलते बनो भी है, समझे क्या? समझे मालिक, object clause एक बार फिर से बता दे रहा हूँ, ordinary, extraordinary, ordinary मतलब यह दोनों word law में नहीं लिखा है, मैं बता रहा हूँ, ordinary मतलब क्या? जेनरली अगर object clause change करना है, SR pass करो, आरोशी को inform कर दो, पर अगर आपने public से पैसा लिया दा, और public का पैसा unutilized है, उसमें अगर application भी देना पड़ेगा, और dissenting shareholder को exit offer दोगे, SEBI regulation के हिसाब से, dissenting shareholder को exit offer दोगे, SEBI regulation के हिसाब से, कौन देगा exit opportunity, promoter देगा या shareholder in control देगा, या तो promoter देगा company का, या फिर shareholder in control आपको exit offer देगा, क्या आपको मेरी बात समझ आई, अरे बोलो हाँ, यह आपका पूरा provision है sir, और मैंने सारा cover कर लिया, आप आजाओ sir, articles के alteration पे बहुत आसान है, अगर आप अपना articles alter करना चाहते हो, तो आपको SR pass करना पड़ेगा, को, चला, माला माहित नहीं ते सांगा, आपको SR pass करना पड़ेगा, अभी अगर आपका conversion हो रहा है company का, private company से public company हो रहे हो, या public company से private company हो तो सुनो, उसको भी alteration माना जाता है, पर अगर आप public company से private company हो रहे हो ना, तो आपको CG का approval लेना पड़ेगा, चोटे से बढ़े हो इंडिया में बढ़ो, कोई problem नहीं है, पॉब्लिक से अगर private पे आ रहे हो ना, तो तुमको CG का approval लेना पड़ेगा, अब सर एक बात समझो, private company अपने article में तीन चीजे लिखता है, अगर तुमने कोई भी बात हटाई अपने articles में से, उसके बाद मैंने क्या कहा सर, जैसे ही आपका alteration होता है, 15 दिन के अंदर आप ROC को बता दो, कैसे बताओगे, सबसे पहले बताना, ये देख भाई, ये मेरा नया article है, ये पुराना ये नया, नये में क्या-क्या changes हुआ है वो बता देना, और उसके बाद जो नया version है वो दे देना आप, क्या बोलना, और अगर आपको approval of CG लगाए, सर, approval of CG कब लगता है, जब public से private में convert हो है, तो CG का approval लगता है, वो भी दे देना, तो सर, आप alteration बताना, आप उसको approval देना, और printed copy of the altered article, जो नया वाला है, वो भी तीनों के तीनों आप ROC को बेज़ दोगे, पंदरा दिन के अंदर, यह तो चीज है, ROC के पास 30 दिन में चले जाता है, पर MCQ बनाने में इनको तकलीफ हा रही थी, तो इन्होंने बोला, एक दो जगा पंदरा दिन लिग देते, वही कई मन करेगा, 21 दिन भी लिग देंगे चलो सर, आगे, उसके बाद मैंने क्या बुला, any alteration of AOA, registered under, shall be valid as if it were originally under the Indian articles, अच्छा जो लोग YouTube पे देख रहे हैं, तुम लोगों को सवाल यह होएगा, सर, यह notes कहाँ पे मिलेंगे, यह notes आपको नीचे description पे, मेरे website में मिल जाएगा, यह notes आपको, जो भी नीचे description दिया है वहाँ पे आपको मिल जाएगा, और यह notes आप यूज कर सकते हो, यह hard copy आने में आपके बाद 7 working days लगता है, क्या बात कर रहे हैं, जो बच्चे अभी देख रहे हैं, सर, क्या कर रहे हैं, चलो, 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 आगे सुनो, सर, उसके बाद मैंने क्या कहा, Andrew versus gas meter company, Andrew versus gas meter company क case में क्या decide भूआ था, article को alter करने का power है shareholder के पास, कैसे, SR pass करना पढ़एगा, article को alter करने का power किसके पास है, shareholder के पास, क्यों SR pass करना पड़ेगा, तो अगर आपको SR pass नहीं करना, अगर आपको, आप ये नहीं कर सकते हैं कि शेरोलडर अपना पावर किसी और को देजिए, बिल्कल नहीं, शेरोलडर तेरा पावर है, तेरे को ही यूज करना पड़ेगा, तो किसी को इस तरीके से transfer नहीं कर सकता सर यह क्या है आपका section 15 है, 14 है alteration of article, 13 था memorandum का alteration, 14 था alteration of article 15 क्या है दोस्तो 15 क्या है alteration to be noted in every copy तुमको भी पता है, मेरे को भी पता है, अगर कोई भी alteration हुआ, MOA, AOA की जितने भी copy से उसमें note कर देना, अगर कोई भी copy तुने note किये बिना issue कर दिया न भाई तो तेरे को एक लाख रुपया पर copy एक हजार रुपया पर copy का penalty लग जाएगा बोलो अपने जुआ के इस भी अपने मूँ से बोलो कितना penalty लग जाएगा, 1000 रुपीस per day, sorry, 1000 रुपीस per copy issued without alteration simple सी बात है sir, उसके बाद 15 के बाद आजो 17 पे, क्यों sir 17 भी similar बात करता है, कि अगर कोई member एक कंपनी का, वो अगर आके कंपनी को fees देता है, और MOA, AOA, agreement resolutions का copy मांगता है, तो ये company की responsibility है, कि 7 दिन के अंदर कितने दिन, 7 दिन के अंदर वो आपको MOA, AOA, ये सारी चीज़े पहुचा दे, MOA, AOA, Arctic agreement resolution अगर उसने नहीं पहुचाया ना, तो 1000 रुपया per day के हिसाब से penalty लगीगी, up to a maximum of 1 lakh रुपीस, 1000 रुपय दिन का, लेकिन maximum कितना है, 1 lakh रुपय का, कब अगर तुमने 7 दिन के अंदर नहीं पहुचाया उनको documents, 7 दिन के अंदर अगर तुमने documents नहीं पहुचाया उसको कौन से documents सर, MOA हो गया, AOA हो गया Arctic agreements हो गया, resolutions हो गया समझे WEL की full firm सर, whichever is lower होता है, बिटा, whichever is lower, मेरेको पता है, तुम लोग WEL की आदत है, मेरेको सुधार लुंगा में अपनी आदत, सुधार लुंगा में सारी बुरी आदत है, छोड़ दूँगा, मेरी बात सुनो दोस्तो, section 2L के आए, registered office of a company what is registered office of a company, बहुत तगड़ा provision है मेरे तरफ देखना, एक जटके में खतम हो जाएगा, दोस्तो, देखो, मैंने आज company incorporate कर ली, मेरेको कुछ दिन के अंदर registered office ढूंड लेना पड़ेगा, बताओ कितने दिन, 30 days के अंदर, उसी 30 days के अंदर, मेरेको registered office का verification जो है, ROC को दे देना पड़ेगा, मतलब उसका rental agreement हो गया, electricity agreement हो गया, जो भी है, मेरेको ROC को दे देना होगा, क्या करना होगा, ROC को दे देना होगा, उसके बाद सर मैंने गी बोला, जब registered office ले लेते हो तो सजाना शुरू कर देना, कैसे, आपको 4 चीज़े करनी पड़ेगी, अपने office के, सारे office के बाहर, नाम और अपना address लिखना पड़ेगा, तीन चीज़ों का ध्यान रखना, conspicious position होना चाहिए, मतलब दिखरा होना चाहिए, legible format होना चाहिए, पढ़ने लाइक होना चाहिए, और local language में होना चाहिए, office के बार name और address हो गया, दूसरा, वाह, दूसरा, दूसरा क्या बोला सार, आपकी company का जो seal है, उसमें आपका नाम engraved होना चाहिए, company का जो seal है, उसमें नाम engraved होना चाहिए, तीसरा, आपका जो business letterheads है, जितने भी आपके documents है, उसमें आपके company का नाम, address और sin होना चाहिए, corporate identification number होना चाहिए, और चौथा, जो भी आपका promissory note, bill of exchange हुंडी है, उसमें आपका नाम होना चाहिए, promissory note, bill of exchange हुंडी, ये चार चीज़े मैंने आपको बोली सर, ये चार चीज़े आपको ध्यान रखना, office के बार, seal के उपर, business letterhead, और promissory note, office के बार, नाम address डाल देना, तीन चीज़े ध्यान रखना, conspicuous, legitimate, और language जो है, और उसके बाद seal, engraved होना चाहिए नाम, तीसरा business letter में, नाम और address और sin होना चाहिए, और promissory note में आपका नाम होना चाहिए, पर सर सुनो, अगर पिछले दो साल में आपने कभी भी अपना नाम चेंज किया है, तो नए नाम के साथ हर जगा formal नाम भी डालोगे, मतब जैसे कि Facebook जो है, अगर उसने पिछले दो साल के अंदर अंदर ही नाम चेंज किया है, तो वो अपना Facebook मेटा नाम के साथ साथ Facebook का नाम भी यूज़ करेगा, कैसे लिखते हैं से, ब्रैकेट में formerly known as, formerly known as, उसके वाद से registered office की change की बात करते, और ये सबसे प्रगड़ा provision है, तुमको अगर याद होगा तो, याद है कि तुमको याद है कि भाई लोग, ते ले ओ भाई लोग, और भाई हो, और, बोलो बोलो, तुम बोलो, मैं ढूंड रहा हूँ ताकि तुमको चार्ट से ही करा दू, अगर रेजिस्टर्ड ओफिस है, तो रेजिस्टर्ड ओफिस है, तो रेजिस्टर्ड ओफिस अगर आप शिफ्ट कर रहे हो, मालो उचसे अपका स्टेट चेंज हो रहा है, कटना टका से महारास्टर आ रहे हो, तो तो हमने सेक्शन 13 में कवर किया था, section 30 में क्या बोला था हमने कि regional director जो है वो 60 दिन के अंदर आपको approval देगा वो approval दोनो ROC को दोगे और एक ROC जो है वो आपको certificate of incorporation देगा 30 दिन के अंदर तो 60 और 30 पर से जब आप same state के अंदर हो मतलब आपका state change नहीं हो रहा है पर तो आप ये पूछना कि बहुत city town village के अंदर हूँ या नया city भी जा रहा हूँ city town village के अंदर अगर हूँ ना तो लोकेत है board resolution ले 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 ना shareholder के approval की ज़रुवल की ज़रुवत नहीं है उसी जगे पे तो ना shareholder को क्यो परिशान करना पर अगर city town या village के बाहर जा रहे हो ना तो shareholder को चुना पड़ेगा सर city town या village के बाहर जा रहे हो ना तो सवाल ही होता है ROC same है की बदल गया अगर वो same है ROC same है तो board resolution लगेगा SR लगेगा क्योंकि shareholder का city चोड़ के जा रहे हो आप और तीसरा आपको ROC के बज़े से कोई approval नहीं लगेगा central government का कोई approval नहीं लगेगा पर अगर आपका ROC भी change हो जाता है ना तो sir आपको board resolution और SR तो लगे गई साथ में CG का भी approval लगेगा कौन देगा CG के बिहाफ में approval CG के बिहाफ में approval regional director देगा कौन देगा? regional director sir यहाँ पर regional director को 30 days मिला है sir जब state change हो रहा है regional director को 60 days मिला था क्यों? क्योंकि उसको दो अलग-अलग state के ROC से बात करना था यहाँ पर तो उसको उसी ROC से बात करना है जो उसके अंडर है मतला मालनो मुंबई से पूने जा रहे हो तो यह 30-60-30 है यहाँ पर कितना था जब state change हो रहा है तो 60-30 था बस यहाँ पर कितना है 30-60-30 है क्या दूंको मेरी बात समझाए? यहाँ पर मैंने एक और तरीक से लिख रहा है आपके लिए मालनो बैंडरा में होआ city यह special board resolution, special resolution और CG का approval अगर आप within city town village, same city town village में हो तो आपको देखो board resolution तो भाई हर जगा लगेगा और बात नहीं करेंगे special resolution नहीं लगेगा पर अगर city के बाहर जा रहे होगा तो special resolution लगेगा पर क्योंकि ROC सेम है तो आपको CG का approval नहीं लगेगा इसर बाहर भी जा रहे हो बना हुआ है समझे क्या सर ये line पढ़ो आगे बढ़े सर चलो उसके बाद सर section 10 A सुनो मेरी बात commencement of business ये वाला section क्या कहता है दो चीजे करने से company को रोका जा रहे company business शुरू करना है या अगर पैसे बॉरो करने है business शुरू करना है या पैसे बॉरो करने है दो condition का ध्यान रखना सबसे पहला condition सुनो सुनो सबसे पहला condition क्या है कि तुमको एक declaration देना पड़ेगा company के director को एक declaration देना पड़ेगा ROC को क्या declaration कि भाया जो subscribers to memorandum थे ना उन्होंने जो पैसा promise किया था उन्होंने वो पैसा पे कर दिया है the subscribers have paid the value of shares that they had agreed to take in ये declaration गोट दे रहे director दे रहे कितने दिन के अंदर जिस्दिन आपकी company incorporate वी ना उसके 180 days के अंदर आपको ये declaration देना पड़ेगा ROC को दूसरा आपको ये बताना पड़ेगा 30 days के अंदर आपका registered office जो है वो verified हो गया है कौन सी section के अंदर section 12 के अंदर आपका RO verify हो गया है 180 दिन के अंदर declaration दे रहे हो 30 दिन के अंदर RO आपका verify हो गया है इन में से कोई भी अगर चीज नहीं करोगे तो आप अपना काम शुरू नहीं कर सकते बिजनस शुरू नहीं कर सकते पर अगर आपने कर दिया इस section का default कर दिया तो आपको penalty लगेगा 50,000 रुपे का company को and officer in default को हर दिन का 1000 रुपे लगेगा अप टू 1,00,000 रूटी ठीक है पर sir अगर सुनो अगर आपने 180 दिन के अंदर declaration भी नहीं दिया और आपने अगर business भी शुरू नहीं किया और ROC को लग रहा है कि तुम business नहीं कर रहे हो तो वो क्या करेगा बिटा वो तुम्हारा नाम हटा देगा register of companies से जब काम ही नहीं करना है तो क्यों नाम लेके रखाए या तो काम करो तभी ना नाम लेके रखोगे तो law ने बोला कि अगर आप business declaration नहीं देते हो और ROC के लगता है तुम business भी नहीं कर रहे हो वो कार्ट देगा नाम कार्ट देगा तुम्हारा नाम ROC में से अब सर उसके बाद एक बात सुनो अगर आप declaration दे रहे हो तो आपके declaration पर कैसे वरुशा करेंगे तो law ने बोला जब director declaration देता है न उसके साथ आपको एक certificate लगाना पड़ेगा वो कौन देगा certificate CA देगा या CS देगा या cost accounting in practice देगा पर वो certificate verify करके देगा जो director का declaration है उसको verify करवाना पड़ेगा और सुनो सर और अगर एक company है जो कुछ ऐसे object ये पड़ो ये वाला line if a company pursuing objects requiring registration of any sectoral regulator then the registration और approval shall be obtained and attached to the declaration बदर सर मानलो आप banking का काम कर रहे हो अपको अगर RBI का approval लेने की ज़रू होते कोई registration लेने की ज़रू होते तो जो 180 दिन के अंदर आप declaration दे रहे हो ना उसके साथ साथ आप ये भी attach करोगे 180 दिन के अंदर जो declaration दे रहे हो आप उसके साथ ये भी attach करोगे जो approval आपको आया है banking का सर बहुत आसान section है दो चीज़े मत करना business शुडू मत करना loan मत लेना जब तक 180 दिन के अंदर declaration नहीं दे देते कि हाँ भी या जो पैसे हमने मांगे थे वो आगया है और दूसरा जब तक registered office का verification नहीं हो जाता क्या तुमको समझा हाँ सर आगे बढ़ते सर section 16 क्या है rectification of the name of a company rectification of a name of a company मतलब क्या तुमारा नाम सुधारना सुनो क्या हुआ है अगर गलती से या अंजाने में या जाने में if with through in advertence or otherwise क्या लिखा है if through in advertence or otherwise क्या हो रखा है एक company ने अपने आपको उस नाम से register कर वा लिया जो किसी existing company के नाम से identical है और ऐसा central government को खुद से पता चलता है suomotu किसी को कुछ नहीं बोला मैं मैं बोल रहो suomotu मैं तब खुद से पता चलता है in the opinion of central government the name of a company is identical to the name of an existing company then what will happen central government will direct the company to change its name and then the company will have to change its name within 3 months by way of passing an ordinary resolution OR पास करके अपना नाम चेंज कर लेना ये तो कब जब CG को खुद से लगा दूसरे case में क्या होता है अगर मालो मैंने अपनी company बना ली tomato limited और zomato limited जो है जो इस trademark का register proprietor है वो अगर जाके CG को application करेगा कि मेरा नाम जो है वो identical है या closely resemble करता है तो central government उस application के basis पे मेरे को order pass करेगा कि 3 मैंने के अंदर OR pass करके नाम change कर दे पर सर यह जो application zomato जाके दे रहा है बहुत strict condition है कि आपको 3 साल के अंदर application देना पड़ेगा मतला मैंने जब tomato बनाया तो zomato को उसके 3 साल के अंदर जाकर application देना पड़ेगा उसके बाद उसका application valid नहीं रहेगा चाहे name same क्यों ना हो तो law ने क्या बोला यह on an application application क्यों दे रहा है by a registered proprietor of a trademark within 3 years of incorporation that the name is identical with or two nearly resembles in the opinion of the CG then in that case CG may direct the company to change its name और company 3 मेने के अंदर change करेगा अब sir सुनो जब भी आपको नाम change करने के लिए बोला गया है आप नाम change करके 15 दिन के अंदर ROC को बता देना थाकि आपको ROC एक नया CUI दे रहेगा वापस से ROC को कित्ते दिन के अंदर बताने बोला गया है sir 15 दिन के अंदर बताने बोला गया है अब last वाला provision सुनो यह important है अगर तुमको order दिये थे फिर भी तुम 3 मेने के अंदर अपना नाम नहीं change करेगा तो central government तुमारा नाम change करेगा मालनो तुमारा company का नाम tomato limited था काट के अभी जंड limited लिख देगा जंड limited लिखने के बाद वो आपको उसी नाम पर रहा certificate of incorporation दे देगा यह लोग बढ़ाई हो तुमारे का जंड हुए इस तरीक है और तुमारी company का नाम change कर देगा तो मैंने क्या भूला CG shall allot a new name and shall enter the new name in register of company and issue a fresh COI thereafter सर अब एक बात बताओ तुमारे को tomato limited से जंड limited कर दिया तुम वापस से उस जंड limited को भंड limited कर सकते हो गया तुम कर सकते हो तुमारी मर्जी कोई problem नहीं है चेंज करने से तुमको कोई नहीं रोक रहा है उसके बाद सर section 18 क्या है conversion of a company conversion of a company क्या है अगर तुम अपने company को convert करना चाहते हो मालनो limited company है उसको unlimited company करना चाहते हो या वैसा वर्सा इस तरह का अगर conversion करना चाहते हो तो आप बिलकुल करो लेकिन उसके लिए आपको MOA, AOA का alteration करना पड़ेगा उसके बाद आप क्या करोगे सर conversion करने के बाद ROC को apply करोगे और ROC application के बाद आपका former registration close करेगा और आपको नया COI देगा मतलब सर आप MOA, AOA alter कर रहे हो ROC को apply कर रहे हो COI मिल रहे है आपको और जब आपका conversion हो जाता है ना तो सुनना जिस दिन आपका conversion हुआ उसके पहले का आपका DLOR Debt, Liability, Obligations और Contracts, DLOC Debt, Liability, Obligations और Contracts ये सारे effect नहीं होंगे ये सारे जैसे थे वैसे के वैसे ही रहेंगे वैसे के वैसे ही रहेंगे क्या लिखा है The registration of a company shall not affect Debt, Liability, Obligations और Contracts of the company and such Debt, Liability, Obligations or Contracts may be enforced as if the registration has not been made मतलब सर मालनो पहले Unlimited Company थी बाद में Limited Company बन गई तो जब Unlimited Company थी तो उसके Debt, Liability, Obligations और Contracts जो थे वो अब इंपक्ट नहीं होंगे और आने वाले इंपक्ट नहीं होंगे पर अगले आने वाले तो ज़रूर इंपक्ट हो जाएंगे ठीक है चलो सर, उसके बाद बहुत सिंपल है सर, Section 19 Section 19 क्या कहता है अगर एक Subsidory Company है, एक Holding Company और एक Subsidory Company है अगर तुने अलोट कर दिया तो यह अलोट्मेंट वाइड है क्या बोला Subsidory तो Holding के पास मत जाना Holding तो Subsidory को मत देना Shares और अगर तुमने दे दिया तो वाइड हो जाता है अगर तुमने दे दिया तो वाइड हो जाता है यह बहुत important है उसके बाद मेरी बात सुनो जर तीन exception है इस चीज के इस चीज के तीन exception है पहला तुम Legal Representative अगर हो और Legal Representative के भीहाफ पे तुम Sharehold कर रहे हो दूसरा अगर तुम Trusty Capacity में अगर Sharehold कर रहे हो तीसरा आप पहले Shareholder थे और बात में Subsidory बन गए यह तीसरा आप Shareholder थे इवन बिफ़र यू बिकेम अ Subsidory पर सरे एक बात याद रखना यह तीन exception है जहां पे Subsidory Company अपने Holding Company का पकड़ सकती है लेकिन अगर Subsidory Company, Holding Company का Shares होल्ड कर रहे है सुनना यह दो case में आपके पस फिर भी Voting Rights होगा पर यह third case में आप जो हो vote नहीं कर सकते आप Company के meeting में जाके vote नहीं कर सकते बहुत गंदे लोग आ रहे हैं मेरी class में बहुत गंदे लोग आ रहे हैं तुम लोग बहुत जादा understood understood कर रहे हैं बहुत गंदे लोग आ रहे हैं सिनव SS की vines मोले हाँ यही सही बोला तुमने, I hate my mind, that is the truth, मैं ने तुमको बोला था, मैं एक जरिया हूँ जो तुम्हें तुम्हारी सोच से मिलाता हूँ, ठीक है? सर, घर के बाहर निकालने वाले, सुनो मेरी बात, तुम लोग बहुत गंदे लोगा, तुम लोग बहुत बिगडे लोगा, तुम लोग अपनी उमर से 6 साल आगे चल रहे हो, सुनो, सर, चलो, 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 दोस्तों बसही खतम करते हैं, मेरी बात सुनो, सर, मैंने क्याओ कि तीन केस में आज आप शेर ini कर सकते हो? सर, सुनो, मैंने क्या बूला? यही बाते तो बातने याद आईगे, सुनो मेरी बाते, मैंने क्या बूलाओ आपको, यह जो right to vote होता है, ना, राइट टू वोट होता है ना, वो दो case में मिलता है, legal representative और trustee की case में मिलता है, और कोई case में आपको right to vote नहीं मिलता है, उसके बाद ज़र, यह second वाला point काट दो, और मैंने आपको एक point समझाया था, यह point पूरा हमने class में cover किया था, आपको कुछ नहीं समझ रहे, आपको बस इतना समझ रहे, कि आप अगर legal representative यह trustee की capacity में sharehold कर रहे हो, आप बिंदाज जाके meeting में vote कर सकते हो, पर अगर आप पहले shareholder थे, बाद में आप subsidiary बन गए, तो जाके आप vote नहीं कर सकते, सर एक बात बताओ, मैं यह तीनों मैंसे कोई भी case में shareholding कर रहे हो, company 1-1 का bonus issue करती है, तो मेरे को भी मिलेगा क्या, मैं subsidiary हो, मैं holding का sharehold करता हो, क्यों? क्योंगी यह तीनों condition में से कोई condition स्वां मीट हो रहे है, तो holding company 1-2-1 का bonus देजिए है, मेरे को मिलेगा क्या? the answer is yes, absolutely, मिलेगा Sir, section 20, service of document service of document क्या है, अगर आप कोई भी document company को देना चाहते हो तो आप उसको, Sir, registered post, speed post, courier, registered office में छोड़ करके या electronic mode से बेच सकते हो क्या पांस तरीका है, Sir, registered post, speed post, courier, leaving it at it, सारो, और बाखी चीज़े पर अगर company, कोई notice दे रही है registrar को या किसी member को, तो उनके पास भी बैसा ही similar mode होता है, registered post होगया, speed post होगया, courier होगया, deliver होगया और ये सारी चीज़े होगया, पर सरे एक बात याद रखना, ये mode of delivery है, अगर आप member को को कोई, आप member को बोले, कि मैं registered post से बेजना पड़ेगा, पर आप more change कर सकते हो, extra पैसे ले करके ठीक है, उसके बाद सर नीधी company के लिए एक exception दिया है कि हर company जो है, सारी चीज़े notice वगेरा जो है, सारे members को बेजती है पर नीधी company glam ने एक exception दिया है नीधी, तुमको सब लोगों को देने की जरूत नहीं है, notice, तुमको क्या करना पड़ेगा, तुम लोगों को, उनी लोगों को members को notice देना, जिनका more than 1000 in face value और 1% of total paid up share capital है, whichever is less, जिनके पास share holding, नीधी company नीधी company, जिसके पास, उन members को notice देगी, जिनका share holding 1000 rupees in face value और 1% of the total paid up share capital, whichever is less, 1000 1000 in face value, और 1% of the total paid up share capital, whichever is less, सिर्फ इनको ही, इससे जादा जो share holding करते हैं, इनको देना, मतलब सिर्फ ये limit हो गया 1000 वाला share जो hold करते हैं, ये limit हो गया, इससे जादा जो hold कर रहे हैं, सबको notice physical form में जाएगा बाकी लोगों को notice नहीं जाएगा, आप क्या करोगे newspaper में छाप देना, और तुमारे company का जो notice board है ना, तुमारे office का जो notice board है ना, वहाँ पे लगा देना, उससे काम हो जाएगा, तुमको अलग से बेजने की जरुवत नहीं है सर, electronic electronic मतलब देना, electronic electronic mode से देने का मतलब क्या होता है, electronic mode से देने का मतलब दो ही होता है, facts और email बस इतना याद रखो, facts बेजना है, email बेजना है electronic mode होता है, last वाला point important है सुनना, अगर company अपने member को notice बेज रही है, किस चीज का notice बेज रही है, meeting का notice बेज रही है, और बेज रही है, post से बेज रही है, पोस्ट से बेज रही है, एक काम करो, आपके notes में यहापे पहले एक डबा बना लो, और यह डबे के बाजू में लिख लो, post, अगर आपके बस अगर वो एक meeting का notice है, उसके अलावा कोई भी अगर notice है, तो उसको ordinary course of post में जब भी deliver होता है, तब deliver माना जाएगा, जब भी ordinary course of post में deliver होता है, पर अगर notice का meeting है, sorry, meeting का notice है, तो 48 hours में उसको क्या माल लिया जाएगा, delivered माल लिया जाएगा, Sir, section 21 क्या कहता है authentication, कोई भी document या contract को authenticate कर रहे है, तो कौन करेगा, Sir, company का वो key managerial person, या वो officer या employee, जिसको board ने authorize किया है, वो sign करके authenticate कर सकते है, मतलब Sir, एक contract enter कर रहे है, तो कौन contract enter कर रहे है, उसको, सिर्फ contract enter कौन कर सकता है, अगर board ने किसी को authorize किया, KMP, officer या employee, तो उसके sign पे उसको authentic माल लिया जाएगा, और Sir, execution की अगर बात करे, कोई bill of exchange, बतलब माल लो कोई promiseary note बना रहे है, बिल of exchange बना रहे है, उसको execute कौन करेगा, ध्यान से दे सकते हैं, जब फिर एक director और एक CS दे रखे, wherever the company has appointed CS, अगर CS ने appoint हो रखा है, तो CS और एक director देगा, और अगर CS नहीं है, तो दो director करके देदेगा, अगर company में common seal नहीं है, इसी जरीके का provision, आपको अगर याद होगा, तो section 46, जो chapter 4 में आते हैं, उसों हम share certificate में भी पढ़ते है, share certificate कैसे बनता है, या तो common seal है, तो common seal लगा दो, नहीं है, तो common seal नहीं है, ये तो दो director या एक director और एक CS, अगर आपके company में CS है, तो, समझे, और sir, जब officially authenticate हो जाता है, ये document, तो उससे company bind हो जाती है, officially authenticate होने पर company bind हो जाती है, that's it guys, that's it. क्या revision करने वाले हैं, sir, आज की class में, हम revision करने वाले हैं, prospectus and allotment of securities के बारे में, शुरू करने के पेड़े एक चीज़, जो मैं आमिशा तुमको बोलूंगा, बोलता रहूंगा, करता रहूंगा, मेरे लिए video को like जरूर कर देना, ताकि आप लोगों की like करने से, ये सही logo तक पहुँच जाए, और मुझे बहुत खुशी होगी, जब ये बहुत लोगों को help करेगा, sir, बस, एक बार से जादा नहीं बोलेंगे, फिर एक बार लास्ट में और बोलूंगा, लाइक हो जाना चाहिए, और जो जो लोग like करेंगे, भगवाल, उनको मेरे तरफ से बेदो नमबर एक्स्ट्रा दे देना, लोग के paper में, चलो, चलो, इसका मतलग है नहीं कि 20 बार like करो, और बोलो हो गया, 40 paper का, 40 marks का जिबार, चलो sir, आज के session में हम पूरा का पूरा prospectus वाले chapter का revision करने वाले है, हमारा बहुत detail में इस पर class पर cover हो गया है, मैं आप लोगों को disclaimer देतू, ये revision videos है, आप लोगों के पस मेरे summary notes होंगे, और ये ता ultimate solution notes है, ये आप लोगों को कहा पर मिल जाएगा, नीचे description पर link मिल जाएगा, sir ये जो revision है, इसमें हम लोग पूरा section 40, section sorry, 23 से लेकर के 41 तक revise करेंगे, prospectus and allotment of securities, ये जो chapter ने ये दो पार्ट में divided है, पहला prospectus के बारे में, दूसरा allotment के बारे में, एक और आपको पता है, ये chapter दो पार्ट में divided है, एक public offer के बारे में, एक private placement के बारे में, तो sequence में शुरू करते है, section 23 से शुरू करते है, section 23 इसी भी बात करते है, दो चीजों के बारे में, एक बार फटा-फट मेरे को confirm कर दो, audio video clear है, एक बार बिस फटा-फट confirm कर दो, audio video clear है, super chat भी कर दूँगा, उन्नी, तुम विल से दोगे, तो मैं बुरा नहीं मानुगा, हाँ, चालो, ओके गाईज, सर, public offer section 23 जो है, वो दो चीजों के बारे में बात करते है, पहला public offer और private placement के बारे में, मैंने आपको simple समझाया था, कि public company चार तरीके से security इसीशू कर सकती है, public offer, private placement, right issue, bonus issue, पर private company जो होती है, वो सर, तीन तरीके से पैसे raise कर सकती है, private placement, right issue, bonus issue, private companies जो है, वो public offer नहीं कर सकते, तो इस तरीके साब पैसा raise कर सकते हो, सर, और देखो मैंने यहाँ पे card भी दिया है, उसके बाद सर, public offer मन्दब तीन होता है, IPO, FPO, और offer for sale, IPO क्या होता है, initial public offer, जो पहली बार company लाती है, IPO क्या होता है, follow on public offer, जो कुछ समय पहले अडानी ने लाया था, और तीसरा क्या होता है, OFS offer for sale, यह तीन चीज़ें होती है, जो एक public company करती है, उसके बाद सर, public offer में आता है, उसके बाद सर, कुछ important definition में, मैंने आपको prospectus का definition समझाया था, prospectus का definition दि prospectus का definition, कोई भी ऐसा document, जिसको अपने prospectus के नाम से describe किया, उसमें RHP भी आ जाता है, उसमें shelf prospectus भी आ जाता है, कोई भी notice circular advertisement, जिससे आप public से invitation कर रहे हो, उसको हम क्या कहते है, prospectus, मुझा कोई भी document को prospectus बोला था, prospectus हो जाता है, red heading prospectus, prospectus होता है, shelf prospectus, prospectus होता है, और कोई भी document notice circular जो है, जिससे आप invitation कर रहे हो, उसको आप prospectus बोलते हो, यह हो गया सर, आपका prospectus का definition, उसके बाद सर, section 25 क्या कहता है, offer for sale, याद करो concept offer for sale का क्या था, उपर आपको चार्ट देख करके समझ आ रहा होगा, company आगर directly public के पास जाती है, तो 100 तरह के rules regulations लग जाते है, company एक shortcut न मैंने खुद लिखा है ताकि आपको समझ आए, where a company alerts or agrees, और मैं आपको चीद पढ़ा रहा हूँ पढ़ना सर, ठीक है, जो मैं आपको highlight करूँगा, जो मैं yellow मैं highlight करूँगा, where a company alerts any securities with a view that security shall be offer for sale to public, any document by which such offer for sale to the public is made, shall be deemed to be a prospectus, क्या बोला मैंने, अगर कोई company, किसी और को the view, intention से offer कर रही है कि सामने वाला उसको क्या करे, उसको offer for sale करे पब्लिक को, तो उसको sir, just document से आप ये offer for sale कर रहे हो ना, उसको prospectus मान लिया जाता है, deemed prospectus कहा जाता है sir, अब ये deeming provision का effect क्या होता है, अगर आप किसी prospectus को deemed कर लेते हो ना, तो उससे दो चीज़े होती है, सब person को offer कर रहे है न, उन लोगों को director माना जाता है, person making offer, person named as director of the company, ये पर चलो sir, ठीक ठीक बात होगी, पर ये important है दो presumption, क्या दो presumption लगा रहे है, मेरी बात ज्यान से सुनना, तो presumption ये है, बहुत थारे लोगी argue करते, नहीं, हमने तो ऐसे offer for sale कर दिया, कोई हमारा intention नहीं था तो लोग केता है, आप ऐसे कैसे intention भी था, वो case में, रिजूम कर लिया जाएगा कि आपका intention offer for sale का था, पहला case क्या है, अगर आपने सामने public को offers for sale, 6 मेने के अंदर अंदर कर दिया, company ना आपको securities alert किये, उसके 6 मेने के अंदर अंदर आप public के पास चलिए ये दूसरा, आप जब भी गए public के पास, 6 मेने, 9 मेने, 8 मेने, 12 मेने, जब भी गए, आपने जिस दिन offer for sale किया, उस दिन whole consideration जो है, आपने company को pay करके नहीं रखा है, ये दोनों में से कोई भी case हो, सर, ये दोनों के से एक साथ नहीं, दोनों में से कोई भी case होना तो law कहते है, उसको हम presume कर लें हमारा फिर भी intent है सा नहीं था, तो अलग बात है, बट अगर आप prove नहीं कर पाओ, तो evidence ये मान लिया जाएगा, कि 6 मेने के अंदर आगर आपने offer किया है, तो offer for sale का intent था, या जिस दिन आपने offer किया है, उस दिन पूरा का पूरा consideration पे नहीं हुआ है, उसके बाद सर, अगले consideration जो company को मिल रहे है, सामने वाले issue house से, सर मैं आपको बता दू, ये issue house जो है, ये language issue house है, यहाँ पे issue house लिखने न, जो ये issue house है ये law में नहीं लिखा हुआ है, issue house हम practical life में उसको बोलते है, पर law में लिखा रहा है, law में बस intermediary के point of view से लिखा, issue house नहीं लिखा हुआ है, अब स उसके बाद समझो, net amount of consideration, अगर आपका net amount of consideration जो है, वो आपको बताना पड़ेगा, और कितना time and place है, जहाँ पे आपको वो securities का contract inspect कर सकते हो, वो भी आपको बताना पड़ेगा, ये दो चीज़ें additional है, जो आपको अपने perspectives में बताना पड़ेगा, जो section 26 में बताओगे, वो त the partners will sign, तब जाके ये ballot क्या बनेगा, document बनेगा, क्या section 25 में क्या हो रहा है, मेरे साथ थोड़ा थोड़ा पड़ो ना, मेरे से एक कदम आगे चलो, मेरे साथ साथ बोलो, chat पर थोड़ा सा type करो, please दोस्तों, ऐसा source हो के काम नहीं करो, source हो के काम नहीं करो, चीखे, very good, sir तो मैं मैंने क्या कहा, मैंने simple चा कहा, company issue house को देती है, shares, company issue house को देती है, और issue house सामने public को देता है, shares offer for sale करके, ठीक है, अब जब company दे लिए issue house को, issue house दे रहा है, सामने public को, ये जो तरीके से अगर आप offer for sale कर रहे हो ना, तो इसको, जो documents से offer for sale कर रहे हो, उसको deemed prospectus माल लिया application हो जाएगा, content का, liability का, ये सारी चीज है, उसके अलाबा एक और चीज भी क्या हो जाएगा, आपको, आपको, दो additional matter disclose करने पड़ेंगे, पहला net amount of consideration हो गया, और दूसरा time and place जहां पर ये contract inspect हो सकता है, उसके माद मैं नहीं कहा, कि जो आपका prospectus का, ये provision है, इसमें, presumption दिया तब ही जाके valid document माना जाएगा, उसके बाद सार मैंने कहा, section 26 क्या है, matter to be stated in the prospectus, prospectus में क्या-क्या matter state करोगे, मेरी बात घ्यान से सुनना, prospectus में क्या-क्या matter state करोगे, sir, आपके prospectus में सबसे पहले, it should be dated and signed, उसके date होना चाहिए, date पे गया होना नहीं चाहिए, dated होना चाहिए signed होना चाहिए, उसके अनावसर, उसमें कुछ ऐसे information दोगे, और ऐसे report दोगे, जो SEBI बताए, central government के साथ consult करें, SEBI plus CG मतलब क्या, SEBI in consultation with the central government, जब तक SEBI बता नहीं देता, तब तक SEBI regulation में, जो SEBI ने prescribe किया है, वो वाली चीज़े क्या कर देना, state कर देना, वाली चीज़े क्य कुछ information report देने पड़ेंगे, होन सा information report, जो SEBI बताएगा, CG से बात करके, बता नहीं देता ना, तब तक SEBI ने जो SEBI regulation के अंदर बताया है, वो चीज़े क्या कर देना, disclose कर देना, उसके बाद सर मैंने कहा, prospectus में दो चीज़े और लिखनी पड़ेगी, सबसे पहला, declaration about compliance with this act, क दूसरा statement कि हमने कोई भी contrary to the act नहीं किया है, पहला declaration देना कप्लाई कर लिए, दूसरा statement देना कि हमने कोई भी चीज contrary नहीं किये, ये दो चीज़े आपको करना पड़ेगा, सर, ये दो चीज़े आपको करनी पड़ेगी, क्या आपको मेरी बात समझाई, हाँ सर, आगे बढ अगर आप कोई existing shares नए shareholder को दे रहे हो, या नया share existing shareholder को दे रहे हो, क्या बोला मैंने सर, मैंने बोला कि जो उपर वाला subsection 1 है वो apply नहीं होगा, अगर आप कोई existing shares नए shareholder को दे रहे हो, या नए shares existing shareholder को दे रहे हो, मतलत सर, right issue और bonus issue की बात कर रहे है, जिसको समझा, उसको स of publication माल लेते हैं मेना को class में paytm का prospectus दिखाया था और उपर दिखाया था कि कैसे prospectus में date दिखा होता है उसके बाद sir prospectus आप अपने ROC के साथ file करोगे before issuing the prospectus आप ROC के साथ file करोगे लेकिन उसमें sign करके भीजना कौन sign होगा sir every person who is named as director or proposed director और by his authorized attorney ध्यान ये देने की बात है कि सारे के सारे director sign करते है majority, two directors, one director नहीं है सारे director sign करते है और उसके बाद ROC के पास जाता है उसके बाद sir अगर आप अपने prospectus में कोई ऐसा statement डाल रहे हो जो लग रहे है किसी expert ने statement डिया है तो तीन बातों का ध्यान रखना सबसे पहला that person should not be engaged or interested in the PFM promotion, formation and management of the company उसका company को बनाने में, promote करने में, form करने में कोई लेना देना नहीं है and he has given his written consent उसने अपना written में consent दे रखा है उसने अपना written consent दे रखा है और उसने वो consent withdraw नहीं किया है और यह statement जो है, कि उसने अपना consent दिया और withdraw नहीं किया है यह statement आप अपने prospectus में include कर रखे हो तब जाके आप उसका क्या कर सकते हो, आप उसको include कर सकते हो उसका statement अपने prospectus में फिर से बता दू, आप अपने prospectus में expert का statement अगर ले रहे हो, तो दो चीजों का ध्यान रखना, सबसे पहला prospectus is not, the expert is not engaged in the promotion, formation और management of the company, और दूसरा, जो expert है न, उसने अपना return consent दिया है, return consent बिड्राउ नहीं किया है, और ये statement अपने prospectus में डाल दिया है, उसके बाद सार, expert मतल आप ये लिखोगे कि हमने R.O.C. को deliver कर दिया है, और क्या-क्या documents हमने attached किये, ये सबसे important point है sir, prospectus की validity की 90 दिन से जाधा नहीं होगी, 90 दिन से जाधा की validity नहीं होगी, जब आपने R.O.C. को deliver किया, उससे 90 दिन का countdown शुरू हो जाएगा, उतने में issue करना होगा, और अगर आ information होना चाहिए, जब तक SEBI नहीं दे देता, तब तक SEBI regulation वाला information ले ले लेना, एक declaration और statement देना होगा, उपर के provision apply नहीं होगी, अगर right issue और bonus issue हो रहा है, ऐसा समझे लो, existing shares, new shares, existing shareholder, उसके बाद सार मैंने बोला, deemed date of publication माना जाता है, जो date होता है, prospectus R.O.C. के बास बेजना प की और last year, contravention, उसके बाद सर, section 27 पे आ जाते है, variation in the terms of the contract, सर, अगर मैंने public से पैसा लिया है, पैसा, अरे बच्चो वाला provision है, सुनो ना, public से पैसा लिया है, वो पैसा अगर unutilized है, उसमें से कुछ, और अगर मैं object vary करने की बात कर रहा हूँ, तो मेरे को 3-4 चीज़ों की ध vernacular language का, vernacular language मतलब क्या, जो मेरे registered office के circulation में है, उसके बाद सर, यह जो resolution का detail दूँगा न, साथ में मैं justification भी दूँगा, क्यों इस तरह के changes हो रहे है, उसके बाद सर, यह सबसे important point है, और ही यह नया point है, जो आपको पिछले वाले chapter में नहीं मिला था, यह point है कि जब आप object change कर हो न, आप उसको फिर भी buying, trading and dealing and equity shares में use नहीं कर सकते, क्या बोला मैंने, अगर आप object change कर रहे है, उसको buying, trading and dealing and equity share में use नहीं कर सकते, उसके बाद सर, जो dissenting shareholder, जो नाराज, फुपा है, उनको exit offer देना पड़ेगा, exit offer कौन देगा सर, या तो आपका promoter, या shareholder in control देगा, और equity trading ले use नहीं कर सकते, और last में आपको क्या करना पड़ेगा, dissenting shareholder को exit offer देना पड़ेगा, आप सबसे important point ही आता है sir, law ने बोला कि जो SR pass करना पड़ेगा न, वो आप postal ballot के through करोगे, postal ballot in the sense, postal ballot in the sense, बोलो postal ballot in the sense क्या, postal ballot in the sense क्या, postal ballot in the sense क्या, postal ballot मतबसर जो घर गर पर आपको जिन्दगी में आके चलते एक section है, section 110, उसके हम पड़ेगे, postal ballot के through SR pass करना पड़ेगा, जब आप postal ballot के through SR pass कर रहे हो, आपको बहुत सारा details देना पड़ता है, जैसे कि, what is the original object, दूसरा, total money कितना आपने raise किया, क्या काम के लिए पैसा utilize किया, कितना बचा है, कितना बचा है, क्या reward है, यह सारा आपको देना पड़ेगा, सर, SR pass करवाने के लिए, अब सर, यह जो आपको newspaper में advertisement करना पड़ता है, उसके लिए इनों ने बोला, पास, ने वो ने बोली, form P.A.S.1, यह पास आओ वाले में दिशा पाट नहीं थी गया, हाँ, dairy milk वाले सिर्क में, किसमत बोला, form P.A.S.1, form P.A.S.1 में आपको क्या करना होगा, advertisement करना होगा, और advertisement करने के बाद, आप जो है, आगे चल करके, SR pass करोगे, सर, notice को website में डाल देना, और dissenting shareholder को exit offer, यह दोनों चीज़े, rule में repeat हुई है, यह आपका rules है, rules कौन से, companies, perspectives and allotment of securities rule, वो rule में repeat हुआ है, rule का number क rule number 7, यह आपका क्या है, यह आपका provision है, last का दो point जो है, वो rule में repeat हुआ है, यह आपका section 27 था variation, तो सर, चार बाते बस याद रखना है, SR pass करना है, SR का detail newspaper और website में देना है, newspaper में in the form P.A.S.1 दोगे, उसके बाद तीसरा equity के trading में use नहीं करना, और dissenting shareholder को चलते बनों बोलना, ऐसे बोलोगे, कौन बोलेगा, promoter बोलेगा, या shareholder control बोलेगा, और prices जो है, वो सेभी regulation के हिसाब से दोगे, उसके बाद सर section 28 पर आजाओ, section 28 बहुत important है, क्या कहता है, कहता है, सुनो, कि अगर कुछ company के members, certain members अगर चाहे, तो वो company के board of director को अप्रोच कर सकते हैं, यह बोलने members of a company, who was in consultation with the board, offer whole or part of their holding to public, then the members shall collectively authorize the company to take necessary actions, and then they shall reimburse to the company, वो company को बोलेगे, जो चल रहा है, जो करना पड़ेगा, वो करो, और जो भी खर्चा आएगा, वो हम आपको reimburse करके दे देंगे, यह हो गया, सार, आपका offer for sale का concept, बहुत simple है, certain members मिलते है, company को बोलते है, मेरे बहाफ मे shares public को दे दे, जैसे paytm की case में, विजय शेकर सर्मा ने अपनी shares बेचे थे, हर कोई लगबग अपना offer for sale में, IPO में offer for sale करी देते है, सर जाने दो, कुछ नहीं बोला मैंने, राम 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 कुछ नहीं बोला, वापस आजाओ मेरे सर, अब सर दूसरा point क्या बोला मैंने, जो document जिससे offer for sale किया जाता है, उसको prospectus माना जाता है, जो company issue करे, और सारा provision applicable हो जाता है, पर सर सुनो, चार ऐसे provision है, जो नहीं apply होते, मतलब से देखो, मेरे shares है, मैंने company को बोला, तू based है, company जो document से बेच रही है, उसको मैंने बोल दिया prospectus है, prospectus का सारा provision लग गया, पर हमने बोल provision नहीं लगेगा, जो 90% वाला आता है, 90% नहीं बोलगा, बस minimum subscription बोलो, दूसरा minimum application value वाला provision नहीं लगेगा, क्यों, क्योंकि यार मेरे shares है, company का कोई नया share थोड़ी है, मेरे खुद के shares है, मेरे को जितना minimum subscription क्या होते है, जितना application money मिलते है, minimum application money क्या होते है, तीसरा इन्होंन चौथा, any other provision or information, which cannot be complied or gathered by the offerer, with detailed justification, मतलब कोई भी और information अगर तुम नहीं दे पारे हो, क्यों, तुम आप उसका detailed justification है, तो 9 केता है, कोई दिक्तत नहीं है, तो मैंने का, 4 point ऐसल जो आपको ध्याद देने पड़ेंगे, कि ये 4 provision applicable नहीं होंगे, भले prospectus है, offers and sales से भी जो करने और prospectus है, minimum subscription, minimum utilization, और उसके बाद, provision requiring any statement to be made in respect of utilization of money, कोई statement देने का, ये कोई भी और provision जो है, वो अपलाई नहीं होगा, अगर आपके बस detailed justification है, मतलब आप बच करके निकल जाओगे, आप सर्थ सुनो, prospectus में ये नाम लिखा रहेगा, कि offer for sale का पूरा cost कौन बेर कर रहा है, मत कितना बेर कर रहे है, वो पूरा आपको prospectus में लिख करके देना पड़ेगा, गोलो, आगे बड़ू सर, हाँ, सर, section 28 क्या था, offer for sale है, 29 क्या है, बहुत असान section है, सर, एकदम असान है, basic section है, कहता है, सारे shares को ना, DMAT में convert कर दो, क्या कहता है, सारे shares को ना, DMAT में convert कर दो, सार सर, इसमें क्या कहता है, notwithstanding anything contained in any other provision of the act, पूरा-पूरा नहीं पढ़ेंगे, सर, अपन, क्यूकि पूरा-पूरा regular class थोड़ी, यह वे revision है, मेरी बात सुनो, सर, इसमें बस यह कहता है, कि हम लोग ना, दो companies के पीछे पढ़ेंगे, पहला listed company, हम सबसे पहले तो public company के पीछे प पूरा-पूरा, हमारा ध्यान है, unlisted public company पे, किस पे, unlisted public company में, हमने बुला, unlisted public company के shares को dmat form में जबरदस्ती convert करवाना पड़ेगा, तो उसके लिए हमने बहुत सारी चीज़े लगाई, हमने एक नया rule लाया, जिसका रामे rule 9A of the company prospectus and announcement of securities rule, उसमें सबसे पहले हमने बुला, क आज से सारे shares हो है न, वो आपको dmat form में issue करने पड़ेंगे, issue all securities in the dmat form, और issue तो करना पड़ेगा, लेकिन साथ में आपको dematerialization facilitate भी करना पड़ेगा, facilitate मतलब क्या, तो पुराने shares है physical form में, उसको dmat में convert करने में help भी करना पड़ेगा, as per the depository act 1996, उसके बाद सर इन्हों ने क यह कहा कि कोई भी understood public company, आगे चल करके, अगर securities issue करना चाहती है, buyback करना चाहती है, bonus issue करना चाहती है, right share करना चाहती है, कुछ भी करना चाहते हो न, तो सुनो, जो तुम्हारे promoter, director और key manager person है, अगर जो बड़े बड़े लोग है, उनको बोलो कि पूरा का पूरा shareholding जो है न तो जब भी तुमको bonus issue करना है, right issue करना है, buyback करना है, नया issue करना है, तुम पहले पूराने shares को convert कर वालो मालू, उसके बाद सर इन्होंने एक date रखा, second October 2018 को, क्या हुआ था, second October 2018 को, पंजी गए थे, so आमी चिन्मे अनंद का सचसर, अरे वो नहीं ना, इधर आओ मेरी बात स तो उसको कुराने shares को क्या करना पड़ेगा, DMAT form में convert करवाना पड़ेगा, sir यहाँ पे हमने तीन लोगों को पकड़ा, promoter की, director और team manager person को, यहाँ पे हमने बाकी public को पकड़ा, कि 2 October के बाद मेरा shares है, अब मैं अगर बेचना चाह रहा हूँ ना, पहले मैं DMAT में convert कर रहा हू और उसके बाद तुम अपने existing shareholder को inform करो, यह हजराद, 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 सुविदा है, तुम्हारे physical share को DMAT में convert करने के लिए, आजाओ, ठीक है, उसके बाद, sir, conversion करने के लिए, आपको यह facility देने के लिए, fees का payment करना पड़ेगा, जो आपका, fees, fees का payment मतलब क्या जो तीन intermediaries होता है, sir, पहلا होता है depository, तीसरा होता है registrar to issue और पहला होता है depository, दूसरा होता है register to issue और तीसरा होता है share transfer agent, यह तीनों को fees payment करना पड़ेगा, इनको security deposit देके रखना पड़ेगा और deposit usually दो साल की fees होती है, उसका अगले दो साल की fees में रेको deposit करवाके रखनी सब कुछ भी नहीं कर सकता अगर इन लोगों के फीज में मैंने कोई डिफॉल्ट किया है मैंने कोई घपला किया है समझे उसके बाद सर मैंने क्या कहा उसके बाद यह प्रोविजिन छोड़ दो यह पड़ो कि हर UPC को न सॉम पीए सिक सम्मिट करना पड़ेगा 60 days के अंदर from the conclusion of each half year हर each half financial year खतम होने के बाद 60 days के अंदर आपको सम्मिट करना पड़ेगा कि किते शेर्स कनवर्ट हो गए हैं और यह जो है न इसको certified करवाना पड़ेगा एक CS से या cost chartered accountant से in practice यहां पर cost accountant नहीं लिखा सरक्यों मा लाइफ मा रूल्स उसके बाद से इन्हों ने बोला कोई भी अगर difference मिलता है आपको issued capital और DMAT account वाले capital के पीछ में तो आप तुरंट उसको depository के notice में लाओगे अगर सर किसी का grievances address नहीं हो रहा है security holder का मतलब आप गए depository के बस बोले DMAT में convert करते हो करी नहीं रहे तो आप जाकी कर सकते हो IEPF authority को IEPFA को और IEPF action लेगा DRS क्यों को DRS मतलब depository register to issue और share transfer agent और सर यह rule apply नहीं होगा यह पूरा का पूरा rule नीधी कंपनी को या नीधी कंपनी government company या government company के holy-owned subsidiary को समझे गया यह अचली नीधी company government company और any holy-owned subsidiary मतलब जिसका shareholder एक ही है तो उन तीनों को यह पूरा का पूरा rule apply नहीं होगा वहले को unlisted public company है और सर अगर आप एक private company हो ना तो law कहते है physical form में hold कर लो जैसी तुमारी शद्धा जैसी तुमारी मर्जी समझे सब्सक्राइब यह पूरा अनलिस्टेट पॉब्लिक company को बोला गया सबसे पहले तो तू आज से नया shares DMAT में issue करेगा डूसरा अगर को issue buyback right issue bonus issue करना चाहते हो तो प्रमोटर डिरेक्टर की अगर आपको कोई भी शेर ट्रांसफर करना है यह नया share subscribe करना है तो existing share holding को आपको डिवाट में convert करवाना पड़ेगा अपनी आपको facility देगी तो इसे facility देगी company ISIN number obtain करेगी और company DRS depository register or share transfer agent का fees बरेगी timely deposit देगी उनको security deposit देगी अगर तू फीस बरने में default करते हो तो भी तूम issue buyback कुछ भी नहीं कर सकते उसके बाद सार आपको एक return बना की form PA6 बना के आरोची को file करना पड़ेगा हर each half of a calendar each half of a year में आपको मतलब क्या within 60 days from the end of each half year में आपको file करना पड़ेगा और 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 बाखी छोटी-छोटी चीज़ दी आगर आपको कही तकलीफ आ रही है तो IPF authority को complaint करो वो action लेगा DRS के उपर और private company को दोनों option है आप दोनों option मतलब क्या आप physical issue भी कर सकते हो कि वेरी को जोर से हां बोलो मैं को लगना चाहिए तुम लोग हो यहां पर कि यह तुम्हारा जोर से हां है सेक्शन 30 आपके syllabus में नहीं है इसको आपके law में है पर syllabus में नहीं है यह attempt by attempt इसको काट रहे है तुम्हें इसको अपने note से नहीं अठा सकता उसके बाद सेक्शन 31 पे आजो बहुत important section है शेल्फ प्रस्पेक्टर मतलब क्या होता है शेल्फ प्रस्पेक्टर मतलब वो प्रस्पेक्टर अजिसके जिसमें जो security लिखा है न उसको आप एक या एक से जादा issue में issue कर सकते हो over a certain period without issue of further prospectus बार बार prospectus issue किये बिना आप पैसा securities issue कर सकते हो by making one single document shelf prospectus उसको कहते है सर शेल्फ प्रस्पेक्टर यह क्या हर कमपनी कर सकती है नहीं सर कुछ specific class of companies है जिसको सेभी specify करेगा वो क्या करेंगे वो अपना shelf prospectus issue कर सकते है यह shelf prospectus का file करोगे सर जब आपना पहला offer कर हो ना उसके stage पर आप यह shelf prospectus file करोगे और उसमें आप validity बताओगे कि यह prospectus की validity क्या है जो एक साल से ज्यादा नहीं हो सकती और यह validity शुडू कब होगी सर जब आपका पहला offer open होता है ना उस दिन से यह validity शुडू होगी और जब आप second या subsequent offer कर रहे हो ना तो आपको further prospectus issue करन नहीं हो सकते 6 मेना हो सकते 9 मेना हो सकते 10 मेना हो सकते एक साल हो सकते उससे जाधा नहीं हो सकते अब आपका validity शुरू कब से होगा सर जब आपका पहला offer open हो रहा है ना open फाइल यह पहला offer open हो रहे है कब से आपका validity शुरू होगा और जब आप subsequent offer या second offer करोगे तो आपको further shelf prospect एक्तस फाइल करने की जरुवत नहीं है आपको एक document फाइल करना पड़ेगा जिसका नाम है information memorandum और यह information memorandum आप pass to PAS to form में फाइल करोगे sir मेरी बात ध्यान से सुनो यह जो information memorandum है यह कितने समय के अंदर फाइल करोगे आप अपने second या subsequent offer के एक मेने पहले फाइल करोगे company to file information memorandum उसमें आप तीन चीज़ें बताओगे sir उसमें आप CFO के बारे में बताओगे पहला को चार्जेस क्रिए हुए है कि C दूसरा F financial position में कोई आप उनको क्या करोगे आप उनको information memorandum दोगे अगर उनको memorandum देखके नहीं जमाना तो वो सामने वाला पूरा हक रखता है अपना पैसा वापस ले लेने के लिए law ने कहा वेरे company has received application for the allotment of securities along with advanced payment of subscription then the company will intimate such changes to applicate and if they desire to withdraw the application अगर वो पैसा वापस लेना चाहते है उनकी इच्छा है अगर तो refund कर दो पंदरा दिन के अंदर अंदर आप सर information memorandum shelf prospectus के साथ information memorandum मिला दो उनको मिला प्रस्पेक्टस माल लिया जाता है उनको deemed as a prospectus बोला जाता है deemed prospectus नहीं बोला जाता है they shall be deemed to be a prospectus दोनों में फरक है उतर उसका नाम का deemed prospectus इधर हम बोल रहे इसको prospectus माल लेंगे तो आप समझे क्या सर यह आपका shelf prospectus का provision बहुत simple है हर company नहीं कर सकती फाइदा यह है बार-बार prospectus नहीं issue करना पड़ेगा लेकिन आपको information memorandum पड़ेगा जिसदर आप subsequent offer ला रहे उसकी एक मैना पहले आपको देना पड़ेगा और form PS2 में देना पड़ेगा CFO के बाले में बताना पड़ेगा charges financial position और अधर चीज़े इंटिमेशन अगर आपने कोई advance payment ले लिया है और सामने वाले को आपने changes इंटिमेट किया अब वो पैसा अगर वापस लेना चाहता है जिसके से दो चीज़े नहीं लिखी हुई है पहला quantum और price of the securities मतलब जो securities हम issue कर रहे है उसका क्या price होगा और कितना quantity होगा बस वो नहीं लिखाए कि सारी चीज़े complete है तो sir जो भी company अगर अगर IPO IPO लार यह public offer करना चाहिए तो वो रेडेरिंग प्रस्पेक्टस issue कर सकती है प्रस्पेक्टस issue करने के पहले आप sir आपको यह रेडेरिंग प्रस्पेक्टस ROC के पास कम से कम तीन दन पहले फाइल करना पड़ेगा subscription के open होने के और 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 उसके बाद sir आपको जब आपका subscription close हो जाएगा तो जो भी रेडेरिंग प्रस्पेक्टस में वो प्रस्पेक्टस में variation है जो variation को highlight करके यह प्रस्पेक्टस आपको ROC और सेभी के पास file करना पड़ेगा सर मैंने क्या बोला आपका जब एक बार खतम हो जाएगा रेच्पी का काम जब आपका पूरा offer close हो जाएगा तो आपको final price और quantity पता चलगी अब आप क्या करोगे वो price और quantity लेकर डालोगे रेच्पी में तो प्रस्पेक्टस बन गया अब प्रस्पेक्टस और रेच्पी मे आए जिसमें quantum और प्राइस का information नहीं कंपणी जो कंपणी जो अगर offer करना चाहती है न वो आपन होने के कम से कम तीन दिन पहले फाइल करना पड़ेगा वो जो भी वेरियेशन है वो आप आरोसी और सेभी के पास फाइल कर दोगे समझे क्या हाँ सर सेक्शन 33 आपके सिल्व नहीं है और November 23 वालों के लिए वीडियो देख रहे है तो मैं आपको बता दूँगा बाद में किसी और वीडियो की दुरू आपको चिंता करने की जरूद नहीं है मुस्तली आपनी के बिल नहीं होगा 34 और 35 पड़ते हैं आपका बहुत फेवरिट सेक्शन है क्या है 34 और 35 बताओ जरा मेरे को कि बताओ क्या है 34 और 35 अरे बोलो बोलो कुछ तो बोलो सर 34 क्या है 34 है सिवल लाइबिलिटी की क्रिमिनल लाइबिलिटी सर पहले क्रिमिनल होता है बात में सिवल लाइबिलिटी और अगर प्रस्पेक्टर से जिसमें कोई ऐसा statement है जो untrue या misleading है इंसान जो prospectus को authorize करता है वो 147 के under libel हो जाएगा fraud के लिए क्या बोला मैंने 4 keyword याद करो बस अगर prospectus में कोई ऐसा statement है जो untrue है या misleading है तो every person who authorizes such prospectus शेर भी libel under section 447 लेकिन एक person libel नहीं होगा अगर वो खुद ये proof कर दे कर रहा है वो खुद ये proof कर रहा है कि पहला जो statement या omission वो है ना वो immaterial था ना के बराबर था और दूसरा या फिर या फिर उसके पास RGTV RGTV मतलब reasonable ground to believe that the statement was true and or the inclusion or omission was necessary जब वो लिख रहा है उसको statement सच लग रहा है या फिर जो inclusion या omission किया है वो necessary था अगर उसको लग है तो law कहता है तिरको माफ कर देंगे अगर तु ये दो चीज़े प्रूफ कर दे पहला क्या प्रूफ कर दे कि भईया तुमने statement या omission किया है वो immaterial है दूसरा तुमारे पास reasonable ground to believe है कि statement true था और inclusion और omission जो है वो necessary था समझे क्या अगर तीन condition मीट होते है क्या तीन condition मीट होते है अगर किसी person ने तुम्हारे company के shares को subscribe किया है कौन से basis पे acting on any statement of the prospectus which is misleading prospectus में कोई गलत statement था उसके basis पर act करते हुए and he has sustained a loss or damage as the consequences there of उसका खुद का नुक्सान हुआ है तो law केता है उस case में liable हो जाओगी civil liability हो जाएगी किसकी में बताता हूँ पर तीन case किया है subscribe किया है कौन से basis पे acting on a statement in the prospectus which is misleading मतला prospectus पर act करते हुए और तीसरा उस वज़े prospectus देखा ही नहीं था तो भी ये section की बात नहीं होगी तीनो condition cumulatively meet होना चाहिए तो कौन liable हो जाएगा sir ये 5 लोग आपके company के जो आज के डिरेक्टर है जो future के डिरेक्टर है company का promoter हर वो इंसान जो authorize किया था जैसी कि CA अगरा हो गए और कोई expert का भी अगर statement लिया है न वो अगर आपने subscribe किया है prospectus के basis पे और loss हुआ है तो उस case में 5 लोग डिरेक्टर, promoter, authorize जिस ने किया और expert ये 4 लोग नाइबल हो जाएंगे compensate करने के लिए परस तीन exception है मेरी बात ध्यान से सुनना सबसे पहला डिरेक्टर जो है न उसने अपना consent दिया था तो उसमें बात में consent विड्रा कर लिया और prospectus उसके consent के बिना issue हुआ था पहले में ये डिरेक्टर को बचा रहे है बोला डिरेक्टर ने अपना consent दिया था और बात में consent विड्रा कर लिया और consent के बिना issue हुआ है अगर ऐसा प्रूफ कर दे तो वो बच सकते हैं दूसरा अगर prospectus जो है without knowledge और consent issue और तीसरा सर तीसरा वाला point जो है वो मैंने यहां से कटवा करके आपको नीचे लिखवाया था class में सुनो क्या लिखा है मैंने अगर वो statement जो है ना किसी expert के report के basis पर आया किसके basis पे expert के report के basis पर अगर by any chance आपके पस ultimate solution का edition 2 है तो उसमें यह already point उपर लिखा हुआ हुए potential ल किया है और वो statement expert का true and fair representation है and such person has reasonable ground to believe that the expert is competent और expert ने अपना written consent दिया और वुद्रोने किया है self class में मैंने आपको समझाया था अगर किसी expert ने बोला company 3 time 3 मुना grow हो जाएगी 10 साल में तो मेरे को लागा CA पढ़ा दिखा है मैंने उसका statement लेकर के copy paste कर दिया अब मेरी क्या गलती मेरको तो लागा expert competent है और expert ने अपना written consent भी दिया था यह सब चीज़ें यूज़ करने का तो मैंने किया मैं क्यों फसू भाई मैं तो expert के statement पर रिलाई किया न तो लौ ने बुला अगर तुम यह प्रूफ कर देते हो कि यह जो statement था expert के report के basis पर है वो expert क report का true and fair representation है मेरे पास reasonable crown to believe था कि expert competent है और उसमें अपने written consent दिया है तो लौ कहता है यह चारो condition meet होगे न तुम माफ हो जाएगा तो सर्क खुल मिला कि तीन जगा माफ हो जाओगे पहला अगर डिरेक्टर ने written consent दिया था विड्रॉ कर लिया दूसरा किसी ने consent दिया नहीं था सारी बाते ठीक है भाई लेकिन अगर यह पता चला ना कि तो तुने misleading statement डाला था वो किसी को defraud करने के धोगा देने के intention से डाला था तो law कहते है you will be personally responsible without any limitation of liability मतलब क्या personally responsible without any limitation of liability मतलब क्या तुम लोगों को घर में बुष करके तुम्हारा गाड़ी बेच करके पैसा ले ले यह पर आपके exam के question में आ रहा है पीक वर्सेस गुर्णी का case लो उसमें क्या बोला गया था सुनो शेर्स अगर तुम subscribe कर रहे हो और उसके बाद तुम्हारा loss हो रहे है क्यों तुमने perspectives पर act किया था तो तुमको compensation मिलेगा पर अगर तुमने subscribe करने की जगा shares को acquire किया है purchase किया है दूसरा दूसरा पहला आपने subscribe किया है दूसरा आपने आपने प्रस्पिक्टर के basis fact किया और तीसरा misleading था तीसरा आपका loss हुआ है यह तीनों condition मीट होंगे तभी जाके आपको section 45 का benefit मिलेगा से क्शेशन 47 का है बता दो रहीं फ्राइस है यह मैं आपको बता दूसरा मेरे स्क्रिन पे देखो अगर मैं आपको बोलू यह limit है यह limit के उपर का fraud अगर किया क्या limit है सब लिमित है आपका 10 lakh रुपीज और 1 % of turnover whichever is इस से जादा का अगर फ्रॉड किया ना तो लॉग केते किती लाइबिलिटी लगेगी जेल हो जाएगा 6 मैने से 10 साल तक का अगर फाइन हो जाएगा अप्टु 3 ताम्ट अप्ट फ्रॉड लेकिन अगर उसमें पब्लिक इंट्रेस्ट इन्वॉल्व हो जाता है तो 6 मैने के जागा जेल हो जाएगा 3 साल से 10 साल तक का and a fine and a fine of 3 times of the front पर अगर लिमिट से नीचे का फ्रॉड है न तो आपको fine लगेगा 50 लाग रुपे का जेल होगा आपको 5 साल तक और और बोथ मतलब दोनों भी हो सकता है तो कितना अमाउंट इन्वाल्ट है उस पर डिपेंड करता है और कहा जेल होगा और कहा नहीं होगा वो लिखा हुआ है उसके पाद सब फ्रॉड का मतलब क्या होता है कोई भी चीज आप चुपा रहे हो या कोई भी आक कर रहे हो किसी को दोका देने के अराधे से या अंडियो एडवायंटेज लेने के लिए तो भले तुम्हारा फाइदा हुआ हो या नहीं हुआ हो उसको फ्रॉड माना जाएगा उसके बाद सब्सक्राइब पर फ्रॉड्लेंट्ली इंडूसिंग पर्सेंग को प्रशाद प्रसाद जो कहते हैं अब से समझ आगर कोई इंसान रंडर जियर कोई प्रोमिस कर रहे जिससे पर करें वे सेमक्तिरों कोई पर्षाद लों मेंसे कुछ भी करेगा ना प्रशाद तो तेर Surprise 47 की liability हो जाए कि जो उपर हमने पढ़ा बहुत जादा important नहीं है पर एक बार पढ़ लो sir एक बार पढ़ लो any person who either knowingly or recklessly makes any statement और which is false और deliberately conceals any material साथ या तो कुछ बताता है या जूट बताता है या फिर सच चुपाता है क्यों उससे सामने वाला person एक agreement में इंटर कर जाए जो subscription का हो acquiring, disposing, underwriting का हो या उसको किसी तरह का profit हो रहा है या credit facility मिल रहा है तो law कहता है आप liable हो जाओगे उसके बाद सर section 37 क्या है action by affected person बहुत simple है कोई rocket science नहीं है ये बस इतना कहता है कि अगर कि अगर कोई prospectus में misleading statement के वज़े से सामने वाले का नुपसान हुआ, section 34 में या section 35 में या 36 में तो law ये कहता है कि आप नोगर के पास power है कि आप जाके company के against suit file कर सको case file कर सको, individual करना है वो भी कर सकते हो, group में करना है वो भी कर सकते हो, any person affected by the misleading statement, what they may do they may file a suit they may file a suit take any other action against the company आप suit file कर सकते हो, बस इतना ही हमने कहा है, like in sir एक बार बताओ हर वो इंसान जिसमें share subscribe किया है सिर्फ बहुँट suit file कर सकते है तो sir बहुत simple सा logic है, आज अगर मैं जाके Reliance का share खरीद रहो, तो मैं Reliance का prospectus नहीं दिखता हूँ, मैं Reliance का बाकी annual report वगेरा दिखता हूँ prospectus के basis फेक्ट सर्थ क्या कुटे हो, तुम subscribe करते हो, purchase नहीं करते है जिसमें purchase किया है ना, उसमें यह right नहीं मिलेगा, जिन्होंने subscribe किया है सर्थ वही जाकर कि क्या कर सकते है case file कर सकते है उसके यहाँ पे हमारा खतम हुआ, प्रोप्रियेट कापिटल, वा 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 सर हिंदी में बोलो ना, सुनो जब मैंने prospectus issue किया ना, तो मैंने invitation to offer दिया, सामने वाले ने application दिया, तो उसने offer दिया, और जब मैं allot कर रहा हूँ मतलब मैं accept कर रहा हूँ offer को, और तब जाके contract बन जाता है, अब तुम समझे बच्च वाली भाषा में, अब तुम समझे बच्च वाली भाषा में, अब सर सेक्शन 39 सुनो बहुत important, बहुत interesting है, allotment of company, allotment of the securities by a company, sir allotment कर दे के लिए दो चीज़े लगती ही क्या तो मैं तुम में पता सकते हो अब मेरी बात सुनो, application money shall not be less than 5% of the nominal amount of securities, आपके nominal amount of securities से 5% से कम नहीं होगा आपका application money, और other amount as may be specified, या कहा मैंने, application money shall not be less than 5% of the nominal amount of securities, और other amount, मतब minimum 5% का application money चाहिए, उसके बाद सर मेरी बात सुनो, अगर या तो आपको minimum subscription नहीं आया, या minimum application money अगर आपको नहीं मिला within 30 days from the date of issue of prospectus, तो आपको पैसा वापस करना पड़ेगा, return ना money, return करना पड़ेगा सिर्फ किते दिन के अंदर, within 15 days from the close of issue, मतब पब्लिक का पैसा है जिस दिन आ गया, उसके 15 दिन के अंदर तो ये लोग भड़त गए, बोले 15% देना पड़ेगा और सिर्फंट कहां पर दोगे, जिस bank account से पैसा आया था, उसी bank account में आप refund दोगे, उसके अलावा कहीं भी और नहीं दोगे समझे क्या सर, मैंने क्या बोला, आपको अगर minimum application नहीं आ रहे है, तो जिस दिन आपका issue close हुआ, उसके 15 दिन के अंदर refund कर देना, वरना 15% पर आनम देना पड़ेगा, कि इसको डिरेक्टर को जो jointly और separately liable हो जाएंगे, उसके बाद सर मैंने आपको बताया form PAS3, PAS3 में मैंने आपको return of allotment को concept बताया, कि आपको return of allotment जो है लिजा करके file करना पड़ेगा, सर इसके लिए मैंने class में आपको notes बनाया था, आपको कुछ याद है, अरे बोलो याद है क्लास में ऐसा कुछ notes बनाय return of allotment बना करके आप क्या file करोगे सर, आप पूरा detail दोगे, name of alloties, list of alloties, address देना, occupation देना, सारा ज्यान दे देना, इसको डेने हो सर, आरोशी को, जितने रिंचे अंदर, जिस दिन आपने allotment किया, उसके 30 days के अंदर आपको PAS3, PAS3, PAS3 में return of allotment जाता है, पर सर, उसके आगे ध्यान से सुनो, कुछ additional documents आपको देने पड़ेंगे, अगर कौन सा case है, पहला अगर case है, आपने, ये class में, जिन्हों ने notes नहीं बनाया है, इसको लिख लेना, class में, मैं आपको screen पे दिखा रहा हूँ, pause करकर के लिख लेना, अगर आपने security जो issue किया है, वो bonus security नहीं ह तो उसको writing में बनाना, उसमे stamp duty भरना, और फिर उसके बाद उसकी copy दे देना, और last में sir, आपको valuation भी करवा के देना पड़ेगा, जो other than cash, consideration आपको मिला है, उसका valuation भी करवाना पड़ेगा, और फिर जाके ये सारे documents आप किसके पास file करोगे, ROC के पास, क्या कर रहे हो sir, securities दिया, तो law कहता है, आपको सबसे पहले contract लिखाना पड़ेगा, contract writing में नहीं है, तो writing में लिखो, और फिर उसके बाद दिखाओ, और तीसरा आपको valuation करवा के देना पड़ेगा, पर अगर आप bonus issue कर रहे हो ना, तो सिर्फ जो general meeting में resolution pass हुआ है, आपको पता है section 63, bonus करने के आपको OR pass करना पड़ेगा, तो जो general meeting में resolution pass हुआ है, उसकी copy दे देना, और अगर आप right issue कर रहे हो ना, तो जो भी valuation report आया, registered valuer का वो दे देना, यह आपको अपने allotment के साथ file करना पड़ेगा, तुमको अभी वो चाहिए क्या, तुम उंतजार करूंगी क्या 2 मेना, तो अ सुनो, सुनो, दोस्तो, very good ने है, very good, उसके बाद से penalty आप पड़ ले न, यह आपका section 39 ने, एक बड़ section 39 आपके लिए समराइस कर दू, बहुत आसान है, अपनी आखे बंद करो, एक बार आखे बंद करो, ने को बताओ कौन सा चेहरा याद आ रहे क्या, जो मैं बता रहे हो हुआ न, उस दिन आपको पता चल जाएगा, minimum subscription और minimum application आया है, कि नहीं आया है, अगर नहीं आया है, तो जिस दिन offer close हुआ, उसके 15 दिन के अंदर refund कर देना, नहीं किया, तो जो officer in default है, जो director है, वो jointly और severely liable हो जाएंगे, 15% पर annum click, पैसा refund कहा करोगे, जहां से आया तबही डालोगे, और उसके बाद सर आप refund कर दोगे, allotment करने के बाद form PAS3 फाइल करोगे, इसको फाइल करोगे सर, NCNT को, नहीं, ROC को फाइल करोगे, 30 days के अंदर फाइल करोगे, जब आपका allotment हो जाता है, उसके बाद form PAS3 में बहुत सारे documents आप attach करोगे, अगर आपने consideration other than cash के आपफले issu किया तो जो contract है, उसकी copy दे देना, अगर contract राइटिंग में नहीं है, तो writing में करना, time duty भठना, फिर उसकी copy दे देना, और उसमें evaluation report गी दे देना, bonus इशू किया, तो जेनरल मीटिंग का OR दे देना और अगर राइट इशू किया तो valuation report दे देना और उसके बाद यह filing करने के बाद आपका प्रोस्पेक्ट आनॉट्मेंट का जो काम होता है वो पुरा समाप्त हो जाता है समझे क्या आगे बड़े सेक्शन 40 आपका सबसे प्यारा सेक्शन आपको अभी यह दिमाग में याद हो गया सर अगर दोनों का अप्लिकेशन दूंगा और एक जैनरल रिटेक्ट कर दिया तो क्या मैं आग में आई प्यों आ सकता हूं तुमने बोला था हां मैंने बोला था नहीं तुमने मेरे को 100 रु आजाना चाहिए यह एक्जैम का क्वेश्चेन अपर लौ क्या कहता है लौ कहता है कि हर कंपनी जो पब्लिक ओफर कर रही है न वह आप्लिकेशन देगी तो वन और मोर रेकरनाइस टॉक एक्शेंज और आप अप्लिकेशन दे रहे हो तो उनका पर्मिशन लोगी और उनके रेकरनाइस टॉक एक्शेंज में सेक्योरिटीज डील करोगे अपसर कभी-कभी आपको फुल अप्रूवल नहीं आता है आपको उपर उपर से अप्रूवल आ जाता है इन प्रिंसिबल अप्रूवल आ जाता है तो लोग ने कहा जहां प्रस्पेक्टरस में यह लिखा अपने अप्लिकेशन दिया है और उनका नाम भी बताना पड़ेगा आपको अब सर्फ जो अप्लिकेशन मनी आपको आता है पैसा आपको आता है यह आप एक सेपरेट बैंक अकाउंट में रखोगे और इसको सर्फ दो ही काम के लिए यूज़ करोगे सबसे पहला अगर इस आप एक्सचेंज का अप्रूवल नहीं लिया पर्मिशन नहीं लिया या फिर आपने मेंचन नहीं किया प्रस्पेक्टस में तो लॉग कहता है अगर यह सारे कांड करोगे न तो तुम्हारा मिनिमम होगा पांच लाग रुपया डीफोल्ट का मिनिमम पचास लाग रु कि अब विच उसके बाद देखने का भी नहीं है तुमको छे चीज़े अंडर राइटिंग कमिशन में छे चीज़े मेरी बाल क्यान से सुलो अगर एक कंपनी अंडर राइटिंग कमिशन देना चाहती है न तो उसको सबसे पहले AOA में ऑथरिटी होनी चाहिए यह सारी पैसे आ रहे है उससे या आपकी कंपडी के प्रस्फिट में से देदे नः पर यहाँ से आपको कमिशन देना पड़ेगा या तो प्रसीट कमिशन का है यह से ब्लजु करते है Ricky अगर शेर रिक रहा हो तो लो ने बुना 2.5% of the issue price, debenture issue price, और rate authorized by AOA, whichever is lower, तो सर लोवर तो common है, यहाँ पर 5% है, यहाँ पर 2.5% है, क्योंकि आपको भी पता है, shares बुचने में जादा मैनत लगती है, तो वहाँ जादा percentage है, debenture में तो कम मैनत लगती है, तो debenture में कम percentage है, तो यह percentage की बात होगे, उसके बाद सर प्रस्पेक्टस में आपको तीन बाते disclose करनी पड़ेगी, क्या name है underwriter का, कितना rate ले रहे हैं, और क्या commission है, और कितना securities उन्होंने underwrite किया है, उसकी बाद ध्यान रखना, क्या अलावा अगर कोई और issue कर रहे हो, तो उसमें underwriting commission कभी भी मत देना, और तो copy of contract है ना, उसको ROC को file कर देना, यह ROC पता में इतने सारे contract को डालता कहा है, आप क्या करना, ROC को भी file कर देना, यह 6 चीज़े हैं, सर याद करो पहला, AOA, AOA, सर्फ दूसरा, दूसरा मैंने क्या बोला, आप पैसे commission दोगे कहां से, commission आप अपने profit में से दोगे, या proceeds में से दोगे, तीसरा rate क्या होगा, 5%, 2.5% or the rate of AOA, whichever is lower, उसके बाद मैंने क्या कहा, आपका prospectus में आपको disclose करना पड़ेगा, underwriter का नाम क्या है, किते securities underwriter की है, और क्या rate या commission ले रहा है, और 4-5% आपको, पब्लिक के अलावक को और issue कर रहे हो, तो उसमें underwriting commission ले रहा है, contract वो ROC को file कर देना, along with the prospectus for registration, जाके valid underwriting commission माना जाएगा, समझे कहा सर्, सर्में एक बात बताओ, मैंने na access bank को hire किया as an underwriter, access bank को में जो commission है ना, वो पैसे में देने के जगा property दूँगा बोल रहा हूँ, क्या मैं other than cash में, other than cash में क्या underwriting commission दे सकता हूँ, जी हाँ, law में ऐसा कोई restriction नहीं है, तुमको जो form में देना है दो, law में ऐसा कोई restriction नहीं है, इसका मैंने shorted आपको क्या बना के दिया था, rapid f बना करके दिया था, पर मैं आपको बोलूँगा, इसको sequence में ही याद रखो, ताकि आपको exam में लिखते बने, इसलिए मैंने आपको class में writing practice करा ही थी, यह वाले notes किसकी, काकि आपको हाथ चलो और आपको याद रहे, ठीक है, चलो सर्थ, आगे बढ़े, सर आपका last section for today, and with that we will be done with the whole revision of this chapter in just one hour, चलो दोस्तो, क्या आप मेरे साथ ready हो, बहुत असान section है, छोटा से section है, कुछ चीज़ा है, बस द्यार में आ गया, तो पूरा section मक्षन जैसा कतम हो जाएगा, सर section 42 private placement की बात करता है, private placement क्या होता है, private placement मतलब अगर आप कोई offer या invitation दे रहे हो, तो subscribe, और ये select group of person को दे रहे हो, तो सर उसको हम private placement कहते हैं, सर इसमें दो चीज़ें खास है, एक तो select group of individual और दूसरा people का, अब सर मेरी बात सुरो, private placement किसको होता है, private placement select group of individuals को होता है, ये select group identify कौन करते है, इसको board identify करते है, और इसलिए इनको इसके बाद हम identified person बोल लेते हैं, सर maximum identified person कितने होंगे, 50 और सच higher amount आज CG में prescribe, CG ने prescribe किया, अगर 200 हो सकते हैं, एक financial year में, मेरी बात ध्यान से सुनना, एक financial year में, एक kind of security के लिए, maximum 200 members का limit है, 200 लोगों का private placement कर सकते हो, सर ये 200 का limit एक साल का है, ये 200 का limit equity का अलग है, preference का अलग है, एक तो qualified institution में बाहर है, और दूसरा employees, ESOP के अंडर ये shares ले रहे, employees जो ESOP के अंडर ये share ले रहे, उनको आप private placement में है, लिमिट 200 के limit में मत गिनना, पर ये जो exception है, ये apply नहीं होगा, अगर आप national banking finance company हो, या housing finance company हो, जो उनको, जिनको Reserve Bank of India या national housing bank, जो apply नाशनल housing bank regulate करते, उनकों को, ये exception apply नहीं होगा, मतलब सर सिंपल है, 200 का limit, 200 के limit में दो लोग नहीं आएंगे, बोलो कौन से, अरे 200 के limit में, QIP नहीं आएंगे, और ESOP वाले apply नहीं आएंगे, पर ये जो exception है न, ये NBFC के case में, और housing finance company के case में applicable नहीं है, सिंपल सी बात है सर, 200 का limit याद रखना, 50 का limit विल्कुल भी relevant नहीं है, बस law में लिखा हुआ है, 50 of such higher amount as may be prescribed, higher amount क्या prescribed हुआ है, 200 का हुआ है, याद रखना है ये जो 200 का limit है न, ये 200 का limit is for each kind of securities, and that is equity share, preferential or debenture, अब सर उसके बाद मेरी बात ध्यान से सुनो, private placement के और कुछ conditions है, अगर private placement करना है न, तो सबसे पहले आपको SR pass करना पड़ेगा, सबसे important ये है, SR pass करने के लिए आपको पता है, कि अगर ये special business है, क्या बोला मैंने, अगर ये special business है, तो आपको explanatory statement भीजना होता है, उसमें आप बहुत सारी चीज़ें बताऊगे, सर देखो मैं private placement कर रहा हूँ, तो मेरे को SR किस से पास करना है, सारे shareholder से, तो मैं उनको बताऊँगा, कि क्या particular से कितना detail है, क्या kind of securities issue कर रहा हूँ मैं, क्या basis पे मैंने ये price decide किया, और क्या मैंने valuation करवाया है, क्या amount है, जो company raise करना चाहती है, और क्या material terms है, ये सारी चीज़ें मेरे को बताना पड़ेगा, सर मतलब basically मेरे को, सारी चीज़ें बतानी पड़ेगी, जो भी मेरे को लगता है, relevant है decision making ले, अब सर उसके बाद सबसे important point आ जाता है, तुमने क्या मोना, SR pass करना होगा, क्यों SR pass करना, क्योंकि तुम private placement कर रहे हो, पर law ये कहता है, कि अगर आप non convertible debenture issue कर रहे हो, क्या अगर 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 non convertible debenture issue कर रहे हो, non convertible क्यों लिखा है सर, तो SR नहीं pass करना पड़ेगा, board resolution से काम हो जाएगा, इन्होंने आगे चलके एक और बात बताई, कि non convertible debenture अगर limit के ऊपर भी जा रहा है न, तो हम तुमको साल में बार-बार SR pass करने नहीं बोलेंगे, एक बार SR pass करोगे तो काम हो जाएगा, एक SR pass करोगे न, once in a year तो आपका काम हो जाएगा, और सर, similarly, अगर आप QIB को भी offer दे रहे हो, तो एक SR से काम हो जाएगा, कोई problem नहीं, ये situation बहुत important आपको समझना पड़ेगा, convertible debenture में तो हमेशा SR लगता है, non convertible debenture में limit के अंदर हो, तो SR नहीं लगेगा, BR से काम हो जाएगा, पर limit के उपूद जा रहे हो न, तो साल में एक अगर private placement कर रहे हो, public offer नहीं, private placement अगर कर रहे हो न, तो एक SR pass करके आपका काम हो जाएगा, उससे जादा आपको SR pass करना साल में नहीं पड़ेगा, उसके बाद सार अगर आप private placement कर रहे हो, तो आप क्या करोगे, जो select group of individuals है, उनको private placement offer काम application form दोगे, PAS4 में, और उनको name और address पे उनके भीजोगे, यह जो private placement आप people का form होता है न, इसको आप किसी और को transfer नहीं कर सकते, इसमें right of renunciation नहीं होता है, यह बाला offer आप किसी और को pass on नहीं कर सकते, आप सर्दीम public offer मतलब क्या, दोसों का limit है साल में, जैसे कि आप 200 के limit के उपर जातर की private placement करने की कोशिश करते हो, वो offer को आप public offer माल लेते हैं, और पूर public offer का provision applicable हो जाता है, आप सर्मेंट क्या होगा, जब आप private placement करवा रहे हो ना, तो लोग भी बना चेक दे दे, DD दे दे, कोई भी बना चैनल से दे दे, NEFT हो गया, आई, अच्या भाई, RTGS हो गया, NEFT हो गया, I, ETF क्यों हो आई, मेरे दिमाग में, IMPS, सॉर्य, तो यह आपका, सर प्रोइबिशन और फ्रेश ओफर, यह बहुत इंपोर्टेंट है, मेरी बात ध्यान से सुनना, सर अगर मेरा आज के डिट में, कोई private placement चालू है, तो जब तक वो private placement, खतम नहीं होता, या जब तक मैं उसको abandon नहीं कर देता, तो उतर में fresh offer नहीं ला सकता, इस फेक बहुत important question था, जाकि question bank में solve कर लेना, मैंने एक category mark करवा रखा है, मैंने क्या बोला, no fresh offer, unless allotment with respect to any other offer, or invitation made earlier has been completed, या तो पहले का आपने allotment करके, खतम कर दिया है, या फिर आपने उस offer को withdraw या abandon कर दिया है, उसके 60 दिन के अंदर allotment हो जाना चाहिए, अगर नहीं कर पा रहे हो, तो पैसा 15 दिन के अंदर refund कर देना, अगर इस 15 दिन के अंदर refund नहीं कर पाए न, तो सिर्फ 12% का interest लगेगा, प्राइविट का पैसा लगेगा, तो 12% पे interest लगेगा, पर वो कब से लगेगा सर, from the expiry of the 60th day, जिस दिन 60 दिन कतम होगा, जब तक आपको allotment करना था, उसके बाद 15 दिन में refund करना था, नहीं करोगे, तो आपको क्या लग जाएगा, आपको interest लग जाएगा, at the rate of, interest लग जाएगा at the rate of 16, 12%, उसके बाद सर ये तो आपको पता है, application money का use, और सर आप जब private placement कर रहे हो न, तो उसके लिए public advertisement करना, विल्कुल भी allowed नहीं, ये strictly prohibited है, आपको सर उसके बाद return of allotment बनाना पड़ेगा, form PS3, same form है, और ये return of allotment आपको file करना पड़ेगा, RC के पास, private placement में वैसे ही maximum 200 का list है, साल का, तो लोग ने गोला, इतना तुदू 15 दिन में करी लेगा, वैसे भी हम तिरसे ज़्यादा detail मानते ही कहा है, तुमको वस ये बताना पड़ेगा, कि क्या नाम है, क्या address है, क्या occupation है, कौन से security hold कर रहे है, allotment क्या है, अगर आपने मेरी बात सुनो, अगर आपने private placement के, किसी भी provision का contravention किया, तो आप पर fine लगेगा sir, company पर, promoter और director पर fine लगेगा, जो extend हो सकता है, above, up to the amount of private placement, और 2 crore, whichever is lower, जितना आपने private placement किया है, या 2 crore, whichever is lower, और company को refund भी करना पड़ेगा, पैसा 12% interest के हिसाब से, within 30 days of the order, जोस दिन order आया ना penalty का, उसके 30 दिन के अंदर, पैसे भी वापस करने पड़ेगे, अगर वापस नहीं करोगे, तो वापस से तुम पे interest लग जाएगा, sir क्या मोला, मैंने मैंने मोला, sorry, interest थो ऐसे भी लग रहा है तुम पे, अगर तुम ने कांड कर दिया, private placement को धंसे किया ले, तो तुमको सबसे पहले penalty देना पड़ेगा, penalty कितना, जुतरा amount का private placement था, और 2 crore, which is lower, तो साथ में पैसा भी refund करना पड़ेगा, जब से लिया था, उससे 12% पर अनम के इसाब से पैसा रिटर्न करना पड़ेगा, उसके बाद सर्थ चोड़े जो पॉइंट, यह जो पीपो का form होता है, यह P.A.S. 4 form में होता है, serial number होता है, और एक एक person को address होता है, उसके बाद मैंने क्या मिला, company जो है P.A.S. 5 में पूरा record maintain करेंगी, और जो भी तुमने board resolution ये special resolution पास किया न, उसको R.O.C. के पास file कर दे ना, एक बर सर्थ फिर से आपको एक बर पूरा section 42 का crux निकाल करके बता देता हूँ, यह समझ आ गया, तो आपको पूरा section 42 समझ आ गया, private placement select group of individuals को होता है, चितने सर्थ maximums एक financial year में 200 हो सकते हैं, 200 के limit में QIB और आप employees को नहीं गिनोगे, जिनों ने e-swaps लिया है, तो QIB और employees को भी गिनोगे, अगर आप NBFC या housing finance company हो, उसके बाद मैंने यह बोला, SR pass करना पड़ता है, SR pass करने के लिए explanatory statement में बहुत सारी चीज़े देनी होती है, पर आपको SR नहीं pass करना पड़ेगा, अगर आप non-convertible venture का private placement कर रहे हो और वो limit के अंदर है, और अगर limit के उपर भी जा रहा है तो आप साल में एक SR pass करके private placement पूरे साल भर कर सकते हो, अगर limit के उपर जा रहे है, सेम साल में एक करके कर सकते हो, अगर QIB को placement कर रहे हो, उसके बाद सार अगर आपने private placement का limit ब्रीच किया, तो उसको public offer माल लिया जाएगा, अब सार private placement का पैसा cash में नहीं आ सकता, चेक में, डीडी में या अधर banking channel में आएगा, और उसके बाद मैंने क्या बोला, fresh offer prohibited है, अगर आपका existing private placement जो खतल नहीं हुआ है, या उसको आपने withdraw या abandon नहीं किया है, तो लॉन ने बोला fresh offer prohibited है, आपका allotment आपको 60 दिन के अंदर करना होगा, बना उसके 15 दिन के अंदर पैसे वापस कर दिना, नहीं करोगे तो आपको 12% का interest लगेगा, उस दिन से जिस दिन 60 दिन खतम हुआ, उसके बाद से आप्लिकेशन मनी अलग से रखना, उब्लिक advertisement करना, अलॉड नहीं है, PS3 में return of allotment फाइल करना, और अगर default किया तो 1000 रुपय पढ़े, उसके 30 दिन के अंदर, जो आप form बनाते हो ना, प्राइबिट placement का, पीपो का form, ये individually एक इक दिन को जाता है, serially numbered होता है, PS4 form में होता है, इसको आप renounce नहीं कर सकते, किसी और को पासाओं नहीं कर सकते, ये पूरी चीजों का record रखेगी, PS5 में, ये आपका पूरा summary था, अगर आप first page देखेंगे, तो आपको पूरा prospectus का जो है, सारे form का भी summary यहाँ पर मिल जाएगा, देखो PS1 के जो advertisement आप कर रहे हो, जब आप variation कर रहे हो terms का, PS2 क्या है, information memorandum, ये important है, PS3 क्या है return of allotment, ये important है, PS4 क्या है, पीपो का form हो गया, इतना ज्यादा important नहीं है, PS5 तो और भी important नहीं, company को register maintain करना पड़ेगा, और PS6 ये है, जो ये important वापस से हो जाते है, company को हर each half financial year में, 3 days के अंदर, PS6 फाइन करना पड़ेगा है, ROC को, उमीद है आपको lecture समझ आया होगा, उमीद है आपको lecture पसंद आया होगा, एक बार में को फटा फट चाट में बता दो, कैसा लगा, आपको ये lecture मजा आई की नहीं आई, शालो guys, okay, let's begin the session, क्या session करने वाले सर, आज अपन share capital adventure, बहुत ही खतरनाक chapter उठाने वाले है, बहुत इंपॉर्टन chapter दे सर, exam point of future, बहुत frequently पूछा भी गया है, ये chapter exam में, और इसका score कम से कम 12 marks तक का चला जाता है, बहुत tricky chapter भी है, आराम से सारी चीज़े पढ़ेंगे, तो सब कुछ याद हो जाएगा, सर, result जो giveaway का result था, वो आप लोगों को एक से दो दन में आ जाएगा, और उसके बाद अपर आगे बढ़ेंगे, दोस्तों, share capital वाला जो chapter ये शुरू होता है, आपका section 43 से और खतम कहां पर होता है, आपके section 72 पर, 43 से शुरू होता है और 72 पर खतम होता है, शेर कापिटल मतलब, share capital means share capital of the company, वावाव, share means share in the share capital of the company, and it includes stock, shares के definition में stock भी आता है, सर, share और stock में फरग क्या होता है, दोस्तों, अगर हम एक छोटे-छोटे units की बात करें तो उसको हम कहते हैं shares, पर एक पूरे-पूरे, shares को पूरा इकठा करके, एक साथ बोले ना, तो वो stock होता है, जैसे कि अगर कोई पूछे, तुम stock market में invest करते हो क्या, मतलब stock market में reliance का stock आ जाता है, अडानी का stock आ जाता है, पर तुम क्या reliance के share में invest कर रखे हो, मतलब तुमने एक share, दो share, 50 share खरीद रखे, तो ये basic difference है, exam में ऐसा कभी नहीं आएगा, पर फिर भी सर अपने को पता होना चाहिए, section 43 क्या है, kinds of share capital, सर कितने तरह के share capital होते हैं, देखो आपको भी पता है, दो तरह के होते हैं, एक equity share capital और एक preferential capital, equity share capital में दो तरह का होता है, सर एक normal वाला, मतलब with voting rights, और एक विट differential rights, differential rights किसके related सर, या तो dividend से related, voting से related, या किसी भी चीज से related, बच differential rights वाले shares भी होते हैं, तो सर एक होगा normal voting rights वाला, एक होगा differential voting rights वाला, और दूसरा होता है आपका preferential share capital, तो दोस्तो preferential share capital में क्या आता है, preferential share capital में, वो capital होता है, which carries preference किस चीज को लेकर के preference है sir या तो dividend को लेकर के preference है या फिर repayment of capital को लेकर के at the time of winding up दो मैंसे किसी एक चीज को लेकर के preference है dividend को लेकर के या repayment of capital at the time of winding up sir तो मैंने क्या कहा दो तरह का capital होता है equity share capital, preference share capital equity share capital दो तरह का होता है voting rights वाला, without vote with differential rights वाला, differential rights कौन सी चीज़ों को ले करके हो सकता है, dividend, voting और otherwise को ले करके हो सकता है, मतलब या कर दिविडेंद को ले करके तुम different हो, या फिर voting power में तुम different हो, या फिर किसी भी चीज़ में तुम different हो, उसके अलावा से preference share क्या होता है, जिसमें dividend का priority पे payment होता है या फिर winding up की समय repayment of capital priority पे होता है तो उसको preference share capital कहते हैं दोस्तों उसके बाद मैंने तुमको क्या कहा था सर अगर एक ऐसा share capital है जिसमें dividend का repayment पे preference है और winding up में preference नहीं है उसको भी preference share capital बोलोगे क्या हाँ सर आपका दोनों में से एक जगे पे भी preference आ जाता है ना तो उसको भी preference share capital बोल दिया जाएगा उसको भी preference share capital माल लिया जाएगा उसके बाद सर सबसे important point ही आता है कि differential voting rights वाले shares कौन issue कर सकता है और क्या condition है दोस्तों ये condition आपको मेरे साथ याद करने पड़ेंगे ये condition को मैंने तीन category में divide के है सबसे पहले सर बेसिक condition अगर एक company differential voting rights वाले shares issue करना चाहती है तो क्या-क्या करना पड़ेगा सर सबसे पहला basic condition उसको AOA में authority देना पड़ेगा उसको OR पास करना पड़ेगा क्या पास करना पड़ेगा ordinary resolution पास करना पड़ेगा और अगर आप listed company हो न तो ये OR आपको postal valid के तुरू पास करना पड़ेगा और सर तीसरा और सबसे important condition सुनो जो आपका voting power differential voting rights वाले shares से है न वो total voting power के 74% से जाधा नहीं होना चाहिए मतलब सर अगर आपका total voting power 100 है तो आपका differential voting rights वाले shares में जो voting power है वो 74 तक हो सकता है उससे जाधा नहीं हो सकता तो सर इन्होंने तीन condition basic डाले पहले AOA में approval दूसरा OR लिस्टेड कंपनी है तो OR जो है postal ballot के थूपास होगा और तीसरा आपका 74% तीसरा क्या है voting power जो है 74% से जाधा नहीं होना चाहिए उसके बाद सर ये तीन condition एक तरफ होगे अब सर बात करेंगे default की किसकी बात करेंगे default क अब दो तरह की default की बात करेंगे सर सबसे पहला there should not be any default in filing of financial statement and annual return for three immediately preceding financial year पिछले तीन financial year में annual return और financial statement के filing में default नहीं हुआ होना चाहिए तीक के सर financial statement और annual return के filing में default नहीं हुआ होना चाहिए उसके बाद सर इन्होंने क्या क्या कोई subsisting default नहीं होना चाहिए subsisting default मतलब आज की date पर चालू वैसा default नहीं होना चाहिए किस में in the case of dividend in deposit preference share और diventure यह वो सारी चीज़ है जहां पर आप देते हो कुछ ना कुछ जैसे की पैसा हो गया अरे बाबा देते हो मतलब क्या dividend देते हो deposit return करते हो preference share redeem करते हो diventure redeem करते हो यह सारे में अगर आपने को नहीं किया है on payment of dividend on preferences, आपने preference shares का dividend नहीं पे किया या फिर आपने term loan का repayment समय पे नहीं किया या फिर statutory dues का payment नहीं किया या फिर IEPF को amount credit नहीं किया समय पे, सर यह 4 point याद करने आपको मेरी साथ बात सुनो मेरी, सर यह 3 तरह का default है, 1 point number 5, 1 point number 6 और point number 7, 3 अलग-अलग default है, पह चार चीजों पे सर, deposit, preference share, debenture और एक extra dividend, यह 4 चीजों पे subsisting default है तो गए तो उसके बाद सर तीन और चार क्या है, company has not defaulted है, आपने नहीं default कर रखा है चार चीजों में, preference share के dividend के payment में, term loan के repayment में, statutory dues of employees, employees के जो statutory dues होते है, जैसे कि सर, gratitude एक statutory due है, उस तुमने default कर रखा है, या फिर, आपको पता है, सर, कुछ amount IPF में credit होता है, अगर वो IPF में amount आपने credit नहीं किया, तो यह 4 case में क्या हो जाएगा, company, क्या हो जाएगा, आपका, problem हो जाएगा, और आपकी company जो है, company जो है, बताओ, क्या होगा problem, सर, problem यह है, कि आप जो है, DVR issue नहीं कर सकोगे, पर सर यह जो है, यह not defaulted in, यह कब तक लेचलेगा, सर, अगर जिस दिन आपने यह default को good किया, उसका financial year खतम होने के बाद, 5 साल तक आप पच्चता होगे, उसके बाद normal हो जाएगा, मतलब क्या, सर, simple सी बात है, अगर एक company को, ध्यान से देखो, सर, ध्यान से देखो, ध्यान से दे के खतम होने के बाद, 5 साल तक तुम वनवास करोगे, उसके बाद, तुम अगर चाहो न, तो DVR issue कर सकते हो, मतलब, सर, अगर आप disqualify होगे, from the end of financial year, on which such default was made good, से लेकर के 5 साल तक तुम क्या रहोगे, disqualified रहोगे, क्या तुम समझे, सर, हाँ सर, तो मैंने क्या कहा, सर, कोई subsisting default नहीं होना चाहिए, और कोई extra default भी नहीं क्या होना चाहिए, पांच साल तक ले, और last, आपको कोई penalty भी ने लगी है, court या tribunal के through, in the last three years, कौन से offense से related, सर, SEBI Act का होगे, SCRFM या, यह other special act के से related, आपका कोई भी offense नहीं होना चाहिए, सर, यह 8 condition देखना पड़ेगा, कर लो, कौन, कितने points से 7, क्या-क्या 7 point result देखो, सबसे पहला point है कि आपके AOA में authority होनी चाहिए, OR pass किया होना चाहिए, पर अगर आप लिस्टिल company है, तो OR कैसे pass करोगे, postal ballot के through pass करोगे, और तीसरा, आपका जो voting rights इस से आ रहा है न, यह total voting rights के 74% से कम होना चाहिए, तब जा चालू, तो चालू default किस में, आपके debenture में, deposit में, dividend में, और उसके अलावा preference share के redemption में, preference share के redemption में, और तीसरा कौन से default सर, आपका, कोई भी other default नहीं होना चाहिए, dividend के payment में, या फिर statutory dues के payment में, या term loan के payment में, या फिर IEPF को amount देने में, पर सर अगर यह default हो रखाए न, आपक क्या है, दोस्तों मेरी बात ध्यान से सुनना last में सबसे important क्या है, सबसे important यह है कि, please सबसे important यह है, कि आपका जो penalt, आपका court या tribunal ने क्या लगा रखा है, अगर court या tribunal ने आपके कोई penalty लगा रखा है, तो भी आप क्या हो जाओगे, आप disqualified हो जाओगे, अगर तीन साल मे तीन साल में penalty लगा रखा है You will be disqualified to issue differential voting rights वाले shares Sir ये पूरा ये पूरा ये पूरा आपका समरी होगे DVR का Sir क्या आपको मेरी बात समझाए और क्या आप ये समझे किस तरीके से चीजे याद करनी है किस तरीके से एक बार पढ़ लिया दिमान में चलता रहता है एक बार इस तरीके से नोट्स में रफ में बनांगे देख लो ओ भाई साम जो solid याद होगा आपको उसके बाद नहीं तो बाकी भाई आया है करवा के ही जाएगा कहा जाएगा भाई आया है सारी चीजे याद करवा के जाएगा सर सुनो मेरी बात अगला मैंने क्या कहा explanatory statement to notice for general meeting और postal ballot to contain prescribed detail about the issue आप explanatory statement भी issue करोगे जब आप postal ballot के बेज रहो ना तो आप explanatory statement दोगे जिसमें आप बहुत सारी चीजे लिखोगे हाँ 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 चल चल बाप को नहीं सिखा क्यूंकि सर हम बहुत detail में पढ़ेंगे explanatory statement उसके बाद sir company shall not convert existing equity share capital with voting rights into equity share capital carrying differential voting rights आप convert नहीं करोगे existing voting rights वाले को DVR में मतलब normal shares को आप DVR shares में convert नहीं करोगे आप board report में disclose करोगे और sir आपके पास वो सारे rights होंगे जो एक normal shareholder के पास होते और आप register of member में clearly लिखोगे कि हमारे shareholder जो है न यह DVR वाले shareholder है यह जो हमारे existing हमारे जो shareholder है special DVR वाले shareholder है ऐसा आप register of member में लिखोगे sir यह कुछ basic point से जादा important नहीं है अब sir आजाओ next section सीधा section 46 में section 46 किस बारे में बात करता है share certificate के बारे में बात करता है what about share certificate सुनना मेरी बात ध्यान से sir share certificate जो है न these are prima facie evidence of the title of such shares sir prima facie evidence मतलब क्या what do you mean by prima facie evidence कि यह देखते ही पता चलता है कि title किसका है पर sir तब पता चलेगा अगर जो certificate है न वो या तो common seal के under issue हुआ है या फिर उस पे दो director ने sign किया है या फिर अगर company में CS है तो एक director और CS ने sign किया है तभी जाके उसको valid certificate माना जाएगा और valid certificate में जिसका नाम लिखा रहेगा उसको prima facie evidence of title माना जाएगा sir पर अगर आपका share certificate गुम जाता है तो क्या आप duplicate certificate मान सकते हो जरूर मान सकते हो लेकिन sir अगर आपका share certificate गुम गया है या destroy हो गया है तो आपको proof करना पड़ेगा कि मेरे certificate गुम गया है पर अगर आपका certificate deface, mutilate और torn हो गया है तो आपको surrender करना पड़ेगा company को मतलब सरे कावस का तुकड़ा था अगर फट गया, जल गया, कुछ कचरा हो गया तो वो जो कचरा हो गया, वो तुम जमा कर दो company को पर अगर गुम किया है, तो आपको proof करना पड़ेगा कि आपका certificate गुम गया है और उसके बाद company आपको duplicate certificate issue कर देगी sir ध्यान रखना अगर lost हो गया या destroy हो गया, तो आपको proof करना पड़ेगा कि गुम गया अगर आपका deface हो गया deface मतलब क्या, तो उपर चाय गिर गया, उपर पानी गिर गया कुछ और गिर गया, तो फिर वो सब चीजों में क्या होगा आपका mutilate या deface हो जाएगा और आपको surrender करना पड़ेगा उसके बाद सर मैंने क्या कहा सर डीटेल्स रिगार्डिंग मानर ओफ इशू अफ सर्टिफिकेट आज मेबी प्रिस्क्राइग उसके बाद सर वन शेर्स इस हेल्ल इन डिपॉजिटरी फॉर्म record of depository is prima facie evidence of interest of beneficial owner क्या बोला सर इन्होंने अगर shares आपकी depository form में होता है मतलब सर हर share आपका normally depository form में होता है तो जिस records of depository निकालोगे ना उनका register निकालोगे ना वो prima facie evidence माना जाएगा क्योंकि आजकल के जमाने में physical share certificates नहीं मिलते और सर लास्ट में अगर company ने duplicate share certificate issue कर दिया तो क्योंकि company को दोका देना था किसी और को तो company ने अगर धूटा certificate दिया ना तो company को fine लगेगा 5 times of face value of shares to 10 times or 10 crore whichever is higher मतलब सर minimum 5 times of the shares का value लगेगा up to 10 times or 10 crore whichever is higher तक का आपको penalty लगेगा और officer in default 447 के अंदर liable हो जाएगा क्यों सर क्योंकि 447 में liable है सर क्या आप समझे सर क्या आप समझे there will be different amendment video अलचो मिटा सर क्या आप समझे चलो दोस्तो दोस्तो जोर से बोलो समझे क्या हाँ बोलो हाँ एक बार 46 आपके लिए summarize कर देता हूँ 46 क्या कहता है ध्यान से सुनो देखो हमे ये भी करूंगा आपके लिए summarize करने की कोशिश करूंगा 46 क्या किता है आपके लिए shared certificate जो हता है na वह प्यानी prima facie Evidence of Title होता है प्यसरạ शेयर सर्थिएक कौन सा जिसमें या तो common seal लगा है या फिर common seal नहीं लगा है तो दो director ने sign किया है या फिर जहाँ पर CS है तो एक director और एक CS ने sign किया है उसके बाद सर्थ मेरी बात ध्यान से सुनना ये तो हो गया आपका share certificate उसके बाद सर्थ अगर आपका share certificate जो है वो अगर lost हो गया या destroy हो गया तो आपको क्या करना पड़ेगा उसको prove करना पड़ेगा company को ताकि वो duplicate दे पर अगर वो deface हो गया या mutilate हो गया तो आपको क्या करना पड़ेगा आपको surrender करना पड़ेगा company को और company आपको नया वाला देगा पर से जब आप depository की बात करो ना तो depository का जो register होता है उसी को prima face evidence मान लेते हैं अभी किसी company ना अगर defraud करने के intention जोए shared certificate duplicate वाला दे दिया तो lock it है company तेरको तो 5 गुना से लेकर के 10 गुना या 10 करोड whichever is higher तक का amount देना पड़ेगा और officer in default तो 447 के ले liable हो जाएगा तो 447 के ले liable हो जाएगा सर समझा क्या बोलो मजे से समझा क्या बोलो एकदम हाँ सर अब उसके बाद आद है सर section 47 voting right बहुत ही जादा important है और बेहद important है सर क्या कहता है मेरी बात ध्यान से सुनना थोड़ा local language भी बढ़ते हुए चलेंगे साथ में subject to certain provision of this act क्योंकि सर यह सब चार्ट वाट जो में बना रहो न यह तो तुम बहुत अच्छे से बना लोगे लेकिन हाथ नहीं चलेगा exam में अगर तुम लोग वह language नहीं देखोगे थोड़ा थोड़ा तो वह language आपको देखना पड़ेगा ठीक है सर क्या लिखा है subject to certain provision of the act every member holding equity share capital shall have the right to vote on every resolution placed before the company law ने क्या कह every member holding equity share capital shall have the right to vote on every resolution सर मेरे को बताओ simple सी बात करते है सर voting rights क्या होता है मैं अगर पूरा section ना पढ़ा हूँ आपको basic बताओ तो सर देखो equity shareholder के पास voting rights होता है क्या preference shareholder के पास भी voting rights होता है सर equity shareholder तो सारे resolution में vote कर सकता है वर preference shareholder सर तीन resolution में vote कर सकता है सर सबसे पहला हर वो resolution जो उनको directly affect करते है हर वो resolution जो उनको directly affect करते है उनसे concerning होता है दूसरा resolution relating to winding up of the company कंपनी को बंद करके जाने से related जो भी resolution है और तीसरा कभी भी आप repayment of capital की बात कर रहे हो एक प्रेफरेंच कापिटल का ये preference shareholder का तीनों इस case में भी क्या करते है preference shareholder को involve करते है तो सर तीन case पहला वो जो directly affect करते है दूसरा winding up तीसरा repayment of equity share capital ये preference share capital सर एक बात बताओ मेरेको preference shareholder है तो सर preference share capital के repayment से उनको फरख पड़ता है समझा लेकिन ये equity share capital के repayment में क्यों उनका vote लेंगे क्यों उनसे resolution लेंगे क्योंकि बेटा preference shareholder का क्या concept होता है कि उनको repayment of capital में preference मिलेगा पर उनसे पूछे भिना अगर तुम equity share capital वालों को पैसा दे दोगे तो ये तो उनके साथ गलत हो जाएगा ना इसलिए आप equity share capital का repayment की भी बात करोगे ना तो आपको preference shareholder का approval लेना पड़ेगा अब इन्होंने कहा कि अगर को preference shareholder को continuously दो साल तक अगर dividend नहीं मिलता है तो फिर ना सर वो आतंक मचाएगा वो फिर equity shareholder की तरह ही हर resolution में vote करेगा अगर दो साल तक लगाता अगर preference shareholder को क्या नहीं मिलता dividend नहीं मिलता तो तो यहाँ पर क्या लिखा है अगर where dividend and respect has not been paid for two years or most such class of shareholder share have the right to work on all resolution placed before the company आप सारे resolution में vote कर सकते हो अब सर आप जो vote करोगे वो कौन से ratio में vote करोगे सर आप अपने shareholding के ratio में vote करोगे मतलब क्या जब equity shareholder vote करने जा रहा है तो equity shareholder आप कितना equity shares hold करते हो versus total equity shares उतना आपका proportion होगा preference shareholder vote करने जा रहा है तो total preference shares में जितना वोड़ करते है उतना proportion होगा उतना proportionate voting होगा सर इसमें कोई खास बड़ी बात है नहीं सर कोई खास बड़ी बात है नहीं पर सर बड़ी बात क्या है यह सारे resolution में vote कर सकता है यह तीन तरह के resolution में vote कर सकता है पर अगर दो साल से उपर अगर dividend नहीं मिला दो साल या उससे जादा, तो फिर सारे resolution में preference shareholder भी vote करेगा, उसके बाद आ जाओ sir, section 48 में, यह सबसे जादा important है sir, sir, यह chapter के सारे section पूरे important है, आज हम वैसे भी पूरा chapter नहीं करेंगे, हम आधा chapter section 60 तक करेंगे, और बाकि हम कल की class में करेंगे, पर sir, section 48 है क्या, section 48 है variation of shareholders right, variation of shareholder rights में क्या आता है, variation of shareholders right में क्या आता है, sir, मेरी बात ध्यान से सुनना, variation of shareholders right में क्या आता है, sir, सुनो, पि कभी shareholder का right क्या होता है, equity shareholder का, कि उसको vote करने मिल जाएगा, उसको sir, AGM का notice आएगा, उसको और भी बहुत सारे rights होते हैं अब sir, आप अगर किसी class of shareholders का right alter करना चाते हो, right vary करना चाते हो तो आपको क्या करना पड़ेगा sir अगर आप किसी class of shareholders का rights vary करना चाते हो, तो आपको consent लेना पड़े गा of not less than three fourth of issued shares of that class आपको writing में consent लेना पड़ेगा not less than 3-4th का या फिर आपको SR पास करना पड़ेगा at a separate meeting of such class मेरी बात ध्यान से सुनो सर या तो आप consent लोगे या फिर आप SR पास करोगे सर consent of 3-4th और SR बात तो सेम ही है ना नहीं बेटा SR आपके general meeting में होता है तो जितने लोग meeting में आए मालनो company में 1000 members है तो उसमें से अगर 100 member meeting में तो उसका 75% मतलब क्या 75 लोगों के approval से काम हो जाता है पर जो पहला वाला है na consent of 3-4th in writing मतलब सर आप 1000 लोगों को राइटिंग में notice बेजोगे और उसमें से 700 लोगों का हमको क्या लगेगा approval लगेगा तो सर ध्यान से सुनो दोनों अलग-अलग चीज़े दोनों अलग-अलग तरीके है लोग usually क्या prefer करेंगे सर depend करता है तो आपका जो rights है न वो vary किया जा सकता है अगर उस class of shareholder के 3-4th का consent मिल गया writing में या फिर आपने SR pass कर लिया सर क्या उस class के अलावा मतलब क्या सर एक simple सी बात समझो मैं आपको बता रहा हूँ हम क्या कर रहे है सर एक company में equity shareholder है जिनको एक share पे एक vote है अब हम रहे हैं एक share पे एक vote नहीं मिलेगा तुमको 10 share पे सिर्फ एक vote मिलेगा तो हम उसका काम खराब कर रहे हैं कि नहीं पिर भी कर सकते हो क्या हाँ यह equity shareholder जो है एक सेंग दे थे 3-4 दिन राइटिंग में या फिर अगर यह SR pass कर दे तो हम कर सकते हैं यह variation पर मेरी बात सुनना सर यह variation करने का power कि दर से आ रहा है या तो तुम्हारा AOA या MOA में पर अगर AOA या MOA में इसा पावर नहीं लिखा है तो सर जब आपने यह equity shares issue किये थे तो जो भी आपने terms डाला था ना जो भी आपने terms डाला था ना वो terms पे चेक कर ले ना कहीं इस तरह का vary करना prohibited तो नहीं है अगर मानलो class A, class B, class C है class A का share था 1 share 1 vote class B का share था 10 share 1 vote और इसका था 100 share 1 vote लेकिन अगर A class of shareholder का right vary करने से अगर बाकी classes of shareholder B impact होते है तो लो केता है फिर तेरको बाकी class of shareholder का भी क्या लेना पड़ेगा consent of three-fourth in writing SR नहीं लिखा है यहां पे इन्होंने बोला बाकी class of shareholder का भी तेरको consent of three-fourth in writing लेना पड़ेगा अगर उससे वो alter होते है consent of three-fourth in writing shall be obtained if such alteration affects the right of any other class of shareholder अब सर होता क्या है देखो आपने three-fourth का approval ले लिया यह 75% का approval ले लिया बाकी 25% लोग है जो नाराज है maximum 25% लोग है जो नाराज है तो वो क्या करेंगे पोपट लाल के जिसे cancel, cancel, cancel करेंगे वो क्या करेंगे समझना वो क्या करेंगे not less than अगर उनको cancel करवाना है न तो उनको एक संगठन बनाना पड़ेगा उनको एक community बनाना पड़ेगा अगर वो इतनी strong community बना लेते जो 10% of total issued shares है total issued shares का अगर 10% लोग है जो लोग क्या कर रहे है जिन्होंने consent नहीं दिया था वो लोग ट्राइबिनल को apply कर सकते है और बोल सकते है यार यह जो variation है न इसको cancel करवा दो इसको cancel करवा दो और सथ जब इस तरह का application हो गया है न तब तक variation तब तक effect नहीं लेगा जब तक tribunal ने अपना order ना pass कर दिया हूँ उसके बाद सर यह application जो है आपके resolution के 21 days के अंदर जाना पड़ेगा और decision जो होगा tribunal का वो binding होगा और company जो है न 30 days के अंदर एक registrar को copy देदेगी company का काम यही है सर कुछ भी आ जाना 30 दिन के अंदर आंटी के पास चले जाओ आंटी लो आ गया मेरे पढ़ने के पहले है आप ही पढ़ लो बढ़ लो उपने file में तो सर इस तरीके से आप क्या करोगे आप जा करके ROC को बता दोगे आप सर मेरी बात सुनो सर पर section 48 बहुत easy और बहुत important है यह देखो कैसे summarize करके देता हूं मैं आपको section 48 क्या कहता है एक class of shareholder का rights अगर आपको vary करना है तो आपको consent लेना पड़ेगा 3-4 का या फिर राइटिंग में या फिर आपको SR pass करना पड़ेगा सर यह power आपको कहा से आएगा AOA किया MOA देगा या फिर अगर power नहीं दे रहा है बस यह देख लेना terms जब आपने issue किया था तो अपने प्रोहिबिट तो नहीं किया था अपने बस अगर प्रोहिबिट नहीं किया था तो फिर कोई बात नहीं power है सर कौन से किसका approval लोग है जो class of shareholder affect हो रहे बट अगर इस alteration से कोई और class of shareholder भी affect हो रहे ना तो उसका भी 3-4th in consent ले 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 ना पर उनका SR का option नहीं है उनका 3-4th in consent ले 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 ना अब सर जो लोग resistance create कर रहे थे मतलब जो लोग मना कर रहे थे अगर वो 10% of issued capital हो जाते है तो वो tribunal के पास जाएंगे और यह variation को cancel करने की बात करेंगे सर अगर tribunal के पास application ले जाना है तो जिस दिन आपका consent या resolution मिला ना consent यह हो गया यह resolution हो गया इसके 21 days के अंदर जाना पड़ेगा अगर सर tribunal ने application admit कर लिया तो फिर आपका variation held हो जाएगा hold हो जाएगा मतलब अभी रुख जाना फिर जब tribunal जो order देगा ना वो final order क्या होगा binding होगा यह order की copy company जो है ना 30 days के अंदर ROC को पहुचा देगी समझे क्या सर इस तरीके से याद करना होता है बोलो मालिक समझे क्या हाँ सर अब सर सेक्शन 49, 50 और 51 एक साथ पढ़ते है कौन का सर revision का एका revision revision थोड़ी कर रहे है बस हम तो speed speed class कर रहे है class में बस यही चीज़ slow slow करते है हम यहाँ पर speed class कर रहे है क्योंकि बेटा मुझे तुमसे उमीद है पूरी-पूरी मुझे पता है कि तीन मैने चार मैने पहले पढ़ावा concept तुमको कितना मुच्छन की तरह याद है मेरे को सब पता है तुम tension मत लो मेरे को सब पता है मनने बेरा से ना कू नहीं तिल्गु वाले तो हैं नहीं आपे अब मेरी बात सुनो सर section 49-50-51 क्या कहता है 49 कहता है sir heading से समझ आ जाएगा जादा अंदर कुछना नहीं है calls on shares of same class to be made on uniform basis sir अगर class A, class B, class C के shares है अगर आप class A के shareholder से पैसा मंगवा रहे हो तो class A के सारे shareholder से पैसा मंगवा होगे आप यह नहीं बोच सकते की class A के कुछ shareholder पैसा दे तो बाकी लोग बात में देना ना बाबा ना आपको सारे shareholder से uniformly पैसे मंगवाने पड़ेंगे बात खतम पैसा हजम अगले section में आउसर last section क्या है company to accept unpaid share capital also not called up मतलब sir calls in advance क्या एक company calls in advance ले सकती है मैंने तुमको class में सिखाये ता नहीं पर अगर लेना है तो उसके AOA में power चाहिए होना चाहिए तो sir company calls in advance ले सकती है पर उसको AOA से power चाहिए होगा अगर AOA ने power दिया है तो ही आप accept कर सकते हो किसी member से calls in advance पर sir ये जो calls in advance आपको मिला है इसमें आप dividend दोगे क्या नहीं इसमें आप voting power दोगे क्या नहीं इसमें क्या दोगे sir जादा से जादा तो भी आप interest दे दोगे लेकिन इसमें voting rights वगेरा कुछ भी नहीं मिलेगा जब तक ये dividend calls in advance से called up नहीं हो जाता जादा से जादा मिलेगा तो क्या मिलेगा इंट्रेस्ट मिलेगा और कुछ नहीं मिलेगा तो sir section 49, 50, 51 क्या है 49, 50, 51 49 क्या कहता है sir uniform basis में मंगवा हो सब लोगों से पैसा उसके बाद calls in advance का क्या करना है calls in advance का क्या करना है और आप जो है dividend जो है वो paid up amount पे भी दे सकते हो UAD uniform advance dividend समझे क्या बात खतम अब sir आजाओ section 52 पे यह आपका सबसे favorite section है sir मेरे को मताओ section 52 क्या कहता है 52 कहता है application of premium received on issue of shares sir जब आप shares को premium पे issue करते हो face value 10 रुपय है आप उसको issue करते हो 1000 रुपय में सर पांच यूज़ करना कौन से पांच यूज़ करना बताओ मेरे को एक एक करके तुम लोगो नहीं याद होना चाहिए सर security premium account के पांच यूज़ेश क्या है ज़रा बड़ा बड़ चैट पे बताओ सर तुम लोग कहा हो रहे हाँ सुनो सुनो सर आप क्या बोलोगे security premium account के पांच यूज़ क्या है bonus shares issue कर सकते हो आप सर preliminary expense को write off कर सकते हो preliminary expense को write off कर सकते हो उसके अलावा आपने अगर कोई shares issue किया है तो issue अगर discount पे किया है या उससे related कोई expense हुआ है तो ये सारा खर्चा आप SPA से write off कर सकते हो उसके अलावा सर आप अगर redemption कर रहे हो किस चीज़ का redemption कर रहे हो preference shares का और debentures का और ये redemption अगर आप discount पे कर रहे हो तो वो भी आप वो भी आप क्या कर सकते हो sorry premium पे redemption अगर कर रहे हो तो premium पे redemption करने के लिए यूज कर सकते हो और buyback के लिए भी यूज कर सकते हो buyback कौनसे section के अंडर सर 68 ये 5 यूज किसका हो गया सर securities premium account का bonus सर एक employee ना company के पस bonus मांगने गया कि सर खर्चा है मेरे को bonus दे दो थो थोड़ा company ने बोला नहीं दे पाऊंगा इस बार हमारा भी बहुत कर चाहे क्या कर चाहे हमको premium पे redemption करना है और हमको buyback करना है section 68 के अंडर तो सर बोनस क्या हो गया आपका bonus के पे अगर आप shares issue कर रहे हो तो दूसरा preliminary expense को write off कर रहे हो तीसरा अगर कोई आपने issue किया था issue अगर discount पे किया था या issue से related कोई expense है तो उसको use कर सकते हो retention और preference area debenture अगर आप premium पे कर रहे हो उसके against कर दो और last में अगर आप buyback कर रहे हो अंडर 68 सर अगर BB कर रहे हो 68 के अंदर तो फिर वो भी आपको SP account से करना होगा अब सर मेरी बात सुनो कुछ specified class of companies है कुछ specified class of companies है अगर वो अपना books को accounting standard के हिसाब से बना रहे है प्रॉपर accounting standard के हिसाब से प्रॉपर बना रहे तो बहुत चीज़ा है वो नहीं कर सकते सर इक तो preliminary expense का write-off और एक preference share में redemption premium पे इक तो preliminary expense का write-off और दूसरा है यह premium पे redemption यह दोनों को SPA से adjust नहीं कर सकते बाकी सारे खर्चे कर सकते prescribed class of companies जो accounting standard follow कर रहे है section 133 के हिसाब से वो लोग क्या नहीं कर सकते यह दो use नहीं कर सकते sir यहाँ पे लिखा है देखो notwithstanding above in such classes of companies as may be prescribed whose financial statement are prepared under as per accounting standard under 133 SPA shall be utilized for और दो चीज़े मैंने काट दी sir preliminary expense वाला और redemption वाला बाकी तीनों चीज़ों के लिए use कर सकते हो उसके बाद sir section 53 और 54 पढ़ेंगे दोनों साथ में पढ़ेंगे मेरी बात एकदम ध्यान से सुनना दोस्तों दोनों साथ में पढ़ेंगे 53 क्या कहता है discount पे issue मत कर भाई मत कर discount पे issue क्या कहता है sir section 53 जो shares होते है न अगर उसका face value 10 रुपया है तो face value 10 रुपय है तो तू 10 रुपय से कम में shares issue नहीं कर सकता पर sir उसके exception है कितने exception है sir मैंने कहा 2 exception है पहला exception है sweat equity share थोड़ी देर में उसका concept अम पढ़ेंगे पर अगर आप sweat equity share issue कर रहे हो न आपको discount में issue करना पढ़ सकता है और दूसरा sir पहलाद हो गया face value 10 रुपय से कम में नहीं कर सकते sweat equity share में कर सकते हो दूसरा कौन सा सीन है sir दूसरा मेरी बात ध्यान से सुनना अगर आपका कोई debt है वो equity में convert हो रहा है debt किस में convert हो रहा है equity में convert हो रहा है sir debt equity में convert हो क्यों रहा है sir या तो आपका कोई resolution plan है जो approve हुआ है या तो कोई resolution plan का approval हुआ है या फिर आपका कोई restructuring scheme हुआ है restructuring scheme हुआ है तो दोनो cases के वज़े से अगर debt equity में convert हो रहा है जिसके वाज़े से आपको discount पे issue करना पड़ रहा है तो आप discount पे issue करोगे थोड़ी दिर में हम language समझेंगे sir पर मेरी बात सुनो usually face value का shares कम नहीं होता अगर आपने कम पे issue किया तो उसको क्या मानेंगे हम valid सही बोला कि नहीं मैंने अगर आपने face value से कम पे issue किया तो उसको हम क्या मानेंगे valid मानेंगे सही बोला कि नहीं मैंने बता दो sir उसको valid कैसे मानेंगे उसको तो void मानेंगे पर दो exception है sir क्या exception है पहला section 54 एक exemption है except under section 54 a company shall not issue share said discount पर अगर आपने कर दिया क्या हो जाएगा void हो जाएगा except under section 54 मतलब क्या sir नीचे जो section 54 है जो किस बारे में बात करता है sweat equity share के बारे में उसके बात sir दूसरा point ये बाला point पढ़ो exception notwithstanding anything contained above a company में issue share said a discount to its creditors when its debt is converted into shares as per statutory resolution plan or debt restructuring scheme in accordance with guidelines मतलब sir या तो resolution plan के वज़े से या restructuring scheme के वज़े से अगर आपका debt equity में convert होता है तो law कहता है creditor को अगर debt equity में convert होता है तो law कहता है चल जाएगा बिटर revision है नहीं तो मैं आपको बहुत detail में समझा था कि ये provision का मतलब क्या है उसके बाद sir default under this section default मतलब क्या अगर एक company officer in default है अगर उसने default किया एक section में मतलब discount पर issue कर दिया तो void होगा so होगा पर जो company और officer in default है न उनको fine लगेगा up to the amount raised through such issue और 5 lakh whichever is less whichever is less and company shall be liable to refund such money and interest at 12% per annum from date of issue मतलब sir आपको sir आपको पैसा तो देना पड़ेगा वापस और उसके साथ आपको penalty भी देना पड़ेगा और अगर जो पैसा वापस नहीं किया न समय पे तो 12% per annum का interest लग जाएगा sir ये penalty एक पर याद करो क्या है penalty आपको company और officer in default को fine लगेगा जित्ना पैसा तुमने लिया था या 5 लग whichever is less जित्ना पैसा लिया था या 5 लग whichever is less और दूसरा क्या है sir company shall also be liable to refund the money वापस करोगे ना अगर वापस समय पे नहीं करोगे तो 12% time 12% interest लग जाएगा from the date of issue करके तो देखो discount पे issue discount पे जब issue किये पैसा आ जाएगा पैसा जब तक रखे रोगे ना तब तक आपको 12% का ब्याज देना पड़ेगा sir समझे यह हो गया आपका discount पे शेर्स इशू नहीं कर सकते अब सबसे important है section 54 sir आपका sweat equity share क्या होता है sir sweat equity share क्या होता है एक company अगर एक company अगर अपने employees को या अपने directors को कुछ sweat equity shares देती है मतले में consideration क्या मिलता है sir मतले में consideration अगर हो भी सकता है या नहीं भी हो सकता है और अगर consideration कौन से form में हो सकता है sir intellectual property rights की form में हो सकता है know-how के form में हो सकता है या कोई भी और form में हो सकता है तो उसको कहते है sir sweat equity share क्या कहा हम है अगर एक company अपने employees या directors को consideration क्या है intellectual property rights या know-how के consideration पे अगर equity share दे रहा है तो उसको हम कहते है sweat equity share और क्या लिकाए sir such equity share as issued by the company to its directors or employee at a discount or for consideration other than cash for providing their know-how or making available rights in the nature of IPR or value addition या किसी तरह का value addition कर रहे है sir जैसे कि अगर मेरे company में मेरी company में एक बहुत बड़ा इंसान आया और वो कहा मैं तेरी company में आके तेरी company को grow करूँगा और बेरको आते ही मेरे को तेरे company के share चाहिए एकदम discount में ना के बराबर rate पे मैंने बहला ले ना भाई तु बस आजा तू आना अपनी company समझ तू बस आजा उसको कहते है sir sweat equity share अब sir sweat equity share के कुछ condition है यूँ ही थोड़ी sir sweat equity share issue करने के लिए सबसे पहले pass करना पड़ेगा SR उसके बाद sir जब आप SR pass करोगे ना तो आप SR मतलब क्या कर रहे हो sir आप अपने share order से approval लेने जा रहे हो क्यों क्यों मानलो आपने share order को बोला Ram नाम का एक director आया है मेरेको sweat equity share देना है तो आपको अपने share order को बताना पड़ेगा कि कितने shares दे रहा हूं मैं current market price क्या है मेरेको बदले में मिल क्या रहा है और मैं किसको दे रहा हूं मतलब sir क्या दे रहा हूं किसको दे रहा हूं कित्ते में दे रहा हूं यह सारी चीज़ा आपको बतानी पड़ेगी और sir अगर equity share listed है न तो आपको SEBI regulation का compliance करना पड़ेगा यह तीन चीज़े तो याद कर लो sir अगर आप sweat equity share देना चाहते हो SR pass करोगे resolution में सारा detail बताऊगे और listed company अगर हो तो SEBI का भी compliance करोगे यह तीन चीज़े तो जरूर करोगे अब sir सुनो जो sweat equity share issue हो है न इसको किसी से कम मत समझ न भले थोड़े सस्ते में issue हो है पर यह normal equity share से कुछ कम नहीं है एकदम पारी पासू है अरे बिपासा बाशू नहीं पारी पासू पारी पासू मतलब at par है तो law ने क्या कहा rights, limitations and provisions shall be applicable to sweat equity shares to and it shall rank पारी पासू with the other equity shareholder एकदम बनाबर रहेगा क्या आपको मेरी बात समझ आई अरे क्या आपको मेरी बात समझ आई, सर ये तो basic था अभी तो party शुरू ही है, सर सबसे पहले मेरे को ये बताओ, ये जो employee आपने बोला employee या director, तो employee के definition में कौन कौन आता है, सर सबसे पहले इन्होंने बोला कि employee के definition में permanent employee आता है, सर permanent employee law में कें defined है क्या, हमारे director हो गया company का, वो चाहे whole time director हो, या कोई भी director हो, पर director हो गया company का, और तीसरा, यही director या employee जो उपर आपने cover किया है वो subsidiary company के भी, और holding company के भी cover होते है, आसोशेट ने लिखा है सर, subsidiary और holding लिखा है, उनके भी cover होते है, तो सर ये हो गया employee का definition, पर्मनेंट employee, इंडिया में हो, इंडिया के बाहर हो, director, whole time हो, part time हो, तीसरा, employee और director, holding और subsidiary company के भी, यह सारे लोग को employee माना जाएगा, सर मतलब क्या Reliance Jio, क्या, स्वारी, क्या Reliance industry, अपने खुद के shares, Reliance Jio के employees को दे सकता है, बिल्कुल दे सकता है सर, आपकी subsidiary company के employees को भी, आप employee मानोगे, और उनको sweat equity share दे सकते हो, सर, value addition मतलब क्या होता है, सर, पूरा पढ़ने की जरुद नहीं, value addition मतलब सिर्फ इतना पढ़ो, वो चीज जिससे आपको future में anticipated economic benefit है, मतलब आपको उस चीज से future में economic benefit होगा, monetary benefit होगा, उसको आप क्या मानोगे, value addition मानोगे, जब सर, कुछ important conditions है, आपके पास addition 1 होगे, तो घवराना नहीं, यही सारे points आपके पास pointers में लिखे होगे, मैंने इसको table form में डाल दिया, for ease of readability, घवराना नहीं मेरी बात सुनो, सर, additional point क्या है, validity of SR, जो आपने special resolution प maximum issue size क्या होगा per year, एक साल में maximum कितना issue कर सकोगे आप, मेरी बात सुनो, in a financial year, a company shall not issue, मेरी बात, दोस्तो प्लीज एकदम ध्यान से सुनो, in a financial year, एक financial year में, a company shall not issue, sweat equity share more than 15% of equity share capital, और issue value of 5 crore, whichever is higher, दोस्तो यह समझ लेना मेरे साथ-साथ, तो class में ही खतम हो जाएगा, वरना गर जाके फिर करना पड़ेगा, एक साल में, आप equity share capital का 15% या फिर 5 crore से ज्यादा issue नहीं कर सकते, whichever is higher लिखाए, पर सर, किसी भी आलत में, issuance जो है, 25% of paid up equity share capital से ज्यादा नहीं होना चाहिए, सर, किसी भी समय, एक given point of time पे, 25% से ज्यादा नहीं होना चाहिए, एक आपने फिर कहा कि 25% से कभी भी जादा नहीं हो सकता, अरे बाबा, जब आपने पहले ही 15% पे रोक लगा दिया, तो 25% की बात ही कहां से उठती है, अरे उठीगी ना सर बात, आप देखो अगर ये 100 crore के जगह में, बोलू, 10 crore होता, तो यहाँ पर limit क्या हो गया, आपके प 1.5 crore और 5 crore whichever is higher, तो higher क्या आगे आपका 5 crore, अब सर अगर आप 10 crore में से, 5 crore का अगर आप whichever is higher, यह पूरे साल का है, पर एक given kind of time था, 25% of equity share capital से जाधा नहीं हो सकता, उसके बाद सर प्रवाइड फॉर्दर that, अगर आप startup होना, कि 50% से जाधा नहीं हो सकता, आप paid up share capital, up to 10 years of incorporation, sir startup होना, तो law ने बोला, 25% छोड, 25% छोड, तू ना 50% ले, और वो भी paid up share capital, paid up equity का न बना के दिखा, तो sir startup को शुरू के 10 साल में आपने बोला, 50% of paid up share capital दे दो, sir एक बार summarize कर दो, summary यह है, कि आपके एक financial year में, 15% of paid up share capital, या फिर 5 करोड जो है, whichever is higher तक का आप issue कर सकते हो, पर, केसी भी point of time पे, 25% of paid up equity share capital से जाधा नहीं जा सकता, यहाँ पे भी paid up equity share capital है, पर sir अगर आप एक startup होना, तो startup के case में यह जो 25% है, उसको 50% पढ़ा जाएगा, of paid up share capital, यह startup के शुरू के 10 साल में, 10 साल के बाद उसको वापस से यह वाला provision applicable हो जाएगा, बस इतनी सी बात है, मुझे तुमसे पढ़ाना है, ठीक है, इतनी सी बात है, चलो sir, आगे बढ़ते, उ मेरी बात ज्यान से सुनो sir, lock-in जो है, आपने question solve किया था, अगर आपको याद होगा class में, तो lock-in जो होता है, वो fixed होता है, मतलब यह 3 साल का, 4 साल, 5 साल, एक साल नहीं कर सकता, 3 साल law ने fix कर दिया है, minimum 3 years नहीं लिखा है, flat 3 years लिखा है, तो क्या आप 5 साल का lock-in लगा सकते जो नहीं लगा सकते, sir, उसके बात issue price क्या होगा, जो registered value or determine करेगा, valuation क्या होगा, वही जो registered value or determine करेगा, और sir, treatment of non-cash consideration in books, मेरी बात ज्यान से सुनना, sir, आपने shares दिया, तो आप क्या लिखोगे, accounting entry में two paid up share capital करोगे, बदले में आपको क्या मिला, अगर आपको कोई asset मिला है जो depreciable या amortizable है, मतलब कोई tangible या intangible asset मिला है, तो आप उसको कहाँ पे दिखा देना balance sheet में, कुछ नहीं मिला है तो उसको P&L में रख करके खतम कर देना, expense दिखा करके खतम कर देना, कोई फरक नहीं पड़ता, तो sir, इन्होंने बोला non-cash consideration का use कैसे होगा, अगर depreciable या amortizable asset asset मिला है, तो तो balance sheet दिखा दो, वरना उसको expense out करके खतम कर दो, sir, उसके अलावा board report में दिखाना पड़ेगा, register maintain करना पड़ेगा, sir, ये कुछ main बाते होगे, अब सर देखो, एक बार यहां पे देखके मेरे को बताओ, validity of SR क्या रहेगा, जिस दिन आपने SR पास किया, उसके एक बार मेरे वीडियो को like जरूर कर देना, तुम लोगों को न, बहुत धुआ लगेगी मेरी, एक बार जाओ, और अगर ये concept समझा तो video like करो, अगर video के likes बढ़ जाएंगे, तो मैं क्या करूंगा, मैं आप लोगों को ये section फिर से एक बार एकदम short and sweet में समझाओंगा, जो समझे क्या, चलो चलो फटा फट लाइक करो, ये गलत बात है, फटा फट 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 चलो, नहीं करोगे, ऐसा करोगे तुम, बस ये ही, है भगवान मेरी दुआ है, हर वो इंसान जो like कर रहे है, उसको ये वाले section में जब आएगा ना exam में, एक मार्क extra दिलवा देना भगवा करवाऊंगा, सर section 54 के, revision नहीं करवाऊंगा, तो तुमारे दिमाग में जाएंगा कैसे, सर मेरी बात ध्यान से सुनो, मैं आपको क्या कह रहा हूँ, मैं आपको ये कह रहा हूँ कि, section 54 क्या बात करते है, sweat equity share के बारे में, please पूरा focus यहाँ पे देना, सर sweat equity share क्या होता है, अग पर consideration other than cash का मतलब क्या है, consideration other than cash का मतलब है, या तो आपको intellectual property rights मिल रहा है, या know-how मिल रहा है, या फिर किसी भी तरह का value addition मिल रहा है, सर अगर आपको sweat equity share issue करना है, सबसे पहले आपको SR pass करना पड़ेगा, दूसरा जो resolution pass करोगे, उसमें बहुत सारे details दोगे, और तीसरा अग सर, मेरे को मिलताओ sweat equity share किसको देते हो, employee या key manager director को, सर ये कौन होता है, या तो company का permanent employee है, जो इंडिया में है या outside इंडिया है, या फिर सर ये director है, whole time हो या other than whole time director हो, या फिर सर ये A और B दोनी में आता है, पर ये holding company के और subsidiary company के A और B में आता है, तो law ने बोला हमको चलेग किया हो सकता है, law ने बोला 15% of paid up equity share capital और 5 करोड, whichever is higher, पर किसी भी आलत में 25% of paid up equity share capital से नहीं जा सकता जादा, पर अगर आप एक startup company हो, तो इसको 50% of paid up share capital पढ़ना शुरू के 10 साल में, उसके बाद सर आपका lock-in period का है सबसे important, lock-in period है आपका 3 साल का, और issue price और valuation कौन करके द सर, books में treatment क्या होगा, अगर कोई धंका asset मिला है तो balance sheet में डाल देना, वरना expense out कर देना, बात खतम, इतनी सी बात है यार, इतनी सी तो बात है दोस्तों, और क्या ही बात है, बस इतनी सी तो बात है, समझा क्या तुमको, अरे मालिक तुमको समझा क्या, हाँ सर, अब सर आगे sequence मैंने class में लिखवाया भी है बहुत सारे बच्चों को, अगर आप लोगों को, अगर class का sequence भी नहीं है आपके पास, और मेरे पास, आपके पास मेरा edition 1 है, तो बस यह देख लो, आपको तुरन समझा जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, बहुत जादा नहीं बदला है, मैंने बस इसको उपर नीचे के है, ताकि एक organized तरीके से लिखा हुआ मिल जाए आपको, ICI module में इन्होंने बहुत होचपोच करके दे रखा था, सर क्या है issue and redemption of preference share, सर अगर आप preference share issue करना चाहते हो, क्या आप irredeemable preference share issue कर सकते हो, ना बबाना, आप सर्फ और सर्फ redeemable issue कर सकते हो क्या, बोलो सर, बिल्कुल भी irredeemable preference share issue नहीं कर सकते, आप सिर्फ और सिर्फ redeemable preference share issue कर सकते हो, उसके बाद सर, condition क्या होगा issue का, अगर आप redeemable preference share issue करना चाहते हो, सर, आपको AOE में approval लगेगा, आपको SR pass करना पड़ेगा, और क्वाई subsisting default नहीं होना चाहिए, redemption of preference share में य क्या, क्या, irredeemable issue कर सकते है, irredeemable मतला, अपको सिर्फ और करना पड़ेगा, कैसन नहीं करोगे, नरना पड़ेगा तुमको, उसके बाद सर, क्या condition है, सबसे बहल, AOE में approval होना चाहिए, AOE के बिना कुछ होता क्या, दूसरा सर, SR pass करना पड़ेगा, तीसरा, कोई subsisting default नह होना चाहिए, बिटा, किस में, पुराने वाले preference share के redemption में, या पुराने वाले preference share के dividend के payment में, दो-दो में कहीं पे भी क्या नहीं होना चाहिए, default नहीं होना चाहिए, सर, मेरे को बताओ, preference share का tenure क्या रहेगा, it shall not exceed 20 years, maximum 20 years रहेगा, पड़ सर, हर जगा हमको चुलते होती है, 10 साल दो तो 20 चाहिए होता है, 20 दो तो 30 चाहिए होता है, तो law से पूछा गया, लारे हमको 30 साल मिलेगा क्या, तो law ने बोला, हाँ बिटा, अगर कोई company infrastructure project setup कर रही है, infrastructure project में deal कर रही है, तो उसको हम 20 साल से जाधा दे सकते हैं, पर 30 साल से जाधा का preference share नहीं देंगे, और एक बहुत शर्त है, कि 20 साल के बाद, आप 21st year से 10-10% का क्या करना शुरू कर दो, redemption शुरू कर दो, at the option of preference shareholder, preference shareholder बताएंगे कितना percent, उनके option पे आप redemption शुरू कर दो, पर सर यह आपकी conditions होगे, 4, पहला AOE में approval, दूसरा SR pass करना पड़ेगा, तीसरा कोई default नहीं होना चाहिए, और 4 आपको, senior दिखना पड़ेगा, 20 साल से जाधा नहीं हो सकता, 20 साल से जाधा अगर रखना है, तो infrastructure project में involved होने चाहिए, और आपको 21st year से, preference shareholder के option पे 10-10% का minimum redemption शुरू कर देना चाहिए, अब सर, जब आप redemption करोंगे, तो पैसा किदर से आएगा, तो सर सुनो, preference share जो है, वो redeem होगा at a fixed time, और happening of a certain event, मतलब सर, जब आपने issue किया होगा, तब आपने बताया होगा, कैसे redeem होगा, या तो वह एक fixed time पे redeem होगा, या फिर company option पे redeem होगा, या कभी भी preference shareholder के option पे redeem होगा, सर पर redemption के पैसा किदर से लाओगे, it shall be redeemed only out of profits of the company available for dividend, और proceeds of fresh issue made for the purpose, सर जो profit से उससे कर लो, या फिर कोई fresh issue अगर आपने किया है, तो उससे कर लो, लेकिन सर याद रखना सर fully paid up redeem हो सकते हैं, सर ये source क्या होगे आपके redemption का, या तो profit, या तो आपने जो fresh issue किया है, बड सर सुनो, अगर आप उसको profit से redeem कर रहे हो ना, तो आपना कुछ nominal amount जो है ना, उसको CRR में डालना पड़ेगा, nominal amount सर CRR क्यों बनाना पड़ता है, सर profits किसके लिए होता है, equity shareholder के, अगर equity shareholder के profit में हाथ लगा के, आप अगर preferring shareholder को पैसा दे रहे हो ना, तो लो ने कहा पहले उतना पैसा तो capital redemption reserve में डाल, और उसको अलग से लिख, उसके बाद सर, capital redemption reserve का क premium on redemption of preference share, अगर आप redemption में premium भर रहे हो, तो वो premium आप profit से भी दे सकते हो, या फिर आप security premium account से भी दे सकते हो, क्योंकि आपको पता है, security premium account भी profit के लिए होता है, पर सर, आपको याद होगा, कुछ prescribed class of companies है, जो section 133 के हिसाब से, अगर accounting standard बनाते है, तो उसका SPA पांच नहीं तीन use होते है, उसमें कटे थे, एक preliminary expense वाला, दूसरा premium वाला, तो सर, अगर आप preference share को redeem कर रहे हो premium पे न, तो कुछ companies के लिए SPA यूज नहीं हो सकता, सिर्फ profit ही use होगा, और सर, such premium shall be provided for before redemption, सर, अभी तक जो point मैंने आपको पढ़ाया, वो एक बार अभी तक समेट करके दे देता ह आराम से सुनो, सर, आराम से सुनो क्या है, घबराने का नहीं, सारी point भाई आया है, याद करवा के जाएगा, घबराने का बिलकुल ज़रुत नहीं है, मैरी बात सुनो, section 55 क्या कहता है, दोस्तो, section 55 ये कहता है, redemption of preference share, सर, सबसे पहला क्या preference share irredeemable हो सकता है, नहीं बेटा, उसके बाद SR pass करो, उसके बाद आपको ये देखना पड़ेगा, कोई subsisting default तो नहीं है, preference share के redemption में, या फिर उसके dividend के payment में, और फिर last में आपको ये देखना पड़ेगा, कि क्या tenure है, tenure 20 साल से जादा नहीं हो सकता, लेकिन अगर 20 साल से जादा 30 साल तक रखना है, तो आपक share older के option पे, ये basic बात हो गई sir, अब मेरे को बताओ redemption कहां से होगा, sir, redemption या तो profit से होगा, या फिर कोई proceeds से होगा, पर अगर आप profit से redemption कर रहे हो ना, तो जितना आप amount redeem कर रहे हो, उसका जो nominal value है, उतना आपको CRR में डालना पड़ेगा, capital redemption reserve, और CRR में sir, सुनना मेरी बात ध् capital redemption reserve का use क्या है, capital redemption reserve आप सर्फ bonus shares के लिए issue कर सकते हो, ये तो हो गया sir, base amount का, लेकिन अभी जो premium होता है, preference share में उसका क्या, premium जो है न, दो जगे से use हो सकता है, या तो profit से, या फिर security premium account से, पर sir, अगर एक company है, जो accounting standard 133 के हिसाब से बना रही है, और compliance कर रही है, और prescribed class of company है, उसके लिए फिर SPA usable नहीं है, उसके लिए तो सर्फ profit ही बजएगा, उसको profit से ही premium repay करना पड़ेगा, sir, कुछ भी समझा क्या, तोड़ा तोड़ा समझा क्या, मेरे साथ साथ चल रहे हो क्या तुम, sir, उसके अलाबा, आपको register maintain करना पड़ेगा, और अगर आप preference share को list करवान चाहते हो, तो आपको SEBI का compliance करना पड़ेगा, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, पर sir, अब जो मैं आपको पढ़ाने वाला हूँ, वो बहुत ही जादा बड़ी बात है, sir, सुनो, automatic redemption of preference share भी एक होता है, क्या होता है मेरी बात ध्यान से सुनना, एक बार language पढ़ना, sir, अग of tribunal on petition made by it, tribunal को क्या करेंगे, petition करेंगे, उसके basis पे वो issue कर सकते है, further redeemable preference share equal to the amount of unredeemed preference shares and dividend, on such issue, the unredeemed preference share shall be deemed to have been redeemed, deemed to have been redeemed, मतलब क्या आपका जो redeem नहीं कर पा रहे थे, उसको माल नहीं कर लिया है, मतलब sir, इसको ना पागल बनाने की ninja technique बोल लो, क्या हो रहा है मेरी बात सुनना, सर सुनना, आगे का एक बार पढ़ लो, पर सर, tribunal shall, while giving approval on redemption 4th, of the people who are not consented to the issue of further redeemable preference share, issue of redemption shall not be equal to reduction in share capital, सर मेरी बात सुनो, बहुत आसाल है, सर हुआ क्या, मेरी बात एकदम ध्यान से सुनना हुआ क्या, अगर मैंने preference share issue किया था, मैं कंपनी हूँ, ABC Limited, मैंने preference share issue किया 10 साल के, अब 10 साल जब खतम होने आए, मेरे को मेरी स्थिती दिख रही है, मैं पैसा वापस नहीं कर पाऊंगा, मैं क्या करूंगा, जितने भी मेरे preference share older है ना, उन में से 3-4th in value का consent लूँगा, 3-4th in value सर, इन number नहीं, value, और उन के consent लेने के बाद मैं जाओगा, tribunal के पास, और tribunal को बोलूँगा, tribunal एक काम करना, 3-4th in value का consent मिल गया है, किस चीज़ का consent मिल गया है, कि यही वाला जो preference share है ना, इसको हम renew कर वा लेंगे, मतलब इसको हम क्या दिखाएंगे, कि हमने fresh issue किया preference share का, और हमने जो पुराना वाला preference share है ना, उसको redeem कर लिया, मतलब यही वाल जब 3-4th का consent हो, tribunal अगर मान जाए, पर सर, जब tribunal order pass कर रहे है ना, जब tribunal okay बोल रहे है ना, उस समय वो एक और चीज़ बोलेगा, कि जिन लोगों ने consent नहीं दिया था, उनका forthwith redemption करके दो, forthwith मतलब तुतंत के तुरंत उन लोगों का redemption करके दो, तब ही हम लोग आपको okay कर यह सर हो गया आपका basic provision, तो सर यहाँ पे जब tribunal approve कर देगा ना, तो यह जो redeem नहीं हो रहा था, it will be deemed to be redeemed, मतलब ऐसा माल लिया जाएगा, redeem हो गया है, और यह fresh issue माल लिया जाएगा, अरे सर आप समझे क्या, सर एक बर अब फिर से पढ़ो, अगर एक company के हालत नहीं है, redeem करन पर unredeemed preference share will be deemed to have been redeemed, माल लेंगे कि redeem हो गया है, पर सर जब tribunal ऐसा order दे रहा है न, वो forthwith redemption करने की बात करेगा, उन लोगों की जिनोंने consent नहीं दिया है, अब यह client लिखा है सर क्या, issue or redemption of preference share is not considered as reduction in share capital, मतलब क्या सर, आपका preference share अगर आप redeem कर रहे हो, अगर आप redeem कर रहे हो, preference share काम हो रहे है, उसको reduction in share capital मत मानना और उसको reduction in share capital वाला section मत लगा देना, यह basic point है, यह कह रहे है, preference share के redemption को reduction in share capital मत मानना, बस इतनी सी बात है, ठीक है, अब सर, मैं को एक बात बताओ, अगर एक company ने 100 रुपे का रहे हो, 100 रुपे का preference share था, उसको redeem किया 120 रुपे में, कहा स redeem किया sir, profits है, मेरे को बताओ, कितना amount, आप जो है, CRR में transfer करोगे, option A, 100, option B, 120, option C, 20, option D, nota, nota मतलब, nota नहीं रहे, nota, none of the above, sir, अगर एक company है, जिसने 100 रुपे का preference share, अगर 120 में redeem किया, तो आप कितना amount CRR में डालोगे sir, CRR में आप डालते हो nominal value, तो यहाँ पे कितना डालोगे sir आप 0, क्यों 0 sir, क्या होश में हो 0, sir, nominal value सुनना मेरी बात, sorry, sorry, I am so sorry, I am so sorry, I am so sorry, I am so sorry, sir, यहाँ पे कितना डालोगे, आप यहाँ डालोगे 100, पर sir, यही amount अगर fresh proceed से, fresh proceed से अगर आप redeem करते, तो क्या होता, fresh proceed से अगर आप redeem करते, नए वाले proceed से redeem करते, तो फिर आप none of the above लेते, 0 लेते, क्यों sir, CRR में amount तभी डालना है, अगर आप profit को हाथ लगा रहे हो, अगर आप fresh issue कर रहे हो, तो CRR में एक भी amount नहीं जाएगा, बच गया में, बच गया में मेरे को ध्याना आ गया, वरना में गलत बोल देता, फिर तुम धोते मेरे को, सुनो sir, आप समझे क् को अगले sections बताता हो, section 57, 58, 59, 60 पढ़ेंगे, मेरी बात सुनो, sir पढ़ेंगे आराम से, तुम लोगे के इसे गहरी सास लो, गहरी सास लो, आपको पूरा इसा energy वापस मिल जाएगा, देखो एक बार गहरी सास ले करके, एक बार गहरी सास ले करके देखो, आपको पूरा energy व Sir, दोस्तो, मेरी बात सुनो, sir, section 56 क्या है, 57 क्या है, sir, 56 सबसे पहले बात करता है, transmission और transfer की, मैं तो लेना ही बूल गया, मैं एक गंटे से बोल रहा हूँ, मैं तो सास लेना ही बूल गया, तुम लोगे ने सास लिया, sir, अभी तक जो मैंने बताया है, समझ आया है, क्या, और फटा फट चलो, like करो, दोसों का तो, यह करो, यार, कैसी हरकते कर रहे हो, sir, did you understand, did you understand, or did you not understand, क्या बता दू, बिटा, question bank, प्रदीप, क्या जानना है आपको, चलो, sir, आगे बड़े, sir, कौन-कौन मेरे साथ शुरू से अभी तक बना हुआ है, बताओ, जोर से बताओ, कौन-कौन शुरू से अभी तक बने हुए है, चैट पे धर-धर, मी, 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 लिखो, शुरू, ओके गाइस, गंदे बच्चे नहीं है, रहे, ऐसा मत बोल रहे, मेरे बच्चे, गंदे कहीं से बोला, सुनो, जैसे हैं, अपने हैं, सुनो मेरी बाद, दोस्तो, आगे बढ़ते हैं, दोस्तो, शुरू करते हैं, वापस से सेक्शन 56 से लेकर के, आगे का सेक्शन पढ़ते हैं, सर, सेक्शन 56 किस बारे में बात करता है, अब सर, हम दो कॉंसेप्ट समझेंगे, एक हम ट्रांसफर को अपने shares transfer किये, तो क्या होगा सर, किस के shares थे, Reliance के shares थे तो सलमान और कैतरीना क्या करेंगे फिर paper में, गंदी-गंदी बाते नहीं करो सर सलमान और कैतरीना क्या करेंगे, वो दोनों अपने बीच में एक letter of transfer बनाएंगे document of transfer बनाएंगे और वो document of transfer को सब लोग sign करेंगे, उसमें stamp डालेंगे उसमें कैतरीना का पूरा details रहेगा और ये details लिखा रहेगा कि कितना share किसको transfer हो रहे है, उसके साथ सर सलमान अपना खुदका share certificate attach करेगा, और उसके बात कैतरीना क्या करेगी ये share certificate लेके Reliance के पास जाएगी और Reliance को बोलेगी, Reliance इसको register कर दे सर जब ये document बनाना ये document के 60 days के अंदर या तो कैतरीना या सलमान जा करके इसको register करवाएंगे और Reliance ये transfer को register कर लेगा, सर इसको बोलते transfer of shares, transfer of shares में एक instrument बनता है, एक deed बनता है instrument of transfer, क्या लिखाए सर company will not register a transfer unless what has happened, unless instrument of transfer, इसका format है form SH4, आप chapter का नाम है share capital and venture तो यहाँ पर जो form से उसका नाम के है SH4 तो आपको एक SH4 बनाना पड़ेगा त्यूली stamped होगा, dated होगा और उसमें transferor और transferi दोरो sign करेंगे, transferor और transferi दोरो sign करेंगे, उसमें आप transferi के बहुत सारे details बताओगे, किसके बहुत सारे details बताओगे आप, transferi के बहुत सारे details बताओगे और फिर उसको deliver करोगे company को, कौन deliver करेगा तो या तो Salman या Katrina करेंगे, साथ दिन के अंदर deliver करेंगे, along with letter of allotment या share certificate, मतलब सर, Salman के बास अगर share certificate है, वो गुम गया, या company को deliver नहीं हुआ तो sir, company generally register नहीं करेगी transfer को, पर अगर आप register फिर भी करवाना चाहते हो ना तो आपको indemnity लेना पड़ेगा, मतलब क्या sir, ये instrument of transfer बनाया था ये instrument of transfer बनाया था company को भेजा भी, लेकिन गुम गया रस्ते में और आप आप बेजियो, आरे transfer कर दे सल्मान बोल रहा है, कैटरीना को दे दे न share ads, तो उस case में क्या होगा अगर कैटरीना को दे ना ही है न तो reliance बोलेगा, बेटा तिर को प्यार होगा मैं तो धंदा कर रहा हूँ यहाँ पे, तू एक government company होना, तो आपको instrument of transfer बनाने की जरुवत नहीं है अगर आप bonds का transfer कर रहे हो provided that intimation by transferee specific name and address and bond certificate is delivered to the company मतलब क्या सर, अगर एक government company है और government company का जो bond है, वो इस से इसमें transfer हो रहा है, तो law ने कहा कि कोई instrument बनाने की जरुवत नहीं है, बस यह जो इंसान है जो transferee है उसको बोलना, अपना सारा details जो है, वो intimate कर देगा, और साथ में जो bond certificate है, BC मतलब क्या bond certificate है, वो intimate कर देगा तो काम हो जाएगा, सर क्या बोल रहा है, अभी तक में तुमको transfer समझा रहा हूँ, कुछ नहीं समझा है revision करवार हो, मेरी बात सुनो, सर transfer में क्या होता है, अगर एक इंसान A है, वो अगर B को अपने shares transfer कर रहा है, तो उनको एक instrument of transfer में enter करना पड़ेगा, यह SH4 में enter होता है, सर इसमें stamp लगता है इसमें date होता है, इसमें transfer और transferee का sign होता है, और transferee का बहुत सारा detail होता है, उसके बाद यह instrument of transfer, या तो A या तो B company को बेज़ देता है, जिस दिन आपने execute किया न, उसके साथ दिन के अंदर भीजना होता है और साथ दिन में भेजते हो, तो company इसको register कर लेता है, पर अगर वो lost हो गया या destroy हो गया, तो A को indemnity देना पड़ेगा, उसके basis पे ही board of director जो है, वो उसको register करेगा, सर यह हो गया basic transfer पर सर मेरी बात सुनो, अगर government company की बात कर रहे हो, और government company के bonds की बात कर रहे हो, तो law ने बोला instrument of transfer बना, तो transfer ही है न, transfer ही के बहुत सारा details जो है वो देदेगा, और साथ में bond certificate देदेगा, bond certificate नहीं मिला है तो letter of allotment देदेगा, काम हो जाएगा सर वो आपका share certificate और letter of allotment तो यहाँ पे भी देना पड़ता था उसी तरीके साब bond certificate और letter of allotment देदोगे, उसके बात सर मैंने on receipt of intimation for the same from the company who has such right is transmitted मतलब sir, मतलब sir, मेरी बात ज्यान से सुनना transfer instrument is not required मतलब sir, transmission क्या होता है transmission मतलब अगर किसी इंसान की date होगी तो उसके shares किसके पास चले जाते है legal representative के पास अगर वो इंसान insolvent होगया तो उसके shares किसके पास चले जाते है resolution professional के पास बोलो क्या बोला मैंने किसके पास जाते है resolution professional के पास और अगर वो इंसान नंदन हो जाता है lunatic रगाता है, नंदन मेरे को ऐसे याद आ गया lunatic, दुमाग खराब हो जाता है तो फिर किसके पास चले जाता है sir, administrator के पास किसके पास, administrator के पास appointed by the court, तो sir, यह जो तीनों transmission हो रहा है न, यह के agreement बन रहा है क्या, मतलब पापा एक इनसान अपने death उने पर लिखके जा रहा है क्या, रुको रुको, legal representative को transfer कर देना, नहीं sir, यह तो law में clearly पता है, ऐसे ही होता है, हमारे कमपनी के पास जाएगा, और कमपनी को intimate करेगा, कि गए हो, रमेश तो गए हो, अभी यह share मेरे हो गए हो, तुम इस चीज को note कर लो अपनी company में, अब sir, क्या company ही है बनेगा, अज़र को इसमें रमेश के signature था, तो इसमें लिख पन जाके लिए क्या आता हो, shares, सल्मान ने अगर कैटरीना को दिये shares, और कैटरीना चलेगी company के पास, पर sir, ये जो shares था न, actually सल्मान, कैटरीना ने गई सल्मान गया, और क्या बोला, मेरे 100 share है, जो 10 रुपे का है, वो 10 रुपे में इसे मैंने 6 रुपे पे कर दिया है, 4 रुपे अभी पे करना बचाए, ये वाला जो shares है अब तू प्लीज उसको कैटरीना के नाम पे नोट कर ले, और बचावा 4 रुपे कौन देगा कैटरीना देगी, तो company बोलेगा रुको जरा सबर करो, इस तरीके से registration नहीं करूँगा मैं, वो जाएगा कैटरीना के पास और पूछेगा, कि ये बचावा 4 रुपे तुम दोगी ना, कैटरीना हाँ बोलेगी, तभी company उस transfer को register करेगा, क्यो sir, क्योंकि इसमें liability है, अगर fully paid up shares होता ना, तो permission की जरुवत नहीं थी, पर partly paid up shares की case में when an application for registration of partly paid up shares is made by transferor यानि कि Salman Khan, then in such case, company will not register unless company एक notice देगा SH5 में जिसको transferi को, और transparency no objection देगा, दो हफते के अंदर sir, कहीं 14 दिन लिखते हैं, कहीं 21 दिन लिखते हैं, कहीं 20 दिन लिखते हैं, कहीं 20 दिन लिखते हैं, और लिखते-लिखते दिन लिखते-लिखते बोर होगे, तो week लिखना शुरू कर दिये, दो week के अंदर आपको क्या देना पड़ेगा, आपको notice देना पड़ेगा, sir, यह आपका basic provision हो गया, मेरे को उम्मीद है, आपको transfer और transferi का provision समझ आया कि फिर से कुछ बताऊ, मेरे को बताऊ, फटाफट, समझ आगे आपको did you understand go low समझ आगे आपको, ठीक है sir, अब sir, आगे बढ़ते हैं मेरी बात सुनना, sir, delivery of shared certificates की बात करते है, sir, delivery of shared certificates बहुत आसाने पर, इससे MCQ आने के चांसे से बिटा, एक बर मेरी बात सुननो, sir, delivery की क्या बाते, बताऊ न, delivery की क्या बाते मेरे को बताऊ न, delivery की बात ऐसी है, कि अगर आप shared subscriber बन गया है, तो कितने समय में आपको shared certificate मिल जाएगा, बेटा देखो, अगर आप subscriber बन रहे हो, जब company ताज़ा सा ताज़ा incorporate हो रही है, तो incorporation के दो मेने के अंदर आपको deliver हो जाना चाहिए, पर sir, अगर आप पहली बार allotment ले रहे हो, मतलब IPO अगरा आया, और उसमें shares allotment हो रहे है, तो वापस से दो मेने के अंदर आपको certificate मिल जाना चाहिए, पर sir, अगर transfer या transmission का case है ना, तो इसमें बहुत सारे लोग नहीं होते, तो law केता है, बेटा तु फटा फट, एक मेने के अंदर अंदर क्या कर दे, उनको share certificate दे दे, पर sir, अगर debenture की बात है ना, तो debenture में तो source होके काम करो, छे मेने के अंदर debenture certificate मिल जाए, तो भी काफी है, पर sir, अगर यही सब DMAT account में, depository account में काम हो रहा है ना, तो आपको immediately मिल जाएगा, क्योंकि उसमें share certificate नहीं होता, उसमें online बस reflect करना होता है, तो law क्या कहता है, उसमें immediately मिल जाना चाहिए, तो sir, दो मेना, दो मेना काफ है, in corporation और allotment में, जहां पर बहुत सारे भीड होती है एक सार, बहुत सारे लोग subscriber होते हैं, बहुत सारे लोग allotty होते हैं, पर जब transfer या transmission का case है, तो बहुत कम लोग होते हैं, तो एक-एक मेने में आप क्या कर देना, उसको resolve कर देना, sir, एक बात बताओ, रमेश की death होगी, रमेश की death होने के बाद, रमेश का shares किसके पास किया, सुरेश के पास, sir, सुरेश ने क्या किया, 14th February को company को intimate किया, कि एक shares मेरे नाम पे कर दे, company को कितना time दोलेगा, sir, shares उसके नाम पे करने के लिए, sir, देख विए share certificate तो दो मेने में देना होता है, तो आप मान के चलो, दो मेना है company के पास, 14th February को intimation देने के बाद, 16th February को रुका ने गया, sir, सुरेश बड़ा खुश हो गया, और सुरेश ने अपनी wife को ये shares क्या कर दिया, transfer कर दिया, wife को ने, girlfriend को, क्या क्या shares जो है, transfer कर दिया, क्यों पता नहीं, कुछ होगा, खुश होगा वो, तो उसने transfer कर दिया, और सुरेश रुका ही नहीं जा रहा था, sir, तो, हम जो ये transfer किया है, sir, मेरे को एक बात बताओ, जब इसने 16 तारिक को transfer किया है, तो shareholder का जो register था, company के पास जो register of member था, उसमें किसका नाम था, रमेश का नाम था कि सुरेश का नाम था, sir, अभी तक तो सुरेश का नाम add नहीं हुए, तो रमेश का नाम था, पर क्या सुरेश ये वाली चीज बेच सकता था, क्या सुरेश ये वाली चीज transfer कर सकता था, the answer is yes, the answer is yes, law ये कहता है ज्यान से पढ़ो कि in case of transfer of any securities of a diseased person made by his LR रमेश का shares जो है सुरेश ने अगर दिया even if the LR is not a holder अगी तब वो holding बना नहीं है it will be valid as if he had been holder at the time of execution of instrument of transfer ऐसा मान लिया जाएगा कि वो holder था क्यों सही है न गया न सुरेश न रमेश तो तो सुरेश को करना पड़ेगा सर कोई option नहीं है और सर अगर कोई default हुआ तो आपको fine देना पड़ेगा 50,000 रुपे का कितना fine देना पड़ेगा 50,000 रुपे का और सर अगर आप fraud के intention से कुछ कर रहे हो न तो तो आप 447 में liable हो जाओगे पर सर अब इसके बाद सुनो फोर्ज ट्रांसफर की केस में क्या होगा सर अगर सलमान ने कैटरीना को नहीं दिया नहीं दिया सब जूट है अगर नहीं दिया सलमान ने कैटरीना को तो पर अगर फोर्जरी होकर के ट्रांसफर हो गया मतलब क्या सलमान के घर गया कोई घर ज तो इस बढ़ो, Mr. A एक share order ने Reliance में, चोर ने क्या क्या, signature फोर्च किया और B को transfer कर दिया, B ने आगे उसको C को transfer कर दिया, और Reliance ने C का नाम register कर लिया, अब क्या होगा, सर अब होगा ये, कि ये को हुआ क्या, A का shares, चोर ने फोर्च करके किसको दे दिया, B ने क्या क्या, C को दे दिया, Company ने क्या क्या, C का नाम note कर लिया, अब सर जब A जाएगा ना Company के पास, कि ऐसे कैसे मेरा shares transfer हो गया, तो सर Company liable है, A को restore करने के लिए, The Company will restore the ownership to Mr. A, बर सर Company shall not be liable to Mr. B and Mr. C, आपका Mr. B और C से कोई लेना देना नहीं होगा, आपका real owner आया, और आप उनका नाम डाल दोगे, कोई problem नहीं है, सर, ownership तो दोगे ही दोगे, साथ में अगर आपने कोई dividend भी बीच में declare किया होगा न, वो dividend भी एके पास जाएगा, P और C के तरफ answerable नहीं हो, तो सर, C क्या करेगा, C जा करके B को पकड़ेगा, B क्या करेगा, B जा करके C चोर को पकड़ेगा, इस तरीके सा आपका graph चलेगा सर, सर, आपका अगर edition 1 है, इसमें answer अगर कुछ और है, तो प्लीज उसको काट के ये वाला note कर लो, पर ये correct है, सर क्या आप मेरी बात समझें, तो सर, अगर forgery का case आजाए, तो आप लिखोगे क्या, आप ये लिखोगे, that forgery is nullity, does not give the transfer any title to the shares, कोई भी title नहीं मिलता है forgery पे, कोई भी good title नहीं मिलता है, similarly, अगर कोई transfer भी किया आपने forgery से, तो उससे भी good title नहीं मिलेगा, पर सर सुनो, जब ये जाएगा ना, reliance के पास, तो वो ownership तो restore करेगा ही करेगा, साथ में अगर कोई dividend देना था ना, तो वो dividend भी उसको देना पड़ेगा, ये कहाँ पे decide हुआ था सर, dividend भी देना पड़ेगा, मालिक समझे क्या, हाँ सर, सर सेक्शन 57 तुम कर ले ना, सर ये तुम अच्छे से कर लोगे, personation of a shareholder, अगर मैं, ने कर ले ना बोलके मेरे को पता है, मैं करवाई दूंगा, सुनो, सर मैंने क्या बोला, अगर तुम एक shareholder बनने की कोशिश कर रहे हूँ, मतलब मैं, मेरे को पता था, कि आज सलमान खान जाकर के, reliance से अपना share certificate लेने वाला है, मैं सलमान खान के नाम पे पहुँचिया, और मैंने share certificate ले लिया, या मैंने उसके नाम पे कुछ और चीज कर ली, तो या फिर उसके नाम पे कुछ पैसे आने वाले थे, वो मैंने ले लिया, तो sir, मैं punishable होंगा with imprisonment, एक साल से तीन साल, and fine एक लाग से पांच लाग, and लिखाए sir, क्यों, क्योंकि personation एक बहुत बड़ा fraud है, आपको एक साल से तीन साल तक का jail लगेगा, और एक लाग से पांच लाग तक का fine लगेगा, समझे क्या, sir, समझे क्या, ठीक है sir, बस मैं दो section और पढ़ाऊंगा, फिर मैं खदम कर दूँगा, 60 है नहीं देखो, sir, 58 और 59 पढ़ाना है, ताकि अपने target meet होने वाला, अपने को खुशी चाहिए दोस्ता, कुछ भी हो जाए इस दुनिया में, target meet होने वाली खुशी अपनी जगा है, बाकी दुनिया अपनी जगा है, sir, section 58 क्या कहता है, section 59 क्या कहता है, sir, section 58 पहले पढ़ लेते है, sir, 58 क्या कहता है, refusal of registration, मेरी बात ध्यान से सुनो, sir, दो तरह के company होते, एक होता है public company, एक होता है private company, मेरे को बताओ, share का transfer जादा difficult कहां पे होते है, share का transfer जादा difficult कहां पे होता है, private company में होते है, क्योंकि public company में तो free transfer होना चाहिए, sir, पहले private company की बात करते है, जब आपका instrument of transfer बन जाते है या transmission का intimation बना लेते हो आप तो वो ले जा करके आप देते हो company को company को वो transfer या transmission note करना पड़ेगा, अगर company transfer या transmission note नहीं कर रहे है तो उसको आपको notice of refusal देना पड़ेगा, आप sir notice of refusal दे या ना दे, अगर aggrieved हो तो आप जा करके आगे tribunal के पास case file कर सकते हो और tribunal necessary order pass करेगा sir यहाँ पे सारा time limit का खेले-खेल, सुनो, private company की बात करते है, अगर private company मना कर रहा है तो within 30 days of delivery उसको क्या करना पड़ेगा, notice of refusal देना पड़ेगा, follow reasons for refusal मतलब मैं एक private company है, Reliance जीओ, उसमें मैंने बोला, मेरा shares जो है Rajanikanth को बेच दे, उसमें मैंने नहीं बेचूँगा तो मैंने बोला, नहीं record करूँगा तो मैंने बोला, notice of refusal तो दे 30 दिन के अंदर अब सर जब notice of refusal अगर आ गया तो 30 दिन के अंदर मैं क्या करूँगा, मैं notice of refusal देना पड़ेगा, पर अगर उसने notice of refusal दिये दिया, तो उसके बाद 60 days के अंदर मैं क्या करूँगा मैं जाके appeal file कर सकता हूँ, पर notice of refusal नहीं आये ना, तो 90 days के अंदर जाकर के appeal file करूँगा सर पूरा bouncer गया, अरे बहुत आसाने रे, कुछ भी नहीं है, देखो private company, public company अरे बहुत बच्चे वाला प्रोविजन है, सुनो तो sir company क्या करेगा, मेरी बाद ध्यान से सुनना sir private company के case में क्या होगा company ने अगर उसके पास delivery हुआ कि transfer या transmission register कर ले तो sir उसको 30 दिन का time दिया जाते 30 दिन के अंदर तू क्या करना, notice of refusal दे देना, जब तू notice of refusal देगा न, उसके बाद 30 दिन के अंदर हम जा करके क्या कर सकते हैं, हम जा के appeal file कर सकते हैं, पर अगर तू notice of refusal नहीं देगा न, तो जिस दिन तरको delivery हुआ था, उसके 60 दिन के अंदर जा करके हम appeal file कर सकते हैं, बात खतम यह हो गया sir, private company के case में पर public company के case में तरको 30 दिन के अंदर notice of refusal देना पड़ेगा तो जैसे notice of refusal देगा उसके बाद 60 दिन के अंदर जा करके हम appeal file कर सकते हैं, और उसके बाद अगर notice of refusal आया ही नहीं, तो sir, शुरू से ले करके 90 days के अंदर हम appeal file कर सकते हैं, यह शुरू किया है sir, यह date of delivery है, company को deliver हुआ था वो instrument of transfer या intimation यह basic provision हो गया, sir अब अपील file करेंगे तो tribunal के अचाट आलेगा tribunal क्या order देगा sir, जब appeal file करेंगे, sir या तो tribunal आपके case को dismiss कर देगा, dismiss मतलब हकाल देगा, बोलेगा, चलना क्या, बच्चो जैसी बाते कर रहा है, छोडना, registration नहीं होगा, भूल जा भी तू कैटरीना को, अभी यह सब देने की जरुवत नहीं है कुछ नहीं मिलेगा तरको, ऐसा बूल सकता है tribunal, या तो आपके appeal को dismiss कर सकता है या फिर वो क्या करेगा, order pass करेगा sir, क्या order pass करेगा, सबसे पहला, अगर तुम नाम register नहीं कर रहे हो तो वो order करेगा कि भाई, नाम register कर transfer register कैसे नहीं कर रहे है register कर, और जब ऐसा order pass होगा तो आपको 10 दिन के अंदर क्या करना पड़ेगा register करके लेना पड़ेगा मतलब अगर tribunal ने order दिया company को, ओए, transfer register कर तो वो 10 दिन के अंदर चुपचाप register करके लेगा, दूसरा order ये भी pass हो सकता है sir, कभी-कभी ना rectification of name करना पड़ जाता है, register of member में किसी का नाम गलत होता है, तो वो कि tribunal जो है ना, या तो फिर dismiss कर देगा, या फिर dismiss कर देगा, या फिर order करेगा कि register करो, transfer तो 10 दिन के अंदर करना या फिर वो rectification करने बोलेगा और damages भी pay करने बोलेगा जिसको नुकसान हुआ है, अगर sir आपने tribunal की बात नहीं मानी ना, तो एक साल से तीन साल तक का जेल and fine एक लाग रुपे से पाँच लाग रुपे तक का लगेगा, एक लाग से पाँच लाग का fine लगेगा, sir लास्ट में rectification of register of member है, सुनो क्या हुआ अगर आपको ऐसा लगता है if sufficient cause, किसी इनसान का नाम गलती से register of member में आगे, यह register of member से छूट गया है, या फिर उसका नाम डालने में unnecessary delay हो रहा है sir यह आपका roam roam है register of member, उसमें गलती से किसी का नाम आगया है, गलती से किसी का नाम छूट गया है, या फिर आप नाम डालने में unnecessary delay कर रहे हो, तो sir application जाएगा ट्राइबिनल को या फिर competent court को और सर ट्राइबिनल क्या order pass करेगा वही दो order जो हमने अभी पढ़ा या तो रेजिस्टर करने बोलेगा दस दिन के अंदर कर लेना या रेक्टिफिकेशन करने बोलेगा damages भर करके अब सर ये दो पॉइंट ही बस आपको याद करना है उसके अलावा बाकी सब चीज़े छोड़ दो कोई important नहीं है हाँ जी दोस्तो क्या हाले क्या हाले क्या हाले I hope you are all doing really really well दोस्तो क्या करने वाले है अज अपन acceptance of deposit chapter का पूरा revision करने वाले है ये chapter बेहद important है पिछले attempt में ये आपके करीवन 6-7 number का आया था और अगर मैं आपके MCQs भी मिला दू तो करीवन टोटल टोटल 9 marks का आया था ये chapter तो आप लोगों को लिए बहुत important है अब ये भी बोल सकते हो कि सर अगर पिछले attempt में आ गया तो इस बार तो chances बहुत कम है पर ऐसी बाते करना नहीं ICI सुन लेता है कभी-कभी फिर दो देता है ठीक है तो मेरी बात एकदम ध्यान से सुनो पूरा chapter का revision करेंगे ये notes जो है मैं आप लोगों को बता दू आप लोगों के पास edition 1 हो अगर 1 है edition 1 तो आप लोगों को ये notes में नीचे description में डाल दूँगा अभी video के बाद तो आपको मेरे telegram channel पर मिल जाएगा आप ये notes सर्फ ये chapter का notes जो है इसको print करवा सकते क्यूंकि मैंने इसका पूरा जो format है न और पूरा जो sequence है वो sequence बदला है ताकि आप लोगों के ease के लिए आप लोगों को और अच्छे से याद हो सके ICI के भी sequence से जादा better sequence बना रखा है हमने ठीक है ओके गोई ओके गाईज चलो गोविंद पूच रहे CA final का कब आएगा तो CA final का चली रहे जड़ा channel को subscribe करके रखलो और वहाँ पे ध्यान दो धोड़ा सा दोस्तों मेरी बात सुनो acceptance of deposit का revision करने वाले हैं ये section 73 से शुरू होता है और 76A पे खतम होता है अब मेरी बात ध्यान से सुनना सर सबसे पहले समझो deposit का definition क्या होता है सबसे पहले तो इन्होंने deposit के definition में जितनी चीज़े मिला सकती थी इन्होंने मिला राली बुली deposit includes any receipt of money by way of deposit loan और in any other form किसी भी तरीके सा अगर पैसा आ रहा है तो इसको इन्होंने क्या बुला deposit का नाम दिया एक second इन्होंने क्या गया किसी भी चीज़ को deposit का नाम दिया deposit includes any receipt of money by the deposit or loan और in any other form उसको हम कहते सर deposit कोई भी चीज़ जो भी पैसा आया है उसको हम deposit बोलेंगे पर deposit में क्या include नहीं होता it does not include such category of amount as maybe prescribed by the RBI तो सर सारी चीज़े include कर लेंगे फिर कुछ चीज़े जो हम prescribe करेंगे उसको include नहीं करेंगे नाटक है सर इनका पहले include कर लिया फिर 16 चीज़े इन्होंने लिखी जो इन्होंने exclude कर दिया ठीक है सर कुछ चीज़े धियान रखो deposit का repayment एकदम time bound होना दूसरा deposit जो है आपका secure भी हो सकता है unsecured भी हो सकता है private company जो है वो deposit में सर्फ members से पैसे ले सकती है पर public company जो है वो members से भी ले सकती है और public से भी पैसे ले सकती है सर यह आपका basic provision है अभी तो studio भी नहीं हो है अब सर एक-एक कर के हम समझेंगे कौन कौन सी चीज़े deposit के definition में में इंक्लूट नहीं होती। सर कौन कौन सी चीजे डिकावसित में इंक्लूट नहीं होती। सबसे पहला अगर आप गवर्मेंट से पैसा लोगें,"गवर्मेंट मतलब具 अब द्रन लके वो गया हैं he कोई भी अगर आप पैसा ले रहे एधो उसको रहा है ही। सब्सक्राइब अगर आपको कोई डिस्टर्बेंस आए तो मेरे को बता देना मैं आगे बढ़ रहा हूं ठीक है नहीं देख रहा हूं मेरी बात सुनना सर डिपॉजिट में क्या क्या आता है गवर्मेंट आता है और उसके बाद आपका स्ट्रट्टरी ऑथर्मेंट से पैसा आया उसको आप डिपॉजिट नहीं मानोगे दूसरा सर फॉरेंट सोर्स मतलब बाहर से बाहर का गवर्मेंट हो गया बाहर का कोई इंसान हो गया बाहर का कोई बांक हो गया कहीं से भी अगर पैसा आ रहा है तो उसको FOREIGN SOURC पहले सरकार से आ रहे है या फिर आपको बेंकेंट PFI से आए उसके बाद सर अगर आप कमर्शिल पेपर इसु कर रहे हो तो कमर्शिल पेपर के सामने जो भी पैसा आ रहे है उसको डिपोजिट नहीं पर फिर भी आपको यार रख लेरा चाहिए कि government से पैसा आया, foreign source से पैसा आया, band से पैसा आया, यह सब consider नहीं होगा, उसके बाद सर बात करते हैं, इंटर corporate loans की, अगर एक company, दूसरे company को loan दे रहे, या एक company, दूसरे company में deposit दे रहे ना, तो उसको भी क्या नहीं माना जाएगा deposit नहीं माना जाएगा, कोई बड़ी बात नहीं है सर, उसके बाद बात करते है, application money की, यह important है, मेरी बात सुनो, अगर एक company को application money आया है, क्यो application money आया है, for subscription of securities, तो उसको हम, उस application money को deposit नहीं मांगेंगे, पर एक बात सुनो, अगर 60 days के अंदर, आपको क्या करना पड़ेगा, allotment, अगर नहीं करते हो allotment, तो उसके 15 दिन के अंदर क्या करते हो, refund, अगर वो 15 दिन के अंदर आप refund भी नहीं करते हो, तो जिस समय refund नहीं किया, उसके बाद उसको क्या माल लिया जाएगा, deposit माल लिया जाएगा, सर सबसे बहला, any amount received, any amount received, pursuant to an offer made towards subscription to any securities, including share application money, और advanced towards allotment of securities, pending allotment, मतब कोई भी application money आया तो उसको हम deposit नहीं मानेंगे, लेकिन सर अगर आपने application money आया है, तो आपको 60 days के अंदर allotment करना पड़ेगा, नहीं कर रहे हो, तो 15 दिन के अंदर refund करो, वरना आप उसको deposit के तरह treat करोगे, अब सर सुनो, आपना refund मतलब refund करो, अगर आपने को कोई भी और adjustment किया, उसको refund नहीं मानेंगे, उसको कुछ भी नहीं मानेंगे, सर उसके बाद बहुत important provision है, director, सर अगर एक company को उसके director से पैसा आया, क्या उसको deposit बोलोगे, law ने बोला, देखो भाई, अगर तुम public company हो, और तुमको अगर अपने director से पैसा आ रहे है, या अगर loan और borrowing से पैसा नहीं लिया है, यह मेरा खुद का पैसा है, और मैंने loan और borrowing से पैसा नहीं लिया है, और दूसरा सर उसको क्या disclose करना पड़ेगा, in the board report उसको disclose करना पड़ेगा, कि यह पैसे हमने accept किये है, सर कहा disclose करो गया, board report में, दोस्तों क्या आपको मेरी बात समझ आई, क private company के case में, डिरेक्टर या उनके relative से पैसा, आप अगर ले रहे हो ना, तो उसको पैसा deposit नहीं माना जाएगा, अगर यह दो condition meet हो जाता है, कि आपको मेरी बात समझ आ रही है, हलकी हलकी, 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 अरे समझ आ रहा है क्या, पढ़ाई पर ध्यान देने नलाइक, सर, येस बोलो ना, थोड़ा चाट पर active रहो ना, मेरे को समझ आएंगा कौन-कौन आया है, फ्लीज मेरी बात सुनो, उसके बात सर मैंने क्या कहो, कोई भी bonds या debenture हो, यह बात मेरी एकदम ध्यान से सुनना, सर, कोई भी bonds या debenture हो, उसको deposit नहीं मानेंगे, सर, bonds या debenture मत ना, वो market value of assets से जाधा है, तो लोग ने बुला, secured bond या debenture जो है, उसको अपन क्या नहीं मानेंगे, उसको अपन deposit नहीं मानेंगे, दूसरा, अगर कोई convertible, compulsorily convertible bond या debenture है, जो 10 साल के अंदर convert हो जाएगा, उसको भी अपन क्या नहीं मानेंगे, deposit नहीं मानेंगे, और secure भी नहीं है, convertible भी नहीं है, पर debenture है, जो listed है, तो लोग ने मुला, उनको हम deposit नहीं मानेंगे, तो सर सुन लो मेरी बात क्या कहा, मैंने, फिर से आप एक्टिविशन गेमिंग में block कर दूँगा, भाई, प्लीज मेरे, पढ़ाही करवाने दे, last में मस्ती करेंगे, पहले deposit नहीं मानोगे, और अगर convertible भी नहीं है, secure भी नहीं है, पर क्या है सर, आपका unlisted, लेकिन आपका listed, debenture अगर है तो लोग ने मुला, उसको भी deposit नहीं मानेंगे, तो सर ये तीन चीजों को इन्होंने accept कर दिया, उसके बाद सर बात करते है, security deposit from employee, सर employee से अगर पैसा आ रहे ह नहीं है, तो लोग ने मुला, जाने उसको deposit नहीं मानना, भले है वो security deposit, पर उसको ये chapter में deposit नहीं मानना, उसके बाद सर ट्रस्ट की बात करें, तो ट्रस्ट में सर कोई भी non interest bearing amount आता है तो उसको आप deposit नहीं मानोगे, फिर सर याद करो मेरे साथ in course of business, मतलब आपके business के दौ दौरान, आपको, गर business के दौरान कोई पैसा आ रहा है तो उसको deposit नहीं मानेंगे, sir, business के दौरान मतलब क्या, दोस्तों, ये revision एक्दम ध्यान से सुनना, sir, business के दौरान मतलब क्या, मेरी बात सुनो, अगर आपको कोई advance मिला है, for goods and services, आपने कोई goods and services supply करने के लिए advance लिया ह और वो जो advance है ना, वो immovable property जब दोगे उसके लिए adjust हो जाएगा, बतलब आपने घर करीद, किसी को घर करीदना था, उसने advance दिया, बात में आप घर दोगे उसको और वो advance के अगिस्ट हो जाएगा, तो उसको भी आप deposit नहीं मानेंगे, तीसरा, अगर किसीने security deposit दिया है, for performance of contract, उसको भी deposit नहीं मानेंगे, चौथा, अगर सर, कोई long term project है, capital goods का, long term project है, capital goods का, उसके लिए भी लिया हुआ पैसा, जो advance है, उसको deposit नहीं मानेंगे, next, अगर सर, आपने कोई future service के लिया है, बजब 5 साल का warranty दे दिया, आपने warranty दे दिया, या कोई भी maintenance, AMC, annual maintenance contract ले लिया सर, इस तरह का contract अगर ले रहे हो, जिसका service period 5 साल से जाधा नहीं है, और सर, service period 5 साल से जाधा नहीं होना चाहिए, या business practice, whichever is lower, से जाधा नहीं होना चाहिए, तब जाके उसको deposit नहीं मानेंगे, सर, कोई भी advance received or allowed as per, sectorial regulator by the CGSG, sectorial regulator कुछ allow करता है, तो वो भी नहीं माना सर, समझे क्या, लेकिन सर, ये ऊपर जित्ती भी चीज़े हैं अगर, क्या हुआ, तुमने बोला हम इतने समय के अंदर समान supply करेंगे, पर एक दिन आया, जब तुमको पता चलिया, नहीं भाई, अब तो यह हम supply करी नहीं पाएंगे, क्योंकि हमारा license शिन गया है, या हमारी या कुछ भी हो गया, तो जिस दिन तुमको समझ आ गया ना, कि अब हम supply नहीं कर पाएंगे, तो उसके 15 दिन के अंदर अंदर आपको वो पैसा refund करना पड़ेगा, अगर आपने refund नहीं किया ना, उसको deposit मान लिया जाएगा, सर, इसको याद करने का, मैंने class में क्या shortcut बता है सब्सक्रिप्शन हो गया, तो GIPLF, हाँ मेरे को GF प्लीज कुछ ऐसा यादा है, हाँ, देखो, देखो, जाती ही नहीं है, इंचान की सुनो, GF प्लीज, GF प्लीज, हाँ, सर, GF प्लीज का shortcut है, मेरी बात ध्यान से सुनो, मेरी बात एक्दम ध्यान से सुनो, आज कल मैं स् आफ के इंदर क्या करणा, उस सुनो, आगे आने वाला कोई सर्विस या वारेंटी है, तो उसको क्या नहीं मानेगे, अरे सुनो, आगे आने वाला कोई service या warranty है तो उसके लिए जो पैसा लिया उसको deposit नहीं मानेंगे सर कोई performance के लिए अगर आपने security लिया है तो उसको deposit नहीं मानेंगे सर कोई long term contract में long term supply of capital goods के लिए उसको deposit नहीं मानेंगे और एस सर अगर आपने कोई subscription के पैसे लिए subscription towards publication printable हो या चाहिए electronic mode में हो आप उसको क्या नहीं मानोगे आप उसको deposit नहीं मानोगे तो सर ये हो गया उसके बाद सर आगे वड़ते हैं मैं सब एक साथ last में आपको फिर से recollect करवाऊंगा सर प्रमोटर की बात सुनो मेरी बात सुनो सर कभी-कभी क्या होता है अगर अगर ये मेरी company है मैं bank से loan लेने गया तो bank ने loan में stipulation लगाया condition लगाया कि अगर promoter जो है वो company में पैसा डालेगा वो promoter अगर company में पैसा डालेगा तो ही मैं company को loan दूँगा तो इस शक्कर में या तो promoter ने promoter के relative ने अगर unsecured loan दिया है तो ये जो unsecured loan है इसको deposit नहीं माना जाएगा पर कब तक नहीं माना जाएगा जब तक ये bank का loan repay नहीं हो जाता जब bank का loan repay हो जाए तो promoter को भी पैसे वापस कर देना वरना promoter के पैसे को क्या माल लेंगे हम deposit माल लेंगे तो सर यहाँ पे क्या लिखा है अगर कोई भी पैसा promoter लाया है unsecured loan के form में following condition should be complied पहला पैसा ला क्यों रहे हो सर पैसा ला क्यों रहे हो क्योंकि stipulation लगाया है lending bank ते जो lending bank जो bank पैसा दे रहा है उसमें stipulation यानि की condition लगाया है लोन जो है promoter खुद दे रहा है उसका relative दे रहा है और आपको यह exemption अभी तक मिलेगा जब तक loan repay नहीं हो जाता एक बार loan repay हो जाए तो उसके बाद आपको यह benefit नहीं मिलेगा उसके बाद सर नीधी company और subscription to chits सर यह वाला में समझाऊंगा नहीं पर नीधी company कोई भी अपाउंट लेती है उसको deposit नहीं माना जाएगा सर collective investment scheme में कोई भी पैसा आया deposit नहीं मानेंगे सर स्टार्टप convertible note वाला बहुत important point है सर अगर एक startup है उसने convertible note इशू किया कितने का 25 लाग रुपे का या उससे जादे का अगर एक startup है जिसने convertible note इशू किया और जो convertible note है na it will be convertible into equity on repayment within period not exceeding 10 साल 10 साल के अंदर-अंदर हो जाना चाहिए तो सर उसको भी हम deposit नहीं मानेंगे सर अगर एक startup है उसने अगर convertible note इशू किया convertible note जो 25 लाग से जादा का amount है और 10 साल के अंदर-अंदर convert हो जाएगा सर startup मतलब क्या एक private company जो dpiit के पास registered है dpiit क्या है department for promotion of internal trade and industry department for promotion of internal trade and industry और सर convertible note मतलब क्या होता है कोई ऐसा instrument जो आगे चल करके debt को equity में convert कर देगा करने का option रखता है ठीक है तो सर अगर आपने कोई convertible note issue किया है उसको भी deposit name आनेंगे और सर बड़े-बड़े लोगों से पैसा आया है alternate investment fund यानि कि क्या alternative investment fund venture capital fund infrastructure investment trust real estate investment trust यह सारे जो अड़े-बड़े जगे से पैसा आया है इसको भी आप deposit नहीं मानोगे अब सर एक बार यहां पर screen में मेरे देख लो मैं आपको सारा चीज जो deposit नहीं मानेंगे वो बता देता हो simple में जितना आपको याद रखना है जितना स्क्रीन में बस एक पेज में लिखूंगा ना उतना याद रखना है आपको बेटा देखो government से कोई भी पैसा आजाए उसको नहीं मानना deposit foreign source से कोई भी पैसा है source मतलब क्या आपका foreign government हो गया foreign individual हो गया foreign bank हो गया उसके अगर इंडिया में आपको bank से या PFI से पैसा आया तो उसको क्या नहीं मानना उसको deposit नहीं मानना सर commercial paper से पैसा आया या inter corporate loan से पैसा आया inter corporate loan या investment चल रहे तो उसको भी deposit नहीं मानोगे उसके बाद सर special or important cases अगर आपको application money आया क्या आया application money तो सर application money को 60 days के अंदर allotment करना और उसके अगले 15 दिन के अंदर क्या कर देना अगर नहीं कर पा रहे हो allotment तो refund कर देना नहीं अगर refund किया ना तो 15 दिन के बाद उसको क्या माल लिया जाएगा deposit माल लिया जाएगा उसके बाद सर अगर आपको company के director से पैसा मिल रहा है company का director क्यों पैसा दे रहा है भाई उसकी मर्जी director दे रहा है या private company में उसका relative दे रहा है तो उसको deposit नहीं मानेंगे शर्ट दो है एक तो खुछ से declaration दे दे देना और board के report में disclosure दे दे देना board के report में क्या करना disclosure दे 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 द में कोई पैसा लिया है तो उसको भी deposit नहीं मानेंगे उसके बाद सर मैंने क्या कहा अगर आप company के promoter से पैसा ले रहे हो company का promoter यानि की company के मालिक से या फिर सर नीधी company बन करके पैसा ले रहे हो या collective investment scheme के अंडर पैसा ले रहे हो या फिर सर मेरी बात ध्यान से सुनो या तो collective investment scheme और सर उसके बाद अगर आप startup बन करके पैसा ले रहे हो सर startup बन करके पैसा ले रहे हो मतलब क्या startup बन करके मतलब convertible load issue कर रहे हो 25 लाग रुपे या उससे जादा और सर अच्छा में एक चीज बूल गया bonds or debentures bonds or debentures अगर आप bonds या debentures issue कर रहे हो तो उसको भी क्या नही deposit नहीं मानेंगे और सर लास्ट अगर आप alternative investment funds वगेरा से पैसे ले रहे हो तो उसको भी deposit नहीं मानेंगे एक दो तीन चार्माइट चीज साथ अटनो दस ग्यारा बारा तेरा चौदा पंद्रा सोला सोला पॉइंट है सर कितने पॉइंट से सोला पॉइंट याद हुआ क्या याद हुआ क्या सर देखो revision में तीन बार करा दिया उससे जाद हमें क्या ही करवा हुआ अगे बढ़ते हैं सर आप लोगों ने अगर याद नहीं हो रहा है तो आप लोगों ने एक बार पूरा फिर से पढ़ करके फिर यह revision वीडियो देखना चाहिए और सर रिविजिन है रिविजिन है मेरी बात ध्यान से सुनो अब सर उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे सर डिपॉजिटर मतलब क्या होता है जो कंपनी को पैसा देता है वो डिपॉजिटर होता है कोई बड़ी बात नहीं है चल चल अपने को मत सिखा सर सेक्शन 73 और 76 अपना सर मैं उमीद करता हूँ आप लोग यह रिविजिन वीडियो को रिविजिन के तरह देखेंगे मैं आपके कॉंसेट्स याद कर वाऊंगा आपको रिवाईज कर वाऊंगा पर सर आपको ध्यान में कॉंसेट्स पहले से होना चाहिए हमने रेगिलर पैच वाले हमने डिपॉ सर से जादा ही चाप्टर में देना ही नहीं चाहिए सर सेक्षन 73 क्या कहता है मेरी बात ध्यान से सुनो पहले मैं आपको basic basic बता देता हूँ सर यह public company है यह private company है private company जो है न सिर्फ अपने members से पैसा ले सकती है पर अगर आपको public से लेना है न पैसा तो आप ले सकते हो लेकिन उसके लिए आपको eligible public company बनना पड़ेगा सर eligible public company क्या होता है उसके लिए हम अगले section में 76 में बात करेंगे पर सर अब बात करते हैं अगर आपको member से पैसा लेना है तो क्या करना पड़ेगा सबसे बहले सर ये section कहता है कि company जो भी company है न अगर public से पैसा उसको accept करना है तो उसको ये chapter के हिसाब से accept करना पड़ेगा उसके अलावा नहीं कर सकता लेकिन सर ये जो provision है ये banking company को apply नहीं होगा और उन company को apply नहीं होगा जो CG और RBI साथ में मिल करके बता है जाने दो कोई important नहीं है अब सर अगला वाला पॉइंट चुनो सर company में subject to the following resolution ordinary resolution in the general meeting आप general meeting में OR पास करके क्या कर सकते हो बिटा क्या कर सकते हो accept deposit from its member after complying with the following condition आपने OR पास किया अब आप क्या कर सकते हो सर मेरे साथ एक बार पढ़ लो फिर screen में देखके सारी चीज़े याद करवा दूँगा उसके जादा कुछ नहीं लगेगा एक बार मेरे साथ साथ पढ़ लो अरे दोस्तों एक बार मेरे साथ साथ पढ़ लो और तुमको मैं बताओ ये जो तुमने ये सोचा ना recorded lectures upload हो रहे है इसलिए हम लाइब नहीं आएंगे तुम्हारा नुकसाल मैंने तो दो lecture upload किये क्योंकि तुम्हारा schedule बना रहे वो भी ऐसे lecture है जो YouTube में कहीं नहीं है नया fresh recording है वो absolutely latest recording है वो तुम्हारा loss है और जो लोग आये हो बेटा बगवान से में दुआ रहे कि हर इंसान जो इस वीडियो को देख रहा है उससे ना एक बार like करवा दे ना जो जो एक like मारेगा सर उसके एक number उससे जादा नहीं आपको odd number में likes मारने अब मेरी बात सरो जितने likes उतने numbers मेरी बात सरो बैट करके 100 like मत मार दे ना तुम्हारे like के like भी हो जाएंगे और मेरा number मेरको like भी नहीं मिलेगा और तुमको marks भी मिल जाएंगे 100 सरी तो अच्छा है ना ऐसा थोड़ी होता है मेरी बात सरो चलो फटा फट एक बार like मारो बेटा फटा फटा और तुम लोग अपने दोस्तों को बता रहे होगी नहीं rapid revision हो रहे है हाँ हाँ बता रहे होगी नहीं rapid revision हो रहे है कैसे चलेग़ तुम लोग नहीं बताऊवगे और इसा तोड़ी होता है छुप छुप के पढ़ा पढ़ा ही कर लेना होताय इसLYऊ से deposit ले सकते हैं, ले सकते हैं, लेकिन यह chapter के हिसाब से, अब बताओ sir, member से deposit ले सकते क्या, हाँ, बेटा, सबसे पहले क्या pass कर ले, OR pass कर ले, उसके बाद sir, मैंने क्या कहा, OR pass करने के बाद, आपको circular issue करना पड़ेगा, sir, circular कौन से form में issue कर दो, आप dpt1 form में issue करोगे, उसमें sir, basic details दोगे, जैसे की company का financial position क्या है, credit rating क्या है, कितने depositor है, कितना amount due है, और बाकी सारी चीज़े, यह सारी चीज़े आप किसको बताओगे, सारी चीज़े आप बताओगे, उसके बाद sir, circular की कुछ खास बाते बता देता आप members को दे रहे हो, तो members members से पैसा मंगवा रहे हो, तो members तक आपको circular पहुचाना भी तो पड़ेगा ना, तो आप जो circular है ना, सारे member को register post, acknowledgement due से भेजोगे, या फिर speed post से भेजोगे या electronic mode से, यह तीनों में से कोई तो भी mode से बेजोगे, उसके साथ साथ सर न्यूस पेपर में भी चापोगे, और website में भी डालोगे, मतलब होला मचा दोगे सर, website से कि हम member से पैसा ले रहे, sir, DPT1 form में आपको एक और चीज़ भी attach करना पड़ेगा, आपका जो statutory auditor है ना, वो एक report ये company ने पहले default नहीं किया है किसी भी deposit में, company ने पहले deposit में default नहीं किया है, और अगर करा भी है ना, तो default को सुधारे 5 साल हो गए default को सुधारे 5 years हो गए 5 years of lapse from the date on which default was made, उसके बाद सर, आप ROC के बस फाइल करोगे ये वाला DPT, और ROC के पर, जब आप circular issue करने जा रहे हो ना, तो सारे director नहीं majority sign करेंगे majority sign करेंगे, और उसके 30 दिन के अंदर अंदर आप क्या करवा दोगे, issue करवा दोगे, मतलब issue करवाने के कम से कम 30 दिन पहले क्या करवाना पड़ेगा, registration sir, ऐसा बोलो, मैंने अभी जैसा बोलो, issue करने के कम से कम 30 दिन पहले क्या करवाना पड़ेगा, registration sir, validity क्या रहेगी circular की sir, lifetime, नहीं, जब आपका financial year खतम होता है न, उसके बाद 6 में या फिर actual date of the general AGM या फिर जो भी last due date of the AGM ये तीनों में से whichever is earliest earliest of until 6 months from the closure of financial year AGM का date, या फिर last date on which the AGM was supposed to be held sir, आपको हर financial year के एक fresh circular issue करना पड़ेगा, क्यों बेटा क्यों भी वरना financial position बदलती है न, हर सार तो law ने बला हर financial year तिरको क्या करना पड़ेगा, एक नया circular देना पड़ेगा sir, ये circular को 30 दिन के अंदर कम से कम 30 दिन पहले क्या करवाओगे register करवाओगे, sir, आपको एक deposit repayment reserve बनाना पड़ेगा, इसके बारे में हम आगे पड़ेगे, उसके बाद sir, आपको क्या करना पड़ेगा, अगर आपने कोई default नहीं किया है, तो company को एक certificate देना पड़ेगा कि ना हमने कोई default किया है, और अगर default किया भी है, तो उसको सुधारे में पांच साल हो गया है, यह वही बात company बोलेगी, जो आपका statutory auditor भी बोलता है, और sir, अगर आपने secure deposit issue किया है ना, तो आपको security देनी पड़ेगी, sir, देखो, secure मतलब fully secure होता है, अगर मालो 100 करोड का deposit लिया, 50 करोड का deposit दिया, बागी 50 करोड, 100 करोड का deposit लिया, 50 करोड की security दी, तो law बोलेगा, इसको unsecured है, sir, partly secure कुछ नहीं होता, या तो secure होता है, या उन secure होता है, या तो पूरा deposit के अगर security दिया, तो secure के लाता है, अगर थोड़ा सा भी छोड़ दिया, तो unsecured के लाता है, और आपको हर जगा FOB में ये लिखना पड़ेगा, कि unsecured है, मतलब सर, अगर एक company है, उसने 100 करोड का deposit लिया, और बदले में उसने, sir, 80 करोड का क्या दिया, 80 करोड का अगर जमीन दिया न, as a security, law बोल रहा है, unsecured है बे, law बोल रहा है, 100 करोड के सामने 100 करोड होना, हमको कम से कम और उसके उपर interest भी जोड़ना, तो मैंने का, partly secure deposit are termed as unsecured deposit, और sir, सुनो, अगर company एक secure deposit issue करती है तो उसको depositor trusty appoint करता है, आगे चल कर गया, हम इस बारे में पढ़ेंगे, अब sir, ये 5 point मैं आपको फिर से बता देता हो, मेरी बात ध्यान से सुनो, sir, section 73 क्या कहता है, अगर एक public company है, या अगर एक private company है, अगर वो अपने member से पैसा लेना चाहती है, सबसे पहले OR pass करो, सबसे पहले OR pass करो, फिर circular issue करो, sir, circular concept form में issue करोगे, dpt1 form में issue करोगे, sir, उसमें आप बहुत सारे क्या दोगे, बहुत सारे information दोगे, क्या दोगे बिटा, बहुत सारे information दोगे, circular में बहुत सारे information दोगे, उसके बाद मैंने क्या कहा, आप उसमें न, आपको financial position वगेरा बताना पड़ेगा, company का, आपको उसमें एक statutory auditor का report लगाना पड़ेगा, क्या report, कि भाईया, report में ये लिखोगे, कि हमारे company ने कोई deposit में default नहीं किया है, सर उसके बाद आपको ROC के पास, कम से कम 30 दिन पहले registration के बेजना पड़ेगा, और सुन आपको security देनी पड़ेगी, बस इतने से points है, सर, पर मैं आपको बताओ, ये जो सारे के सारे points है, ये जो सारा का सारा point, कि deposit ते को circular issue करना पड़ेगा, ये करना पड़ेगा, वो करना पड़ेगा, ये सारा not applicable हो जाएगा, कहां पे सर, private companies में, कौन से वाले private companies में, सर, तीन private company म अपने limit के अंदर क्या कर रही है, limit के अंदर deposit accept कर रही है, limit हो गया 100% of paid up share capital, plus free reserve, plus security premium, अगर आप अपने limit के अंदर accept कर रही हो, दूसरा, अगर आप एक startup company हो, क्या हो, startup company हो, और आप अपने startup company के शुरू के 5 साल में हो, और तीसरा, अगर आप एक private company हो, जो 3 condition satisfy करती है, सब is higher, यह limit है आपका, और तीसरा, अगर आपने कोई भी borrowing का default नहीं किया है, तब जाके आप एक special private company बनोगे और आपको यह provision apply, नहीं होगा, एक second sir, देख लेते हैं, सबसे पहला sir, अगर आपका जो limit है na, borrowing है na, 100% of paid up share capital से जाधा नहीं है, या फिर आप startup हो शुरू के 5 साल में या फिर sir, सारे condition follow करते हो, अच्छा, not an associate of subsidiary of any body corporate, क्या लिखा है sir, आप किसी company के associate या subsidiary नहीं हो, अच्छा, मैंने बोला, आपका कोई body corporate shareholder नहीं होना चाहिए, ऐसा नहीं, sir, यहाँ पे क्या लिखा है, आपका कोई, आप किसी के associate या subsidiary नहीं हो, दूसरा, आपका borrowing जो है 185, section number 185 में भी इस तरह का exception है, वहाँ पे इन्होंने body corporate लिखा है, यहाँ पे इन्होंने क्या लिखा है, association and subsidiary, और lower of two times of the paid share capital, और 50 crore, और company का कोई subsisting default नहीं होना चाहिए, in the repayment of the borrowing, तो sir, यह तीन condition meet करोगे, तो special private company बनोगे, और आपको क्या नहीं लगेगा, आपको, य अगर आपने company को पैसा दिया था, और company आपको पैसा रीपें नहीं कर पाती, तो क्या होगा, तो वही होगा जो manjour एको अगा, अगर आप depositor हो, आपने पैसा दिया था, और company रिपें नहीं कर पाती है, तो आप 자कर tribunal के पास complain करोगे, और tribunal जो है, आपके favor में जो भी order पास करना है वो पास करेगा सर मेरे को बताओ कितना deposit maximum ले सकते हो आप तो सर अगर आप मेंबर से पैसा ले रहे हो ना तो 35% of dot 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 35% of dot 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 लेकिन सर यह 35% का limit है ना इसमें भी कुछ changes है सर अगर आप बात करोगे IFSC public company IFSC मतलब क्या सर international financial service center वाले कुछ public companies या private companies सर आप इसको special companies के तरह याद कर लो और private company जो है वो 100% तक ले सकती है लेकिन सर यह जो maximum limit है ना private company का यह वापस से 2 company को apply नहीं होगा मतलब startup को शुड़ू के 10 साल में या फिर वो company जो वही 3 condition follow करती है उनको क्या नहीं apply होगा यह 100% का limit भी apply नहीं होगा अब सर आप मेरे को पूछो के सर फिर से बता दो क्या limit है बेटा जब member से पैसा ले रहे हो ना normal limit है 35% किसका dot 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 का लेकिन आप उसको 100% भी कर सकते हो dot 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 का कौन से 2 cases में IFSC public company के case में और private company के case में वर सर दो private company है जिसके लिए कोई limit नहीं है पहला अगर आप एक start up हो तो शुरू के 10 साल में और दूसरा आपको 3 special condition वाले क्या हो private company हो आप किसी के associate या subsidiary नहीं हो दूसरा आपका borrowing का limit के अंदर है और तीसरा आपने borrowing जो है उसमें कोई भी default नहीं किया है तब जाके आप क्या बन जाओगे एक private company बन जाओगे सर क्या इतने से point समझ आये आपको क्या इतने से point समझ आये आपको आज कर दूंगा सोहन आज कर दूंगा खाली तो बैठा हूं मैं कोई काम थोड़ी है अपने बास आज ही कर देंगे तो tension मतले मैं तो देखी रहा था 6499 वे मैं बोला है यार अप से तो करना पड़ेगा सोह मैं याद भी करवा रहा हूँ सर मेरी भले स्पीड है लेकिन जित्ती स्पीड में तुमको तीन बार करवा दूंगा उत्ती स्पीड में अकेले तुम आधी बार भी नहीं कर पाऊगे मेरी बात सुनो सर मैं आपको क्या बोल रहा हूँ सर सेक्शन 73 देखो अभी याद कर लो प्राइविट करना पड़ेगा लेकिन सर यह सारा बेसिक प्रोविजिन जो है न तीन प्राइविट कंपनी को अप्लाई नहीं होगा वो प्राइविट कंपनी जो 100% ऑफ पेड़ शेर कापिल फ्री रिजर्व और सेक्यर्टी प्रीमियम के लिमिट के अंदर डिपॉसित ल और तीसरा क्या सर आपने कोई भी डिफॉल्ट नहीं किया है तो आपको यह प्रोविजिन अप्लिकिबल नहीं होगा उसके बाद सर मैंने क्या कहा मैक्सिमम कितना होगा आपका डिपॉसित 35% होगा नॉर्मिली 100% होगा प्राइविट कंपनी के केस में यूजिली पर कोई नहीं लगेगा मतलब कोई अपर लिमिट ही नहीं है अगर आप एक ऐसे प्राइविट कंपनी हो जो स्टार्टप के शुरू के दस साल मने है या फिर सर अगर उसने जो लिमिट ले उसने तीन कंडिशन वा ली प्राइविट कंपनी है समझे सर उसके बाद मैंने क्या कहा अब पप्लिक कंपनी वाला देखो पप्लिक कंपनी वाला प्रोविशन क्या है अगर आप एक acceptance from deposit करना acceptance from public करना चाहते हो तो पप्लिक अगर करना चाहते हो न तो आपको क्या करना पड़ेगा सबसे पहले eligible बनना पड़ेगा सर eligible कंपनी कौन बनती है जिसका network 100 करोडिया उससे जादा है या turnover 500 करोडिया उससे जादा है and जो prior consent ले रखा है general meeting में SR पास करके और उसने SR को ROC के पास फाइल कर लिया है पुब्लिक के पास जाने के पहले बदर सर तीन कंडिशन पहला turnover 500 करोडिया उससे जादा या network 100 करोडिया उससे जादा चाप्टर वन के revision में मैंने तुम को network याद करवाया था 4-3-2 4-3 ignore 2 तीके सर network 100 करोडिया या turnover 500 करोडिया है आपने prior consent ले लिया है SR पास करके आपने वो SR को ROC के पास file कर दिया है लेकिन सर SR के जगा OR लगेगा deposit लेने के लिए OR लगेगा अगर आप 180 subsection 1 clause C के limit के अंदर है अगर आप 180 subsection 1 clause C के limit के अंदर है तो आपको SR नहीं लगेगा बेटा आपको क्या लगेगा OR लगेगा अब सर मेरी बात सुनो अगर आप member से पैसा अगर आप public से पैसा लेना चाहते हो ना तो सबसे पहले SR पास करो फिर ये section का compliance करो और उसके अलावा rules का compliance करो सर अब मेरी बात सुनो specific provision आपको लेना पड़ेगा सर credit rating agency का rating सर आपका जो eligible company है वो credit rating agency से credit rating लेगी और उसके बादी public में जाएगी सर रेटिंग जो है आपको हर साल लेना पड़ेगा during the tenure मतलब अगर तीन साल के डेपोसिट दिया है तो हर साल आपको rating लेना पड़ेगा सर बाकी सारे provision वैसे ही रहेंगे एक बार जरा देखो क्या लिखाए maximum amount of deposit कितना ले सकते हो सर पहले आपने 35% पड़ा था अब उसी 35% को इन्होंने क्या बोला अगर eligible company government company के अलावा कोई और है मतलब normal company है तो member से 10 ले लेना public से 25 ले लेना पर सर अगर government company है तो total में 35 ले लेना सर अगर government company के अलावा कोई और है तो member से 10 और public से 25 पर government company है ना तो member से 35 ले लेना उसके बाद सर एक circular बनाना DPT1 में उसमें सारे detail डाना सर उसके अलावा manner of issuance देखो अब सर क्योंकि आप public को दे रहे हो ना तो members को अलग से बेजने की जरुवत नहीं है तुमसे newspaper और website में डाल दो 30 दिन पहले file कर देना validity वही fresh circular वही और effective date क्या होगा सर एक basic point बस है कि जिस दिन आपने advertisement issue किया जिस दिन आपका newspaper में add आया उसको date of advertisement मानेंगे और जिस दिन circular dispatch किया था उसको issue of circular मानेंगे जिस दिन circular dispatch किया था उसको issue of circular मानेंगे कोई भी नया point नहीं है सर except the important point is public के case में maximum amount of deposit split हो जाता है member से 10% और public से 25% member से 10% और public से 25% समझे क्या हाँ सर अब उसके बाद सर समझो company common points deposit under section 73 and 76 मेरी बात एकदम ध्यान से सुनोगे क्या थे हो मालिक हो स्नेहा मोबिन मुसकान आखी लोग क्या कर रहे हो कसम सहर में ना तुम्हारा live नहीं लूँगा तुम लोग कैसे करते हो या तुम्हारा ले recorded ही डाल दूँगा सुनो यार सुनो सुनो मैंने क्या कहा हाजर deposit repayment reserve की बात करते है deposit repayment reserve क्या कहता है सर यह एक बहुत important reserve है जो आपको बनाना पड़ेगा सुनो मैं आपको simple बता रहा हूँ law ये कहता है कि आपको हर साल के 30th April के पहले 30th April के पहले आपको कुछ amount जमा करवाना पड़ेगा deposit repayment reserve में, सर कौन सा amount, जो next year आपका amount mature हो रहा है next year आपका amount mature हो रहा है उसका कितना percent बेटा, देखो उसका कितना percent आपको जमा करवाना पड़ेगा not less than 20%, मतलब कम से कम 20% जमा करवाना पड़ेगा और ये पैसे को, आप एक अलग से scheduled bank account में रखोगे जिसका नाम है deposit repayment reserve सर एक अलग से bank account खुलेगा वहाँ पे आप उसको रखोगे, सर ये पैसो का purpose क्या होगा, purpose होगा कि आप इसको repayment ले use करोगे, और minimum balance कभी भी, current year के maturity से 20% से कम नहीं जाना चाहिए क्या कहा मैंने, आप हर साल में 30 April के पहले, अगले साल जो amount mature हो रहा है, X, उसका 20% आप कहां पे डालोगे, 20% of X आप कहां पे डालोगे, DRR में वो DRR में पैसे क्या करोगे, use, किस चीज के लिए, repayment के लिए, पर सर सुनो मेरी बात, repayment के लिए use तो करोगे, पर कभी भी उसका minimum balance जो है ना, वो 20% of current year maturity से कम नहीं जाना चाहिए, Sir, इसका मैं example लेकर कहीं, यहाँ पे नहीं समझागूँगा, क्योंगी बहुत confusion होता है, आप लोगों को पता है, हमने class में, यह following financial year और current financial year का कितना interpretation निकाल है पर जो लोग देख रहे, आपको exam में सिर्फ यह लिख्या नहीं, following financial year का 20% डालो, और current year financial year का 20% maintain करके चलो Sir, उसके बाद सूपर से भी उपर important provision, Sir, tenure of a deposit सुन लो मेरी बात, Sir, deposit जो है ना, अगर मैं 0 से बोलू, तो minimum 6 मेने का रहता है, और maximum 36 months का रहता है, Sir, 36 months के उपर का बिल्कुल भी allowed नहीं है, और दो condition meet होता है, सबसे पहले, Sir, आप लोगों को short term fund requirement है, short term fund requirement है, और दूसरा, आपका जो यह amount है ना, यह 10% of paid up share capital free reserve plus SPA से कम है, तब जाके तुमें ऐसा deposit raise कर सकते हो, जो 3 मेने के बाद repayable है, पर 6 मेने से पहले repayable है, पर Sir, इस period में तो कते ही allowed नहीं है, समझें क्या, हाँ Sir, अब Sir, उसके बाद सुनो, creating of charge in case of a secure deposit, अगर आपने deposit ले रहा है, जिसमें आपने security दी है, तो लोग केते हैं, 30 दिन के अंदर अंदर, आपको charge create करना पड़ेगा in favor of, या तो deposit holder यह trustee, Sir, charge का जो amount होगा ना, याद रखना, जो भी asset को as a security दे रहे हो, उसका amount deposit के amount से जाधा होना चाहिए, deposit plus उसके amount से जाधा का आपका क्या होना चाहिए, charge होना चाहिए, market value कौन बताएगा, Sir, registered value बताएगा, और Sir, एक बात सुनना, यार, सुनना सिर्फ tangible asset को गिर्वी रखवाना, intangible asset को गिर्वी, नको रखवाना रे बाबा, Sir, अभी बताओ, deposit trustee का कैसे appoint होता है, Sir, deposit trustee याद कर लो, Sir, deposit trustee कौन है, यह company है, यह बहुत सारे deposit holders है, तो उनके favor में काम करने के लिए, पनी एक depositor trustee को appoint करेगा, कौन appoint कर रहे है, Sir, company appoint करेगा, Sir, उसका एक return consent आपको लेना पड़ेगा, और यह return consent मिल गिया है, ऐसा बात आपको circular में देना पड़ेगा, इसका मतलब यह है, कि trustee पहले आता है, बाद में circular issue होता है, और Sir, उसके बाद सुनो, आपका deposit trustee deed में भी आपको इंटर करना पड़ता है, circular issue करने के पहले, मतलब, Sir, पहले आप deposit ढूंडोगे, deposit trustee, उसका नाम circular में डालोगे, उसके सारत एक trust deed में इंटर करोगे, और उसके बाद circular issue करोगे, तब ही जा करके काम चलेगा, आप Sir, qualification क्या होता है एक trustee का, ज्यान से सुनो, Sir, Dr. DGP है, Dr. DGP क्या है, Sir, वो छोड़ो, एक बार basically पढ़ो, आप trustee बनना है ना, आपको, तो आप director, key manager person या कोई और officer, cash के या नहीं होने चाहिए, या फिर खुद एक depository नहीं होने चाहिए, director नहीं होने चाहिए, और आपने ये A वाले person से related नहीं होना चाहिए, Sir, सुनो, पहला, आप director नहीं हो, officer नहीं हो, employee नहीं हो, दूसरा, आप क्या नहीं हो, indebted नहीं हो, मतलब आपको पैसा देने का नहीं है, तीसरा, आपका कोई pecuniary relationship नहीं है, चौता, आपने guarantee नहीं दे रखिए, और पांचवा पहले वाले से related नहीं हो, तो law ने क्या पहले वाले से related नहीं होने चाहिए, तब जाके आप क्या बन जाओगे, qualified हो जाओगे, Sir, आप समझे क्या, अरे बोलो, Sir, क्या है, कि आप अगर trustee बनना चाहते हो ना, Sir, एक बार ना, indebted नहीं होने चाहिए, किसको cash को, या so को, so मतलब, subsidiary of holding, Sir, subsidiary of holding मतलब, यह कंपनी है, यह इसकी holding company है, holding company को जो दूसरी subsidiary है, उसको हम subsidiary of holding कहते है, उसके बाद, Sir, आपका कोई pecuniary relationship नहीं होना चाहिए, आपने guarantee नहीं दी होनी चाहिए, और आप करने किला, आपको consent of all the directors present at the meeting, जित्ते भी director है ना, सबका consent लगेगा, और, अगर company के पास independent director है ना, तो कम से कम एक independent director की तो आने की ज़रुवत है, कम से कम एक independent director, Sir, जो trustee होता है, वो इंसान होता है, कि मतलब individual होता है, कि company होता है, Sir, law में लिका है person, तो वो एक company भी हो सकता है, Sir, क्या बस इतना ही, Sir, उसके बाद आप एक register of deposit maintain करोगे, Sir, register of deposit मतलब कि एक basic register, जिसमें आप deposit holder का नाम, उसका rate of interest, deposit किता दिया, कब से शुरू हुआ, कब खतम होगा, maturity क्या है, यह सारी चीज़े डाल करके रखोगे, Sir, हर एक depositor का, हर एक depositor का detail डाल करके रखोगे, Sir, इसमें जो entry है ना, वो 7 दिन के अंदर कर दोगे, entry to be made within 7 days of issuance of receipt और authenticated by director, जिस दिन आपने receipt दिया ना, उसके 7 दिन के अंदर-अंदर entry कर दे ना, और CS CS उसको क्या करेगा, authenticate करेगा, उसके बाद, Sir, यह जो register है ना, you will preserve for more, not for 8 years from financial year in which latest entry was made, latest entry मतलब, अभी नया नया ताजा ताजा जब deposit issue हुआ था ना, उसके 8 साल तक आप क्या करोगे, maintain करोगे, Sir, उसके बाद next super important provision, pre-mature repayment, क्या लिकाए मैंने, pre-mature repayment, Sir, simple सा provision है, अगर मान लो, मैंने deposit किया था, 3 साल क्ले, 3 साल क्ले, और Sir, मैं चला गया, एक साल बाद deposit के repayment क्ले, Law ने क्या बोला, सुन भे, पहले तो सुन, पहले तो तू 6 मैने तक repayment क्ले net rate के आप से क्या मिल जाएगा, तिरको interest मिल जाएगा, मतलब मान लो, 3 साल का interest rate 10% था, एक साल का 7% था, तो तिरको 7% में से 1%, 6% कटके, 6% का interest मिल जाएगा, जितने भी समय के लिए तेरा loan था, उतने समय के लिए 6% के rate के आप से interest मिल जाएगा, सर, after 6 months, but before expiry, if depositor request, the rate of interest shall be 1%, then what would be payable for period for which the deposit ad actually run, जितने समय के लिए deposit अक्चौल में चला, उसके लिए जितना payable होता ना, उसमें से 1% कम कर दो भी, या, तो सुनो सर, अगर 6 मैने से कम का period आ रहे है, उसको 0 years मानना, 6 मैने से जादा का period आ रहे है, तो उसको एक साल मानना, सर, देखो, कभी भी आप interest का calculation करते हो ना, तो interest ले क्या निकालता हो, आप principle into rate into अरे बोलो, principle into rate into time divided by 100, सर, principle तो आपका fixed है, उसमें कुछ change होगा क्या नहीं, सर, आपका time तो fixed है ना, time fixed क्यों है, सर, क्योंकि आपको पता है कब से कब तक actual पतला है, उसमें कोई change नहीं होगा, हम सर्फ बात कर रहे है rate, भया तू यह बता, जितने समय के लिए तेरा interest, यह चला, deposit, उतने समय के लिए अगर actual में चलता, तो कितना percent मिलता, तो हमने बोला 7 percent, उसमें जिए 1 percent काट कितना, 6 percent हो गया, यह 6 percent तेरा अभी मिलेगा, सर 6 percent मिलेगा समझ गया, पर मेरे को एक बात बताओ, अगर मैं बोल रहा हूँ, कि 1 साल के लिए invest करता, तो 7 percent मिलता, पर 2 साल के लिए अगर invest करता, तो 9 percent मिलता, पर मैंने तो invest किया, ऐक साल साथ मैंने गले, तो लोरने बोला, सुन भाई, अगर ऐक साल साथ मैंने गलता तो इसको तु 2 साल ही मान, 2 साल का तेरेको 9 percent मिलता तो तू यहां 9 percent डाल, उसमें 1 percent का 8 percent, तो तेरेको 8 percent के इसाब से interest मिलेगा, और tenure क्या होगा, अब ये tenure तो fixed रहेगा ना, वो तो एक साल साथ मेने कही है ना, सर ये please याद रखना, इसमें MCQ आया था, जो बहुत सारे बच्चों ने गलती की थी, वैने तुमको बता दिया, सर ये जो 1% है ये penalty है, अब सर सुनो, ये जो 1% का penalty है ये दो case में applicable नहीं होगा पहला, अगर company अपने compliance के वज़े से आपका पैसा लोटा रही है, सर company को आपने 3 साल के लिए पैसा दिया था, company अपने उतके compliance के वज़े से, अगर आपको पैसा जल्दी लोटा रही है ना, तो उसमें 1% की penalty नहीं लगीगी, दूसरा सर, अगर कोई war risk के वज़े से, या किस emergency के वज़े से तुम्हारा पैसा लोटा रहा है, तो लोटा ने बोला, उस case में भी आपको क्या नहीं लगेगा, penalty नहीं लगेगा, अगर किसी war risk है, emergency के वज़े से पैसा आ रहा है, उसके बाद सर, free mature closure for a higher rate of interest, समझो सर, क्या होता है, अगर आज मैंने 8% के rate से deposit दे रखा है आठ परसंट के rate से deposit दे रखा है, और कल को मेरे को दिखता है, कि नیا deposit आया, जिसमे 9% मिल रहे है, टो मैं क्या कर सकता हूँ, अपने existing deposit को close करके, नए deposit में invest कर सकता हूँ, सर्फ शर्त इतनी इसी है, कि जो नया deposit है, उसका tenure, कम से कम existing deposit के बचे वे tenure से ज़ादा होना चाहिए मतलब सर आज अगर मैंने पैसा लगाया था कितने साल के लिए, 3 साल के लिए, तो सर मैं क्या कर सकता हूँ, इसको close करके इसमें पैसे डलवा सकता हूँ, पर सर इसंगे डलवा सकता हूँ, क्योंकि इसके tenure के बाद भी इसका tenure चलता जा रहा है, सर ये premature deposit वाला point हो गया सर उसके बाद बच्चो वाले point है आपका rate of interest पे ceiling है rate of interest और brokerage पे इतना ceiling है सर वही highest rate जो आपने NBFC को allow किया है वही rate company को भी है company भी उतना ही maximum interest दे सकता है जितना NBFC दे सकता है उसके बाद सर आपको application form भरना पड़ेगा सर अगर दो नाम पे deposit कर रहे हो सर में को बताओ deposit receipt कभ इशू होगा सर जिस दिन आपका पैसा आ गया जिस दिन आपका पैसा आगया या realize होगया उसके 21 days के अदे deposit receipt इशू होगा जिसमें officials जो हैं वह sign करके आपको देंगे उसके बाद सर एक amendment वाला provision आया है sir amendment क्या आया है आपको एक return of deposit file करना पड़ेगा in the form dpt3 sir dpt3 दुबारा आ रहा है इसमें आपको 31st March जब खतम होगा उसके बाद 30th June के पहले-पहले एक duly audited return file करोगे उसके साथ एक declaration दोगे कि auditor ने जो dpt3 दिया था था वो वाला भी यहाँ पर attach करोगे sir मैंने क्या बुला आपको sir आपका जब 31st March खतम हो जाते है 30 June तक आप क्या फाइल करोगे dpt3 फाइल करोगे और वो dpt3 duly audited होगा और एक declaration कि हमने इसका audit कर रखा है वो भी आपको include करना पड़ेगा dpt3 form में sir एक declaration के हमने audit कर रखा है sir यह एक amendment है यह line लिख लेना जो आप print out करोगे उसमें भी उसके बाद sir एक बार आपने deposit issue कर दिया तो terms and conditions alter नहीं कर सकते financial statement में कुछ disclosure देना पड़ेगा sir penalty rate of interest क्या है अगर आप deposit repay नहीं कर पाते हो ना तो आपको 18% per annum का interest लगेगा और contravention का क्या penalty है sir अगर आपने contravention किया है जिसके लिए कोई punishment नहीं है तो sir company और officer in default को किता fine लगेगा 5000 तक का fine और continuing की case में 500 रुपय पर दे बस 5000 तक का fine और continuing की case में 500 रुपय पर दे यह आपका punishment for contravention हो गया यह एक line लिख लिए ना आपने यहां पर बस आपको एक line आगे लिखना क्या है and declaration to the effect shall be submitted by the director by the auditor in dpt3 declaration to that effect declaration to that effect मतलब क्या मैंने audit किया है ऐसा declaration देना पड़ेगा auditor को dpt3 form में समझ ला का है अरे बोलो समझ ला का है सर यह मैंने क्या किया 73 के provision अलग 76 के provision अलग और सारे common points अलग कर दिये ताकि आपको confusion न रहे क्योंकि ICI module अगर आप देखोगे तो बहुत confusing बना रखा है इन्होंने उसके बाद सर section 76 एक कुछ भी नहीं है penalty है सर वो सिर्फ यह कहता है कि company अगर section 73 का compliance नहीं करती है यह 76 का compliance नहीं करती है तो company पर punishment लगेगा सर penalty सर यह penalty आप पढ़ लेना इसमें मेरा कोई value aid नहीं है मैं आपको section 74 बता देता हूं सर वैसे तो यह भी relevant नहीं है पर law ने क्या बोला देख भाई 2014 को बानलो यह law आया तो उस समय इसने क्या बोला कि upset deposit जो है वो maximum 3 साल का रहेगा यानि कि maximum 36 months का रहेगा पर अगर सर कोई company ने 2012 में deposit issue किया होगा 10 साल का क्या वो issue कर सकता था हां तो law ने बोला अब जब हमारा amendment आया है न अब जब हमारा नया law आया है न तो हम आपको transition period देंगे transition period क्या होगा सर सबसे बहले आपको क्या करना पड़ेगा जब यह नया law आया इसके तीन मेने के अंदर तीन मेने के अंदर तुम ROC को बताओ कि तुम्हारे क्या-क्या deposit pending है तुम ROC को बताओ क्या-क्या deposit pending है और यहीं से तीन साल के अंदर अंदर तुम deposit को repay भी कर दो पर अगर तुम तीन साल के अंदर repay नहीं कर पाओगे न तो apply करके extension क्ले मांग लो और ROC आपको extension देदेगा पर हम चाहते हैं कि यहाँ पर सारी चीज़े compliance में आ जाए तो law ने क्या कहा कि where the deposit was accepted on commencement of this act any default then above condition shall be deemed to have been complied with फिर आप tribunal से extension मान सकते हो अगर आपके company का financial condition अच्छा नहीं है पर सर अगर आप contravention करते हो तो आप पर penalty लगेगा सर सिंपल सा transition provision है एक जो भी exam point officer relevant नहीं है सर आपका 1st April 2014 गो न आपको 3 मेने के अंदर क्या करना था आपका कितना deposit है वो बताना था और 3 साल के अंदर repay करना था पर सर अगर आपकी financial condition पूर है तो आप मांग करके extension भी ले सकते दे और पर सर extension दुनिया भर का extension हुआ था कोई भी पैसा समय पे नहीं दे पाया था सर कि आपको मेरी बात समझ आ रही है अरे बोलो did you understand or not sir yes sir that's it a complete comprehensive revision on section on the chapter deposit I hope आपको समझ आया होगा sir एक broad overview लेकर के comfort ले लो chapter में sir chapter आपका mostly 4 part में divided है पहला deposit का definition बताओ और deposit के definition में क्या-क्या नहीं आता है क्या-क्या नहीं आता है उसके बाद section 73 बताओ section 73 में भी क्या maximum limit है और क्या आपके exceptions है उसके बाद section 76 बताओ उसमें भी क्या maximum limit है बस ये बताओ और उसके बाद common points बहुत सारे वो common points बताओ यह आपका chapter यहाँ पे खतम हो जाता है sir अगर आपको revision करना है ना एक काम करो एक A4 size paper लो और वो A4 size paper में ना अभी जब आपने पढ़ लिया तो अभी और एक आदा गंटा लगेगा इसको notes में इस तरीके का chart बना करके यहाँ पे सारे key points जालो key points जैसे कि क्या for example अगर मैं application money की बात करो तो आपको पताए जो भी पैसा subscription के आया है वो deposit नहीं माना जाएगा लेकिन सर अगर 60 months के अंदर 60 days के अंदर allotment नहीं हुआ तो 15 दिन के अंदर refund करो नहीं 15 दिन के अंदर refund किया तो उसको application money को deposit मान लेंगे तो आपने 60 days प्रस 15 days लिखा न तो आपको provision याद हो जाना चाहिए ऐसा एक A4 size paper में बनागे एक ही paper में जित्ते points से सारे एकदम keywords लिख दो फिर वो एक paper से जब revise करोगे ना एकदम अलग ही मज़ा आ जाएगा exam के पहले एक गंटे से जादा नहीं लगेगा समझो sir अगर idea पसंद आया तो like ज़रूर कर देना अगर तुम चाहते हो इस तरह का summary मैं बनाओ तुम लोग अगर चाहते हो मैं बनाओ तो comment पर मेरे को बताना अगर बहुत सारे लोग request करेंगे तो अपन कोशिश करेंगे मेरे पीछे मत पढ़ जाना चाकू लेकर के जैसे ही मेरे पास free time मिलेगा मैं कोशिश करके आपके लिए बना दूगा पर comment में बता जरूर देना और sir अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा तो मेरी आपसे हाथ जोड के विंती है बिटा लाइक कर देना वीडियो का like target बहुत कम बस हम लोग 500 likes का रखेंगे तुम लोगों का काम है like जरूर कर देना मेरी तुम लोगों को दुआ मिलेगी अगर वीडियो परसंद आया तो do make sure that you give some comments because your appreciation is my motivation I'll see you in tomorrow's session at 7 p.m. in the evening take care, bye-bye, good day, good night ठीक है चलो guys, bye चलो sir, शुरू करें ओके registration of charges in the next 45 to 50 minutes उसके बाद में आपको dividend के important sections चार ही तो section है उसमें क्या important section और dividend की कुछ important questions भी करा दूँगा आ जाएगा camera वापस, रुको आ गया सुनो सुनो, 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 मैं क्या कह रहा हूँ हम पढ़ने वाले registration of charges सर ये chapter, ये जो chapter है दो mark से लेकर के 4 number के बीच में आता है और जब आता है तो मज़िदार एकदम marks आपके जेब में आता है कोई tension नहीं है registration of charges शुरू होता है section 77 से और खतम होता है section 87 पे शुरू होता है 77 पे, खतम होता है 87 पे इसमें sir charges मतलब क्या होता है ये chapter किस बारे में बात करता है समझना चार्ज मतलब क्या होता है, चार्ज मतलब अगर हम कोई loan ले रहे हैं तो उसके मतले में अगर हम कोई security दे रहे हैं तो वो जो asset जिसको हमने as a security दे रखी है उसको हम कहते हैं हमने charge create किया तो मान लो, अगर मेरे बापा loan लेने गए थे bank में बैंक ने बोला, ऐसे loan नहीं देंगे, कुछ गिरवी दो तो पापा ने घर गिरवी रखवा दिया मा की कंगन गिरवी रखवा दिये तो ये सारे क्या होते है, ये सारे security होते इसको कहते हैं हमने घर पे, मा के कंगन पे क्या रखवाया है charge create करवाया है तो यह जो chapter है न दोस्त यह chapter यह नहीं बोलता है charge create कप करना, charge create कैसे करना, यह सारी चीज़े नहीं बोलता है, यह सिर्फ एक ही चीज़ बोलता है, कि अगर तुमने charge create कर दिया है ना, क्यों किया है, किस से पूछा, किसका approval, SR, OR, नहीं फरक पड़ता हमको, अगर कर दिया है न तो उसके बाद जाकर कर रेजिस्टर कर वा लेना, वह इस chapter का मतलब है, इसलिए chapter का नाम है, registration of charge, ना कि creation of charge, तो creation वाला portion हमारे रेलिमेंट नहीं है, तो कहां से बाता चलेगा, sir, creation वाला portion, जब हम debenture पढ़ेंगे, section 71, जब हम deposit पढ़ेंगे, section 73, वो respective section में लिखा हुआ है, कि charge create करोगे, तो कैसे create करोगे, क्या करोगे, वो सारी चीज़े लिखी हुई है, अब sir, charge का definition क्या है, charge defined is section 2 clause 16 में, please मेरे साथ अपने notes खुलो और notes से इसको पढ़ना पड़ेगा, बहुत सारी चीज़े, सुनो मेरी बात, charge का definition दिया हुई 2 clause 16 में, charge मतलब क्या, ध्यान से सुनना, charge मतलब, any interest or lien, created on any asset or property, of any company or undertaking or both, as a security, is called as charge, sir, आप ही कर लो, आप ही याद कर रो, हमको तो याद करा सुनो तो सही, क्या कर रहे हो तुम, interest या lien create कर रहे हो, किस चीज़ पर create कर रहे हो, company के assets या company के property पर, company के या company किसी undertaking, मतलब company का खुद का नहीं, company का कोई subsidiary है, company का कोई branch है, उन लोगों का क्या कर रहे हो, asset का, asset को आप as a security दे रहे हो, as a security जब आप देते हो, तो उसको आप चार्ज, तो चार्ज के तीन पार्ट से चार्ज, पहला, an interest or lien created on the property or asset, या आपको exam में लिखना पड़ेगा दोस्त, property or asset of the company or its undertaking as a security is called as charge and it includes mortgage, it includes mortgage, मतलब सर इनोंने clarification के बोल दिया, कि जो mortgage होता है, वो भी चार्ज में आता है, अब सर इसमें क्लास में usually पढ़ते है, pledge क्या ह होता है, hypothecation क्या होता है, mortgage क्या होता है, ये सारी चीज़ें अभी relevant नहीं है, क्योंकि ये understanding क्ले important है, revision क्ले नहीं, तो आपको चार्ज का definition याद हुआ, सर, section 2 कहां लिखा हुआ है, 2 clause 16, 2 clause 35 में क्या लिखा हुआ था, सर? बोल, स्वानन का है, क्या, 2 clause 35, dividend includes interim dividend, 2 clause 60, चलो थोड़ा, आसान पूछते है, 2 clause 85, small company, 2 clause 87, subsidiary company, 2 clause 68, private company, तो तुमको क्या लगता है, exam में वो पूछेंगे जो तुमको आता है, अरे, यह क्या पूछा, 2 clause 16, 2 clause 62, पूछना, क्या है 2 clause 62? OPC, OPC, one person company, ठीक है, okay guys, चलो, अब मैं आपको बोल रहा था, चार्ज दो तरह का होता है, एक होता है, एक होता है, फिक्स चार्ज, एक होता है, फ्लोटिंग चार्ज, यह तो तुमको अभी हलवा लगएगा, अरे, फिक्स चार्ज मतलब आपने अभी अपने किसी specific asset पर charge create कर दिया, the keyword is specific asset, जैसे की land हो गया, building हो गया, या फिर कोई भी property हो गयी, car हो गया, इस पर आपने charge create कर दिया, यह हो गया fix charge, floating charge मतलब क्या हुआ, एक example के तौर पर understand कर लो, अगर Big Bazaar है, Big Bazaar को, Big Bazaar का इक outlet है यहाँ पर पूने में, उसको चाहिए था loan SBI से, SBI से loan मांगा, तो SBI ने बोला मेरको कुछ security दे, तो Big Bazaar ने क्या क्या, बोला मेरा यह पूरा store तो as a security ले ले, यह store में माल आएगा, माल मतलब goods, किके, माल आएगा और माल जाएगा, वो नहीं रुकेगा, लेकिन, लेकिन यह जो पूरा store है, इसको आप as a security ले लो, तो सथ यह वाला जो charge हुआ है, यह floating charge हुआ है, क्यों, क्योंकि अंदर जो assets है, वो रोज बदल रहे, अरे तुम जो भी उसमें, जो Big Bazaar में सब keeps on moving and keeps on changing, उसके बाद से एग्जांपल लिखा हुआ है, फिक्स चार्च का क्या एग्जांपल है, land and building, office premises, machinery, example क्या है, material, raw material, stock and trade, debtors, etc., जैसे कि debtors हो गए, अगर Reliance Industries ने लोन लेने गया, और Reliance को बोला, तू security दे भाई, तो Reliance ने बोला, मेरा 10 करोड का debtor है, वो तू as a security तो वो 10 करोड का debtor में से कोई पे करके जाएगा, मानलो 1 करोड देके गया, तो वो भी आप रख लोगे, और नया सेल किये, तो नहीं debtors generate हुए, तो आपका debtors कम जादा होता रहेगा, पर debtors as a whole आपने क्या दे रखा है, as a security, तो उसको कहते है, floating charge, अपसर में को एक बात बत सकता, पर में को एक बात बताओ, मैंने बिग बजार का store है, मैंने पूरा store को as a charge create कर दिया, अभी उसमें दूद के packets रखे हुए, क्या मैं बेच सकता हूँ, बिलकुल बेच सकते हो, क्यों नहीं बेच सकते है, तो floating charge में the move assets can be sold and can be bought, but fixed charge में asset जो है, वो move नहीं होता है, और उसके बाद fixed charge जो है sir, fixed charge कब clean हो जाता है, जब आपने पूरा repayment कर दिया पैसे का, तब आपका fixed charge release हो जाता है, इसको हम कहते है, Satisfaction of charge, चार्ज को भी Satisfaction की जरूरत है, Satisfaction of charge, ठीक है, उसके बाद sir, floating charge के बारे में एक concept चुन लो, आपने कुछ सुना है, crystallization of floating charge, crystallization मतलब क पुकता, मतलब क्या fix हो जाना, floating charge एक पॉइंट पे fixed charge बन जाता है, कैसे, अगर Big Bazaar ने अपने पूरे store को charge में create कर रखा था, पर Big Bazaar ने अगर मानलो default कर दिया, तो आकर के bank बोलेगा statue, मतलब क्या, ना तुमारा कोई sale होगा, ना तुमारा कोई purchase होगा, पूरा store जो है, वैसा fix हो जाएगा, तो sir इसको कहते crystallization of a floating charge, तो by crystallization of a floating charge becomes a fixed charge, समझे, आगे बड़े, sir, यह तो basic-basic था, यह तो basic-basic था, अब sir, मैं कोई चोटी सी बात बताओ, चोटी सी बात बताओ, चोटी सी बात बताओ, चोटी सी बात बताओ, fixed charge है, मैं land है मेरा, land मैंने bank को दे अभी भी charge रहेगा, हाँ sir, मतलब charge will get passed on, but sir, मानलो Big Bazaar का store है, उसमे एक दूद का packet रखा हुआ है, तो मा करके दूद का packet लेके गए, तो उसके साथ क्या वो दूद के packet का charge भी तुमारे पास गया क्या, नहीं, floating charge में buyer के पास charge नहीं होता है, पर fixed charge में charge transfer हो जाते है, समझे यह बहुत important point is sir, इस पर एक question बना था, पहले, अभी new course में इन्हों नहीं बनाया है, पहले question बना था, इन्हों बनाया था, कि अगर एक store है, वो store इन्हों ने charge में create कर रखा है, तो जो store था, mobile store था, तो अगर mobile हम आपको बेच रहे हैं, तो वो mobile पे भी क्या charge रहेगा, बैंक का section, पहले पढ़ो, फिर लाश्म मेरे साथ एक बर पूरा section 77 से 87 रवाइस करना, sir, section 77 क्या है, मैं पहले आपको broader concept बता रहा हूँ, यह जो पूरा chapter है, यह तीन पार्ट में बटा हुए, पहला creation of charge, दूसरा satisfaction of charge, और तीसरा miscellaneous, पहला जब आप charge create कर रहे हो, जब आप charge बना section 77 क्या कहता है, मेरी बात सुनना, जैसे ही एक company charge create करती है, क्या term से charge के हमको उससे कोई फरक नहीं पढ़ता है, हमको सर्फ फरक एक चीज से पढ़ता है, तुमको जाके register करवाना पड़ेगा, तो law क्या कहता है, मेरी बात ध्यान से सुनना, law कहता है, जब एक charge create होता है, उस उसके 30 days के अंदर अंदर, 30 days के अंदर अंदर, अच्छा सुनो, charge का मैं तुमको एक example देता हूँ, Reliance Industries है, उसने loan लिया, किस से loan लिया, Access Bank से loan लिया, ठीक है, और loan के बदले में क्या दिया, एक security दिया, security as a charge दिया, तो मैं क्या यह बोल सकता हूँ, यहाँ पे Access Bank जो है, वो charge create किया, आप समझ लो, security में क्या दिया, सर उसका Juhu बीच में, मुंबई में Juhu बीच है, Juhu बीच में एक property थी उसकी, वो वाला उसने ऐसे charge create कर दिया, तो यह सारी keywords इसको याद रखना है, इसी के basis पर मैं आपको पूरा chapter पढ़ाने वाला हूँ, section 77 क्या कहता है, कि जैसे charge create हुआ ना दोस्त, उसके 30 days के अंदर, company चले जाएगी, ROC के पास, कि ROC, ROC ये charge को register कर ले, 30 days के अंदर कौन जा रहा है sir, bank की company, guys I am sorry about the camera, someone else should be sorry to me too, iPhone बजा, एक second guys, चलो, सुनो, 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 सुर मैंने क्या बोला, अगर एक company charge create करती है, तो charge create करते ही, उसको ROC के पास जा करके register करवाना पड़ेगा, sir, कौन जा रहा है ROC के पास, company जा रही है, concept आराम से समझना आगे जा कि game बदलेगा, कौन जा रहा है, company जा रही है, company अगर 30 दिन में नहीं जाती है, charge create, charge को register करवाने, तो नुकसान किसका है, sir? Charge holder का नुकसान है, क्यों मेरी बात ध्यान से समझना, अगर मैं Axis Bank के favor में charge दे रहा हूँ, वो charge का मतलब क्या है, कल को अगर मैं debt का repayment में default कर दूँ, तो Axis Bank वो asset को बेचेगा, और उसके पैसे recover कर लेगा, पर अगर हम charge को register ही नहीं करवा रहे हैं, तो Axis Bank उसको बेच नहीं पाएगा, वो companies act फिर उसको मानेगा ही नहीं कि charge create हुआ था, क्यों? क्योंकि तुमने register करवा है या कर नहीं, तो अगर company तीस दिन में नुकसान नहीं करवा रहे है, तो किसका mistake? कंपनी का, पर नुकसान किसका? चार्ज होल्डर का, तो law ने बोला, अगर तीस दिन में नहीं करवा पारे हो ना, तो उसके बाद power मिल जाएगा charge holder को, charge holder जा करके ROC के पास register करवा लेगा, और ROC के पास register करवाने के लिए fees लगती है, वो fees जो भी पे करेगा, वो fees जो है, व register कौन से form में करवाओगे, form CHG1 या CHG9, सर, दो अलग-अलग form केसे, सर, अगर debenture holder के favor में charge create किया है, तो CHG9 लगेगा, पर other than debenture holder कोई है, तो CHG1 लगेगा, मतलब अगर मैंने bank से loan लिया, तो मैं कौन सा form लेके जाओंगा, CHG1, अगर मैंने debenture holder से loan लिया, और उनके favor में charge create किया, तो CHG9, तो सर, CHG9 एक बर क्लिए छोड़ दो, समझो, company को बोला CHG1 लेकर के, तू किस के पास जाना, ROC के पास जाना, अब सर, जब आप ROC के पास registration करवाने के लिए जाओगे, मान लो 30 दिन में नहीं जा पाए, तो क्या होगा, चार्ज होल्डर के, बस राइट सा जाएगा, एक और चीज होगी, अगर तुम 30 दिन में नहीं जा पाए ना, company, तुमको और 30 days का extension मिल सकता है, कितने दिन का, और 30 days का extension मिल सकता है, वो 30 days में तुम जा सकते हो, लेकिन तुमको कुछ additional fees पे करने पड़ेंगे, मतलब क्या, अगर तुम normal 30 days के अंदर जाते हैं, तुम 1000 रुपय देते, लेकिन अगर तुम उसके बाद जा रहे हो ना, तो तुमको 1000 रुपया, plus कुछ additional fees मानलो 5000 रुपय करना पड़ेगा, और अगर आप उस समय पे भी नहीं जाते हो ना, तो उसके बाद अगर जाओगे, तो आपको add valorem fees pay करना पड़ेगा, क्या होता है add valorem fees, add valorem fees मतलब value पे dependent, based on its value, बहुत जादा value होगी, तो बहुत जादा fees बढ़ना पड़ेगा, तो समझो अगर तुमने 10 करोड का loan लिया था, और वो कहे दें कि 10 करोड का 0.01% भी तुमको बढ़ना पड़े, तो तुमको करीबन एकाद लाक रुपय बरने पड़ जाएंग सर चार्ज क्रिएट करने के लिए इंस्टूमेंट, एक डीड बनता है, मैं बैंक को एक डीड बना के दूँगा, कि जो मेरी बिल्डिंग ही तेरे फेवर में मैं क्रिएट कर रहा हूँ, जैसे ही ये डीड बन जाएगा, उसके कितने दिन के अंदर कंपनी को जाना है रोसी के पास 30, कौन सा फॉर्म लेके, CHG1 और CHG9, अगर 30 days में नहीं जा पाया तो, further 30 days का extension, अगर further और 30 days में जाएगा, तो क्या पे करना पड़ेगा, नॉर्मल फीस तो पे करना पड़ेगा, साथ में additional fees, उसके बाद भी नहीं जा पाया तो, add valorum fees आपको पे करना पड़ेगा, और उसके बाद आप register करवा सकते हो, लेकिन इसके साथ साथ एक और रस्ता खुल जाएगा, यहाँ पे किसके लिए, चार्ज होल्डर के लिए, कि चार्ज होल्डर तेरी company तो नहीं करवा रही है, जाके तू register करवा ले, अब सार, जैसे ही charge company, charge register कर लेगा ROC, तो ROC क्या दे चार्ज का modification भी होता है, modification of charge मतलब क्या है sir, modification of charge मतलब, modification of the underlying loan, अगर मैंने 10 करोड का loan लिया था, online वाले तुम लोग में को हो सके तो माफ कर देना, हो सकेगा क्या, यह प्रतीद्वन्दी, कर रहे हैं क्या? बद्द्वा लगया भाई स्क्रीन कि आप नहीं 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 तोड़ी तुम अभी मेरे बिना स्क्रीन देखो फिर अगे बढ़ेंगे सुनो मैंने क्या कहा आप CHG1 लेकर किसके बास जाओगे आप जाओगे आरोसी के पास आरोसी बद्ले में आपको सर्टिफिकेट ऑफ रेजिस्ट्रेशन देगा फॉर्म pine message to कैसे चलेगा सर तो आपने क्या किया है आपने बैसिकली अपने चार्ज का मौडिफिकेशन किया है अगर आप छार्ज का ओडिफिकेशन करते हो आपको वापस से रुच Ahaba on the सर CCD 9 और जब आरो सी को मताओ के तर और सी इचाय ‫वहिए करेगा अब मॉडिकेशन को पाङ करेकि आपको बादले क्या देगा आपको मॉडिकेशन को रैजिस्टर करके आपको बदले में एक सर्टिफिकेट ओ मॉडिकेशन देगा वह सी एच जी 3 में आएगा तो सरी या तो आपको CHG 2 मिल रहा है या आपको CHG 3 मिल रहा है तो क्या मैं यह बोल सकता हूँ रोसी के बास आप जब भी जा रहे हो आप CHG 1 लेकर जा रहे हो बदले में या तो 2 दे रहा है या 3 दे रहा है Two कब दे रहा है जब fresh रेजिस्ट्रेशन है 3 कब दे रहे जब मॉडिफिकेशन है सर याद रहेगा CHG 1 लेके जा रहे हो 1 या फिर 9 1 डिवेंचर के केस में 9 अधर्वाइस वन डिवेंचर के केस में 9 अधर्वाइस करेक्ट ना अचा उल्टा बोला कि मैं ओहो सो रहो क्या नहीं जग रहो ना ओके सिर अब मैंने क्या बोला अभी तक मैंने आपको क्या समझाया creation of charge creation of charge में 30 days के अंदर रेजिस्टर करवा होगे 30 नहीं तो further 30 सरी जो further 30 एना लॉने कैसे लिखाए charge creation के 30 days के अंदर रेजिस्टर करवा लेना नहीं अगर करवाओगे तो आपको charge creation से 60 30 days तक का time मिलेगा मतलब extension 30 days का हुआ और उसके बाद आडवेलरिम सर यह जो प्रोविजिन मैंने आपको बताया ना यह 2nd November 2018 के बाद का प्रोविजिन क्या कहा मैंने 2nd November 2018 के बाद का प्रोविजिन है उसके पहले पुराने जमाने की सोच में क्या लिखा हुआ था सर पुराने जमाने में लिखा हुआ था कि 30 दिन के अंदर रेजिस्टरर रेजिस्टरेशन करवाना नहीं करवाएगा तो creation से तुमको 300 दिन का time मिल जाएगा यह कोई बात हुई 30 दिन में करवा लेना नहीं तो 300 दिन का time मिल जाएगा 300 मतलब क्या सर extension कितने दिन का मिला 270 देस का इनको समझ आया बहुत इलोजिकल है भाई इन्होंने हटा दिया और तीस दिन में नहीं हुआ फर्दर थर्टी देस उसके बाद भी नहीं हुआ एड वेलरम फीज पे देना पड़ेगा अब सर में को एक बात बात बिता हु रिलाइंस ने अक्स के पास आजएगा access bank के बास भी आजएगा अब access bank ने भी रिजिस्टेर नहीं करवाया था सर वोट वीलबी दा consequence of non registration of charges what will be the consequences ii'll tell you what will be the consequences सरी चार्ज कभी था ऐसा मानेंगे नहीं कल को अगर company winding up में जाहेगी ना और अगर लिक्वीड़ेटर अपॉइंट होगा कौन अपॉइंट होगा लिक्वीडेटर अपॉइंट होगा तो हम ऐसा ट्रीट करेंगे जैसे कि चार्ज कभी एक्जिस्ट ही नहीं करता था चार्ण आपके बोलेगा लिक्वीडेटर को कि भाई में यह जूऊ वाली प्रोप्रेटी बेचना चाहता हूं लिक्वीडेटर बोलेगा कौन सी प्रोपरटी करें धिका मेरको अर्जिस्टर का रिकॉर्ड नहीं एना तो यह प्रोपरटी तेरी नहीं है he will disown such security वो बलेगा था ही नहीं कोई security एक और बात बताता हूं एक और consequence बहुत important है समझना अगर एक company है उसने Access Bank से loan लिया कब 1st January को और उसको भी security ती उसके बाद उसने 15th January को HDFC bank से loan लिया और उसको भी same asset की security दी और उसके बाद क्या हुआ समझना यह दोनों को जाकर register करवाना था कहां पर आरोच के पास CHG9 में CHG1 में register करवाना था तो register करवाने के लिए आप आरोच के पास गब गए सुनना access bank के case में आप गए 30th January को एकदम लास्ट डेट पर और HDFC bank के case में आप तो 16th January को ही जा करके register करवा लिये थे तो sir क्या आपको एक चीज पता है कल को अगर access bank और HDFC bank दोनों के payment में default कर दिया आपने दोनों को payment नहीं दिया इससे 10 आपको है सर चार्ज इस सो इंपोर्टेंट कि इसने पहले चार्ज रिजिस्टर करवाया ना तो HDFC वैंक का राइच पहले आ गया पूरा सकरोड मिलेगा बाद में आक्सेस बैंक को पांच करोड मिलेगा अस्यूइंग दाइच इस नौट पारी पसुच आज पारी पासू चार्ज मतलब क्या पारी पासू चार्ज मतलब दोनों THE पारी पासू चार्ज में मू बना रहा है इसी एंटर्ल की बड़ाई कज दिने बना है तब जो पहले गया उसको priority मिलेगा first come first sir. तो जितनी जल्दी charge register करवाद हो उतना अच्छा फाइदा. अब तुमको लगेगा sir इसमें इसमें access और HDFC का क्या रोल था? इसमें तो पूरी गल्ती तो company की थी? Company जाकर का access bank का? तो क्यों deal कर रहो तुम company के सथ? तो इसलिए banks क्या करते हैं? practically banks क्या करते है? practically banks जो है पैसा disburse करने के पहले बूलते हैं लिए charge register करवा तो वो charge register करवा क्या आता है फिर ही आपेसा disburse करते हो वारना पैसा disburse से loan approved कर देते हो पर पैसा नहीं डालते है उनकी account में समझें? okay? समझे, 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 आगे बड़े, चलो सर, अब एक बढ़ लेते हैं, I think broadly बहुत सारे points हमारे cover हो गए, आगे की चीज़े पढ़ते हैं, सेक्शन 77 और 78 खतम भी हो गया, सुनो, सर, सेक्शन 77 का है, मैं कीवर्ट पढ़ रहा हूं, कीवर्ट पढ़ना मेरे साथ, सेक्शन 77, duty to register charges, charge to be registered, कौन करेगा सर, every company creating a charge to register by filing a form CHG1 और CHG9 in case of debentures, within 30 days of creation of charge on payment of prescribed fees, अब सार एक बात बताओ, सिंपल सी बात सुनो मेरे तरफ, सर, चार्ज जब हम create करते हैं, अगर मैं reliance loan ले रहा है, तो बदले में charge create करेगा, तो टांजिबल असेट पर करेगा, कि इंटांजिबल असेट पर भी कर सकते हैं, सर, चार्ज किसी बे भी create कर सकते हो, पर आप पढ़ोगे मेरे साथ आगे चलके, कि डिपॉजिट्स और डिबेंचर जब आप लेते हो, तो उसमें सिर्फ आप टैंजिबल असेट्स दे सकते हो, इंटैंजिबल नहीं दे सकते हैं, बट अधरवाइस इन जेनरल जब से फरक ही नहीं पड़ता, हमको एक ही चीज से फरक पड़ता है, जो भी create किया है, उसको register करवा दे, अब सर, rule 3 एक verification का point है, simple सा point है, सुनना, सर, जब एक charge create होता है, तो उसको verify करना पड़ता है, कि भईया, हाँ, पैसे आये हैं, asset जो हम दे रहे हैं, वो exist करती है, सही में asset ह कि नहीं की नहीं, वो सारा verify करना होता है, तो verify कौन करता है, इसल, depends करता है, जो property आप charge में दे रहे हो, वो प्रॉपरटी इंडिया में है, कि इंडिया के बाहर है, अगर इंडिया में हैं, तो इसको verify करते हैं, company के directors या company के company secretary, क्या का में नहीं है, company के directors या company के company secretary पर अगर इंडिया के बाहर है ना क्या वो property तो company या company secretary या directors तो करी सकते हैं उसके अलावा कोई भी और person कर सकता है company के common seal के अंडर company का common seal होता है अगर है तो उसके common seal के under कोई भी person उसको verify कर सकता है यह क्या होता है sir verification of charge यह law में नहीं लिखा हुआ है यह लिखा हुआ है rules में क्या लिखा हुआ है rule 3 of company registration of charges rule sir rule 3 से मेरे को यादा एक dividend करके chapter था उसमें rule 3 था उसमें 3 rules थे अचा कब लगता है final dividend दे रहे हो अगर तुम और तुम्हारे current year में losses है तो तीन rule लगता है इंटरिम नहीं final dividend rule 3 पहला average rate दूसरा draw करोगे 10% of paid up share capital plus free reserves उसमें से less करोगे current year का losses और कितना balance बचना चाहिए 15% of paid up share capital बोलो नलायको online वालो बोलो सो रहो क्या कुछ तो बोलो क्या कर रहे हो भाई सुरो मैंने क्या कहा मैं आपको verification बता रहा था verification के बारे में भी rule 3 में लिखा हुआ है पहले b-point लिखो पड़ो वे अंडर्लाइं प्रॉपर्टी सिच्वेटेट इन इंडिया अगर इंडिया में प्रॉपर्टी है वेरिफाई भाई ए सर्टिफिकेट इसूद अंडर हैंडस डिरेक्टर और सी एस और ओधर आफिसर ऑफिसर ऑफ चार्जोल्ड मदब सर उसको जो वेरिफाई करना होता है अगर रिलाइंस है वह अक्सेस बैंक से लोन ले रहे हैं तो रिलाइंस का कोई दिरेक्टर यह रि अपनी के अंडर कोई भी कर सकता है या फिर कोई भी और परसन जो चार्ज से रिलेटेड नहीं है वो भी कर सकता है मतलब भाई कोई तो भी वेरिफाई कर दो कि यह जो प्रॉपटी यह एक्जिस्ट करती है जो लोन है हमने ले रखा है यह वेरिफाई करके आप सब्मिट क किया नहीं किया तो क्या होगा 60 दिन का extension मिलेगा but from the date of creation of charge तो क्या लिखा है within 60 days of creation of charge आप additional fee करके एक्षेंशन कर सकते हो जिन लोगों के पास मेरे note से 7 a.m. class है उसको काट दो उसका बॉत गंदा example मैंने दिया था बहुत वाहियाद था आपने साथ दिन के अंदर भी नहीं किया तो क्या आप पूसके बाद भी कर सकते हो क्या पे करके आड़ वेलर्म फीज पे करके वितिन 60 डेज भी अगर नहीं कर पाए तो फर्दर 60 डेज भाई पेमेंट आफ एड वेलर्म फीज ठीके मैंने तुमको यह नहीं बताया ना कि 30 फर्दर 30 और उसके बाद यहां से 60 बोला है मतला maximum 120 डेज सर उसमें भी चार्ज क्रिएट नहीं किया तो फिर नहीं कर सकता तो दिन तक देते थे अब नहीं देंगे अब 120 दिन के अंदर खतम करो वीर तुम बड़े चलो वीर तुम बड़े चलो सर यह जो आप्लिकेशन फॉर वह कोया अब है यह क आयتي चलो की तरह जो कॉंपनी के तरफ से आरउसी को जो वी जा रहे ना वह सब चिएल जो आपट शेक्राइशन का तो उसके साथ बोल श्यागा है कि यह एक्स्टेंशन कि वजजे से किसी का नुकसान नहीं हो mogą ऐसा नहीं होगा कि हम extension इसले करवा रहे हैं क्योंकि हम repayment नहीं करना चाहते हैं ऐसा कुछ भी नहीं होगा ऐसे declaration दे देना आप समझे अब सर जब आप registration करवा लोगे तो आपको क्या मिलेगा certificate of registration कौन देगा ROC form CHG2 यह जो CHG2 है यह conclusive evidence होता है conclusive evidence मतलब क्या सारा compliance हो गया है सार ऐसे ही आपने जिन्दगी में एक section बढ़ा था section 12 कर लो आप से प्रॉसेस section 12 उसमें आपको एक जब आप registered office change कर वाते थे तो आपको क्या मिलता था एक certificate मिलता था registration का वहां पर भी लिखा था कि वो जो certificate हो conclusive evidence होता है conclusive evidence होता है conclusive evidence होता है मतलब क्या आपको आपको जितने compliance करने थे registered officer related वह आपने कर लिया है ऐसा माना जाएगा ठीक है सर जब exam hall में जाओ ना तो दिमाग में control F button लेके जाना किया रहे conclusive evidence कि इधर है conclusive evidence control F होना चाहिए ठीक है वो होईगा revision के साथ होईगा tension मत करो conclusive evidence क्या है सर यहां पर अगर आपको CHG2 मिल गया तो वो conclusive evidence हो गया उसके बाद सर consequences of non registration मतलब अगर आपने non register अगर आपने register नहीं करवाय तो होगा charge void हो जाएगा मतलब मानिंगे ही नहीं charge कभी exist करता था मतलब सर मैंने क्या कहा winding up में liquidator आएगा वो इसको consider ही नहीं करेगा ठीक है वही लिखा है sir liquidator will not consider or any other creditor will not consider unless it is duly registered और sir last line क्या लिखाए nothing to prejudice any contract or obligation for repayment of money secured by charge भाई सुनना अगर मैंने रिलाइंस में रिलाइंस हूँ रिलाइंस ने 10 क्रोड का लोन लिया access bank से और बदले में charge create किया charge को जाके register नहीं करवाया तो charge हो गया void अब सर्चार्ज वोईड हो गया तो मैं क्या बोलू रीपेमिंट भी वोईड है कि चल पैसे भी नहीं यह लेट रेजिस्टर भी होता है ना charge holder will lose priority section 78 कैसर application for registration of charges यह basically power देता है charge holder को कि अगर 30 days में company ने करवा पाए तो कौन कर ले ना charge holder तू कर ले ना charge where a company fails to register within 30 days the person in whose favor charge is created मतलब person in whose favor charge is created मतलब charge holder मैं apply to the registrar for registration आप registration कर वा सकते हो और सर एक सेकंड अब important concept सुनो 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 यह आपको satisfaction में भी काम आएगा मेरे को बात बताओ Reliance ने loan ले रखा है access bank से और access bank को दे रखा है जुह वाली property अब तो रिलाइंस को जाना चाहिए था कितने दिन के अंदर 30 days के अंदर अगर रिलाइंस नहीं गई तो कौन जाएगा access bank जाएगा पर सर access bank जाएगा रोसी के पास और बोलेगा मैंने रिलाइंस को लोन दे रखा है लोन के बदले में रिलाइंस ने जुह वाली property दे रखिए तुम इसको को अगया रेटीं कर लिए लिए जुह कसके बोलूगा मैंने लोन दिधे मेरी जूओ वाली property है डेटीकर तो बोलेगा वो क्या कर गया रेलाइंस के पास और रिएंस को बोलेगा 14 days के अंदर reply कर रिएंस की हमारे पास access bank आया है exercise bank is और रहे चार्ज को रेजिस्टर करने के लिए तुम बताओ करें की नहीं करें अगर तुम रिप्लाइ करोगे तो हम रुकेंगे नहीं करोगे तो हम रिजिस्टर करके आगे बढ़ जाएंगे तो सर रोसी कंपनी के पास जाएगा 14 डेस का ताइम देगा 14 डेस के अंदर या त तो Axis Bank को ऐसा कोई प्रॉपटी दिया ही नहीं है अगर मैं प्रॉपटी देता तो कोई चार्ज डीर होती कोई इंस्ट्रुमेंट होता वो इंस्ट्रुमेंट है क्या नहीं है मैंने कोई प्रॉपटी दी नहीं है तो इस केस में क्या करेगा वोंट रेजिस्टर पर सर दूसर या तो उसने reply नहीं किया या अगर reply हिया तो reply मैं आ तो उसने बता दिया कि– क्यों नहीं रिजिस्टर करना चाहिए या फिर उसने तुछhou रिजिस्टर कर वा लिया एक आपको रिजिस्टर नहीं पर गडिया सर यह किसका point of view है ROC का तो ROC जाएगा company के पास कितना दन का time देगा 14 days उसमें reply कर या मत कर नहीं किया तो register, reply किया, reply में क्या किया, either he gave evidences as to why such charge should not be registered, उसने समझाया क्यों मत करो या फिर उसने खुदी charge को register कर दिया, तो दोनों case में आप क्या करोगे, register नहीं करोगे, क्या लि 14 days after giving notice to the company, allow such registration on payment of fees unless the company itself registers the charge or shows sufficient cause why such charge should not be registered, आप बोल रहो क्यों नहीं रेजिस्टर होना चाहिए, कि आप sufficient cause दिखा रहे हो, recovery of fees sir, heading पर कि आपको समझाया गया, जो भी आपका fees या additional fees का ख़चा है, वो आप रिकवर करोगे, किस से, company से, sir, section 79 बहुत basic section है, क्या कहते है, सुन वो modification में भी apply होता है, और अगर अगर अपने कोई asset acquire किया तब भी apply होता है, क्या हा मार रहे हो, समझाया भी नहीं हो, क्या पता, तुम को घंटा नहीं समझा, सुनो, sir, modification of charge मतलब क्या, modification of charge मतलब एक चीज़ धियान रखना, modification मतलब या तो मैंने Juhu वाली property दी थी, अब मैं इसको भी modification of charge माना जाएगा, ये तुम सुन लो, नहीं ये तुम नहीं समझे, तुम्हारा मन नहीं मानेगा exam all में, सुनो, अगर आपने 10 करोड का लोन लिया, और लोन के बदले में आपने security दिये, लोन लिया था 5% पे, अब लोन का interest rate बढ़के हो गया 7%, तो इसमें charge का क्य पर लोन लिखा है, अगर आपके लोन के टर्म्स भी चेंज होते हैं, तो उसको भी modification of charge माना जाता है, और जैसे ही modification of charge होगा, तो आपको section 77 अपलाई हो जाएगा, section 77 क्या, CHG 1 दे, या CHG 9 दे, तीस दिन के अंदर दे, फीज भरके दे, additional fees दे, add well earned fees दे, ये सारे provision आपको applicable हो जाएगे, section 79 ये कहता है, पहला point, दूसरा और आखरी point क्या कहता है, section 79, मानलो, Reliance Industries ने, Axis Bank को ये property दे रखी दी, जुह वाली property, और बदले में 10 करोड का लोन ले रखा था, अब Reliance ने ये जो property है, जुह वाली ये बेच दी, गौतम अडानी को, क्यों sir, पहले अडानी गया मांगने कले, तो Reliance ने मना कर दिया, बोले नहीं दे सकता, भाई, गिर्वी रखी हुई है, फिर उसके बाद Mukesh Ambani को call आया, नरेंदर मोदी से, तो बहुत है, बेचना पड़ेगा करके, उसने अडानी को वो property बेच दी, इतना समझो, बस इतना समझो, अडानी को property मिल गए, सर जब property मिली, तो जुह वाली property मिली, हां, तो सर उसके साथ यह जो charge create हुआ था, वो भी आएगा, क्यों सर, fixed charge है, तो वो भी आएगा, तो लो कहता है, अडानी, तिरे पास जब यह property आई ना, तो इसको हम fresh charge समझेंगे, तू भी आप AROC के पास जाओ, रेजिस्टर करवा, 30 days के अंदर-अंदर, मतलब तेको भी section 77 applicable हो जाएगा, समझें, तो सर, section 77, दो केस में apply करवा रहे हैं, यह लो, modification और transfer, अगर asset transfer हो रहा है, तब भी section 77 applicable करवा दे रहे हैं, Sir section 80, Sir यह charge का इतना नाटक करने का क्या मतलब था, हमारा course बढ़ाने के लिए, वो तो ही, वो तो था ही उनका intention, बट चार्ज का इतना नाटक क्यो करते थे, होता क्या था, कि अगर मेरी क्रेटा है और मैने क्रेटा, मेरी क्रेटा है नहीं, मेरे सब नोशनल है जिंदगी मेर हमारा की जिंदगी मेरे क्रेटा के बुद नोशनल है, सब दो, मेरी क्रेटा है, पहले में क्याकि असिस बैंक के बस गया, अर आक्से बैंक के बस मैंने गिरवी रखवा दी, अब वही क्रेटा को मैं ले कर के चला गया है CDC का दोनों को नहीं पता कि दूसरे के बास चार्ज कल को जब मैने डिफॉल्ट किया दोनों आए लड़ने तो पता चला अच्छा तो भी चार्ज दे रखा ता तो लौ ने बोला ऐसा नहीं चलेगा लौ ने बोला जैसे तुम ताकि जब तुम HDFC बैंक के बास जा रहे हो ना वो चेक कर सकता है कि यह क्रेटा है हाँ इसका चार्ज आक्सिस बैंक के पास created है ताकि duplication of charge ना हो क्या ना हो duplication of charge ना हो तो सर उसी से प्रोविशन आया section 80 section 80 के जब आप रेजिस्ट्रार के पास रेजिस्ट्र करवा ले तो ना उसको constructive notice माना जाता है deemed constructive notice मतलब क्या अब public को पता हो ना चाहिए यह charge created बाद में HDFC बैंक के नहीं बोल सकता है मेरे को क्या पता एक्सेस को दिया था अरे दिया था उसने रेजिस्ट्र करवाया था यू शुड़ा आइडली गॉन तो आरोसी का वेबसाइट एंग चेक्ट इट यू केन अल्च अगर आप कोई गाड़ी खरीद रहो ना तो गाड़ी खरीद रहो तो आक्सेस्वाइं के वेबसाइट में जाके चेक कर सकते हो यह जो सेकेंड गाड़ी है क्या यह किसी के पा अगर आपने या तो लोन का रीपेमेंट कर दिया या फिर किसी और कारेंट से अक्सेस बैंक ने आपके असेट को रिलीज कर दिया उसने बोला नहीं चाहिए मेरे को तेरे पर पूरा भरुशा है तो दोनों केस में क्या बोला जाता है चार्ज आपका साटिस्वाई हो गया तो साटिस्वाई हो गया है मतलब क्या सार या तो लोन का रीपेमेंट हो गया या फिर किसी भी कारेंट से चार्ज रिलीज हो गया आपका तो अगर साटिस्वाइक्शन होता है ना तो साटिस्वाइक्शन को भी जा करके रिजिस्टर करवाना पड़ता है कितने दिन के अं आपने तू आया था one maya modification लेके गए थे तो three आया था, four लेके जाओगे आप five आये गा four में क्या लेके जारें हो satisfaction 5 में क्या आएगा registration of satisfaction कितने दिन के अंदर जाओगे 30 days अगर नहीं गए 30 days में तो further 270 days मतलब 30 days के अंदर जाना 30 days में नहीं जा पाए तो आपको satisfaction से 300 days मिलेगा मतलब सर इन्हों ने registration वाले portion में correction कर दिया amendment करके यहां पर अभी भी बचा हुआ है पुराना प्रोविशन चला आ रहा है ठीक है पड़ो सर क्या लिखाए CHG 4 लेके जाओगे 30 days के अंदर नहीं जा पाए तो वितन 300 days of satisfaction वित एडिशनल फीज मतलब 270 दिन का extension आपको चाहिए ना या bracket में लिख लो that is 270 days extension ठीक है उसके बाद notice to charge holder notice to charge holder अब मेरे को एक बात बताओ ना सुनो ना पहले मैंने आपको registration जब पढ़ा रहा था तो मैंने आपको बताया था कि अगर charge holder जाएगा ROC के पास तो ROC नहीं मानेगा ROC किसके पास जाएगा company के पास जाएगा वैसे ही जब satisfaction की बात हो रही है जब company जाएगा ना ROC के पास तो ROC नहीं मानेगा ROC बोलेगा एक बारी access bank से तो पूछ लेता हो तो access bank को नोटस देगा और access bank के पास कितना दिन रहेगा वही 14 देज 14 देज के अंदर उसको reply करना पड़ेगा as to why payment should not be recorded why should I not record this satisfaction of charge अगर उसने कोई sufficient cause दे दिया तो मत record करो नहीं दिया तो record कर लो और अब सुनो सर क्या हुआ अगर उसने no question अगर उसने कोई भी reason नहीं दिया तो आप उसको memorandum of satisfaction issue कर दो सर जैसे registration of charges होता है न वैसे memorandum of satisfaction होता है एक बढ़ बूलो अपने जुबा के इसरी memorandum of satisfaction तो यह issue कर दोगे और inform कर दोगे company को कि हाँ भाइया हमने satisfaction को register कर लिया है अगर उसने कोई cause show कर दिया तो आप नहीं register करोगे उसको और company को फिर से inform कर दोगे कि company हमने नहीं record किया क्यों क्योंकि access bank नहीं को बोला नहीं कर निक लिए उसने को reasons बताएं कि भाई मेरे payment आई नहीं है अभी तक मेरे को मिला ही नहीं है तुम केसे satisfaction record कर दो payment आया ही नहीं है तो उस case में नहीं record करेगा अब सर एक बात बताओ preserve instrument creating charge eight years from satisfaction of such charge मतलब क्या सर मैंने आपको क्या चार्ज क्रिएट करने के लिए एक instrument लगता है वह instrument क्या आप फाड़के फिक दोगे नहीं उसको आप आठ साल तक ले रखोगे आठ साल कबसे जब आपका 83 सुओ मोटू सर यह सुओ मोटू पावर का एक लॉजिक समझ लो Central Government को Companies Act में चाहिए था importance तो उन्होंने हर जगा एक provision डलवा दिया कि मेरी मर्जी होगी तो मैं कर लूँगा मेर को कोई नहीं भी बताएगा तो मैं कर लूँगा वैसे यहां पर लॉन एक general provision डाल दिया क्या provision कि Reliance Industries ने Taxes Bank से पैसा लिया है और बदले में जू की प्रॉपर्टी थी अब Reliance ने पैसा repayment कर दिया और जू का प्रॉपर्टी करवा लिया तो Satisfaction of Charge हो गया काईदे से आपको जाकर रेजिस्टर करवाना चाहिए था ना Reliance गया ना पांग गया क्यों बले चोड़ी सी बात है चोड़ना क्या करना है अगर उसके बावजूद भी Central Government को पता चल गया ना कि चार्ज का Satisfaction हो गया है तो वो खुद से चार्ज को Satisfaction रिकॉर्ड कर लेगा और आपको CHG 5 इसु कर देगा बोलेगा मेरे को बता चला मैं मानता हूं को Satisfy हो गया वो आपसे पूचेगा भी नहीं वो चार्ज के Satisfaction को रिकॉर्ड करके आपको CHG 5 इसु कर देगा सर 5 क्यों इसु करेगा अरे वन जाता है टू-3 आता है 4 जाता तो क्या आता 5 आता 4 नहीं गया फिर भी 5 आ जाएगा अगर आपको CHG को लगा की चार्ट साटिस्वाइ हो गया है वही लिखा है power of registrar to make entries of satisfaction and release in absence of intimation कोई नहीं बताएगा तब हम satisfaction record करके registration कर सकते हैं Suomo to change in ROC register by ROC Central Government मतलब Central Government ने power किसको दे रखा है ROC को power दे रखा है Registrar में on evidence being given to a satisfaction with respect to any registered charge that the debt has been paid or satisfied or property has been released or seized मतलब या तो debt का repayment हो गया या property release हो गई दोनों ही case में satisfaction होता है अरे या तो debt का repayment हो गया या property release हो गई दोनों ही satisfaction होता है अगर registrar को कोई evidence मिल गया किसी ने बता दिया कि भाया charge का satisfaction हो गया है it may enter in register of charges, memorandum of satisfaction or the fact that it has been released notwithstanding that there is no intimation received from the company company से intimation नहीं मिला उसको घंटा फरक नहीं पड़ता वो record कर लेगा और फिर inform करेगा affected parties को 30 days के अंदर CHG 5 में तुम एक बार देखलो keywords का खेल तुम एक बार देखलो keywords का खेल तुमारा पूरा section 8 keywords में पूरा section का crux निकल जाता है उसका बीच के सारे words क्या है fillers वो English है वो English लिखना है यह keywords है जो आपको underline करने तो मैंने क्या कहा sir बहुत basic provision है बिल्कुल भी important नहीं क्या कहता है अगर registrar को evidence मिलता है कि loan debt का repayment हो गया है या property आपकी release हो गई है तो वो उसको register of charges में record करेगा आपको memorandum of satisfaction issue कर देगा और बाद में companies को intimate भी कर देगा affected parties को intimate करेगा affected parties कौने sir reliance or access bank दोनों affected parties को CHG 5 में inform कर देगा अब sir आगे बड़े सब्सक्राइब करना पड़ेगा उसको लगता है maintenance ऐसे थोड़ी चलेगा भाई maintain करना पड़ता है ठीक है तो maintenance लगेगा तो जुआ प्रोपर्टी को maintenance लगेगा उसके एक बंदा पॉइंट होता है उसको कहते है receiver उसको क्या कहते है receiver या manager अगर आप उस property को maintain करने के लिए receiver या manager अपॉइंट करते हो ना तो receiver और manager के appointment के बारे में भी आपको ROC को बताना पड़ेगा अगर अपॉइंट करते हो या उसको remove भी करते हो ना दोनों चीज आरो सी को बतानी पड़ेगी यह आप बताओगे form CHG6 में एक कमपनी अगर receiver या manager को appoint करता है या उनको remove करता है दोनों चीज आपको ROC को intimate करनी पड़ेगी 30 days के अंदर अंदर समझें सर बस इतना ही बहुत जादा important नहीं है क्या कर रहे हो आप a point receiver या manager को appoint कर रहे हो या remove कर रहे हो तो किसको intimate करोगे ROC को कितने दिन के अंदर 30 days के अंदर कौन से form में CHG6 Sir section 86 punishment for contravention क्या contravention अगर आपने इस chapter का default किया तो company पे 5 लाग officer in default पे 50,000 का जुंदगी में सारे penalties ऐसे ही होते पांच लाग 50,000 और अगर willfully तुमने कुछ गड़बड किया है तो 447 में liable हो जाओगे fraud 447 क्या है fraud मेरे को आगे के chapter में याद दला ना मेरे को fraud की penalty भी बतानी है वह आज सचके लिखा नहीं अपना ठीक है उसके बाद सब्सक्राइब 87 बच्चो वाला प्रोविशन है सुनो Central Government को पावर दिया है क्या अच्छा मैंने तुमको पूछा कि 30 days में फाइल करना होता है 30 days नहीं किया तो further 30 days नहीं किया तो further 60 days मतला maximum 120 days उसमें नहीं हुआ तो उसके CAT में किया rate 87 में SG को बावर दिया कि अगर तुमने कूई document टाइंपर फाई नहीं किया यह फाइल किया ताप गलत फाईल कर दिया या तो थो ही इतना αυτό About क्या निखाए सर पढ़ो, section 87, rectification by CG in register of charge, or extension of time limit, point 1, the CG on being satisfied that, omission to give intimation to registrar of payment or satisfaction, or omission of any particulars, रुक जब अटेंशन में, वो बोल रहे है, या तो तुमने R.O.C. को बताया ही नहीं, या फिर बताया लेकिन कुछ specific particulars नहीं बताया, ये बस दो point में लिखाए, तो क्या होगा, it was accidental or due to inadvertence, मतलब गलती से हो गया, तो आप क्या करोगे, CG को application दोगे, और CG आपको time बताएगा, कि भाया, इतने समय के अंदर, file कर देना, या correction ठीक कर लेना, तो सर सुनो, section 83, 84, 87, आप exam के पहले इतना गुसके नहीं पढ़बाऊगे, तो एक बर concept वापस से सुन लो, याद कर लो, चाहिए, तो इतना सा part exam के पहले, इतना ही देख लेना और आगे बढ़ जाना, sir, section 83, क्या कहते है, simple है, आपको काइदे से, अगर कोई charge का registration हो रहा है, तो company को, या access bank को intimate करना चाहिए, access bank का तो law में लिखा ही नहीं, law ने लिखा ही, company को intimate करना चाहिए, पर अगर company ने intimate नही कि boss आपका जो charge है, वो satisfy हो गया है, हमने उसको record कर लिया है, charge satisfaction का मतलब क्या, या तो debt का repayment हो गया, या फिर आपका charge release हो गया, वो दोनों record करके आपको CHG 5 में intimate कर देगा, section 84 क्या है, receiver, अगर आपको receiver या manager को appoint कर रहे हो, या remove कर रहे हो, तो आपको बताना पड़ेगा ROC को, कितने दिन के अंदर, 30 days के अंदर, कौन से form में, form CHG 6 में, उसके बाद section, last क्या section आपका 87, जिसमें कहते है, CG को अगर आपने कुछ information बताने से omit कर दिया, या omission from any specific particulars, तो आप क्या कर सकते हो, CG को application दो, और अगर CG साटिस्फाइड हो जाएगा, कि या जो omission है, या accidental है, य आपको extension देदेगा, और वो extended period में, आप application फाइल कर दो, या particulars फाइल कर दो, काम, कतम, पैसा हाजम, समझा, sir एक बार इस chapter का important section लिखो, section 77, 78, section 77, section 78, 80, 82, 86, 80, 82, 86, ठीक है, चलाजर, तो मैं यह कह रहा था, आप लोगों को management और administration जो chapter है, वो शुरू होता है section 88 पे, और जाकर के खतम होता है section 122 पे, तो हम लोगों को करीबन 98, 108, 118, करीबन 35 sections revision करने हैं, पर इत्ती बड़ी बात है नहीं, और MGT 1 form से शुरू होता है, और यह MGT 15 तक जाता है, जहां पे 9 और 10 जो है, वो हमारे syllabus में नहीं है, उसके बाद सर शुरू करते है section 88 के साथ, section 88 से लेकर के 105 एक सुर में करेंगे पूरा, तुम लोग भी एक दब होश में आजा और कर लो मेरे साथ, फिर उसके बाद आगे बढ़ेंगे, sir section 88 क्या है, section 88 talks about register of member, register of member क्या है, मेरे तरफ देखो सा in shareholder वारे register होता है, यह आप रखोगे in the form MGT1, पर उसके अलावा जो debenture holder और other security holder होते हैं, इनको आप रखोगे in the form MGT2, आप इन forms में क्या बनाओगे, register बनाओगे और उनको maintain करोगे, sir यह जो register होता है, उसमें आप index बना के रखोगे, क्या बना के रखोगे, index बना के रखो हाँ, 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 जी sir सुनना, जो index आप बना के रखोगे न, यह form MGT1 और MGT2 में रखोगे, index बनाओगे, index तभी बनाओगे अगर आपके जो number of members है न, वो 50 या 50 से ज़ादा है, अगर 50 से कम है तो आपको index बनाने की जरुद नहीं है, तो law यह कहना चाहता है कि अगर exact 50 है, क्या बोला मैंने law यह कहना चाहता है कि अगर exact 50 हैं, तो भी आपको index of members बनाना पड़ेगा, और उसके बाद सर इन्होंने क्या कहा, index अगर एक line इन्होंने लिख दिये, क्या लिखिये सुनना, अगर जो index है न, अगर आप register बना रहे हो, beneficial owner का, in case of depository तो काम हो जाएगा, sir depository के case में आपको पता है, कि beneficial owners होते हैं, तो अगर उनका register बना ले रहे हो न, तो deemed compliance of this act हो जाएगा, उसके बाद sir एक second, fourth वाला point पढ़ते हैं, पर उसके बेले आगे आजाओ, यहाँ पे register के बारे में कुछ और बात हैं रिखी हुई है, sir यह register में जो आप data डालोगे, share order का न local limits के अंदर, city town village के local limits के अंदर रख लेना, लेकिन, लेकिन अगर तुम उसको उस city town या village के बाहर ले जाना चाहते हो, तो आपको SR pass करना पड़ेगा, और तुम एक ऐसी जगा ले जा सकते हो, within India, जहाँ पे 110 से जादा member रहते हैं, मतलब क्या sir, 110 से जादा member, मतलब अगर 1000 member एक company में, तो 100 में, एक member उस जगे पे रहना चाहिए, जहाँ पे आप registered office रखने की बात कर रहे हो, sir में को एक बात बताओ, मेरी office मुंबई में है, मेरी registered office मुंबई में है, मेरे company में 1000 members है, मैं गोवा ले जाके register रखना चाहता हूँ, क्या मैं रख सकता हूँ, अगर गोवा म में वहाँ पे 500 member है, 1000 में से 500 member है, तो दुबई है, तो वहाँ पे लिजा करके रख लूगा, नहीं, वहाँ पे नहीं रख सकते हैं, आपको इंडिया के अंदर ही रखना पड़ेगा, SR pass करके, अब सर उसके बाद यह points आप छोड़ सकते हो, क्या लिखा हुआ है, अगर एक company limited by shares है, तो वो तो MGT-1 follow करेगी, जो MGT-1 form हमने बोला है, पर अगर उसके अलावा company not having share capital है, तो उस case में आपको MGT-1 के जगा इन्हों ने दिखा, कि बैसिक detail of member देना, उसका नाम address, अगर वो minor है, तो उसके guardian का नाम और date of birth देना, और उसके nominee का name और address दे देना, और कब वो member बना, कब member खतम हुआ, ये सारे details आपको डालने पड़ेंगे, और कोई भी changes अगर होता है share holding में, कैसे, अगर किसी की death हो गई, या फिर कोई insolvent हो गया, या फिर किसी का share IEPF को transfer हो गया, तो वो सारे changes जो है, आप अपने register में record करोगे, तो ये important section नहीं है, important उपर क्या है, कि आप कहां पे रखोगे अपना register, उसके बाद सारा आजाओ foreign register में, foreign register क्या होता है, जिसे कि मैंने कहा, अगर मेरी company में 1000 member है, और उसमें 500 member जो है, वो दुबई में है, तो आप एक register maintain कर सकते हो, दुबई में भी, जिसको हम कहेंगे foreign register, लेकिन foreign register खोडने के लिए आपको AOA मे authorization चाहिए, और आप foreign register इंडिया के बाहर खोल सकते हो, और उसमें सिर्फ वो shareholder, और vote venture order का नाम आएगा, जो इंडिया के बाहर reside करते हैं, इंडिया वालो का नाम ले जाके बाहर मत लिख देना, अब सरी foreign register मालो में ने खोला Thailand में, foreign register मालो में ने खोला Thailand में, तो जैसे आप foreign register खोलोगे ना, उसके 30 days के अंदर आपको ROC को पडोसवारी अंटी को बताना पड़ेगा, अंटी सुनो, 30 दिन के अंदर बता देना, कि हमने एक foreign register खोला है, और उनको NGT 3 form में बताना, तो अगर आपने Thailand में मालो Phuket में खोला था, और Phuket से उठा करके आप उसको Bangkok लेके आ रहे हो, मतलब आप उसका location change कर रहे हो, तो आपको वापस ROC को intimate करना पड़ेगा, 30 days के अंदर, कि भाया हमारा situation change हुआ है, register का, उसके अलावा सर, यह जो foreign register होता है, उसको एकदम principal register के बरावर माना जाता है, और और आप अगर चाहो, तो यह foreign register का inspection भी कर सकते हो, जिसे आ आप normal principal register का कर सकते हो, पर एक point यहां पर extra है, आपको पता है, principal register close होता है, पता है, close होता है, कुछ तो पढ़ा था, हमने 45 days, 30 days, 7 days, पढ़ेंगे section 91, तो जिस तरीके से principal register close होता है, तो आप newspaper में add देते हो, पर जब foreign register close होगा ना, तब भी आप 2 newspaper में add दोगे, पर वो 2 newspaper, local newspaper नहीं होगा, बाहर वाला newspaper होगा, advertisement before closing foreign register shall be inserted in at least 2 newspaper circulating in the place where foreign register is kept, जहां पर foreign register रखा है, उदर जो भी भाषा चलती है, जो भी newspaper चलता है, उसमें आप दोगे, इंडिया के newspaper में देखर के, मत बैठ जाना, उसके बाद सर, entry in foreign register, आपका कोई भी अगर foreign, कोई भी transfer होगा, या allotment ह तो आप उसको तुरंद बाद उसके foreign register में डालोगे, आप सर, बहुत important point, foreign register अगर कभी destroy होगया तो, तो law ने provision बना के रखा है, कि बारी-बारी, समय-समय पे तुम क्या करते रहना, remit करते रहना information, transmit to registered office, a copy of the, copy of every entry, within 15 days of making entry thereof, और यह जो copy आएगा ना आपका, यह आप इस discontinue करना चाते हो, बंद करना चाते हो, तो आप बिल्पुल discontinue कर सकते हो, पर जो data है ना उसमें, उसको या तो किसी और foreign register में ले जाओ, या India principal register में ले जाओ, पर वो data का पूरा आपको backup लेना पड़ेगा, discontinue करने के पहले, there upon all the entries shall be transferred to some other foreign register, और to the principal register, और अगर आपने failure की है तो आपको penalty लगेगा, तीन लाग का company को, और officer in default को 50,000 का penalty लगेगा, अरे बच्चो बोलो तुमको मेरी बात समझ आ रही है क्या, सिर्फ एक जिन दीपा मिश्रा पढ़ रही है क्या, बोलो, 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 खुछ तो बोलो, मुझ तो खोलो, जो जो लोग चैट में बाते करेंगे, उनको मेरी तरह से भगवान, उनको एक एक नमबर एक्स्ट्रा दे देना, लोकी मार्क्स में, सिर्फ एक चैट करने का एक मार्क्स, चलो, next मैं को ये बताओ, हुछ वंचो क्या, रेजिस्टर ओफ मेंबर में किसी minor shareholder का नाम आता है, ना जी ना बिलकुल भी नहीं, आप minor shareholder का नाम जो है, वो register of member में बिलकुल भी नहीं लिखते, दूसरा सर कि joint shareholder का नाम कैसे आता है register of member में तो joint shareholder में मालो तीन लोग है आप sequence decide करते हो in the sequence of seniority जो सबसे senior है उसका नाम सबसे पहले आएगा और उस sequence में आप नाम लिखोगे joint shareholder का सर joint shareholder का नाम कौन से sequence में आएगा वो कैसे decide होगा जब आप membership का form भर रहे हो ना तब आपको according यह बताना पड़ेगा कि first shareholder कौन है second shareholder कौन है, third shareholder कौन है और जो सबसे पहले जिसका नाम होगा वो क्या करेगा पहले जिसका नाम होगा वो क्या करेगा वो आपको वो जिसका नाम होगा वो senior shareholder कहलाएगा अब सर अगले provision की तरफ बढ़ते अगले provision की तरफ बढ़े क्या हाँ सर चलो सर अगला provision क्या है अगला provision प्रोविशन जो है वह मैं आपको एक बार notes से बता देता हूँ यहां पर notes से बता देता हूँ अगला provision का है सर section 89 जो beneficial owner के बारे में बात करता है वो कहता है सर अगर कोई registered owner है लेकिन beneficial owner कोई और है यह registered owner जो है वो company के register of member में उसका नाम है सर्फ पर beneficial owner कोई और है तो law कहता है बिटा तुमको company को intimate करना पड़ेगा in the form mgt4 30 days के अंदर और beneficial owner तुमको intimate करना पड़ेगा in the form mgt5 30 days के अंदर और जैसे ही company को यह मिल जाएगा तो company roc को intimate करेगी in the form mgt6 30 days के अंदर यह क्या intimation हो गया सर intimation intimation कि हम जो है नाम किसी और का है और beneficial owner कोई और है यह intimation आप 30 days के अंदर करोगे सर अगर यह आपका registered owner और beneficial owner में कोई changes भी होते हैं मानलो shares कम जाधा हो जाते हैं तो भी आपको 30 days के अंदर क्या करना पड़ेगा company को intimate करना पड़ेगा पर सर मानलो अगर इन्होंने intimate नहीं किया तो क्या अगर इन्होंने intimate नहीं किया तो कल को beneficial owner आकर के company से यह लिए नहीं र बार रहे हो तो फिर आपना आ करके अपने rights नहीं claim कर सकते आगे चल करके सर यह आपका पूरा provision था आपको इससे जाधा पढ़ने की बिल्कुल भी जरुवत नहीं है इसे में आप सिर्फ वित्ता समझ लो कि अगर आपने declaration company को नहीं दिया तो company आ तो आप पे penalty लग जाएग up to a maximum of 5 lakhs and 2 lakhs in case of officer in default आपको penalty कितना लगेगा सर देखो ऊपर चलो मैं तुमको बता देता हूँ यह important penalty नहीं है इसका मतलब क्या exam में नहीं आएगा सर वो मेरे को नहीं पता हूँ important नहीं है इतनी अब सर उसके बाद वाला point सुरो सर कभी-कभी क्या होता है mutual fund के case में भी trust create ह होता है तो mutual fund invest करना चाता है पर mutual fund खुद नहीं invest करता है trust के through invest करता है तो यह जो trust है ना यह registered owner बन जाता है और mutual fund beneficiary owner बन जाता है तो भी क्या यह provision लगेगा law ने बोला नहीं mutual fund के case में venture capital fund के case में और other से भी approved fund के case में यह जो provision है वो नहीं लगेगा समझे आगे बड़े सर अ अगर beneficial owner नहीं significant beneficial owner है significant beneficial owner मतलब क्या सर या तो वो more than 10% of share capital hold करता है या तो वो more than 10% of voting power hold करता है या फिर वो more than 10% of dividend dividend लेने का हक रखता है या फिर वो अगर सर कोई भी right to significant influence है गर वो significant influence का right रखता है सर यह directly या indirectly यहा पर बहुत detailed concept है आपनो उसमें revision में अभी नहीं कुसेंग और अगर यहां पर आप directly या indirectly यह rights रखते हो तो आपको as a significant beneficial owner क्या करना पड़ेगा आपको company को intimate करना पड़ेगा कि हा मैं significant beneficial owner हूँ यह कौन से form में intimate करोगे आप कित्य दिन के अंदर intimate करोगे आप इसको intimate करोगे 30 days के अंदर in the form beneficiary 1 लेकिन जैसे company को ही मिलेगा company ले जाके RO इसी को देदेगा in the form beneficiary 2 और company sir company जो है वो क्या करेगा सुनना मेरी बात खुद भी एक register maintain करेगा in the form ben 3 जिसमें वो सारे significant beneficial owner का detail लिख करके रखेगा अज सर यह जो register है ना इसको inspection अगर कोई करना चाहे तो वो inspection कर सकता है during business hours during business hours और company जो है ना वो अगर चाहे तो business hours पूरा दिन रखने के जगा कोई specific time define कर सकती है कि इसी समय आकर के तुम क्या करना review करना पर company जो है वो business hours को 2 गंटे से कम नहीं कर सकता minimum 2 गंटे का दो business hours आपको रखना ही पड़ेगा अरे बोलो मालिक समझे क्या अरे हां की नहीं हां सर ये आपका पहला phase हो गया दूसरा phase क्या है अगर अभी कभी कभी क्या होता है company जो है ना उसको पता रहता है कि significant beneficial owner कोई और है पर उनको MGT 1 ये band 1 आता नहीं है तो company क्या कर सकती है company सीधा notice बेच सकती है किसी इंसान को in the form band सर ये notice किसको बेजोगे आप किसी भी इंसान को जो significant beneficial owner है या कोई भी इंसान जो जानता है कि significant beneficial owner कौन है या कोई भी इंसान जो पिछले 3 साल में significant beneficial owner रहा है not that important आप किसी भी इंसान को notice बेजोगे और बोलो कि बता तू significant beneficial owner है ना अब ये जो इंसान है ये company को revert करेगा कितन दिन के अंदर सर आपको 30 days के अंदर रिवर्ट करना पड़ेगा अगर 30 days के अंदर आपका कोई reply नहीं आया अगर 30 days के अंदर कोई reply नहीं आया तो उसके बाद 15 दिन के अंदर company जो है वो चला जाएगा tribunal के पास और tribunal को यहां पर एक बंदा है जो significant beneficial owner है पर बता नहीं रहा है तो तो please इस पर order पास कर और tribunal क्या है फिर opportunity of being hurt देने के बाद वो 60 days के अंदर order पास करेगा और यह जो इनसान है ना इसके shares को ट्रांसफर कर रेस्टिक्ट कर देगा यह suspend कर देगा इसके powers को और यह सारी चीज़े करेगा पिर जब इस तरह का order आ जाए ना तो इस इनसान के पास right होता है कि वो वापस से एक साल के अंदर अप्लाई करे ट्राइबिनल को कि भया ट्राइबिनल मेरे ना shares free कर देना थोड़ा restriction हटा देना और अगर इस तरह का आप्लिकेशन ट्राइबिनल को आ जाता है तो तो वो देख करके restriction हटा देगा पर अगर नहीं आता है ना तो फिर आई ट्राइबिनल जो है एक साल खतम होने के बाद आई पीएफ में ये shares transfer करवा देगा पॉन आई ट्राइबिनल नहीं करवाएगा अब वो इंसान को 30 days का time है तो reply अगर 30 days के अंदर reply नहीं आया तो 15 दिन के अंदर आप चले जाओगे ट्राइबिनल के पास ट्राइबिनल के पास time है 60 days का 60 days के अंदर tribunal क्या कर सकता है आपको reply कर सकता है और 60 days के बाद आपका order क्या आ जाएगा कि हम restrict कर रहे है कि हम आपके powers को suspend कर रहे है अगर यह order आ गया तो उसके बाद जो share order है वो एक साल तक apply कर सकता है ट्राइबिनल को कि ट्राइबिनल यह restriction वगेरा हटा देना और अगर ट्राइबिनल ने नहीं हटाया तो एक साल के बाद यह share जो है आई पीएफ में transfer हो जाता है वा सर मजा आ रहे है हाँ वो भाई साब इस से जादा भाई साब पढ़ने की जरुवत नहीं है यहाँ पर एक और point आएगा वो मैं देख लूँगा restriction with respect to transfer होगा नीचे एक और point होगा कुछ मैं तुमको लिखवा दूँगा notes में जो लोगों के बास edition 2 है तुम्हारे में शायद लिखा होगा चलो सर आगे बढ़े आगे बढ़े समझ गई क्या और सर उसके बाद आप समझो एक साल के बाद IEPF में transfer हो जाएगा फिर last में है important penalty सर तीन subsection में है penalty समझो failure क्या हो गया अगर person fails to make declaration under subsection 1 सामने से अगर उसने ben 1 नहीं दिया तो उसको 50,000 रुपे का fine लगेगा और दिन का 1,000 रुपे लगेगा up to a maximum of 2,00,000 अब सर उसके बाद अगर company register नहीं बनाता register or allow inspection thereof अगर company register का inspection नहीं करने देता तो company और officer in default पे fine लगेगा company पे 1,00,500 रुपे दिन 5,00 रुपे और officer in default पे 25,200 रुपे पड़े 1,00 रुपे सर मैं आपको एक रामबार निलाज बताओ सुन लो मेरी बात पसंद आएगा तो like जरूर करना अगर exam में कभी MCQ आ गया penalty पे और अगर आपको penalty का answer बिल्कुल नहीं पता और अगर MCQ में negative marking नहीं है तो आप क्या करोगे सुनना, company का maximum penalty हमेशा 5,00 रुपे और officer in default का maximum penalty हमेशा 1,00, हमेशा नहीं मतलब इन general cases जब आपको कुछ नहीं पता तो ये तो आपको पता ही है कि company को maximum 5,00,00 का penalty लगेगा और officer in default का maximum 1,00,00 का penalty लगेगा और sir अगर आपने जान मुझ करके incorrect information फाइल किया तो आप में 447 का fraud का penalty लग जाएगा मेरे कुछी के लिए fraud का penalty याद करा दो अरे सुनो, एक limit था एक limit था limit था 1% of turnover और 10,00,00 रुपीज whichever is lower, ये limit के उपर अगर आप जाओगे तो आपको fine लगेगा कितना, आपको fine लगेगा अप पहले jail लगेगा, jail होगा 6 months से ले करके 10 years तक and आपको fine लगेगा sir up to 3 times पर अगर public interest involved हो जाता है तो आपका 3 साल से 10 साल हो जाएगा and आपको fine लगेगा 3 times का अब sir limit से अगर कम है तो क्या होगा limit से अगर कम है तो आपको fine लगेगा 50 लग तक का या फिर आपको jail होगा और आपको jail होगा 5 साल तक का या फिर दोनों भी हो सकता है कोई problem नहीं है चलो sir उसके बाद section 91 बताता हूँ मैं आपको section 91 क्या कहता है अगर एक company है वो अपने register of members को close करना चाता है तो company close कर सकता है पर मेरी बात सुलो एक financial year में maximum 45 days के ले close करोगे जब एक बार close कर रहे हो ना तो continuously maximum 30 days के ले close रहे सकता है और जब भी close कर रहे हो ना उसके कम से कम 7 दन पहले आपको advertisement करना पड़ेगा in the manner as maybe prescribed क्या prescribed हो का सर मैनर prescribed यह होगा एक English newspaper में कर ले ना एक Vernacular newspaper में कर ले ना तो 3 दिन आपको याद करने सर 45, 37, 45 days maximum इना financial year 30 days एक बार में चल करके और 7 दिन जो है वो आपका 7 दिन जो है वो आपका क्या होगा 7 दिन आपका maximum 7 दिन जो होंगे उसके पहले आपको advertisement देना पड़ेगा अगर आप नहीं कर रहे हो अगर आपने contravention किया तो company और officer in default को 5,000 रुपय हर दिन का लगेगा during which such register was closed subject हुआ maximum of 1 लाग रुपय maximum 1 लाग रुपय पर हर दिन का आपको कितना लगेगा 5,000 रुपय लग जाएगा यह क्या provision था सर आपका यह provision था बताओ क्या provision था बेटा यह आपका यह आपका closing of registrar का provision था आप सर section 92 सुनो annual return annual return का क्या provision है सर बहुत अच्छा provision है बहुत important provision है simple सा provision है यह कहता है company तेरको एक annual return बना करके file करना पड़ेगा ROC को कब file करेंगे जब तेरा AGM खतम हो जाएगा ना उसके 60 days के अंदर file करना होगा कित्ते दिन के अंदर 60 days जब भी AGM हो जाएगा उसके 60 days के अंदर पर सर अगर company ने AGM ही नहीं किया तो अगर company ने AGM ही नहीं किया ना आती क्या चीजे है अन्वल रिटर्न में बहुत सारी चीजे आती है सर अन्वल रिटर्न में मैं आपको एक बार book से रीड करा देता हूँ आपका principal business activity के बारे में आता है आपको पता है ना कौन बड़ा होता है शेर ओल्डर CFO की key manageral person BGR सर आपका business activity हो गया आपके group companies के बारे में हो गया आपका remuneration हो गया किसका आपके directors का और key manageral person का remuneration हो गया उसके बाद सर शेर ओल्डर आपको अपनी company का share holding pattern बताना पड़ेगा और आपको यह बताना पड़ेगा members कितने पिछले साल थे versus members कितने इस साल हो गये है उसके बाद सर की manageral KMP आपको अपने director, key manageral person, promoter के बारे में बताना पड़ेगा और कुछ changes हुए हैं क्या आपको meetings के बारे में बताने पड़ेगे साल में कितने meetings आपने किये है आपको penalty लगा है क्या कोई company पे वो बताना पड़ेगा on the company directors और officers और compounding और appeal यह कुछ और चीज़े हैं आपको बतानी पड़ेगी उसके अलावा सर CFO आपको certificate of compliance देना पड़ेगा आपको foreign institutional investors का shareholding बताना पड़ेगा और आपको बाकी information जो भी है वो देना पड़ेगा तो आप annual return में आपको समझ गया क्या information देते हो आप देते हो BGR, shareholder, KMP, CFO यह class वाले बच्चों तुमको पता है B से क्या ISR business activity, G group companies, R remuneration shareholder के बारे में दो पॉइंटा एक तो shareholding pattern और number of shares दूसरा key management person में पहला आपको KMP और directors का detail दूसरा meetings के बारे में, तीसरा penalty के बारे में उसके बाद compliance इस, foreign institutional investor और others तो यह सारी चीज़ें सर वैसे याद करनी के जरुवत नहीं पर हमसे हो गया इतनी आसानी से तो कर लिया बस अब आगे चल करके समझो annual return जो है आपका simple सा concept समझे ना concept form में बनता है सर अगर आपकी एक normal company है तो annual return बनेगा MGT7 में पर अगर आपकी एक one person company या फिर small company है तो आप बनाओगे MGT7A में सर MGT7 को कौन sign करेगा तो मैंने कहा MGT7 को एक director sign करेगा और एक company secretary sign करेगा पर अगर company में company secretary नहीं है तो अगर CS नहीं है तो एक CS in practice से sign करवा लेना पर ते को sign करवाना पड़ेगा पर सर MGT7 जो one person company में या फिर small company में बनता है 7A तो वो कौन sign करेगा सर उसको CS sign करेगा पर अगर company में CS नहीं है तो आपके company का जो director है वो sign करेगा आपको CS in practice के पास जाने की कोई जरुवत नहीं है इस तरीके से सर आपका document sign होता है और कुछ companies के ले ना कुछ companies के ले या annual return को और certify करवाना पड़ेगा कौन companies के ले सर एक तो वो company जो listed company है या फिर वो company जिसका paid up share capital या तो 10 करोडिया उससे जादा है या turnover जो है वो 50 करोडिया उससे जादा है यह जो companies होते है उन लोगों को क्या करना पड़ेगा उनका annual return है annual return के उपर इनको एक और certificate रखवाना पड़ेगा वो certificate कौन देगा CS in practice और कौन से form में देगा certificate हो form में देगा MGT-8 MGT-8 form में certificate देगा यह certificate में क्या लिखा होगा कि जो भी चीजे हमने disclose की है वो सारी चीजे compliance में है और कोई भी चीजे इनके knowledge के हिसाब से incorrect नहीं है यह दो चीजे लिक करके देगा क्या लिखके देगा कि जो भी चीज़े इनों ने disclose की है वो compliance में है और इनके knowledge के यहाँ सब कोई भी चीज़ जो है वो incorrect नहीं है यह MGT-8 आप MGT-7 के उपर लगा करके दे रहे हो सर देखो अभी sign कौन करेगा other companies के case में director और CS CS नहीं है तो CS in practice और one person के case में CS अगर CS नहीं है तो director sign करेगा सर फॉर्म क्या होगा MGT-7 और 7 है और उसके उपर certificate लगाना पड़ेगा listed company को यह paid up share capital वो company जिनका paid up share capital 10 करोडिया उससे जादा यह turnover 50 करोडिया उससे जादा है उनको यह बताना पड़ेगा कि जो disclose करता है facts correctly and adequately and that the company has complied with all the provisions हम जो भी disclose कर रहे है वो corrective और adequately disclose कर रहे है और company ने सारा compliance कर लिया है तो sir आपको disclosure के बारे में बताना पड़ेगा आपको compliance के बारे में बताना पड़ेगा किस के बारे में आपको disclosure के बारे में बताना पड़ेगा reasons for not holding AGM on time उसके बाद सर अगर आपने annual return नहीं फाइल किया तो आपको penalty लगेगी 10,000 रुपे प्लस 100 per day up to maximum 2 lakhs company को और OID को 10,000 रुपे प्लस 100 per day maximum up to 50,000, maximum limit change होगे हैं बाकी से में 10,000 रुपे fixed और हर दिन का 1000 रुपे और सर अगर CS in practice ने क्या किया अगर certified किया annual return otherwise than in confirmity with this section मतलब क्या उसने compliance done से check नहीं किया उसने बस हवे में confirm कर दिया तो CS in practice पे 2,000 रुपे की flat penalty लग जाएगी कितनी 2,000 रुपे की flat penalty लग जाएगी कि तुमको मेरी बात समझ आई अरे बोलो did you understand अरे बोलो समझ आ रहा है कि नहीं बोलो जल्दी light ठोक कर ये बताओ मेरे को जिन्नोंने अभी तक भी ने ठोक है तो सर CS में कितना penalty लगेगा बोला मैंने 2,000 का penalty लगेगा पात खदम दोस्तों आगे बढ़ते हैं सर सेक्शन 94 बहुत आसान है 94 में मैंने आपको बोला था 6 चीजों को लेकर के बात होगी सर सेक्शन 94 जो है वो भी वापस लिख देता हूँ 94 जो है उसमें 2 सेक्शन कवर होते है एक है आपका सेक्शन 88 एक है आपका सेक्शन 92 88 बात करता है register of members वगेरा के बारे में 22 बात करता है annual return के बारे में सबसे पहला सर प्लेस आप इसको रखोगे किदर तो लॉन ने बोला बेटा registered office में या उसके local limits में कहीं भी रख लेना पर अगर उसके बाहर तेर को लेके जाना है इंडिया के अंदर इंडिया के अंदर outside registered office inside इंडिया तो सर आपको क्या करना पड़ेगा आपको SR pass करना पड़ेगा जिसमें 110 of the members जो है उनका approval है 110 of the members का approval है उनका 110 of the प्रेशन करते हैं तब जाके आप बाहर के किसी place में ले जा सकते हो दूसरा सर मेरे को एक बात बताओ यह जो register of members है इसको preserve कित्ते साल करेंगे और किसके custody में रहेगा तो custody की बात तो हमेशा याद रखना कि custody तो हमेशा company secretary के या any other authorized person के रहेगा पर preserve कित्ते साल करेंगे depend करता है अगर वो register of member है बले वो principal register है बले वो foreign register है तो आपको permanently maintain करना पड़ेगा पर अगर वो register of debenture older या preferential older है उसका principal register या foreign register है तो इनको आप maintain करोगे 8 साल कले 8 साल कब से सर जब आपका redemption हो जाता है उसके बाद 8 साल तक के लिए और जो आपका अगर annual return की बात करें तो वो filing के बाद आप 8 साल तक maintain करोगे तो मतलब सर कहने का मतलब यह सर रेजिस्टर of member permanently preserve होता है बागी सब usually 8 साल के लिए preserve होते है उसके बाद सर कस्टेडी किसके बास रहेगी वो हमने discuss कर लिया अब सर inspection कर सकते हैं क्या आप inspection कर सकते हैं क्या इन documents का जी हाँ बिल्कुल आप inspection कर सकते हैं आप अगर members है तो आप free में inspection कर सकते हैं अगर आप other than member है तो आप पैसे दे के inspection कर सकते है inspection होता है business hours के दौरान inspection कब होता है business hours के दौरान जो usually 9 a.m. to 6 p.m. होता है लेकिन अगर company चाहे तो business hours को कम करके बोल सकती है सिर्फ इतने समय में तुम क्या करोगे inspection करने के आओगे पर ये जो समय तुम बता रहे हो न ये 2 गंटे से कम नहीं होना चाहिए it should not be less than 2 hours कम से कम 2 गंटे तो दिन में आपको देने पड़ेंगे गिसी भी working day में business hours में जाकर members और non-members inspect कर सकते है सर क्या आप extract ले सकते हो इन से बिलकुल आप extract ले सकते हो और extract रे कोई additional fees आपको देनी नहीं पड़ेगी पर सर क्या आप copy मंगवा सकते हो जी हाँ आप copy मंगवा सकते हो लेकिन उसके लिए आपको fees देना पड़ेगा क्योंकि copy में खर्चा आता है बच्चो section 95 क्या कहता है section 95 ये कहता है कि आप अगर register of member में किसी का नाम लिख रहे है तो उसको principal evidence उसको prima facie evidence माना जाएगा उसको sorry conclusive evidence माना जाएगा क्या लिखाए बच्चो क्या लिखाए यहाँ पे if I am not wrong यहाँ पे लिखाए अच्छा prima facie evidence sorry conclusive नहीं प्राइम आफ इसी evidence माना जाएगा कि वही शेरोल्डर है तुम्ही हो बंदू सखा तुम्ही हो समझे क्या समझे क्या मालिक ठीक है अगला face शुरू करते है बिना किसी देरी के किसी दिन निकलना जाए भाई बिना किसी देरी के अगला वाला face शुरू करते है अगला वाला face क्या है सर सेक्शन 96 से 105 रिवाइस करेंगे दोस्तों वापस से मेरे साथ इसी तरह चलते जाओ देखो सर 96 क्या है सिंपल है annual general meeting सर annual general meeting क्या होता है साल में एक बर जो meeting होती है तो जिस साल company incorporate होती है ना मेरी बात सुनना AGM आपको हर calendar year में रखना पड़ेगा दो AGM के बीच में gap जो है maximum 15 मेने का हो सकता है दो AGM के बीच में gap और AGM जो है first AGM आपका 9 मेने के अंदर हो जाएगा और subsequent AGM जो है वो हर साल 6 मेने के अंदर हो जाएगा from the end of financial year financial year खतम होने के बाद अब सार ये जो 6 मेने का time है ना subsequent AGM वाला ये अगर ROC चाहे तो किसी special reason के current आपको up to 3 months तक का extension दे सकता है कितना up to 3 months तक का extension दे सकता है अगर कोई special reason है तो पर special reason हो या ना हो तुमना first AGM का कभी भी extension नहीं दे सकते first AGM का कभी भी extension नहीं हो सकता अब सार उसके बाद मेरे को बताओ AGM जो है वो कब होगा तो AGM का day क्या होगा any day other than national holiday national holiday के अलावा कोई भी दिन सर क्या Sunday national holiday होता है बिल्कुल भी नहीं national holiday क्या होता है national holiday होता है आपका independence day आपका republic day या आपका गांधी जेंती जो है October 2 जो है वो आपका national holiday होता है उसके बाद सर मीटिंग का time क्या होगा मीटिंग आप business arts में रखोगे 9 a.m. से लेकर के 6 p.m. के दौरान सर एक बात बताओ हमको ये तो बताए मीटिंग 9 a.m. से 6 p.m. के बीच में हमको कोई problem नहीं है उसके बाद सर मीटिंग का place क्या होगा तो generally मैं अगर बोलू तो registered office में या उसके local limits में कहीं भी होगा पर अगर आप एक unlisted company है क्या है unlisted company है तो ध्यान रखना फिर आप किसी भी place में इंडिया के अंदर कर सकते हो लेकिन शर्क सर्फ यह है कि तुमने सारे members का consent ले रखा है in advance मतलब क्या meeting के पहले आपने सब से पूछ लिया है कि भाई या हम ना registered office के जगा कहीं होर करेंगे मालनो registered office मुंबई में है और आप meeting government approve करते है पर बिंदास meeting कर लो कोई problem नहीं है यह आपका पूरा का पूरा section 96 था कुछ point चूटा गया हाँ sir बिस 8 point चूटा कि अगर आप अपना first AGM समय पे कर लेते हो first AGM समय पे यानि कि क्या first AGM जो है अगर आप 9 मेने के अंदर कर लेते हो तो उस case में आपको जो every calendar year वाला meeting है मतलब आपका जो हर calendar year में meeting होना चाहिए first year में तो meeting नहीं हुआ तो law उसको माफ कर देगा क्या मतलब sir अगर एक company incorporate हुई है 15 April 2022 को उसका financial year कब खतम होता है 31 March 2023 को first AGM कब करना था first AGM करना था 31 December 2023 के पहले पहले अब sir इस समय पे उसने मालो कभी तो भी AGM कर लिया पर sir company incorporate हुई थी 2022 में अभी calendar year 2022 में आपने कोई meeting किया है क्या नहीं किया है क्योंकि आपने पहला meeting तो 2023 में किया है तो law ने बोला कोई बात थी तो first AGM बरोबर कर ले मैं ये वाले provision को माफ कर रहा हूँ तेरे को first year में meeting करने की कोई जरुवत नहीं है आपको no meeting in the year of incorporation, incorporation वाले साल कोई meeting करने की जरुवत नहीं है चीक है, समझे बोलो हाँ आगे बढ़ेगा दोस्तो बोलो हाँ, हाँ sir अब sir 96 हो गया, 96 के बाद आप समझो, 96 के बाद, आप सीधा 96 के बाद पढ़ो 97 97 क्या कहता है, अगर 96 में जो AGM बुलाना है, वो company नहीं बुला पा रही है किसी भी कारण वर्ष अगर company के directors जो है, वो AGM नहीं बुला रही है और ऐसा एक application जो है, वो members ने अगर tribunal को दे दिया, कि tribunal सुलना, meeting नहीं बुलाया जा रहा है तो tribunal order देगा, AGM बुलाने का और फिर उस order के basis पे AGM बुलाया जाएगा, और उसको validly conducted AGM माना जाएगा और sir, tribunal अपने order में directions देगा और वो directions में वो ये तक भी बोल सकता है, कि अगर ये वाला जो AGM हम बुला रहे है न, उसमें अगर एक member आएगा तो भी quorum मान लिया जाएगा, एक member छोड़ो, अगर एक proxy भी आएगा न तो भी quorum मान लिया जाएगा, ऐसी की तैसी, तुम AGM नहीं कर रहे हो न, हम अपने मर्जी के हिसाब से कराएंगे, tribunal order दे करके बुलाएगा, अगर उसके बाद सर्क्षिन 98 क्या कहता है, similarly अगर एक company जो है, किसी कारण वर्ष EGM नहीं conduct कर पाड़ी है, extraordinary general meeting, और अगर उसके बहुत सारे reasons हो सकते हैं, सर्जेसा कि मैंने आपको बताया था, directors अपनी meeting ही नहीं बुला रहें, और भी बहुत सारे reason हो सकते हैं, एक ही director बचाएं, तो law यह कहता है, जो director है, या company के जो members है, वो application दे सकते है tribunal को, और tribunal को बोल सकते है tribunal, tribunal हमको EGM करवाना है वापस से tribunal EGM का order देगा और उस order के हिसाब से EGM करवाया जाएगा सर एक बहुत important point समझना, section 97 में सिर्फ member application देता है लेकिन यहाँ पे director या member दोनों भी application दे सकते हैं क्योंकि ऐसा हो सकते है, director चाहता है EGM बुलाना पर बुलानी पारे समझे, उसके बाद सर section 99 क्या कहता है, कि अगर 97 और 98 में अगर आपने contravention किया है तो आपका section 99 में penalty लग जाएगा कितना penalty लग जाएगा सर देखो section 96, 7, 8 का अगर contravention किया है, या अगर आपने tribunal की बात नहीं मानी ना, तो आपने penalty लग जाएगा, 1,00, रुपीज तक का up to 1,00, रुपीज और हर दिन के 5,000 रुपे पर दे, हर दिन का 5,000 रुपे पर दे, तो सर आपका up to 1,00, रुपीज and in case of continuing default, 5,000 रुपीज पर दे तक का penalty लगेगा, company को भी और officer in default को भी, समझे, हाँ सर, अब उसके बाद अगला तुमारा सबसे चाहिता favorite section ध्यान से सुनना, extraordinary general meeting section 100 दोस्तो, ध्यान से सुनना extraordinary general meeting section 100 मैंने का, extraordinary general meeting दो लोग बुला सकते हैं, या तो board of director खुद बुला सकता है, या फिर जो request करेंगे, sir अगर board of director बुला रहा है, तो कहां पर meeting होगा, sir meeting इंडिया में किसी भी place में हो सकता है, extraordinary general meeting, इंडिया में किसी भी place में हो सकता है, पर इसका एक exception है कि अगर एक company है, जो बाहर के company का holy own subsidiary है अगर एक company है, जो company incorporated outside इंडिया की holy own subsidiary है तो ये जो holy own subsidiary है ना ये इंडिया में meeting करने की इसको जरुद नहीं है इंडिया के बाहर जाकर के भी meeting कर सकता है, जिसके माल लो sir, एक company है नेधर लैंड की, वो नेधर लैंड की company का holy own subsidiary इंडिया में है तो sir, ये जो holy own subsidiary है ना, उसको हम force नहीं करेंगे कि तो company का meeting जो है वो इंडिया में रख, उसके बाद sir, आजा requisitionist का, requisitionist का क्या सीने sir कुछ shareholder जो है ना, वो जाकर के company के register office में एक request डालेंगे in the form of notice और वो बोलेंगे हम company का EGM बुलाना चाहते हैं, उस notice में वो बताएंगे कि कौन से matters के लिए हम meeting बुला रहे हैं और नीचे sign करेंगे, आज sir, सवाल ये कितने लोग जाकर के request करना पड़ेगा depend करता है company having share capital है कि company not having share capital है अगर company having share capital है तो one-tenth of paid-up share capital जिसके पास है और अगर company not having share capital है तो one-tenth of voting power जिसके पास है वो लोग क्या करेंगे, वो लोग जाकर के vote करेंगे वो लोग जाकर के request करेंगे आप सर जब company के पास request आता है ये date बहुत important है जिसको मैं कहूंगा date A इसको कहते date of receipt of valid requisition इस दिन valid requisition आया है आप सर इससे 21 days के अंदर company के board of directors को meeting बुलाना पड़ेगा और इससे 45 days के अंदर आपको meeting held करवाना पड़ेगा क्या करवाना पड़ेगा held और conduct करवाना पड़ेगा आप 21 दिन के अंदर बुला रहे हो 45 days के अंदर conduct करवा रहे हो पर अगर आप दोनों मेंसे कुछ भी नहीं कर पाए न तो आप फिर 3 महने के अंदर पावर स्वावर चला जाएगा रेक्विजिशनिस्ट के पास और अब जो रेक्विजिशनिस्ट है रोutar मीक मेंटिंग बूला सकते हैं क्योंकि तुम को 21 दन का time दिया था तुमने तो नहीं बुला आप सब जब बोर्डड बपॉरर नहीं बुला रहे तो जिस दिन आपका valid requisition आया था उसके तीन दन बात का तीन दन बात का आप क्या करोगे register of member लोगे उनमें जिसका भी नाम होगा उनको meeting में बुला लोगे पर अगर board नहीं बुला रहा है क्या होगे अगर requisitionist को बुलाना पड़ रहा है न तो आपना 21st दन का यह जो 21st day है उस दन का register of member दिया जाएगा और उस पर बुलाया जाएगा अब sir requisitionist मतलब कौन यह लोगों ने जिन्होंने initially request किया था यह लोग meeting बुलाएंगे तो यह लोग क्या करेंगे sir यह लोग सारे members को आप क्या बेजेंगे बेजने का पैसा खर्चा होगा वो सॉरी notice बेजने का जो पैसा खर्चा होगा उसका क्या notice बेजने का जो खर्चा होगा न वो आपको reimburse हो जाएगा company के through और company जो है न उसको अपने खुद के director के salary इसमें से काट लेगी sir director के remuneration में से क्यों काट होगे क्योंकि काम किसका मीटिंग बुला न डायरेक्टर का अब डायरेक्टर नहीं बुला रहे तो उसके remuneration में से काट लिया जाएगा उसके बाद sir दोस्तो दीपा मिश्रा दोस्तो थोड़ा सा न प्रीज spellings पर ध्यान रखा करो हम लोग इतनी महनत करते हैं इतनी सारी चीज़ें समझते हैं अगर exam में spelling गलत लिख करके आ जाए न तो फिर अपने को marks का बहुत नुकसान हो जाता है तो सर दींबर्स होगा और आपका उसके अलावा business hours के अंदर meeting होगा सुबन आव बजे से 6 बजे सारे रूल वही है सर यह notice के आप email में बेच सकते हो जी हाँ यह notice आप email में चाहो तो बेच सकते हो इस तरह के बहुत सारे provision है EGM के मैं देख लेता हूं कुछ point चूटा है क्या हाँ सर यह जो notice आप बुला रहे हो ना यह जो meeting आप बुला रहे हो जिसे मैंने आपको example दिया था मैं अगर acquisition निच्ट हो और मैं गौतम अडानी के अडानी के सारे शेयरोल्डर का meeting बुला रहे हो क्यों ऐसा क्यूंकि मैंने बुला गौतम अडानी को निकालना है क्यों निकालना है सर मैं रस्ते से जा रहा था बेलपुरी खा रहा था कर रहा था कुछ-कूछ ठीक है अब मेरेको ना जरूरी नहीं है सर एक सिंपल सा पॉइंट बताता हूं यह meeting है EGM, EGM है तो इसमें सारे business जो होंगे वो special business होंगे सारे special business को क्या लगता है explanatory statement लगता है पर यहां पे आपके explanatory statement में आपको reasons disclose करने की कोई जरूरत नहीं है अगर आप करना चाहो तो कर लो वरना कोई जरूरत नहीं है ठीक है सर अगर आपने accidentally omit कर दिया किसी को notice भीजना तो उससे meeting का meeting जो है वो invalidate नहीं होगा एक यह important case law है important case law क्या है कि अगर अगर आप requisition जो है क्या उनको reason specify करना जरूरी है बिल्कुल भी नहीं उनको reason specify करने की जरूरत नहीं है सिर्फ मुद्धा बता दने से काम हो जाएगा और यह decide हुआ था LIC versus escorts के case में एक case law था LIC versus escorts का वहाँ पर यह decide हुआ था कि आपको इस तरीके से क्या करना होगा आपको मुद्धा बताना होगा reason बताने की कोई भी जरूरत नहीं पड़ेगी अब सर में को एक बात बताओ अब आ जाते हैं अगले section में जिसक clear days मतलब क्या जो AGM वाला दिन है और जो notice serve होने वाला दिन है यह दोनो दिन को include ने करेंगे मतलब इसके बीच में gap 21 days का होना चाहिए अब सर notice अगर आप चाहते हो कि 21 days पहले serve हो जाए तो आपको इसके 48 hours पहले notice को क्या करना पड़ेगा dispatch करना पड़ेगा क्यों ऐसा क्यों माल लिया जाता है deemed to be served माल लिया जाता है तो इसलिए आपको 48 hours पहले बेजना पड़ेगा अब सर्थ दूसरा point कि यह है आपने बोला 21 days का notice चाहिए पर क्या shorter period का notice हो सकता है मतलब कम समय का 15 दिन का 20 दिन का हाँ हो सकता है depend करता है AGM है कि EGM है अगर AGM है तो आपको 95% of members का consent चाहिए होगा 95% of members का consent चाहिए होगा कि हम shorter period पे meeting बुला लेंगे members का paid up share capital है voting power नहीं पर अगर आपका EGM है ना तो depend करता है company having share capital है कि company not having share capital है सर अगर company having share capital वाली company है तो उस case में सुनना मेरी बात ध्यान से अगर having share capital वाली company है तो एक unique तरह का इन्होंने निकाला है इन्होंने बोला 95% of share capital तो अपन देखेंगे साथ में अपने को majority in members भी चाहिए majority in members मतलब क्या जितने members है ना number of members मालो 100 है तो हमको 51 members का भी approval चाहिए और हमको उतने लोगों का भी approval चाहिए जो 95% paid up share capital होल्ड करते है तो अभी जाके आप EGM को shorter notice पे बुला सकते हो और दूसरा आपको ना अगर not having share capital है तो सिर्फ 95% of voting power से काम हो जाएगा 95% of voting power से काम हो जाएगा law कह रहे है सीधे सीधे मत करना पे मत करना यह सब टफरी क्यों कर रहे है नहीं देंगे तरको हम करने shorter period में meeting मत बुला उसके बाद सर में को एक बात बताओ उसके बाद और क्या पॉइंट से सर यह हो गया यह हो गया सर notice में आप place date time hour सब कुछ वो पागल लोगों को दोगे mad लोगों को दोगे mad क्या हो गया sir mad हो गया member member auditor और director और अगर आपके member की death हो गये तो death होने की case में आप legal representative को दे दोगे और अगर insolvent हो गया है तो आप उसके assignee को दे दोगे पर आपको notice भेजना पड़ेगा तो notice sir आप आप मेशा mad लोगों को दे दे हो पागल लोगों को देते हो अगर आपका accidental omission हो गया तब गलती से अगर रह गया गलती से mistake हो गयी तो law किता है भीया माफिये चल तू ज्यादा tension मतले तेरे accidental omission के वज़े से तेरा meeting invalid नहीं हो जाएगा तेरा meeting invalid नहीं हो जाएगा समझें आगे सुनो sir what are the modes of sending notice आप notice किस तरीके से बेज सकते हो सवाल exam में ये उठकर के आता है क्या electronic means से भी notice बेज सकते हो e-means से email से भी notice बेज सकते हो क्या sir आपको 4 point लिखके आने exam में आपको पूरे number मिल जाएंगे पहला point आपको ये लिखना है कि electronic mode से notices बेजना जो है वो statutorily recognized है मतलब legally allowed है दूसरा electronic means मतलब क्या होता है वो आपको लिखने की जरूरत नहीं है तीसरा आप क्या लिखोगे notice जो भेज रहे हो आप ताओ के थूरू बेज होगे ताओ मतलब text attachment या URL आप उसमें क्या एक इंसान अपना email ID change कर सकता है या add कर सकता है हाँ जी सर साल में एक बार आप कम से कम ये मौका दोगे जहाप email ID change और add हो सकता है तो subject line दोगे email का जिसमें आप बताओगे company का नाम क्या है notice क्या है और place and date क्या है meeting का मैंने आपको class में दिखाया था जो आप को मैंने कौन से company का दिखाया था HDFC bank का दिखाया था dividend वाले concept में तो उनका जो notice आता है उसमें पूरा ये सारी चीज़े लिखी होती है और उसके बाद आप website में डाल दोगे notice और other website में भी आप ये notices को place कर दोगे अब sir आपको notice अगर बेजना है तो 48 hours पहले बेजना पड़ क्योंकि 48 hours के बाद वो deemed served माल लिया जाता है क्या माल लिया जाता है deemed served माल लिया जाता है अब sir कुछ important question का जवाब दे दो मेरे को sir क्याじ सार इंडिविज्व दारेक्टर जेनरल मीटिंग ले बुला सकता है इंडिविजूलन डारेक्टर मतलप क्या एक एक इक लूरता इंसान क्या वह जेनरल लीे बुला सकता है या डे एंसब इस सर इंडिविजुल डायरेक्टर कभी भी नहीं बुला सकता मीटिंग मीटिंग जो है माना की डायरेक्टर बुलाते हैं वर मीटिंग को बोड ऑफ डायरेक्टर बुलाता है एक डायरेक्टर अचानक से सोगे उठा बुला यार साले शेलोडर को बुलाओ नहीं बुला सकता व वो मेरी problem नहीं है, मेरा काम था मेरे तरफ से विजवाना, मैं यह नहीं देख सकता, कि जो transmitter है, या बीच में जो transmission है, वो properly जा रहा है, कि नहीं, अग company's obligation to send notice shall be satisfied, when it transmits ना email, जब उसने भेज दिया, company cannot be held responsible for transmission of email beyond control, आप transmission करवा के नहीं दे सकते, sir, ठीक है, sir, अगर member ने अपना email ID नहीं दिया, तो मैं कहां से बेजूँगा, उसको email मैं नहीं बेज भाऊंगा, और companies act does not provide anything specific regarding condemnation of delay and giving notice, sir, condemnation of delay मतलब क्या, अगर मैंने members का approval नहीं लिया, पर मैंने AGM का notice जो है न, 21 days की जगा, 15 days का notice दिया, और बाद में मैं बोल रहा हूँ, बोले को ले करके, ठीक है, अब सार आगे बढ़े, बोलो सार आगे बढ़े क्या, हां, बूत बड़ा चाप्टर है, आगे बढ़ते हैं, मेरी बात सेनो, दोस्तो, दोस्तो, तुम ये revision वीडियो अपने दोस्तों के साथ शेयर करोगे की नहीं ये बता दो, पहले मेरे बता दो, तुम लोग शेयर करोगे की नहीं अपने दोस्तों के साथ, हां की नहीं, की तुम बोलोगे नहीं, नहीं बहुत बोस्तों वो जाओके, बोलोगे नहीं नहीं, ये वीडियो हमारे लिए special हैं, हम किसी को नहीं देगे, क्या, चलो जर, 105 तक चलता है, फिर ब्रेक लिएगे, सुनो, 102, 102, 102 क्या है सर, 102 सिंपल सी बाते करता है, business दो तरह का होता है बेटा, एक ordinary business, एक special business, पर, पर, अम्मी जान ने तो कहा था, कोई भी धंदा special, ordinary नहीं होता, कोई भी धंदा चोटा या बड़ा नहीं होता, अरे पर है, business ह होता है, ordinary और special होता है, अगर आप AGM में ये चार business कर रहे हो, तो उसको ordinary business माना जाएगा, financial statement को देखकर के company ने बोला, इस बर जो dividend जो है, वो directors को भी मिलेगा, और auditors को भी मिलेगा, financial statement को देखकर के company ने बोला, जो dividend है, वो directors को भी मिलेगा, और auditors को भी मिलेगा, sir, financial statement का क्य To consider and approve the financial statement, dividend, to declare the dividend for the financial year, directors का क्या? To appoint a director in place of the retiring director, तुम लोग मेरे पीछे-पीछे बोलो ना, to appoint a director in place of retiring director, and auditor क्या है? To appoint an auditor and fixing remuneration thereof, उनकी तंखा भी decide करना, ये चार काम क्या होता है sir, ये चार काम ordinary business होता है, जब आप AGM में कर रहे हो, इसके अलावा कोई भी और business आप AGM में कर रहे हो ना, वो special business हो गए, और sir, EGM में तो आप जो भी करो, EGM में तो जो भी करो, वो सारी चीज़े special business ही होती है, ये point आपको समझा गया, अब sir, special business बनाने का फाइदा क्या है? कोई भी चीज अगर special business है ना, तो आप जो notice भेजोगे ना, notice में आप एक statement attach करोगे, जिसको हम कहते है, explanatory statement, क्या कहते हैं जिसको हम, जिसको हम कहते है, explanatory statement, ये explanatory statement क्या है, basically notice में एक attachment रहता है, जिसमें आप भी ये special business के एके client item को बहुत detail में समझाते हो, इसमें sir, आपको disclosure देना पढ़ता है, जिस disclosure को मैं, मैं, तो category में डिवाइट करता हो, एक है general disclosure, और एक है specific disclosure, general disclosure क है, कि जब भी आप कोई transaction कर रहे हो, तो उस transaction में nature of interest, nature of interest, क्या sir, nature of interest, financial or otherwise, किसी भी तरह का interest, अगर आपकी company के promoter का, director का, या key manager person का, या उनके relative का है, अगर इस transaction में, तो वो nature of interest उनको बताना पढ़ेगा, मतलब सर मालो, अगर अगर अडानी जो है, वो किसी इनसान के साथ special business कर रही है, तो ये इनसान के साथ, अडानी के किसी director का, अगर कोई interest है ना, तो उसको बताना पढ़ेगा, और disclose करना पढ़ेगा, और दूसरी चीच sir, आपको क्या करना पढ़ेगा, आपको हर वो दूसरा information देना पढ़ेगा, हर वो information देना पढ़ेगा, जिससे decision making easy हो special provision क्या है, special provision यह है कि अगर एक company जो है, वो किसी और company के साथ, कोई transaction में इंटर कर रही है, और इस company का जो promoter, key manager person या director है, वो अकेले या बाकी लोगों के साथ मिला करके, इस company का 2% या उससे जाधा pay-up share capital होल्ड करता है, तो law केता है भया, तू इस company के साथ interested है, और ये company के स अगर कोई भी special business कर रहे है, तो उसके explanatory statement में तेरा shareholding आ जाना चाहिए, तो ये specific क्या disclosure हो गया, अगर एक company, दूसरे company के साथ transaction कर रही है, और वो दूसरे company में मेरे promoter, key manager person या director, उनका relative नहीं लिखा है, sir, promoter, director या key manager person, 2% से जाधा pay-up share capital होल्ड करते है, तो क्या माना आएगा, क्या तो फिर आपको क्या करना पड़ेगा, disclosure देना पड़ेगा, अपने explanatory statement में, कि देखो हमारा director sharehold करता है, आप ज़रा सोच समझ करके approval देना, समझे क्या, ये आपका पूरा disclosure का point हो गया, sir, आपके explanatory statement में, सारे points हो गया, और अगर sir, आपने यहापे contravention कर दिया अगर आपने ये section के इसाप से explanatory statement नहीं दिये, तो every promoter, director, manager, who is in default shall be liable to a penalty of higher of 50,000 और 5 times the amount of benefit accrued to such promoter, से एक point बता देता हूँ, अगर general point ये है, कि अगर आप यहापे ये disclosure नहीं कर रहे हो न, disclosure नहीं कर रहे हो, और disclosure करने के वज़े से कोई भी benefit हुआ आपको, मतलब क्या, अगर Adani है, Adani जो है, वो transaction कर रहे है, जीत Adani के साथ, और Adani का जो director है, उसका خुद का नाम जीत है, और वो इस company में क्या है, promoter है, क्या है, company में promoter है, तो वो तो interested है, तो उसने अगर अपने interest disclose नहीं किया, और ये transaction approve हो गया, तो transaction approved होने के बाद, जो भी benefit हुआ है ना जीत को वो benefit जो है वो पूरा का पूरा company को लटाया जाएगा it will be held in the trust of such person and will be compensated to the company माना जाएगा आप company के भरोसे पे रख रहे हो और company को पैसा आपको वापस करना पड़ेगा यह आपका क्या था sir explanatory statement वाला पूरा का पूरा provision था अब sir उसके बाद आजाओ सबसे important provision पे जिसका नाम है quorum sir quorum क्या होता है कि आप मेरे को बता सकते हो what is quorum, quorum क्या होता है sir minimum number of members that are required to be present to have a valid meeting तो law क्या कहता है, quorum क्या होता है sir सबसे पहले अलग-अलग होता है public company में अलग और private company में अलग पर सबसे पहले एक लाइन हमेशा लिख देना quorum में unless unless AOA provides for a larger number अगर AOA में कोई larger number लिखा है तो तो अलग बात है तो तो अलग बात है पर unless AOA provides for a larger number public company के case में quorum क्या होगा 0 to 1000 का, 1001 to 5000 का और more than 5000 का sir quorum होगा 5, 15 और 30 पर private company के case में दो member quorum होगे और ये सारे members को personally present गिना जाएगा वदब proxy को quorum के purpose के लिए नहीं गिना जाता है personally present आपको देखना पड़ेगा उसके बाद sir मेरे को बताओ quorum कब होना चाहिए जब आपका meeting का time था न उसके 30 minutes के अंदर या फिर half an hour के अंदर आपका quorum meet हो जाना चाहिए अगर half an hour के अंदर quorum meet नहीं हुआ तो क्या होगा sir अगर देखो एक तो normal meeting अगर है न तो आपकी meeting adjourn हो जाएगी क्या हो जाएगी adjourn adjourn क्या होगा sir देखते हैं पर अगर sir ये वो meeting है जो section 100 के अंदर requisisness ने बुलाया है किसने बुलाया है requisisness वो नहीं था क्या जहां पर requisisness बोल करके meeting बुला सकता है अगर requisisness के बुलाय हुए meeting में अगर quorum नहीं आता है न तो law बुलता है cancel करो गदे लोग time based कर रहे हो company का एक shareholder दूसरे shareholder को meeting ले बुला रहा है दूसरे shareholder आभी नहीं रहा है तो sir law क्या कहता है adjourned meeting जो है requisisness वाली meeting cancel हो जाएगी पर जो normal meeting होती है वो adjourned हो जाएगी sir कब कले adjourned होगी या तो वो same time, same place, same day next week मतब सिर्फ अगला हफता हो गया बाकी सब वही है सब कुछ वही है बस next week हो गया या फिर such other time period as the board में decide board decide कर सकता है कि कौन सा time कब होगा meeting अगर आप जो भी time decide करो आपको कम से कम 3 दिन पहले notice दो देना पड़ेगा कि भया हजरात, हजरात, हजरात meeting है आ जाना और यह जो notice है आप newspaper में तो दोगे और website में भी अपने डालोगे सर यह सब क्या है, यह basic provision है क्या का मैंने 30 दिन के अंदर meeting 30 minute के अंदर quorum आ जाना चाहिए अगर 30 minute के अंदर quorum नहीं आया तो आपकी meeting adjourn हो जाती है, या तो automatic adjourn हो जाता है, या फिर manually आप adjourn करोगे और date आप decide करोगे अगर उस case में आपको तीन दिन का notice देना पड़ेगा, notice आप newspaper में भी दोगे और आप क्या करोगे, आप उसको website में भी दोगे, पर सर अगर adjourn meeting में भी quorum नहीं आया तो सर, adjourn meeting में quorum अगर आ गया, तो तो very good, पर adjourn meeting में भी अगर 30 minute के अंदर quorum नहीं आया, तो जो लोग आए हैं, जो लोग आए हैं, उनको quorum माल लिया जाएगा, जितने भी लोग है, उनको quorum माल लिया जाएगा, सर अगर 4 member आए तो, quorum, 2 member आए तो quorum, एक member आए तो, नहीं sir एक member आते हैं, तो quorum नहीं माना जाता है एक member का कभी भी meeting नहीं होता है एक member का meeting का सिर्फ एक ही case है, जो section 97 और 98 है जहाँ पे आपका tribunal order दे रहा है, कि एक member में भी quorum माल लूँगा, गुसे गुसे में, पर उसके अलावा एक member का कभी भी meeting नहीं होता है, practically impossible है practically दिमाग खराब है क्या, बोलेंगे law आप सर्थ छोटी छोटी बाते मेरे को बता दो, जो मैं आपको पूरा concept clear हो जाएगा, आपको मैंने class में question करा है तो, वो ही बता दो मेरे को, रुख जाओ मेरे को ये वाला question वापस से याद दिला दो, कोरम, मेरे को बता ना, कोरम कितना होगा, टोटल number of members अगर पंदरा सो है, तो आपको कोरम कितना चाहिए, पंदरा का कोरम चाहिए, मेरे को बता ना, किसको किसको कोरम में गिनोगे, ABC जो है शेरोल्डर है, meeting में आये थे, प्रेफरेंट शेरोल्डर का ये meeting में क्या थाम है, ये assume करता हूं में, कि जो meeting है, उसमें प्रेफरेंट शेरोल्डर का कोई रोल नहीं है, तो उनको कोरम के लिए नहीं गिना जाएगा, प्रॉक्सिस, नहीं सर, प्रॉक्सिस को भी नहीं गिनोगे आप, representative of president, अगर कोई president का representative है, सर, president का representative कब होता है, अगर central government shareholder है, तो shares president के नाम पे होता है, उसके representative, सर, representative of president को member माना जाता है, और एक गिना जाएगा, similarly, representative of governor कब, जब state government shareholder है, तो उस case में उनको भी एक माना जाता है, उसके बाद representative of body corporate, अगर मानलों एक company में दूसरी company shareholder है, वो दूसरी company का representative मेरे meeting म आ रहा है, तो उसको भी माना जाएगा सर, गिन लिया जाएगा, अब सर, M सबसे important है, M एक बंदा था, जो meeting में आया था, जो body corporate 2 और body corporate 3 दोनों को represent कर रहा था, उसको कितना गिनोगे कोरम के purpose ले, उसको दो गिनोगे, क्योंकि सर, दो अलग-अलग body corporate को represent कर रहा है, भले एक शरीर में इंसान आया है, पर दो company आया है, उसको दो गिना जाएगा, कोरम के purpose के लिए, सर समझ आया आपको यह, अगर यह सारे, यह concept समझ आ गे ना, इसके उपर पोरम का कुछ नहीं बचाए, ठीक है, चलो सर, अगला, सर अगला बहुत simple है, ओ बेटा, अरे ओ बाबू जी, सुनो सर, अगला बहुत simple है, मेरी बात ध्यान से सुनना, प्लीज, दोस्तो, दोस्तो, मेरी बात ध्यान से सुनना, मैं आपसे क्या कह रहा हूं, section, अगला section है 104, 104, 104 क्या है, 104 बात करता है, chairman के बारे में, हम 104 करेंगे, 105 करेंगे, 112 करेंगे, 113 करेंगे, फिर एक बर कले रुख जाएंगे, 104 क्या बात करता है, chairman के बारे में क्या बात करता है, कि chairman, जो होता है, वो कैसे appoint होता है, मेरी बात एकदम ध्यान से सुनना, members जो meeting में आते हैं, वो पोल का डिमांड कर दिया गया for appointment of chairman, तो क्या होगा, यह जो show of friends से जिस बंदे को आपने chairman बनाया था, मालनो राम को आपने chairman बनाया था, तो आप राम क्या करेगा, अपने पेर पे खुद कुलाडी मारेंगे, कैसे, राम जो है ना, वो क्या करेंगे, पोल करवाएंगे, और पोल में यह decide होगा, कि जो chairman है, वो continue करेगा, कि कोई नया chairman आएगा, जब तक ये पोल का result नहीं आजाता ना, तब तक वो chairman जो है, वो continue करेगा, और जैसे ही पोल का result आजाता है, नया वाला chairman take over कर लेगा, अब सर्द, chairman का role क्या होता है chairman का काम होता है, यह आपका chairman का basic सा provision था, उसके बाद आजो section 105 में, जो बहुत important है, proxy form के बारे में, क्या बोलता है, sir, law यह कहता है, हर member जो है, एकदम ध्यान से सुनना, एकदम दिमाग, घुसा करके सुनना, इसमें ये वाला provision, super से भी उपर important provision है, अरे बोलो, सुनोगे की नहीं, अरे बोलो, सुनोगे की नहीं, बच्चो, sir, इधर देखो, इधर देखो, sir, इधर देखो, please, मेरी आखों में देखा कर, जब मैं बात करता हूँ, मैं वो londa हूँ, जो तेरे साथ पढ़ता हूँ, मेरी बात सुनो, white की नहीं लाया हूँ, तुझे पर करने देखो, छीक है, कल गाऊंगा, मेरी बात सुनो, मेरी बात सुनो, दोस्तो, मैंने क्या का, section 105 किस बारे में बात करता है, प्रोक्सी के बारे में बात करता है, हर member को जो है, right होता है, to appoint a proxy, और यह proxy of hands वगएरा में, वो क्या नहीं कर सकता, बोल नहीं सकता, होश्यारी नहीं मार सकता, तो यह आपका proxy होता है, जो attend और vote कर सकता है meeting, तो sir, law यह कहता है, ओए company, तो जब भी अपने member को notice में बेज रहे न, वो notice में बता देना member को, कि member सुन, तू ना, एक proxy appoint कर सकता है, जो तेरे भीयाफ में meeting attain करके vote कर सकता है, पर, यह proxy appoint करने के, proxy appoint तो कर लेना, पर मेरी बात ज्यान से सुनो, sir, क्या यह proxy का भी खुद का, उस company का member होना ज़रूरी है, क्या proxy का खुद का member होना ज़रूरी है, नहीं sir, बिलकुल भी नहीं, proxy का, खुद का member होना ज़रूरी नहीं है, पर section 8 company, I repeat, not need the company, section 8 company में क्या है, member होना ज़रूरी है, मतलब अगर एक member, किसी और को proxy बनाना चाहता है, तो वो proxy भी member होना चाहिए, section 8 company के case में, अब sir, उसके बाद आगी की बात सुनो, sir, आप proxy appoint केसे होएगा, sir, proxy appoint करें, अच्छा, सुनो, सुनो, sir, थोड़ा limits की बात कर लेते, क्या यह जो proxy बन रहे है, proxy कौन बन रहे है, मालो, हर्च जो है, वो proxy बन रहे है, हर्च जो है, वो proxy बन रहे है, हर्च क्या कित्ते shareholder के proxy बन सकता है, तो law ने maximum 50 shareholder के ले तुम proxy बन सकते हो, और वो 50 shareholder भी है न, वो maximum 1 10th of share capital होल्ड कर रहे है, 1 10th of paid up share capital होल्ड कर रहे है, सिर्फ उत्ते लोगों के ले आप proxy बन सकते हो, पर sir, अगर एक shareholder है, जो 50% अकेला hold करते है, तो वो किसी को proxy नहीं बना सकता है, वो proxy बना सकता है, पर वो सिर्फ एक जेने को, एक single person को proxy बनाएगा, और वो single person जो है न, किसी और के लिए proxy नहीं बनेगा, वो मतलब हर्ष को अगर proxy बनाता है, तो हर्ष फिर किसी और का proxy नहीं बनेगा, sir, एक सवाल का जवाब दो, जो member था, उसका पूरा rights है, पर sir, proxy का limits क्या है, वो maximum 50 लोगों का proxy हो सकता है, जो 110 capital होल्ड कर रहे, अगर 110 से जाधा capital को होल्ड कर रहे, तो उसका proxy बन जाना, उसके अलावा और किसी का भी proxy मत बनना, यह आपका पूरा provision है, sir, proxy का basic, अब sir, सुनो, अगर एक member जो है, वो एक proxy अगर appoint करना चाहता है, तो member को company को intimate करना पड़ेगा, कितने समय पहले intimate करना पड़ेगा, sir, आपके general meeting के कम से कम 48 hours पहले intimate करना पड़ेगा, एक proxy form बरके देना पड़ेगा, जो form है MGT 11, 11 यानि की गया, एक और 11, तो sir, आपको 48 hours पहले देना पड़ेगा, मतलब sir, अगर general meeting 14th February को है, ओ, मज़े आए तुमको, सुनो, sir, अगर 14th February को है, तो आपको कम से कम 2 दिन पहले, मतलब 12th February तक जमा करवाना पड़ेगा, अगर sir, 12th February के पहले जमा करवा दिये तो law ने बुला, बिल्कुल भी नहीं, आप article of association जो है यह 48 hours के limit को नहीं छेड़ सकते, यह law ने fix कर दिया है, law ने clearly लिग दिया, even if AOA provides for a longer period, company 48 hours पहले application ले लेगी, उससे और ज़्यादा पहले मना नहीं करेगी, बदब ऐसा और इंसान को जा करके, यह proxy form जो है न, वो evaluate करना है, क्या वो कर सकता है हाँ sir, उसको company को intimate करना पड़ेगा, general meeting के कम से कम 3 दन पहले उसको यह बताना पड़ेगा, मैं ना proxy form देखना चाहता हूँ, उसके बाद sir, आप inspect कप करोगे आपका general meeting start होने से लेकर, general meeting खतम होने तक, और उसके भी पहले 24 hours पहले तक, इस समय में किसी भी business hours के अंदर आप क्या कर सकते हो, आप inspection कर सकते हो, आप क्या कर सकते हो, inspect कर सकते हो, यह period के बीच में जो भी business hours है उसमें आप क्या कर सकते हो, इंस्पेक्ट कर सकते हो, यह आपका provision है sir, क्या कहा मैंने, मैंने यह कहा आपको, कि यह जो proxy form है, उसको अगर को evaluate करना चाहता है, यह सबसे important point है sir, inspect अगर करना चाहता है, तो वो आपको 3 दिन पहले company को intimate करेगा, और जब आपका meeting start हो र आजाना चाहिए inspection का, intimation आजाना चाहिए 11th feb, 11 बजे के पहले पहले, अब sir, आप inspection कप कर सकते हो, आप 13th feb, 11 बजे से ले करके, आपका 14th feb को, शाम को meeting मालो, 5 बिस तक चलता है, तो आप यह 11 बजे से ले करके, 5 बिस तक कर सकते हो, तो क्या रात को 2 बजे आ जाओ sir, नह अगर default किया, तो आपको penalty लग जाएगी 5000 रुपे की, sir, point number 5 और point number 6 काट दो, sir, कभी-कभी क्या होता है, एक meeting में member भी खुद पहुंच जाता है, proxy भी खुद पहुंच जाता है, तो क्या होगा, तो sir, अगर member ने पहले vote कर दिया, तो member चीद गया, पर अगर proxy ने vote कर दिया, तो member फिर उसके authority को retract नहीं कर सकता, वापस नहीं ले सकता, क्या बोला, मैंने कभी-कभी क्या होता है, meeting में, proxy form भरने के बाद भी member भी पहुंच गया, proxy भी पहुंच गया, अगर दोनों भी पहुंच जाते हैं, तो member ने अगर पहले vote कर दिया, तो proxy फिर नहीं vote कर सकता, proxy का vote invalid है, पर अगर proxy ने vote कर दिया ना, तो member जो है, वो retract नहीं कर सकता, proxy का power, यह बोलके कि मैं तो आ रखा हूँ, नहीं sir, आपने proxy के पॉइंट किया था, proxy के पास बरोबर power है, उसके बाद section 112 और 13 आजो, बहुत simple है, 112 और 13 क्या कहता है, 112 यह कहता है, कि माल लो अगर central government और state government shareholder है, और उसके मतले में, president और governor अगर sharehold कर रहे हैं, तो वो meeting certain करने के लिए, एक representative appoint कर सकते हैं, क्या appoint कर सकते हैं, और यह जो representative है ना, उसको member माल लिया जाएगा, क्या माल लिया जाएगा, member माल लिया जाएगा, and he shall be entitled to exercise, same rights to vote by proxy and postal ballot, मतलब sir, पूरा का पूरा उसको member का right दे किया जाएगा, और similarly, अगर कोई body corporate है, अगर कोई body corporate है, और body corporate को अगर shareholder का meeting, member का meeting या creditor का meeting अटेंड करना है, तो वो किसी person को representative बना सकते हैं, और वो representative की बास भी पूरा vote रहेगा, sir, simple मिर को एक बात बता दो, sir, यह company है Adani Limited, Adani Limited में Reliance Industries जो है, वो shareholder है, कौन किस में shareholder करत अडानी का general meeting बुलाया गया, क्या, आपने कभी यह देखा है, Reliance देखो meeting में जा रहे, नहीं न, Reliance किसी को भेजेगा, तो जिस इनसान को Reliance भेजेगा, उसको हम कहते है representative, मालो Reliance ने बोला, कि हम जो उसका बेटा है, क्या नाम है, Aakash Ambani, Aakash Ambani को भेज रहे है, तो Aakash Ambani representative म बाना जाएगा, अब मेरे को बताओ, जब Aakash Ambani इस general meeting में जाएगा, क्या quorum के calculation में उसको गिनेंगे, जब वो general meeting में जाएगा, क्या quorum के calculation में उसको गिनेंगे, the answer is yes, quorum के calculation में आप उसको किनोगे, से में एक मात बताओ, Aakash Ambani यहाँ पर क्या, किसी proxy को appoint कर सकता है, क्या वो खुद proxy है, the answer is, वो बिलकुल किसी proxy को appoint कर सकता है, the answer is yes, because Aakash Ambani is deemed to be a member, deemed to be a member, जो representative होते है ना, वो proxy नहीं होते है, उनको member माना जाता है, तो इसलिए Aakash Ambani को आप quorum में गिनोगे, पर Aakash अगर किसी को proxy appoint कर दिया, तो उसको आप quorum में नहीं गिनोगे, अरे बोलो सम चलो एक break लो पांच मिनिट का फिर उसके बाद शुरू करते हैं, ठीक है, चलो, पांच मिनिट का नहीं सर, आकचली 10-12 मिनिट का break लो फिर उसके आगे का शुरू करते हैं, चलो सर, खतम कर देते हैं, खतम ही कर देते हैं, पूरा का पूरा चाक्टर को, पूरा मम ही कर देत प्रफ़ाइव से शुरू होता है और अंडेट सिक्स से लेकर के अंडेट टेन तक आपको पढ़ना है यहां पर हंडेट टेन आएगा अब मेरी बात चुनों सर अंडेट सिक्स क्या कहता है क्या आप किसी शेरोल्डर के वोटिंग राइट को रिस्ट्रिक्ट कर सकते हैं या किसी शेरोल्डर के वोटिंग राइट को रिस्ट्रिक्ट कर सकते हैं बिल्कुल हां रिस्ट्रिक्ट कर सकते हैं सर अगर AOM में पावर दिया है तो आप दो ग्राउंड पे रिस्ट्रिक्ट कर सकते हैं सबसे पहला अगर कोई कॉल अंपेड है या फिर अगर राइट टू ल इसमें याद रखना AOA में पावर होना बहुत जरूरी है, अब सर्थ सुनो, जब पोल की बात होती है, तो एक member या proxy अपने votes को अलग-अलग तरीके से भी use कर सकता है, जिसे अगर उसके बस 1000 votes है, तो ऐसा भी कर सकता है कि 600 votes उसने favor में डाला और 400 votes उसने use ही नहीं किये, तो इ एक बात दोनों को हाँ कहना बहुत जरूरी है, पर अगर दोनों का difference of opinion है ना, तो फिर उस case में जो senior shareholder है, मतलब जिसका नाम सबसे पहला दिया गया है ना, in the order of seniority, वो आकर के अपना vote करेंगे, वो आकर के अपना vote करेंगे और उनके vote को valid माना जाएगा, समझे सर, उसके ब show of hand से जो vote हुआ, वो resolution pass हो गया, ये कब पता चल जाएगा, तो अगर दो चीज़े हो जाती है, सबसे पहला अगर chairperson ने declare कर दिया resolution को, और दूसरा, वो जो resolution है ना, उसको आपने minutes में भी enter कर लिया, तो ये दोनों condition अगर meet हो जाते है, तो it will be conclusive evidence that the resolution has in fact been passed, कल को कोई और इ ये एक तो chairman ने declare कर दिया, और दूसरा क्या हुआ, आपका minutes में आपने entry कर लिया है, समझे, अरे बोलो हाँ की नहीं, हाँ sir, उसके बाद से एक बात मतलब क्या, insolvent shareholder जो होता है, insolvent मतलब क्या, जो दिवालिया हो गया है, कंगाल हो गया है, क्या वो shareholder भी vote कर सकते है, show of hand से, sir, सुनो, show of hand से, हर वो member vote करता है, जिसका नाम register of member में आता है, अगर insolvent होने के बाद भी, अगर आपका नाम register of member में लिखा है, तो आप बिलकुल vote कर सकते हो, कोई problem नहीं है, समझे, 107 के बाद हम कौन से section पढ़ते हैं sir, 107 के बाद हम हमीशा पढ़ते हैं 109, जो बात क इसको रगा है यार, यही सही है, तो chairman या तो suo motu, या फिर on request of the shareholders, वो क्या करवाएगा, polling करवाएगा, अब sir, request of the shareholders, मतब कितने लोग पोल के लिखेस्ट कर सकते हैं, sir, members और proxy मिला करके, depend करता है, company having share capital है, कि company not having share capital है, आप मेरे को बताओगे, अगर company having share capital है, तो कितने लोग request करेंगे, sir, उतने लोग जिनके पास one tenth of voting power है, paid up share capital है, one tenth of voting power है, या paid up share capital जो है, वो 5 लाग रुपय है, उससे जाधा है, यह case में क्या करेंगे, वो company having share capital वाले vote करेंगे, वाले request कर सकते हैं, पर company not having share capital की case में, one tenth of voting power सिर्फ देखा जाएगा, अगर one tenth of voting power अगर आपके पा withdraw कर सकते हो, आप चाहो तो withdraw कर सकते हो, अब sir, polling का process क्या होगा, बहुत simple होगा, सुनना, company का general meeting हुआ है, general meeting में chairperson है, और decide हुआ कि polling होगा, या तो chairperson ने खुट decide गया, या request किया, तो sir, polling कब होगा, प्रेंट करता है, polling कब होगा, प्रेंट करता है matter क्या है, जिसके लिए polling मा कितने गंटे के अंदर, 48 hours के अंदर polling होगा, अब polling का process क्या होगा, polling का process बहुत simple होगा, general meeting में, जो chairperson है, वो एक बंदे को appoint करेगा, जिसका नाम होगा scrutinizer, scrutinizer को सारे details दे देगा sir, जिसके आपका register of member होगे, और बाकी सारे details दे दिये जाएंगे, अब scrutinizer क्या करेगा, polling paper क जुगाड करेगा, polling paper कौन सा form में आता है sir, MGT 2L, A polling paper PP, दो बर PR है sir, तो 2L, 1, 2, तो sir 2L आपका polling paper का form है, वो polling paper जुगाड करके सारे shareholder को polling paper देगा, polling paper के बाद वो सारे shareholder vote करेंगे, और उसको एक locked और empty box में डालेंगे, अब sir उसके बाद locked और empty box को जिसमें आपने डाला, उसको scrutinizer open करेगा, दो witness के presence में, किसके presence में, दो witness के presence में open करेगा, open करने के बाद votes count करेगा, और एक report बना करके किसको देदेगा, चेर्मेन को देदेगा, ये report कौन से form में दोगे sir, ये report दोगे आप in the form MGT 13, और ये report किते दिन के अंदर दोगे, जिस दिन आपका general meeting हो गया उसके 7 दिन के अंदर ये report दोगे, और chairman क्या करेगा, जब उसको report मिलेगा, सबसे पहले वो report को counter sign करेगा, counter sign मतलब एक तरह से वो accept कर रहे है, जो भी आपका scrutinizer बोल रहे है, और उसके बाद chairperson खुद, या किसी और के through क्या करवाएगा, आपका resolution जो है, वो declare करवाएगा, क इधर आओ, ये पढ़ो, पढ़ो गया, तुम लोग पढ़ लेना में देख लेता हूँ, कोई और point छूटा है गया, सर, अच्छा, जब script नहीं, सर, polling paper बाट रहे है, तो members को बाटेगा, क्या polling paper proxies को भी मिलेगा, क्या polling paper proxies को भी मिलेगा, मैं ये तुमको चिला-चिला के बोल चुका हूँ, poll में proxy को बहुत importance होती है, जब भी poll की बात है ना, तो proxy एकदम चिला-चिला के बोलता है, तो उसको भी मिलेगा polling paper, पर सब एको बताओ, joint shareholder में polling paper आप किसको दोगे, joint shareholder के case में, अब senior shareholder को polling paper दोगे, उसके बाद सर और तो कुछ important नहीं है, मैंने सारे points बाकि आपको बता दिये, एक-एक करके पूरा points बता दिया, सर ये जो scrutinizer जो अपना report बना रहे है न, scrutinizer जो अपना report बना रहे है न, उसमें वो ये बताएगा, कि total कितने votes cast हुए थे, उसमें valid votes कितने हैं, favor में कितने votes हैं, against में कितने votes हैं, ये सारा पे चीज़े जो है, वो अपने report में बताएगा, और उसको बताना पड़ेगा, इस तरीके से पूरा poll का process होता है, सर, अब सर, उसके बाद आगे बढ़ते हैं, section 110 में जाते हैं, section 110 किस बारे में बात करता है, postal ballot का मैंने आपको formula बताया था, कि अगर आप poll, plus post कर दो, तो उसको postal ballot बोलते हैं, सर, polling में क्या होता है, आप general meeting में polling paper लेते हो, और polling paper सबको बाटते हो, postal ballot में क्या होता है, आप polling paper लेकर के घर पे post करवाते हो, तो सर, सबसे पहले, postal ballot से कौन से resolution का voting होगा, तो सर, दो तरह का resolution, कुछ resolution तो central government ने prescribe कर दिया है, कि ये postal ballot से ही होगा, तो उसमें तो आपको company को mandatory है, कि वो postal ballot से ही conduct करेंगे, पर कुछ resolutions, बाकी उसके अलावा, कोई भी resolution जो आप चाहो ना, तो आप postal ballot से कर सकते हो, except दो resolution, except सबसे पहला, ordinary business, ordinary business आप postal ballot से नहीं कर सकते, और दूसरा, कोई भी ऐसा business जिसमें, right of director या auditor है, right of director या auditor to be heard, मतलब auditor या director को बोलने का मौका दिया जाएगा, उस resolution में, तो वो resolution आप postal ballot के थ्रू नहीं करवा सकते, ये दोनों के अलावा, कोई भी resolution, जो company की इच्छा है, वो company करवाना चाहे, तो postal ballot के थ्रू करवा सकती है, अब सब पोस्टल बैलेट का process क्या होता है, वो आपस से similar process होता है, ये सर लगबग, company क्या करती है, एक scrutinizer appoint करती है, और ये scrutinizer जो होता है, ये independent person होता है, ये scrutinizer company का employee नहीं हो सकता, ये scrutinizer क्या करता है, अपने सारे members को क्या बिजवाता है, polling paper बिजवाता है, polling paper घर पे बिजवाता है, और post से बिजवाता है usually, अब सर, ये जो member है अपना vote करकर के, ये polling paper वापस company के बास base देता है, आने के बाद scrutinizer उसको पूरा count करता है, count करने के बाद साथ दिन के अंदर report बनाता है, और सब कुछ वही provision है, एक बाद देख लेते हैं सर, polling paper, postal ballot के बारे में क्या क्या लिखा है, ये लिखाई कि postal ballot से आप कप-कप resolution पास कर सकते हो, लेकिन वो resolution नहीं पास कर सकते है, जो ordinary business है, या वो business जिसमें director या auditor का right to be heard है, ठीक है, अब सर, आप यहाँ दियान से देखो, polling paper में, आच्छा, postal ballot में important चीज़ हैं भाई, postal ballot में आप draft resolution बेजते हो, और सामने वाले के पास 30 days का time होता है, from the date of dispatch of the notice, जो आपका voting है, वो 30 days के अंदर हो जाना चाहिए, कितने दिन के अंदर, 30 days के अंदर, यह notice किसको बेजोगे, यह notice आप सिर्फ member को बेजोगे, आपको director और auditor को बेजने की जरुवत नहीं है, कौन से mode से बेजोगे sir, आप registered post, speed post या e-mode या courier से भी बीज़ देना कोई दिक्कत नहीं है, उसके बाद sir, notice आपको newspaper में चापना पड़ेगा, यह एक important provision है, newspaper में आप पूरा detail दोगे, wordnaculate language वाला और English language वाला, पूरा detail दोगे कि कबसे आपका voting शुरू होगा, कबसे आपका voting खतम होगा, और बाकी सारी चीज़े कि कि किस चीज़ पर resolution लिया जा रहा है, postal ballot अगर आपने, postal ballots आपको बेजना है, अगर date के बाद postal ballot मिला तो उसको invalid मान लिया जाएगा, और इस तरह की चीज़े आप अपने newspaper में बता रहे हो, फिर सर एक scrutinizer appoint होगा, scrutinizer में जो board of director है, वो board of director appoint करेगा, और scrutinizer जो है न, rule 20 जो अभी हम थोड़ी देर में पढ़ेंगे, और सर्फ सवाल ये postal ballot कहां कहां पे mandatory है, तो मैंने आपको बोला था याद कर लो, section 12, section 13, ये 2 section याद कर लो, 43, 48, 68, ये 3 section याद कर लो, section 12 और 13 क्या है, अगर आपका registered office change हो रहा है, या अगर आपका object clause change हो रहा है, या अगर आपका variation in terms of पैसा, जो आपने पैसा raise किया था, unutilized money है, अप terms change हो रहा है, तो उसके लिए आपको postal ballot लगेगा, उसके अलावा सर्, अगर आप क्या कर रहे हो, differential voting rights वाले shares issue कर रहे हो, variation in rights of shareholders कर रहे हो, या buyback कर रहे हो, तो ये सारी चीज़ों में आपको क्या लगता है दोस, postal ballot compulsory law में लिखा हुआ है, पर सर, दो companies को postal ballot नहीं करना है, पहला one person company, और दूसरा वो company जिसके members 200 तक है, चाहे वो public company क्यों ना हो, पर वो company जिसके members 200 तक है, उनको क्या नहीं करना पड़ेगा, उनको postal ballot से vote नहीं करना पड़ेगा, क्या नहीं करना पड़ेगा, बोलो जरा, उनको postal ballot से vote नहीं करना पड़ेगा, क्या तुमको मेरी बात समझाई, उनको कभी भी किसी भी matter ले, भले वो अगर variation of object clause भी कर रहे तो भी उनको postal ballot नहीं लगेगा 1% company और वो company जिसके members 200 या उससे कम है, समझे ठीक है सर, अब एक last section में आ जाओ, आपका section 108 section 108 किया है सर, remote e-voting के बारे में है, बहुत interesting provision है, मैंने इसके बारे में क्या बोला था आपको, postal ballot plus e-mode is equal to आपका e-voting सर, क्या होता है remote e-voting में मेरी बात ध्यान से सुनना, आप ना shareholder को notice बेशते हो, और shareholder को notice जो बेशते हो, उसमें आप shareholder को ये बोलते हो कि shareholder सुन general meeting शुरू हो रहा है 14th February को, पर अगर तुम चाहो ना तो general meeting के पहले भी घर बैटे-बैटे जहां पे तुम हो, जुस भी remote location पे हो वहाँ बैटे-बैटे आप remote e-voting कर सकते हो और उसके बाद आप आकर के चाहो तो meeting में भी vote कर सकते हो, आपके बस दो option है, दो option क्या है, घर बैटे-बैटे remote e-voting कर लो, या during the meeting vote कर लो, during the meeting कैसे vote करोगे sir during the meeting या तो postal ballot से हो जाएगा during the meeting या तो आपका electronic voting system से हो जाएगा, किसी भी तरीके से हो जाएगा, पर sir remote e-voting क्या होता है, जब आपका meeting शुरू होने वाला है न, उसके आपको कुछ समय पहले आपका voting शुरू करना पड़ेगा, remote e-voting minimum 3 दिन के ले होता है, कितने दिन के ले होता है मैंने, minimum 3 दिन के ले होता है और खतम का बोता है sir remote e-voting minimum 3 दिन का होता है, remote e-voting खतम का बोता है, जिस दिन आपका general meeting शुरू होता है उसके एक दिन पहले शाम को खतम हो जाता है, मतलब ये एक्जैम्पल में 30 February, 13 February, शाम को 5 बजे आपका remote e-voting खतम हो जाना चाहिए, सर remote e-voting में कौन लोग वोट करेंगे, remote e-voting में वो लोग वोट करेंगे, जो eligible shareholder है, eligible shareholder decide करने के आपको एक cut-off date निकालना हो सकता, ये cut-off date वाले दिन जो आपका register of members है, उसमें जित्ते भी shareholder है ना, वो remote e-voting में वोट करने के लिए eligible है, सर उसके बाद आप remote e-voting में वोट करोगे, मिरको एक बात बताओ, अगर 4 resolution था, 1, 2, 3, 4, क्या ऐसा हो सकता है, कि आप आधा अधुरा काम कर रहे हो, आपने दो resolution पर remote e-voting किया, बाकी दो resolution पर आपने remote e-voting नहीं किया, क्या ऐसा हो सकता है, सर ऐसा बिलकुल हो सकता है, आप दो resolution पर remote e-voting करके, बाकी दो resolution पर नहीं करो, तो वो भी चलता है, वो भी चलता है, समझे क्या, अरे बोलो मालिक, समझे क्या, हाँ सर, और उसके बाद रिमोटी वोटिंग कर दिया ना उसके बाद जनरल मीटिंग है तो आपने वोट कर दिया तो उसके बाद जनरल मीटिंग अटेंग कर सकते हो क्या जी हाँ बिल्कुल आपने वोटिंग कर लिया तब भी आप जनरल मीटिंग अटेंग कर सकते हो मैंने रिमोटी वोटिंग में favor मैं vote किया था, किसी resolution पे मैं फिर general meeting में जाके उसको change करके against में करना चाहता हूँ, क्या मैं change कर सकता हूँ law ने बोला, नहीं, इस तरह का game तुम नहीं किल सकते, एक बार तुमने vote कर दिया तो वो vote retract नहीं हो सकता पर sir, ये जो 2 resolution है, जिस पे मैंने vote नहीं किया था, क्या ये दो resolution पे vote कर सकता हो मैं आप, हाँ sir आप ये 2 resolution पे general meeting में vote कर सकते हो, उसके बाद क्या होगा sir आपका दोनों voting हो गया, कौन सा दोनों voting ये general meeting के दौरान एक voting हो गया, और general meeting के पहले remote e-voting हो गया, ये दोनों voting जब खतम हो तो उसके बाद scrutinizer आएगा और scrutinizer क्या करेगा सबसे पहले general meeting का votes count करेगा जब तक general meeting का votes count कर रहे तब तक remote voting का votes वोट जो है वो secret रहेगा उसके बाद क्या करेगा witness के presence में remote voting का result खोलेगा और remote voting के vote गिनेगा अब सर स्कूतिनाइजर को remote voting का और सारा vote गिन करके report बना के देना पड़ता है साथ दिन नहीं क्यों तीन दन सर क्योंकि तीन दन यहाँ पर आपको बहुत है क्योंकि यहाँ पर सारा electronic लिए तो आपको कोई manual paper collection नहीं करना पड़ता है आपका पूरा आसानी से calculation हो करके आ जाता है तीन दन के अंदर chairman को report दोगे chairman उसको counter sign करेगा और उसके बा scrutinizer को पता कैसे चलेगा scrutinizer dual voting prevent कैसे करेगा कि एक इंसान दो दो बार vote ना करे उसके लिए sir scrutinizer को एक basic report चाहिए होगा as on the date of the meeting उसको आपको एक basic report देना पड़ेगा कि कम से कम उस इंसान का नाम तो बता दो जिसने vote किया है और किते resolutions में vote किया है वो तो बता दो ताकि मेरे ना हो जाए समझे क्या और इसके बारे में इस चीज़े में आपको बता ही ना सारा आपको दो newspaper में चापना पड़ेगा उसमें आपको सब बताना पड़ेगा कि remote voting शुरू कब हो रहा है खतम कब हो रहा है मैंने example practical example दिखाय था आपको ना top date क्या होगा वो सारी चीज़े मे और वो company जिसके 1000 या उससे जादा members है या debenture holders भी होता है या 1000 से जादा members है पर सर निधी company और institutional investor वाले company को न remote voting का provision देने की कोई जरुवत नहीं है निधी company और institutional voting वाले companies को सर आप notice बेजो के सारे members directors को ही सारे basic point है आप समझ गए बस सह मैं को एक last point बता दो फिर आपका ही section खतम हो गया मान लो 14th February को meeting था 11th February को remote voting शुरू हुआ 14th February को meeting खतम हो गया उसके बाद 17th February को क्या हुआ चेर्मेन को report गया और चेर्मेन ने 17th February को ही declare कर दिया result मेरे को बताओ ये resolution किस दिन पास्ट माना जाएगा what will be the date on which such resolution is deemed to be passed it will be deemed to be passed on 14th February 14th February को ये resolution पास हुआ है ऐसा माना जाएगा समझे क्या तुम कुछ भी 14th February को ये resolution पास हुआ है ऐसा माना जाएगा ठीक है क्यों सर देट जेनरल मीटिंग विल बीड़ डेट ओफ रेजल्यूशन चलो सर आगे बढ़ते हैं सर यहां तक समझ आया क्या चीज़ें समझ आ रही है क्या बस बताओ मिर को दोस्तों बताओ चीज़ें समझ आ रही है क्या प्लीज बोलो हां या नही ठीक है आगे सर सेक्षें 11 का मैं आपको मेरे नोट सा पढ़ा रहOUT है जो लोग बात में रही मिलेटीं देखने हैं अगर तुम्हारे पास यह नोट से तो इसगो कर लो बत सरी ये section 111 note से ही पढ़ना important है, sir section 11 क्या है circulation of members resolution, यहाँ पर आपको conceptual clarity बहुत important है, दो चीज़े हो रही है, मैं member हो company का, या तो मैं एक नया resolution पास करवा रहा हूँ, नया resolution प्रपोस कर रहा हूँ, या फिर मैं जो existing resolution है, उसमें कोई नया statement आड करवाना चाहता हूँ, तो अगर इस तरह की कोई चीज़े है न, तो request of member to the company, member को company को request करना पड़ेगा, sir एक member request करेंगे तो चलेगा क्या, नहीं कम से कम section 100 वाली limit होनी चाहिए, section 100 वाली कौन से limit, वो जो लोग पूरा-पूरा meeting बुलाते रहे न, वो वाली limit, जो आपका company having share capital है, तो 1 tenth of paid-up share capital, not having share capital है, तो 1 tenth of voting power, वो company को notice देंगे, क्या notice देंगे, कि भाया, company को बोलेंगे, कि company give notice to members of resolution intended to be moved, अगर मैंने 4 resolution pass हो रहे तरह, मैंने एक resolution 5 propose किया, तो वो पांचवर resolution का notice देने के लिए मैं बोल सकता हूँ, या फिर मैंने कोई extra अगर statement दिया, तो उसको circulate करवाने के लिए भी मैं company को बोल सकता हूँ, पर अगर मैं कोई चीज बोल ली है न, तो company bound हो जाएगा, अगर ये दो condition meet होते हैं, सबसे पहला ये जो request आ रहा है न, वो signed है, और deposit हो गया कप, जिस दिन meeting है उसके कम से कम 6 हफता पहले, अगर आप एक नया resolution propose कर रहे हो, और जिस दिन meeting है उसके कम से कम 2 हफते पहले, अगर आप existing resolution में अपना statement add करवाने की बात कर रहे हो, सर इसको हम लोग class में 40 minute तक पढ़ते हैं, revision में मैं आप से को इससे जादा समझा, नहीं पाऊंगा, उमीद है आपको समझ आ रहा होगा, आपको याद है resolution 1, 2, 3, 4 था, तो हमने बोले है resolution 5 add करना है, और resolution 2 पे statement add करना है, तो resolution 5 add करना मतलब 6 हफते पहले notice देना पड़ेगा, और अगर एक statement add करना है, तो आपको 2 हफते पहले notice देना पड़ेगा, और उसके साथ आपको खर्चा भी deposit करना पड़ेगा, जो भी expense आपको लगता है, पर सर ये statement जो है न, अगर ऐसा लग रहा है कि आप इसको abuse करने हो, for securing needless publicity, क्या बोला मैंने, if the statement is being abused to secure needless publicity, तो उस case में क्या होगा बिटा, उस case में central government को application जाएगा, और central government ये order दे देगा, कि आपको वो statement circulate करने की जरुवत नहीं है, अगर statement क्या use हो रहा है, to abuse to secure needless publicity, उसके बाद सर मैंने क्या बोला आपको, उसके बाद मैंने एक चीज आपको बहुत interesting चीज बोली थी, कभी-कभी क्या होता है, आपका notice आने के बाद, notice आने के बाद directors क्या करते थे, 6 हफते का gap होना चाहिए, meeting में और notice के बीच में, वो क्या करते थे, notice आने के बाद, अगले दिन meeting का notice बेच करके, AGM बुला लिया, अब AGM बुला लिया 21 दिन के अंदर, तो जिस दिन AGM हो और जिस दिन notice आया, उसमें gap बहुत कम हो जाता था, 6 हफते का gap तो बचता नहीं था, तो law ने बोला, अगर जिस दिन notice आया, उसके बाद, अगर AGM का notice गया है, और उस वज़े से notice और AGM के बीच में, 6 मेने हफते का gap नहीं है, तो भी इसको valid notice माना जाएगा, ये नहीं बोल सकते कि 6 हफते पहले नहीं आया, तो ये notice को consider नहीं करेंगे, अगर notice आने के बाद AGM का notice जा रहा है, तो भी उसको valid AGM, valid notice माना जाएगा, valid request माना जाएगा, और अगर default होता है, तो company और officer इन default को 25,000 रुपे की penalty लगेगी, ये आपका है सेक्शन 111, सेक्शन 11 क्या है, circulation of members resolution, जहांपे आप members के resolution को circulate करवा रहे हो, ठीक है, चलो, उसके बाद सर आजओ, बहुत simple simple section पर, OR और SR पर बहुत simple है, ordinary resolution क्या होता है, वो जहांपे notice properly send किया गया है, और votes in favor जो है, वो votes in against से जादा है, और special resolution क्या है, जहांपे notice भेजा आपने, notice में आपने बताया कि हमको SR पास करना है, और वहाँ पर votes in favor जो है, votes in against कि 3 times से जादा है, votes in against कि 3 times से जादा है, तो फिर उस case में आपको, उसको special resolution माना जाएगा, सर्व में एक बात बताओ, क्या ऐसा है क्या कि ordinary business में OR लगता है, और special business में SR लगता है, नहीं जी, बिल्कुल भी ऐसा नहीं है, आप ordinary business में भी SR लगाते हो, कभी-कभी जहाँ law में लिखा है, और special business में भी OR लगता है, जहाँ law में लिखा है, सर्, एक exam का question आपको याद होगा, अगर आया था, कि क्या एक साथ आप 2 से जादा resolution को एक साथ approve करवा सकते हो, तो आपको याद है 9 resolutions वाले question था question bank में, तो सर्, आपके एक साथ एक से जादा resolution अप्रूब करवा सकते हो, law में ऐसा कही restriction तो नहीं है, पर अगर directors के appointment की बात करें, तो एक resolution में एक ही director appoint हो सकता है, आप resolution को club नहीं कर सकते, तो सर्, अगर directors की बात नहीं कर रहें, तो आप club कर लो, पर अगर directors की बात कर रहें, तो एक resolution में एक ही director appoint होगा, अब सर्, उसके बाद हमेशा याद रखना, जब आप votes in favor और votes against count कर रहे हो, क्या बोला मैंने, जब आप votes in favor और votes against count कर रहे हो, तो आपना सर्, वो लोगों को नहीं गिनोंगे, जिन्होंने refrain from voting कर दिया, मतलब क्या, अगर 100 member हैं, 50 member ने favor में vote किया, और 49 member ने against में vote किया, और एक member ने vote ही नहीं किया, तो सर्, एक member जो vote नहीं किया ना, उसको आप गिनोंगे ही नहीं, आप सर्, vote in favor और votes in against को देखोगे, जिन्होंने reframe कर दिया, उनको count नहीं करोगे, उसके बाद सर्, आजो section 115 पे, बहुत important section और बहुत आसान section है, सर, law क्या कहता है, अगर एक कोई member है, वो अगर चाहे, तो company को special notice दे सकता है, कुछ चीजे करवाने के लिए, सर, law में दो ऐसी जगा है, जहाँ पे special notice की बारे में बात किया गया है, पहला, appointment of auditor other than retiring auditor, और दूसरा, removal of director, ये दो चीजों के लिए आपको क्या लगेगा, ये दो चीजों के लिए आपको special notice लगेगा, special notice कौन देता है, सर, दन है, उसके कम से कम 14 days पहले दोगे, लेकिन maximum 3 मेने पहले देना, उससे जादा पहले मत देना, मतलब अगर ये आपका general meeting है, और ये 14 days पहले है, और ये 3 मेना पहले है, तो आप इस समय पे notice कभी भी दे सकते, उसके पहले नहीं दे सकते, उसके बाद नहीं दे सकते, ये notice company के पास आने के बाद, company क्या करेगी, कम से कम 7 दन का, at least 7 days का notice किसको देगी, members को देगी, और members को बोलेगी, सुनो members, हमारे पास ना special notice आया है, उन shareholder से, जो इत्ती shareholder रखते हैं, और वो लोग propose कर रहे हैं, ये following resolution, तो हम आपको बता करके रख दे रहे हैं, ताकि आप meeting में आ करके, resolution पास कर सको, ये होता है सर, special notice का provision, एक बार देख लो सर, special notice कौन देता है, special notice देते हैं, वो members, जो कम से कम, एक परसें वोटिंग पावर होल्ड कर रहे है, या paid up share capital होल्ड कर रहे हैं, 5 लाक या उससे ज़्यादा, सर एक बार मैं आपको life में clarity देता हूँ, for once and all, paid up share capital 5 लाक से ज़्यादा होना चाहिए, कम नहीं, कम नहीं, ज़्यादा होना चाहिए, इसका interpretation में confused बात होना, तुम simple यह समझो, paid up share capital of more than 5 लाक रुपीज, अगर है, तो आप notice दे सकते हो, notice जो है वो आप 14 दिन पहले दोगे, लेकिन 3 मेने से ज़्यादा पहले नहीं दोगे, उसके बाद company notice members को देगी, 7 दिन पहले, और यह 7 clear days है, क्योंकि इसमें date of dispatch, और date of meeting जो है, वो ignore हो जाएगा, सर आपको newspaper और website में भी डालना पड़ेगा, और आपको, यह जो newspaper और website में publish कर रहे हो, यह कम से कम 7 दन पहले publish, कम से कम 7 दन पहले जो है, publish करना होगा, ब्लर हो गया था, अब मेरी बात सुरो, सर, यह जो special notice का provision है, यह दो section में लिखा है, एक तो section 140, जो बात करता है, appointment of auditor, other than retiring auditor, और दूसरा section 169, जो बात करता है, removal of director के बारे में, यह दो case में आपको special notice लगता है, सर, सर याद हुआ section 115, special notice कब लगता है, याद हुआ के दो बार पढ़ लिया हमने, उसके बाद सर, आजो section 116 पे, section 116 क्या बोलता है, कि अगर आपने adjourned meeting में कोई resolution पास किया है, तो उस resolution का पास होने का date, adjourned meeting वाला ही माना जाएगा, ना कि original meeting, सर देखो वैसे तो, adjourned meeting is merely a continuation of the original meeting, कुछ भी नहीं है, बस continuation है, पर फिर भी अगर adjourned meeting में, अगर कोई resolution पास हो रहा है, तो उसको उसी दिन पास माना जाएगा, उसको कोई पहला prior date पे past नहीं माना जाएगा, उसके बाद सर, section 17 पे आजो, section 17 पे आजो, section 71 17 बहुत आसान है, मैंने class में आपको इसको, 3 part में divide करके बताया था, मैंने बताया था, एक company जो है ना, वो ROC को, बहुत सारे resolutions और बहुत सारे agreements की copy फाइल करती है, कोई भी resolutions या agreement आपने enter किया, तो आप 30 days के अंदर ROC को फाइल कर दोगे, सर, कौन से resolution, आपका special resolution हो गया, कोई भी other resolution हो गया, जिसमें, मानलो unanimous resolution हो गया, जिसमें सारे shareholder का consent चाहिए, या कोई भी class of shareholder का approval resolution पास किया है, यह सारा आप फाइल करोगे ROC को, उसके अलावा सर, आपका कोई भी board resolution अगर है, तो वो भी file करोगे आप, और खास करके section 173 वाला board resolution है, तो वो भी file करोगे आप, उसके अलावा सर कोई agreement है, जिसमें आप managing director को appoint कर रहे हो, या उसको change कर रहे हो, या उसके terms को vary कर रहे हो, तो यह agreement भी file करोगे आप, उसके अलावा, आपने कोई resolution, कोई भी और agreement में enter किया, और क्योई भी other resolution है, वो सारी चीज़े, आप file करोगे ROC की पास, सर जब आप ROC की पास file करते हो न, तो याद करो एक section 399 था, जो कहता है, फिर ये एक constructive notice वाला provision लग जाता है, और ये एक public document हो जाता है, जो public knowledge में होना चाहिए, इस तरीके से एक provision लिखा हुआ था, दोस्तों पर, पर, अगर आप section 179 subsection 3 की बात करो, अगर आप section 179 subsection 3 की बात करो, तो 179 subsection 3 की बात क्या है, law ये कहता है कि 179 3 वाले resolutions जो है, वो company ROC को file तो करेगा, लेकिन ये वाले resolutions जो है, कोई member access नहीं कर पाएगा, कोई भी इंसान access नहीं कर पाएगा, ये confidential information रहेगा, file ज़रूर करेंगे, पर public knowledge वाले document नहीं रहेगा, वो जो section 179 subsection 3 में file हुआ है, पर ये भी जो मैंने provision आपको बताया न, it will not apply, it will not apply in some specific cases, यहाँ पर देखो क्या है specific cases, ये नहीं समझ आये, तो जाने दूपस इतना simple सा provision याद कर लो, कि बहुत सारा document आपको file करना पड़ेगा, एक और चीज़ आपको file करना पड़ेगा, अगर आपने company का voluntary winding up किया, company बंद किया, तो उसका भी resolution आपको file करना पड़ेगा, आरोसी के पास 30 दिन के अंदर अंदर, सर ये जो filing आप करोगे, 30 दिन के अंदर, MJT 14 फॉर्म में करोगे, और अगर आपका failure हो जाता है, तो आपको 10,000 रुपे का base penalty, 1000 रुपे पर डे आप टूआ maximum of 2 लाक लगेगा, और officer in default को same penalty, अप टूआ maximum of 50,000 रुपे लगेगा, ये penalty हमने पहले भी आता हुआ देखा है, section 117 क्या है, circulation of members resolution, जाप आप resolution और agreement और voluntary winding up पाला resolution, सारा जाके आरोसी को 30 days के अंदर दे रहे हो, अरे बोलो समझे क्या मालिक, हाँ की नहीं, बोलो समझे की नहीं, अब सर आपका अगला खास समखास, section 118 और 119, अभी तक भी अगर कुछ नहीं सुना ना, खड़े हो जाओ एक टांग पे, और सर एक बार मेरे लिए एक बार लाइक जरूर ठोक देना है, यार वीडियो को, comment जरूर कर देना, आपको revision कैसा लग रहा है, पताओ पहुचाओगी कि नहीं, अपने दोस्तों के साथ, तुम जरूर पहुचाओगे मेरे को पता है, अब मेरी बात सुल्लो सर, section 118 क्या है, 118 बात करता है, minutes के बारे में, सर इतना detailed revision, और इतना बिना बकवास कियावा revision, मैंने तो नहीं देखा हास तक किसी का, आपने देखाए क्या, आपने देखाए क्या, 2-2 गंटे में ऐसे chapter खतम हो जा रहे हैं, जो 12-12 marks के आते हैं, और बिना एक provision छोड़े, सर, section 118 क्या है, दोस्तों 118 बात करता है, minutes of the meeting के बारे में, minutes of the meeting के बारे में, सर, minutes of the meeting के बारे में, क्या provision इस ध्यान से सुनना, सर, हर company को ना, हर meeting का, general meeting हो गया, आपकी creditors का meeting हो गया, directors का meeting हो गया, या उनकी committee का meeting हो गया, या postal ballot से जो resolution पास किया था, इन सबका minutes बनाना पड़ता है, सर, minutes का बता होगे, जब आपका meeting खतब हो जाता है, उसके 30 days के अंदर आप minutes बनाओगे, और minutes बना करके आप store करोगे, सर, ये minutes में आप क्या information डालोगे, जैसे कि आपको कुछ special बाते बताता हो, जैसे कि director की meeting है, तो उसमें आपको ये बताना पड़ेगा, कौन-कौन director present है, और जो भी resolution pass हुआ है, जब resolution pass हुआ है, तो कौन-कौन dissenting directors है, dissenting directors मतलब क्या, जो उस resolution को मना कर रहे थे, क्या-क्या-क्या, resolution जो है, जो director है, जिन्नोंने उस resolution pass होने के बावजुद, उसको मना किया, तो dissenting directors का भी आप क्या लिखोगे, उसमें नाम लिखोगे और सर उसके अलावा postal ballot से अगर आप resolution पास कर रहे हो तो postal ballot के resolution में आप ये बताओगे किता valid votes आया था उसमें resolution क्या आया, favor में आया अगे इसमें आया, ये सारी चीज़े आप अपने minutes में लिखोगे, सर minutes में लिखने के बाद क्या होगा, चीज़ें आपको मैं यहां से बताता हू, minutes में आप क्या डालोगे minutes are nothing but a fair and correct summary of the proceedings, अब सर उसके बाद मेरे को एक बाद बताओ, दो डिरेक्टर लड़ाई कर रहे थे एक दूसरे से, और लड़ाई करते हैं तो लोग ना भाई, सर एक तो होगया आपका जो defamatory है, defamatory मतलब किसी का नाम खराब हो रहा है दूसरा अगर irrelevant है, मतलब उसका minutes में आने का कोई sense ही नहीं बनता, और तीसरा derogatory है, derogatory मतलब क्या उससे company का detrimental to the interest of the company, मतलब उससे company का अगर नुकसान होता है, अगर detrimental to the interest of the company है, तो ये तीनो case में, chair person जो है न, वो company secretary को बोल करके minutes में से कोई भी चीज़ हटवा सकता है ये chair person absolute discretion है तो सर एक line में बोलू, तो minutes of the meeting में कुछ चीज़े आएगी या नहीं आएगी, वो chair person का chair person का जो है, वो absolute discretion है वो अखेले-अखेले decide कर सकता है पर अगर वो matter defamatory है, irrelevant है या detrimental है, तो उसको आप नहीं लोगे, अपने minutes of the meetings में उसके बाद सर, minutes जो होता है वो evidence of the proceedings होता है मतलब अगर minutes में लिखा है, resolution पास हुआ है, तो resolution पास हुआ है भाई ने बोला, बापू दिखते हैं, यानि कि दिखते हैं उसके बाद सर, मेरी बात सुनो unless the contrary is proved, it shall be deemed that अगर minutes में कोई चीज लिखी है, तो meeting बुलाई गई, proceedings हुई, और सारा appointment जो है, वो valid है अब सर, अगर आपने minutes of meeting maintain करने में default कर दिया, तो 25,000 का penalty लगेगा company का और 5,000 का लगेगा, पर अगर आपने minutes के साथ tampering किया, छेडशाड की ना, यह बहुत important है, अगर आपने change किया तो फिर सर, आपको 2 साल तक की jail होईगी and आपको 25,000 से का fine लगेगा, यह last वाला जो line है, इसको last वाला penalty important mark कर लो, any person who has been tampering with the minutes will be liable for a jail of 2 years and fine 25,000 to 1 lakh rupees, minutes के बारे में कुछ और बाते बताओ, दूसर आपको हर meeting ले आपको distinct minute books रखना पड़ेगा, मतलब क्या general meeting का book अलग, board meeting का book अलग, और उसके अलावा बाकी अलग, general meeting के book में जैसे जैसे general meeting होगा, उस minute में आप pages add करते जाओगे, तो अलग-अलग minutes book आपको maintain करना पड़ेगा, अगर सर postal ballot के through, अच्छा, minutes के अंदर आप 30 दिन के अंदर entry करोगे, postal ballot के through अगर हो रहा है, तो आप उसमें बताओगे minutes का provision कैसे याद करना है, minutes should be prepared, held, sorry, kept and preserved, ये तीन चीज़ थी न, ऐसा कुछ था, अब मेरी बात सुनो, सर, sign कौन करेगा minutes को, अगर board meeting का minutes है, तो इस board meeting का chairperson sign करेगा, या फिर next board meeting का chairperson sign कर लेगा, कोई problem नहीं है, पर सर, अगर आपका general meeting meeting का minutes है न, तो इस general meeting का chairperson sign करेगा, पर अगर ये chairperson की death हो गई, या inability हो गया, या कुछ भी हो गया न, तो सर, आपका कोई भी authorized director sign करेगा, ऐसा नहीं है कि अगले वाले general meeting का chairperson sign करेगा, बिल्कुल भी नहीं सर, authorized director sign करेगा, क्यों, क्योंकि याद general meeting तो साल में एक बर भी हो सकते हैं, अगले साल तक खोड़ी wait करेगे, authorized director से sign करवा दे, similarly सर, अगर postal ballot की बात है, तो postal ballot में ये दोनों provision mix हो जाते, तो आपका जो board of director है, उसका chairperson sign करेगा, पर अगर वो नहीं है, तो कोई भी authorized director sign करेगा, सर, आप अगले meeting का wait नहीं करोगे, तो सर, ये जो तीसरा वाला point है, वो पहले का और दूसरे का combination है, तो सर, इस तरीकी से आपका minutes sign होता है, अब मैं आपको बता दू, आपका minutes का जो हर page होता है, उसमें या initial डाल सकते हो, या sign डाल सकते हो, हर page में initial डाल दो, या sign डाल दो, initial मतलब क्या सर, ये मेरा initial हो गया, और sign मतलब क्या, मैंने पूरा नाम लिखा, अब सर, initial और sign में आपने डाल दिया, पर जो last page होता है, वो हमेशा जो है, signed होना चाहिए, last page हमेशा क्या होना चाहिए, signed होना चाहिए, समझे पढ़ो सर अब सर उसके बात करते है minutes को preserve करने का क्या minutes को preserve करना important है जी हाँ सर बहुत important है और बहुत ध्यान से सुनना दो minutes की बात कर रहे है एक तो general meeting वाला एक board के वाला सुनो जो general meeting वाला है वो आप registered office में रखोगे उसके अलावा कहीं नहीं रख सकते पर जो board meeting का minutes है न उसको आप registered office में या कहीं भी और जहाँ आपकी इच्छा वहाँ पे रख सकते हो सर इसको आप permanently preserve करोगे मदब forever preserve करोगे और CS या director duly authorized के custody में छोड़ दोगे सर इसमें important ध्यान देने वाली बात यह है general meeting का जो minutes होता है न उसको members देख सकते तो उसको आपको registered office में ही रखना पड़ेगा पर board meeting का जो minutes है न उसको normal members नहीं देख सकते तो आप इसको जहां रखना चाहो बहार रखनो कोई problem नहीं है such other place as the board may decide उसके बाद सर एक provision है जो मैं आपको बस यूँ ही बता दिता हूँ कि अगर section 8 company के case में यह पूरा का पूरा provision आपको नहीं लगेगा मतलब minutes का provision नहीं लगेगा except that minutes may be recorded within 30 days of conclusion of every meeting मतलब आप चाहो तो कर सकते हो in case of company where AOA provides for confirmation मतलब सर तर section 8 company को minutes का provision mandatory नहीं है पर अगर company चाहे तो minutes बना करके रख सकती है 30 दिन के अंदर उनको minutes में data डालना पड़ेगा सर यह पूरा का minutes का provision था मेरी बात ध्यान से सुन लो बहुत आसाने important बाते क्या याद रखनी आपको minutes में data कित्ते दिन के अंदर जाता है सर आप जबाब दो minutes में data कित्ते दिन के अंदर जाते है 30 days के अंदर minutes में data चला जाता है minutes maintain करोगे अब permanently preserve करोगे और किसके custody में रहेगा कहाँ पर रखोगे यह सारी चीज़ें यहाँ पर लिखी हुई है बताओ आपको समझ आया की नहीं आया सर आया की नहीं आया आप section 119 कहता है inspection of minutes क्या आप minutes का inspection कर सकते हो जी हा सर इंस्पेक्शन जो है ना minutes का सिर्फ और सिर्फ members कर सकते है members के अलावा कोई और generally inspect नहीं कर सकता inspection कौन कर सकता है sir general meeting का minutes कर सकते हो resolution by postal ballot कर सकते हो जो registered office में रखा है inspection कर सकता है member बिना किसी charge के during business hours और अगर आप चाहो तो business hours को 2 गंटे से कम कर सकते हो लेकिन 2 गंटे से कम मत करना सर क्या कोई minutes का copy भी मांग सकता है जी हाँ बिल्कुल आप fees का payment करके copy मांग सकते हो और अगर आपने copy मांगा है तो company उसको साथ दिन के अंदर 7 working days के अंदर company को जमा करना पड़ेगा कित्ते दिन के अंदर 7 working days के अंदर company को आपको minutes भिजवाने पड़ेगा ठीक है पर sir law में ये लिखाए कि अगर आप soft copy का demand कर रहे हो और वो भी minutes जो पिछले 3 financial year में से कोई सा था तो sir law कहता है आपको free of cost मिल जाएगा अगर आप soft copy मांग रहे हो और पिछले 3 साल का मांग रहे हो आपको free of cost मिल जाएगा sir बस खतम होने वाला है जाना नहीं खतम होने के बहुत खुशी होईगी बस जाना नहीं मेरी बात सुनलो sir if inspection is refused then there will be a penalty अगर sir आपको inspection मना कर दिया गया है तो आप tribunal के पास भी जा सकते हो tribunal order देगा और order में आपको immediately inspection करने मिल जाएगा या फिर आपको immediately copy बिजवा दिया जाएगा अगर आप tribunal के पास जा रहे हो tribunal ने order दिया पर एक चीज़ ध्यान रखना minutes को जो हम जाकर के inspect करते है न वो सिर्फ और सिर्फ member जा सकता है member के अलावा कोई नहीं जा सकता member किसी और को authorize नहीं कर सकता sir section 120 आप please खुझ से पढ़ ले न और section 122 आप खुझ से पढ़ ले न मैं आपको section 121 पढ़ा रहा हूँ last section 120 आप खुझ से पढ़ ले न section 120 इंपोर्टन है वो मैं आपको बता रहा हूँ law क्या कहता है सुनना जब भी एक company का AGM खतम हो जाता है न तो AGM खतम होने के 30 days के अंदर आप एक report बनाओगे on AGM और आप ROC को फाइल करोगे sir ये जो आप report बनाओगे ये MGT 15 form में बनाओगे और 30 days के अंदर फाइल करोगे ये report में आप क्या बताओगे आप बताओगे a bold MCQ bold MCQ क्या है sir आप बताओगे agent हुआ था क्या meeting आप बताओगे क्या business transact हुआ था बाकी चीज़े क्या law का compliance हुआ कोई आपका आपका D का क्या था में को याद नहीं है M आपका minutes of the meetings के बारे में बताओगे C आपके सारे आपकी chairperson कौन था वो बताओगे Q कोरम meet होता ही ये आप बताओगे ये a bold MCQ में ये सारी चीज़े आप बताते हो किसको बताते हो sir आरोसी को बताते हो 30 days के अंदर अब bold MCQ Sir ये जो report है ये कौन देता है याद रखना ये report जो है सिर्फ और सिर्फ listed companies देते है Listed public company सिर्फ ये report देती है उसके अलावा किसी को भी ये report देने की जरुद नहीं है तो law में क्या लिखा है sir Report on AGM हर listed company 30 days के अंदर MGT 15 में report देती है subject to a maximum of 1,00,000 रुपे Sir सुनो ये जो report है ये minutes का replacement नहीं है minutes तो आपको देना ही पड़ेगा साथ में आपको ये भी देना पड़ेगा Sir सबसे important सवाल ये report को sign कौन करता है Sir ये report को एक chairman और company secretary sign करता है दोनो CM and CS और अगर CM sign नहीं कर पा रहे है तो दो director sign करेगा उसमें से भी अगर company में आपके MB है तो MB sign करेगा तो मैंने क्या बोले ये important है chairman sign करता है company secretary sign करता है मैंने आपको class में homework बनाने बोला था signature का summary तीन जगा signature आता है क्या आपने वो summary बनाया किसी ने मैंने आपको class में एक summary बनाने बोला था a bold mcq a bold mcq क्या हो गया adjournment business transacted others law का compliance details of the ha details of the meeting meeting कहा हुई थी कब हुई थी उसके बाद bold mcq m क्या हो गया number of members attending forum हो गया और chair person के बारे में हो गया ये सारी चीज़े आप अपने annual report में देते हो और आप उसको AGM में file कर देते हो दोस्तों आपको एक बात बताओ एक 105 के बाद से में class चुट्टी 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 का सोच रहा हूँ क्योंकि मेरे ठीक नहीं लग रहा था मेरा पेट दुख रहा था मेरे को ऐसा अजीब सा लग रहा है बहुत जादा पर मैंने सूचा यार अभी शुरू किये है न तो खतम करके ही छोड़ते और मैंने खिस्ते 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 खतम कर लिया ठीक है मेहनत लगी पर अब मेरे को बहुत अच्छा लगेगा मेरे को पता है मेहनत लगी पर मेंको बहुत अच्छा लगेगा after every section I wanted to let go after every section I wanted to stop the class but मेरे तबित खराब होने सा आपकी पड़ाई नहीं रुखनी चाहिए यह इसका intent ही है था क्योंकि आपको exam लिखना है आपको paper देना है आपको test लिखना है तो दोस्त मैंने तो कर लिया है अब जो मैंने बोला था आपको अब आपकी बात है ठीक है प्लीज अच्छे से पढ़ लो और एकदम must करके इसको revise करके यह पूरा का पूरा chapter जो है इसको खतम कर दो ठीक है चलो sir session यहीं खतम करते हैं अगर सही में आपको ठीक है चलो guys thank you bye bye तो पढ़लो चलो शुडू करते हैं sir rapid revision हमारे chapter dividend का क्या आप तयार है पक्का चलो sir dividend मतलब क्या होता है अगर generally speaking dividend मतलब company का distribution of profit अगर company ने कमाया profit वो अपने members को बात रहे तो dividend क्या dividend हम अपने creditors को भी दे सकते है क्या dividend हम अपने debenture holders को भी दे सकते हैं नहीं dividend किसको मिलता है sir dividend मिलता है share holders को तो dividend is basically distribution of profit dividend कहां defined है sir section 2 clause 60 में dividend कहां defined है 2 clause 2 clause 35 में 2 clause 60 में क्या था sir ठीक है थोड़ा confidence 2 clause 85 में क्या था small company 2 clause 87 27 2 clause 6 21 2 clause 60 2 clause 60 officer and default तो dividend जो है first वो two clause 35 में dividend के बारे में लिखा हुआ है dividend का definition देखो क्या मस्त लिखा है इन्होंने लिखा dividend includes interim dividend वा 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 क्यों sir क्यों ऐसा लिखा इन्होंने dividend includes interim dividend क्योंकि जैसे ही आगे चलके दिविडेन के सारे provisions बता हैं तुमको समझ आना चाहिए कि यह जो provision dividend को applicable है यही provision interim dividend को भी applicable होता है अब सर्में को एक बात बता हो कितने तरह के dividend होते हैं dividend दो तरह के होते हैं इंटरियम डिविडेन्ट एक होता है मतलब क्या सर एक Financial Year सर से Related जो डिविडेंट होता है वह फाइनल डिविडेंट होता है तो मानलो आपका Financially 22 22 उसका बाद में AGM हुआ वह AGM में जो डिविडेंट तुमने डिकलेर किया वह क्या होता है फाइनल डिविडेंट होता है अब सर फाइनल डिविडेंट कौन declare करता है तो final dividend को recommend board करता है और declare shareholders करते है recommend कौन करता है board करता है declare कौन करता है shareholder करता है मतलब अगर मान लो अगर मान लो board of director ने recommend ही नहीं किया dividend बोले इस साल हम dividend देंगे ही नहीं तो क्या shareholder dividend declare कर सकते हैं नहीं sir अगर recommend करोगे तभी dividend declare होगा अच्छा board of director ने recommend किया 10% dividend देंगे, क्या shareholder यह बोल सकते हैं, हाँ 10% dividend देंगे, क्या shareholder ऐसा बोल सकते हैं, बिल्कुल बोल सकते हैं, पर क्या shareholder यह बोल सकते हैं, नहीं 10 नहीं, हम तो सर्फ 8% dividend देंगे, क्या ऐसा बोल सकते हैं shareholder, हाँ सर वो भी बोल सकते हैं, पर क्या shareholder यह बोल सकते हैं, 10 नहीं हम वारे बहुत profit हुआ हैं हम इस बार 12% dividend देना चाहते हैं नहीं sir board जितना recommend करता है ना उतना या उससे कम shareholder अप्रूफ कर सकते हैं उससे जादा दे ही नहीं सकते अगर board ने recommend ही नहीं किया तो shareholder dividend दे ही नहीं सकते क्यों sir क्योंकि board धंदा चला रहे ना board of director business चला रहे उसको पता है पैसों को dividend में बाते हैं कि पैसों को further invest करें कि इसको पता है board तो board dividend recommend करेगा declare कॉन करेगा shareholder और जितना board ने declare recommend किया उससे कम ही पर सब दूसरे तरह आता है interim dividend interim dividend मतलब क्या दो AGM के बीच में अगर कोई भी dividend declare हो गया ना तो वह interim dividend होता है अभी दो तीन दिन पहले अभी दो तीन दिन पहले हिंदुजा करके IT company है if I'm not wrong उन्हों ने dividend declare कि किस चीज़ का dividend कि अभी दो quarter कहतम हुआ है मन्त तीन महने वाला quarter तो दो quarter खतम हुआ है तो quarter खतम होने के वाद उनको दिखा profit है अभी कौन सा quarter पता नहीं अभी वह रात वाला quarter था अफिर लगा हाँ हाँ बहुत profit है और डिविडेंट डिक्लेर कर दिया कि सही में profit था वह पता नहीं पर समझो दो quarter खतम हो गया उनको दिखा अरे भारी profit है तो उन्होंने बोला चलो dividend declare कर देते हैं तो यह डिविडेंट क्या AGM में है अभी तो भी declared हो रहा है तो इसको क्या केते इंटेरम डिविडेंट को बाद बताओ है फाइनल डिविडेंट मैंने डिक्लेर कर धी कियाРЕख दिक्लेर होता है यहाँ आक्छा डिवेडेर रेसपांस आता है गया और यह पे जाने अक्पना दिन बाद मैंने बुला आछ पैसे देने होते गां минут दूँगा छोड डिविदेंट रिवोक कर दो क्या तुम डिविदेंट कैंसल कर सकते हो तो sir point is dividend once declared cannot be cancelled एक बार बोलो dividend once declared cannot be cancelled पर board of director ने interim dividend declare किया था बात में उन्होंने बोला चलो cancel कर रहे हैं नहीं देंगे क्या board of director interim dividend डिविदेंट कैंसल कर सकता है sir board of director नहीं कर सकता बोल्ड ओफ डिरेक्टर को अगर करना है ना तो उसको शेरोल्डर का अप्रूवल देना पड़ेगा और सारे शेरोल्डर जब कंसेंट देंगे ओल शेरोल्डर सब कंसेंट देंगे तभी interim dividend क्या कर सकते हो रिवोक कर सकते हो वरना इंटरिम डिविदिन्ट भी रिवोक नहीं हो सकता तो सब्सेंडिदेंट divice apply में सक्ता पर इंटरिमो डिविदेंट अगर रिवोक करना है तो आपको क्या लगेगा शेयर औल्डर का सारे शेयर और की special इतना आसान चाप्टर है पर एक चीज़ है इसकी बारी की समझ आ जानी चाहिए तुमको अगर इसकी बारी की नहीं समझ आएगी तो तुम को confuse कर देगा, कि सास ले कहांसे और? नलायक हो एक नंबर के, अब सर में बहुता हो, जो डिविडेंट होता है, डिविडेंट होता है, मालनो एक कंपनी ने 10% डिविडेंट डिख्लियर किया, अब सर डिविडेंट के बारे में इंटरिम डिविडेंट और फाइनल डिविडेंट के बारे में हम एक चीज पढ़ लेते हैं नीचे से एक बार इसका क्लासिफिकेशन पढ़ लेते हैं सबसे पहले मेरे साथ पढ़ लो अनॉंस्मेंट कौन करता है इंटरिम डिविडेंट दे रहा है। law ने बोला अगर तंगा बैल घ्रावर देढ़ ऑवार दे देनेगे लाइव एको देखर तो एंटरिम टिविडिटर कर см कर सकते हो वरना तो में घ्रआनां टिंप नहींदries कर सकते हैं सर सोर्स क्या होगा सोर्स सुन लो डिविडेंट की पैसे कहां से आएंगे सर जिस साल में पैसे बाट रहे हो उस साल में प्रॉफिट हुआ है तो वो प्रॉफिट से डिविडेंट दे दो अगर उस साल प्रॉफिट नहीं है इनफ तो पिछले साल के रिजर्व में से भी पैस की जरुवत नहीं है सर क्यों अरे अप्रूफ कुछ शेरोल्डर कर रहा है तो कौन सा राटिफिकेशन उसमें राटिफिकेशन की जरुवत नहीं है रेट ओफ डिविडेंट इस पे हम आएंगे पर सरी यह बहुत इंपोर्टेंट है यह सुन लो सब्सक्राइब करें लेट बनागे संजांगा आपको सारी चीजे घुजए लिएक दिमाग में अब सरी वोकेशन की बात करते हैं क्या फाइनल डिविडेंट रिवोक ओ सकता है नई क्या इंटेरिम डिविडेंट रिवोक हो सकता है हाँ बट कंसेंट अफ और शेरोल्डर्ड be required to revoke such interim dividend उसके बाद चार आपको बताए शेरोल्डर्स शेरोल्डर्स दो तरह के होते हैं equity preference preference में दो तरह की shares होते है cumulative preference non-cumulative तुमको इसका मतलब बहुत अच्छे से बता है cumulative मतलब क्या तुम्हारा dividend तुमको हर साल मिलेगा अगर किसी साल skip हो गया तो उसका बाद में accumulate होके तुमको मिल जाएगा dividend gets accumulated पर non-cumulative में इस साल अगर प्रॉफिट है मिला तो बढ़िया नहीं तो बूल जाओ अगले साल प्रॉफिट है तो ठीक है नहीं तो बूल जाओ तो ऐसा होता है non-cumulative preferences और equity shareholder तो क्या है सर बचा हुआ रहेगा कुछ तो दे दो नहीं बचा हुआ रहेगा तो नहीं तो उनको कोई फरक नहीं पड़ता इस तरीके से तीनों चीज़े होती है एक्जैम में नहीं आएगा तो सर एक्जैम में आएगा क्या यह जो मैं पढ़ाने वाला हूँ अब dividend का source क्या होता है मेरी बात ध्यान से सुनो किदर से पैसे आएगा तो मैंने कहा current year का profit लेकिन current year का profit जब तुम देख रहे हो ना तो एक चीज़ ध्यान रखना depreciation तुमने उसमें adjust कर दिया है मतलब सर यूं तो profit में depreciation adjust होता ही है पर फिर भी इन्होंने clarity क्ले बोल दिया कि depreciation निकालोगे और फ्री रिजर्व से आप क्या करोगे dividend declare कर दोगे इसके अलावा यह दोरों मिला करके यह दोरों मिला करके भी कभी दे सकते हो कि मानलो आपको पांच करोड का dividend देना था current year में सिर्फ 2 करोड का profit था तो 3 करोड पुराने reserves से निकाल सकते हो मतलब A और B और बो इसका dividend declare करने के लिए पैसे भी central government देता है और अगर central government ने कोई पैसा दिया है उसने बोला इसका dividend declare कर दो तो तुम dividend declare कर दो सर यह generally government companies के case में होता है जहां पे central government केता है ONGC चल इस साल तो dividend बाट दे मैं अपने funds में से तरको देता हूं वो dividend का पैसा कहां से आ रहा है सर central government से ना तुम्हारे current year के profit से ना पुराने साल के reserve से समझें तो सर यह चार सोर्स हो गए पहला current year का profit दूसरा prior years का profit तीसरा A और B का combination और चौथा central government तुमको पैसा दे रहे समझे अब सर यह हो गया source of profit यहां से आप क्या दोगे पैसा अब नेक्स समझना rate सबसे इंपोर्टेंट ह सबसे important यही है सर rate पहले dividend को दो पार्ट में divide कर दूँ क्या interim final अब सर समझना पहले बात करते interim dividend की अगर मैं interim dividend declare कर रहा हूं क्या मैं साल के बीच में dividend declare कर रहा हूं हां तो सर अभी अगर मैं साल के बीच में declare कर रहा हूं ना law कहता है एक आधा quarter तो खतम हो जाने थे एक आधा quarter तो खतम हो जाने थे company का profit है loss है वो तो देख ले अब एक quarter खतम हो गया सर अगर वो quarter में आपकी company में profit था profit था क्या था profit था और आप बोल रहों interim dividend दूंगा तो rate पे कोई limit नहीं है हम तुमको rate के बारे में कुछ नहीं बताएंगे तुम वैसे भी profitable हो तुम decide कर लो पर सर जो quarter खतम हुआ ना उसमें loss हुआ तो हम आपको तो हम आपको sorry अगर loss हुआ तो हम आपको rate के बारे में बताएंगे rate क्या होगा सर आपके पिछले तीन financial year का average पिछले तीन financial year में जो तुमने dividend दिया उसका average rate हो जाएगा अगर आपका quarter में loss था सर मेरी बात ध्यान से सुनना मैंने क्या बोला dividend scoring है अगर तुमको nitty gritties पता हो तुमको अगर details पता हो तो मेरी बात please ध्यान से सुनना अगर एक company थी यह उसका financial year है इसका वान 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 ट्रटर तूफन टरी और विवद्णायों और ते इस अगर सो भी फंसरे कर लोगे थी कैद एक दो खां करोर का अब आप यहाँपे खड़े हो और मैं आड टिविटे दिर चाहता हूं यह div & क्या हुआ इं इंटरिम डिविटेंट की F9 INTERim अब interim dividend में, मैंने क्या कहा, rates का limit क्या होगा, अगर तुम्हारी company में profit है, कब profit है sir, in the current financial year till the previous quarter, in the current financial year till the previous quarter, अगर तुम्हारा profit है, तो rate काम limit नहीं बताएंगे तुमको, पर अगर loss है ना, तो पिछले तीन साल से जाधा dividend मत देना, तो sir, यहाँ पे, क्या rate का limit है की नहीं है, rate का limit लगेगा की नहीं लगेगा, sir, मैंने बोला in the current financial year till the previous quarter, previous quarter कौन सा खतम हुआ यह, दो quarter खतम हो गए, आपका 8 करोड का profit और 6 करोड का loss है, मतलब net net 2 करोड का profit है sir, और जब profit होता है तो rate का limit नहीं है, मतलब इस से समझाने का मतलब क्या है, आप अभी तक का total देखोगे, इसके बाद अगर क्या हुआ, October में 4 करोड का loss था, November में 4 करोड का loss था, ठीक है, 4 करोड का loss, 4 करोड का loss हो गया, तो आप अभी December में अगर खड़े हो ना, तो आप October और November का figure नहीं देखोगे, आप sir, पिछले quarter तक देखोगे, मतलब sir, law कहता है, अगर quarter खतम हो गया ना, rate क्या होगा, rate मतलब क्या है, percentage, तो मैंने का, अगर पिछले quarter तक, company का profit था, तो percentage देखने की बात ही नहीं है, पर अगर loss था ना, तो पिछले 3 साल का average लोगे, ये exam, ये जो question में बता रहा हूँ, exam में 10 बार आ चुका है, आपके company में, पिछले 3 साल का percentage बता रहा हूँ, 7%, 10% और 12%, पहले company ने 7% दिया, फिर 10%, फिर 12%, अभी company बोल रही है, इस साल हम interim dividend declare करेंगे, और company का है loss, तो क्या तुमको percentage का relevance है, क्या बोल रहे हो, loss है ना, तो आपका percentage, maximum percentage कितना होगा, पिछले 3 साल का average, company ने बोला, क्योंकि भाई, हमारी इजद बहुत है market में, तो पिछले सा साल भी 12% ही देना पड़ेगा हमको, क्या company 12% का dividend दे सकती है, the answer is no sir, company ये तीनों का average निकाल करके, maximum 9.33 आएगा guess, 9.33 दे सकते है, उस से जदाधा नहीं दे सकते, अगर तुम 12% देंगे, तो तुम गलत बोल रहे हो, अरे तुमको समझा, at the cost of repetition interim dividend में, क्या rate होगा, अगर company क पिछले quarter तक profit था, तो rate का relevance ही नहीं है, तुम्हारे मर्जी, पर अगर company का loss था, तो आपको average पिछले 3 साल का average देखना पड़ेगा, अब sir, आजो final dividend में, final dividend के लिए, final dividend के लिए, final dividend के लिए क्या सीने, sir, final dividend के लिए question ये आता है, current year का क्या सीने, अगर current year में तुमारा profit है, तुम बहुत बड़े हो, तुम अपने हिसाब से dividend दे दो, पर अगर current year में तुमारा loss है, तो क्या होगा, sir, आपको एक बहुत important rule का compliance करना पड़ेगा, वो है rule 3, 3, rule 3, sir, rule 3 क्या है, कौन सा chapter पड़े हैं, declaration and payment of dividend, तो यहां के rules का नाम क्या होगा, companies, declaration and payment of dividend rules, chapter का जो नाम है, वो ही rules का नाम आ जाएगा, अब मेरी बात समझो, आपके rules में, rules में कब जाओगे, अगर आपका loss है current year में, मतलब sir, अगर financial year 2022, 23 की बात करे, जो अभी चल रहा है हमारा, अगर यह financial year खतम हो गया, उसका AGM होगा, AGM में बैठ करके, आप decide कर रहो, dividend देना है, कितना dividend देना है, तो भाई, यह current period में loss था ना, हाँ, तो तेको rule 3 का compliance करना पड़ेगा, rule 3 में क्या लिका है, दोस्त, दोस्त, क्या लिका है rule 3 में, तीन लिमिट लिका है, ध्यान सुनना, questions इस पर कम से कम 3 से 4 questions है आपके question bank में, पहला, average of preceding 3 financial year, पिछले 3 financial year का average लेना, अरे सर, यह तो वही था ना, जो interim dividend में था, यह तो वही था ना, पर यहाँ पर यह one of the limits है, और इसमें एक point है important, सुन लो, सुन लो नहीं तो इसी में फसा देगा तुमको institute, सुन लो, सर, अगर पिछले 3 financial year की बात करूँ, मैं current year यह है मेरा, यह मेरा पहला year 1 है, यह year 2 है, और यह year 3 है, मतलब मैं पहले की 3 साल की बात कर रहा हूँ, इसमें year 3 में तुमने 10% dividend दिया था, year 2 में तुमने dividend ही नहीं दिया, और year 1 में तुमने 12% dividend दिया, तो सर, यह average कैसे लौ ने कहा, अगर तीनों में से एक भी साल में तुमने dividend नहीं दिया था न, तो यह condition ही तेरे लिए not applicable हो जाएगा, तो यह condition को देखना ही मत, average निकालने के लिए math math शोड़ दे, तो यह condition को देखना ही मत, अगर पिछले 3 साल में से कोई भी एक साल तुमने dividend नहीं दिया, सर exam में question आया हुआ है, इन्होंने बोला पिछले 3 साल से company ने dividend ही नहीं declare किया है, अगर dividend ही नहीं declare किया है, तो यह मत बोलना 0% हो जाएगा average, तुमा हार जाओगे वहाँ पे, सर तुम क्या बोलोगे, पिछले 3 साल में dividend नहीं declare किया, मतलब 0 प्लस 0 प्लस 0 divided by 3, 0 divided by 3 is infinity, तो जि सर, यहाँ पे 0 आएगा तो आप बोलोगे, 0 minimum percentage है, इससे जाधा हम दे नहीं सकते, तो dividend 0, नहीं सर, अगर कोई भी साल में आपने अगर dividend नहीं दिया, तो यह वाला point not applicable हो जाएगा, मतलब इसको देखना ही मत, बस लिख देना और last में लिख देना, this point is not applicable, ठीके, पहरा rule क् average percentage of, average of preceding 3 financial year, दूसरा, अब सर, आपका current year में loss है, मतलब पैसा किदर से लाओगे, पिछले साल के reserve से, यह आपका reserve है मान लो, यह आपका टंकी है, तो टंकी से कुछ पैसा निकालना पड़ेगा, तो कितना पैसा draw करोगे, तो law ने कहा, 10% of paid up share capital plus free reserves, बस, तुमारा paid up share capital or free reserve का sum लेना, उसका 10% draw कर लेना, उससे जादा reserve से नहीं निकालोगे तुम, और reserve से जब पैसा निकालोगे ना, तो आपने पैसा निकाला, तो सबसे पहला जो पैसा है ना, उसको थोड़ा सा बाजू में रख देना, कितना पैसा बाजू में रख दोगे, जितना आपका current year में loss हुआ है, मतलब सर आपकी टंकी है, मानलो टंकी में 50 करोड रुपे, आपने उसमें से 10% खीच के निकाला, कितना निकाला, मानलो 50 लाग निकाला, 50 लाग में से कुछ पैसा side में रख दोगे, जो आपका current year में loss हुआ है, मानलो आपका current year में 20 लाग का loss हुआ था, तो 50 काल लोगे टंकी में से, तो टंकी में कुछ पैसे और भी बचेंगे, तो law ने का minimum balance कितना बचना चाहिए, minimum balance बचना चाहिए, 15% of paid up share capital, 15% of paid up share capital, कम से कम इतना पैसा तो टंकी में बचना चाहिए, तो काम नहीं चलेगा, sir चोड़ो सुनो, sir आपकी एक company है, जिसका paid up share capital था तुमको भरोसा नहीं है, ऐसा ही question उठकर के दिख जाए तुमको, क्या मैनत लग रही है, सुन लो, मस्त एकदम समझ आ जाएगा, मैंने का पैड़ अप share capital है 10 करोड, free reserve से 50 करोड, और current year में loss कितना है 10 लाग, मेर से एक कदम आगे चलने की पूश करना, ताकि तुमको पता चलने तुमने कहां गलती किये, सर क्या यहां पर कोई limit लगेगा की नहीं लगेगा, dividend का limit है की नहीं है, सर लिमिट का वे, अगर current year में losses है, क्या आपका current year में loss है, हाँ, तो limit लगेगा, कौन सा limit, rule 3, rule 3 में कितने condition है, 3, 3 में 3 condition, पहला, average of preceding 3 financial year, क्या मेरे पास information है, नहीं, मानलो, मैं बोलू, पिछले 3 साल में dividend था ही नहीं, तो तुम बोलोगे, यह provision जो है, वो not applicable हो गया, चलो, मानलो, एक कदर आगे वड़ते, आपके पिछले 3 साल का में आपको बताता हू, average जो है, वो है 25%, मानलो, average कितना है, 25%, और current year में आप कितना dividend होगे बोल रहे हो, आप 20% dividend declare करेंगे, 20% dividend होगे, मतलब कितना रुपय देने की बात कर रहे हो, sir, 20% of 10 crore, तो आप 2 crore dividend dividend देने की बात कर रहे हो, सवाल यह 2 crore रुपय का dividend, जो 20% है, क्या तुम दे सकते हो, तो पहला point यह आया, अचले 3 साल का average बता, तो average कितना दिया हुआ है, sir, question में 25%, आप कितन दोगे, बोल रहे हो, 20%, तो limit के अंदर है, test pass, move to test 2, आप पैसा कितना, टंकी में से कितना पैसा निकाल होगे, 10% of paid up share capital plus free reserves, कितना होगा, sir, paid up share capital plus free reserves, 60 crore, तो 10% of 60 crore मतलब कितना हो गया, 6 crore, तो 6 crore आप निकाल सकते हो, लेकिन, थोड़ा सा पैसा side में रखना पड़ेगा कितना, current year के losses जितना, loss कितना था, sir, 10 lakh का, क्या मैं इसको 1 crore कर दूँ, easy के ले, इसको मैं 1 crore कर देता हो, loss, ठीके, तो अगर आपका loss 1 crore का था, तो आप इसमें से 1 crore side में रखोगे, बचेगा कितना, 5 crore, ये 5 crore रुपया आप क्या कर सकते हो, निकाल सकते हो, ठीके, कितना है, sir, 2 crore, क्यों, क्योंकि dividend 20% दे रहे हो, तो 2 crore चाहिए, तो ये test भी pass हो गया, तुम 5 crore तक निकाल सकते हो, पर तुम निकाल सब 2 crore रहे हो, तो बहुत बढ़ी है, test pass, तीसरा, जब तुम पैसा निकाल लोगे, तो balance कितना बचना चाहिए, 15% of paid-up share capital, paid-up share capital कितना है, sir, 10 crore, तो 15% of 10 crore हो गया, 1.5 crore, तो 1.5 crore balance बचना चाहिए, किदर, free reserve में, free reserve में कितना पैसा है, 50 crore है, उसमें से तुम कितना निकालने की बात कर रहे हो, 2 crore, इसने बोला 5 crore, यहीं पर confused होगे तुम, तुम अगर confused नहीं हुए ना, तुम मेरे एक कदम आगे नहीं चल रहे हो, तुम यहीं बोलोगे, कि sir, draw तो 5 crore कर रहे हैं ना, अरे second वाला limit है, तुम 5 crore तक draw कर सकते हो, तुम draw कितना कर रहे हो, 2 crore, जितना तुम को dividend देना है, य यहीं गलती करोगे, तुम लिखवा लो मेरे से, तुम आज लिखवा लो मेरे से, अगर तुम अभी नहीं सुने, तुम यहीं गलती करोगे, जब तुम practice करोगे, 5 crore second point है, लिमिट है, थर्ड पॉइंट में आप ये देखोगे, actual में कितना draw कर रहा हूं में, डिविडेंट जितना में को देना है, उतना draw कर रहा हूं, तो तुम 2 crore draw कर रहे हो, तो 50 crore में से, तुम ने 2 crore निकाल दिया, तो बचे कितने, 48 crore, लिमिट से बहुत जादा है, तो third test भी पास हो गया, थीनो test पास हो गया, तो हाँ भाया, dividend दे सकते हो, समझे, पर सर, यही question में अगर loss जो है, वो 1 crore के जगा 5 crore का होता, loss अगर 1 crore के जगा 5 crore का होता, तो problem कहा थी second point में, second point में problem क्या होता, 6 crore तक तुम draw कर सकते हो, पर 5 crore loss बाजू में रख दिया, तो तुम सिर्फ 1 crore निकाल सकते हो, तो तुम 2 crore का dividend नहीं दे सकते, ठीके, तो यहाँ fail हो जाते, फिर त तुम कहते, जितना proposed dividend है, उतना नहीं दे सकते, कम करो, समझे, all done, all set, rate समझ आ गया, एक बड़ सर मेरी बाते सुन लो, interim, final, interim में अगर current quarter तक profit है, sir, current quarter मतलब क्या, 3 quarter अगर हो गया है, तो तीनों का मिला के total देखोगे, एकदम latest वाला quarter नहीं देखोगे आप, तो तीनों का total मिला के profit है, तो interim dividend का limit कितना है, कोई limit नहीं है, पर अगर loss है, अगर loss है, तो limit क्या है, पिछले 3 साल का average, sir, ये वाले case में, interim dividend वाले case में, अगर पिछले 3 साल में कोई साल dividend नहीं था, तो क्या not applicable कर दोगे, नहीं, sir, interim dividend में, पिछले 3 साल में कहीं अगर dividend नहीं था, तो आप क्या करोगे फिर भी average निकालोगे 7% 0% 10% divided by 3 this is for example मतलब अगर 7% था दूसरे साल dividend नहीं था तीसरे साल 10% था तो तीनों का dividend का average निकालोगे interim dividend में ऐसा नहीं लिखाए कि भाई कोई साल dividend नहीं था तो उसको ignore कर देना पर आप average निकालोगे अब आजाओ sir final dividend में अगर current year में profit है तो कोई limit नहीं है current year में loss है तो rule three of companies declaration and payment of dividend rules अब यह rule में क्या लिखाए तीन point sir law की book में चार point लिखाए मैंने इसको तीन point कर दिया क्यों क्योंकि चौथा point कहता है कि जो reserve से balance draw करोगे न उसमें आप current year का loss set off करना पर अगर हम इसको तीन point करके याद नहीं करें तो exam में solution करने में problem आती है तो मैंने क्या कहा मैंने कहा तीन point पहला average of dividend अगर कोई साल dividend नहीं था यह मालो तीनों साल dividend नहीं था तो भूल जाओ this provision is not applicable zero नहीं भाही not applicable दूसरा 10 percent कितना amount draw करोगे 10 percent of paid up share capital plus free reserves plus security premium account अच्छा नहीं है क्या paid up share capital plus free reserves उसमें से क्या हटा होगे current year का profit अच्छा current year का loss उसके बाद कितना balance बचेगा 15 percent of paid up share capital plus free reserve थोड़ा ज्यादा समझ गयो ठीक है चलो सर समझा आपको rate आगे बढ़ें okay sir sir जब आप profit देख रहे हो ना जब आप profits का calculation कर रहे हो तो कुछ चीज़े ध्यान रखना जैसे कि क्या depreciation minus हो जाना चाहिए online वाले मेरे को बस एक बात बताओ क्योंकि मेरा mic नीचे जा रहे है तुम मेरे मेरी आवास क्लियर आ रही है क्या जोड से बोलो हाँ इनका अच्छा है यहां पर मेसेज गलत लिखते फिर डिलीट करके सही वाला लिख देते हैं और क्लियर गुड सुनों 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 मेरी वाल सर जब आप प्रॉफिट का कैल्किलेशन कर रहे हो ना तीन चीजों का ध्यान रखना पहला depreciation minus कर देना depreciation कौन सा income tax act के हिसाब से तुम टीचर की में आप तो क्या companies act के income tax act अच्छी बत्तमीजी है ठीक है companies act के इसाब से depreciation minus कर देना दूसरा अगर कोई revaluation, notional या unrealized gain हुआ है मतलब यह सर हवा में बाते हैं यह क्या है कि मेरी जमीन है 10 करोड की खरीजी थी आज मार्केट में 1000 करोड की वालवेशन है तो वाकी 990 करोड प्रॉफिट है तो उसका dividend बात दे 10% अरे पहले बेच के तो दिखा तो यह जो unrealized notional profits होते हैं इनका भी dividend नहीं जाएगा और थीसरा अगर आपने किसी asset या लाइबिलिटी का carrying amount change किया accounts पड़े हो जिंदगी में carrying amount change करना आता है तो carrying आता है ना पक्का पड़े हो ना हां तो carrying amount अगर आपने change किया तो उससे जो profit या loss आएगा उसको अपने P&L में adjust मत करना मतलब सही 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 से जितना कमाया है उसके minus इतना खर्चा हुआ है वो जो profit आया उसपे dividend बाट दियो अगर मैं dividend बाट रहा हूं 10% का 10% कितना होता है मानलो 5 करोड होते तो मेर को क्या कुछ amount reserves में transfer करना ज़रूरी है पहले के जमाने में हुआ करता था आज के जमाने में reserves में transfer करना is at your discretion मतलब क्या आपकी मर्जी आपको करना है करो नहीं करना है मत करो कितना percentage transfer करें जितना पांच करोड पे उतना ही transfer कर दे लौनिका हमको नहीं पता तुमको करना है करो जोनकि करनें मत और कर तो किपव नहीं करनें करो हमको कुछ भी फ़रक스란 पढ़ता कि रिजर्व इतना ट्रांसफर करो इतना ञार बले err ठाहर आया था श्रोली जोर्समाहिंने स्वघ्व करना ज़रूरी है ना Cyrus मे छह ignore it if it wants but the percentage is it at its discretion उसको कोई लॉव में परसिंटेंग्स नहीं लिखा है hey sir क्या मैं capital reserve से dividend दे सकता हूं dividend sir free reserves से जाता है sir क्या मैं venture redemption reserve से दे सकता हूं क्या मैं deposit repayment reserve से दे सकता हूं capital redemption reserve से दे सकता हूं औरे बोला नहीं नहीं दे सकते हूं सर फ्री रिजर्व से दे सकते हो डिविडेंट उसके बाद सर वेट ओफ इंटरिम डिविडेंट हो गया आपका रूल तरी हो गया अपका अब आजाओ सर नेक्स्ट बड़े पार्ट में सुनो एक बार में टाइम लिमिट बताऊंगा रैपिड रिविजन है रैपिड तो मैं भूली गया हूँ सुनो आप रैपिड अब सर अगर एक कंपनी डिविडेंट डिक्लेर करती है एक सुर में बता है मतलब पैसा अलग कर दो जिस दिन डिक्लेर किया उस दिन से 30 डेस के अंदर डिविडेंट क्या करना होता है पे करना होता है अगर 30 डेस में पेमिंट नहीं हुआ तो साथ दिन के अंदर क्या करना होता है अनपेड डिविडेंट अकाउंट में डालना होता है वह साथ दि education and protection fund. अब सर्थ सुनो अगर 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 30 दिन में payment करना था company को, company ने dividend declare कर दिया, लेकिन पैसे ले करके किदर और investment में डाल दिया, फिर टब shareholder मांगने आई तो बहले पैसा नहीं है, तो अगर तुम 30 दिन में dividend नहीं दोगे ना company, तो तुम पे 18% पर आनम का इंट्रेस्ट लगेगा कितना अट्रा परसेंट पर आनम का इंट्रेस्ट लगेगा सर वो तो लगेगा ठीक है तुमको तीस दिन बाद पैसे कहां डालने थे अनपेट डिविडेंट अकाउंट में तुमने अगर वो भी नहीं डाला कितने दिन में डालने थे पां कर दो कर दो एक सेकेंड चले आगे बड़े सर पांस दिन में कहा डालना होगा शेडूल बैंक में तीज अगर आपने डिविटेंट डिक्लेर किया फर्स जैनवरी को तो आपको शेडूल बैंक में कब तक डालना है फिफ्ट जैनवरी तक आपको पेमिंट कब तक करना है डिविटेंट का 30 जैनवरी तक सर यह जो 30 डेस कैलकिलेट होगा यह कहां से होगा यह डेट ओफ डिकलेरेशन ऑफ डिविटेंट से होगा अगर नहीं कर पाए तो 7 जैनवरी तक क्या करोगे अनपेड डिविडेंट अकाउंट में डाल देना अगर नहीं कर पाए उसके बाद कितने साल रखोगे साथ साल और उसके बाद क्या करोगे आई पीएफ में अगर 30 जैनवरी तक डिविडेंट नहीं दिया तो कितना परसेंट इंट्रेस्ट लगेगा अठ्राः परसेंट अगर 6 तक अनपेड डिविडेंट अकाउंट में डाला तो कितना पर शॉन लगेगा 12 तो सार आपे ऐसा भी हो सकता है सर यह interest किस पे लग रहा है members पे right company पे लग रहा है sir interest किस पे लग रहा है company पे यह सब किसका काम है company पे तो company का काम है company पे लग रहा है अब सर आगे की चीजे बता रहा हूं सुनना जैसे ही आप 6th February को unpaid dividend account में पैसा डाल दोगे न मानलो एक company ने dividend declare किया 200 करोड का उसमें से 140 करोड उन्होंने पे कर दिया कब पे किया sir यह 30 days में ठीके उसके बाद कितने पैसे बचे चालिस करोड रुपे बचे अभी चालिस करोड रुपे को क्या करना पड़ेगा unpaid dividend account में डालना पड़ेगा unpaid dividend account में जब आप डालते हो ना सर तो 6th February के 90 days के अंदर अंदर आपको एक statement बनाना पड़ेगा मानलो यह 40 करोड में से 10 करोड मेरे थे मानलो ना आज टीचर्स दे तुम्हारा क्या जा रहे है मैं खूश हूं तुम्हारा क्या जा रहे मानलो 10 करोड क्या dividend मेरा है तो अभी कंपनी को न चिला-चिला के सबको बताना पड़ेगा कि भया यह जो 40 करोड हमने इसमें किसके किसके पैसे हैं तो आपको इक डीटेल बनाना पड़ेगा जिसमें आप नेम अड्रेस और डिविडेंट अमाउंट दे रहे हो किसका दे रहे हो सर यह वो लोग जिनका पैसा अभी देना बाकी है और यह आप कहां डालोगे कंपनी के वेबसाइट में कितने द नाम केहते रहा हूं कुम कर आखना में अभी शेक ठीक से नाम पूछ सकते हैं पूरा नाम बता रहा दर लग रहे हैं सुनो सुनो में वात सण अ कि हां कि सोजो सखे आपका इंफिय एक ऑंदर एक स्टेटमेंट बनाके भेजोगे स्टेटमें कहां पर डाल Tanzrava platform में स्टेटमेंट डालोगे उससे क्या होगा उससे लोगों को पता चलेगा कि भाई मेरा ना dividend pending है मेरे को जाकर करके claim करना है उसके बाद सार अगर 7 साल तक claim नहीं हुआ तो आप कहा डालोगे IEPF account में यह IEPF किसका होता है IEPF होता है Central Government का IEPF कौन बनाते मोधी जी बनाते Central Government की fund में तो से मानलो यह 40 करोड मैंने कहां डाला था unpaid dividend account में उसमें से और 25 करोड और 25 करोड जो है वो साथ साल में claim हो गया साथ साल में claim हो गया 25 करोड बचा जो 15 करोड है वो अभी तक unclaimed है unpaid है तो यह 15 करोड कहां जाएगा IEPF में आप IEPF के पास जाओगे यह 15 करोड दोगे उसके साथ आपको डीटेल्स देना पड़ेगा कि यह 15 करोड इस किसके हैं मानलो 15 करोड में 10 करोड शुबं के ठीक है तो यह 15 करोड किसके यह पूरा डीटेल आपको देना पड़ेगा जब आप IEPF के पास डाल रहे हो जब आप IEPF को यह 15 करोड दे दोगे ना वो company को एक receipt issue कर देगा receipt issue कर देगा कि हाँ भाई तूने मेरे को 15 करोड दिये ठीक है अ उसके बाद क्या में company के पास जाके अपना dividend claim कर सकता हो नई मेरे को किदर जाना पड़ेगा IEPF के पास पर सर IEPF को क्या पता मेरा dividend किदर से मेरा कितना dividend है वो दिया ना इधर यह जब 15 करोड तुम दे रहे हो IEPF को तो तुमको एक डीटेल देना पड़ेगा किसके कितने प dividend पे नहीं हो रहा है या claim नहीं हो रहा है अगर साथ साल consecutively dividend पे नहीं हो रहा है या claim नहीं हो रहा है तो dividend का amount किदर जाएगा वो तो अलग है पर जो shares है ना आपके वो भी चले जाएंगे IEPF में मतलब मालो सर एक Mr. X करके एक बंदा था Mr. X ने Reliance के shares खरीदे shares खरीदने के बाद shares का price 10% बढ़ गया वो खुशी के मारे कोमा में चला गया बंदा 10 साल बंदा का है कोमा में उसका कोई भी dividend आ रहा है ना वो bank account दे रहा है ना वो claim कर रहा है उसको पता आता पता ही नहीं है जो अपना डिविटे अपना जो shareholder है वो इक्तु बिक्तु जिंपदू था तो सर उस share कोई उसका बेटा जाकर कि fight नहीं मारेगा वो भूल जाता है वो चोड़ देता है कि पढ़े रहें दे तो उस case में central government क्या करता है वो shares अपने पास ले लेता है IEPF में shares भी transfer हो जाते हैं तो आने वाले dividend भी IPF में आते हैं आने वाला कुछ भी return है वो IEPF में आता है पर सर कल को वो 10 साल बात कोमा से उठा Mr. X तो क्या वो IEPF के पास जाकर अपने shares वापस मांग सकता है the answer is yes shares किसके share older के तो IEPF के पास जाकर के वापस मांग सकता है तो sir transfer क्या हो रहा है shares कितने में अगर seven consecutive financial years तक अगर आप क्या नहीं कर रहे हो उस पर dividend pay नहीं कर रहे हो या dividend claim नहीं हो रहा है सर पर सुनना seven consecutive years मतलब सर यह streak है अगर तुम्हारा एक साल भी streak तूटा ना वापस साथ साल का streak बनाना पड़ेगा तुमको seven consecutive year बहुत important इस ट्रीक साथी है ओमागो सुनो आगे बड़े सर देखें क्या क्या पॉइंट्स हो गया अब scheduled bank में पांस दिन के अंदर transfer करोगे ठीक है अब सर डिविडेंट पे किसको होता है वाँ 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 यही तो पुछना था मेरे को साथ डिविडेंट तीन लोगों को पे होता है मतलब शेरोल्डर को ही देते हो लेकिन उसके जागा बोलो registered shareholder मतलब क्या जिसका नाम registered members में दूसरा to his order मतलब अगर मैं registered shareholder हूं लेकिन मैंने बोला डिविडेंट मेरे च सकती है आर ओ भी रॉब आर रेजिस्टर्ड शेरोल्डर ओ टूस ओडर बी टूस बैंकर यह तीनों को ही डिविडेंट दे सकते हो मतलब क्या सर यह क्यों बोला है यह पॉइंट सुनना आगे चलके आपका एक सेक्शन है सेक्शन 126 वह मैं अभी से बता रहा हूं सुनलो मे इसका डो रेजिस्टर अनियमिल्ड Immac गैस बढ़ालन से उसमें किसका नाम आर्यायन खाए तुमें मे giस्टर कुंध की बनाया और अपने सारे shares transfer कर दिया Anil को, अब Anil वो transfer deed लेकरके Reliance के बास गया और Reliance को बोला Hey Reliance, अब मैं shareholder हूँ, मेरा नाम यहाँ पर डाल दे register of members में, मेरा नाम यहाँ पर डाल दे register of members में, और अगर Reliance ने बोला डालता हूँ, अनil को, तो सर कंपनी dividend किसको देगी, सर अब भी हमने बड़ा कंपनी dividend ROB को देती है, registered older को, order को, या banker को, क्या मुकेश को देगी, सर काईदे से तो मुकेश को देना चाहिए, पर shares तो transfer होगे अनil को ना, तो काईदे से अनil को मिलना चाहिए, तो इस केस में कंपनी क्या करेगी, कंपनी किसी को भी नहीं देगी, dividend डल जाएगा, unpaid dividend account में, कहाँ पे, unpaid dividend account में पैसा डल जाएगा, कब तक, जब तक अनil जो है, वो registered नहीं हो जाता, अनil जो है, registered नहीं हो जाता, पर सर एक बात बाता हो, अगर Reliance Industries के कंपत्ती पे बंदूक रखो आप, और बोलो, एक जन को तो dividend देना ही है, मुकेश को या अनil को, तो Reliance किसको देगा, Reliance देगा मुकेश को, क्यों हो सर, law बोलता है, Reliance तीन लोगों को dividend दे सकता है, registered holder, owner और banker, तुमको registered holder, order और banker, तुमको क्या लग रहा है, मैं ये बार-बार क्यों repeat कर रहा हूं, मेरे को मज़ा आता है क्योंकि तुम्हारे दिमाग में घुसे, तो मेरे साथ repeat करो, किसको किसको जाएगा सर, registered holder, order और banker, ये तीनों को क्या जाएगा, dividend जा सकता है, तो यहाँ पर अगर आपने Reliance को बोला है, एक जिन को देना ही है, तो किसको देगा वो, मुकेश को देगा, तो आप मुकेश को देना चाहो तो दे सकते हो, पर अगर इस case में, मुकेश ने कह दिया, कि भाई मैं तेरे को बोल रहा हूं, किसको कैसा दिया, तो अगर मुकेश ने मेरे को राइटिंग में दे दिया न, अनिल को दे दे, तो मैं दे दूँगा, तो सर मैंने क्या कहा, सिंपल, section 126 क्या कहते है, अगर आपका शेर का ट्रांसफर हुआ है, अनिल को दे दिया न, यह हजार शेर थे, हजार शेर अनिल को दे दिया, अनिल गया, रिजिस्ट्रेशन के लिए, रिजिस्ट्रेशन अभी पेंडिंग है, उस बीच में कंपणी ने बोनस शेर इसा इशू कर दिये, तो बोनस शेर किसको मिलेंगे, मुकेश कोई रिजिस्ट्रेशन को, लाओ ने कहा, यह जो बोनस शेर इस और राइट शेर्स हैं न, इनको अबेन्स में डाल दो, अबेन्स, अबेन्स क्या hold पर, अपना section 126 भी खतम हो गया सर अभी मेरे बात बताओ तुमको basic सा बात केना company issue bonus shares in lieu of dividend केना company issue bonus shares in lieu of dividend bonus shares मतलब क्या सर एक company ने dividend declare किया कि हर एक shareholder को 50 रुपे मिलेंगे मान लो अब वो क्या कहता है 50 रुपे cash में नहीं दूँगा बदले में तरको में company के कुछ shares देता हूं 50 रुपे का तिरको 50 रुपे दे रहे ना एक काम करता हूं में company के 5 shares देता हूं एक share 10 रुपे का क्या मैं दे सकता हूं law ने का नहीं dividend बोला है dividend डिविडेंट जब आप करते हो डिविडेंट आपको cash में पे करना पड़ेगा cash में मतलब यह नहीं रोकडा निकाल के गिन रहो cash में मतलब मेरे account से पैसा जाना चाहिए उसके account में पैसा आना चाहिए cash मानलो रिलाइंस में ने डिविडेंट डिक्लेर किया और मुकेश अम्बानी ने बोला dividend के जगा में तुम सारे शेरोल्डर को आशिरवाद देता हूं अपना रख लो बॉले तू रख ले पैसे दे मेरे क्यों dividend cash में चाहिए अपने को dividend law कहता है cash में दो सर cash में मतलब मैं repeat कर रहा हूं cash में मतलब यह नहीं रोकडा गिनके cash मतलब पैसा दो तुम उसको bank account से दो तुम उसको चेक दो तुम उसको ने एफ्टी आटी जीके साई मपेस कुछ भी करवा ऐसी तेसी पर तुम उसको पैसा दो उसको पैसे के बदले bonus shares और उसके अलावा right issues यह सारी चीज़े कुछ भी नहीं दे सकते पता चला रिलाइंस ने बोला डिविडेंट देना पजास रुपए का एक काम कर इसका नेट पैक रिचार्ज मार जी होगा नहीं बाई मेरको cash चाहिए क्लो指 वेचे के साच्च्च्चनेbor तो चीज़ंड जिक्षए जिस्में गड़ा था ओ पी डी ओ क्यों टflows podr फिक क्या वाप्रोफिatus ने क्या हुपिक्ष वेट क्लिकी क्ली बाउट टाइनग सक्ति हि अच यहां पे वही लिखा है शेक्श्च्चने वेच्च्चनेंट कंप अप्ने आपाजेक्स को प्रमोट करने के लिए apply करना होगा सर आपको पताए आपके सिल्लेबिस में एक deposit नाम का chapter है Deposits में किया है पब्लिक से deposit लेना, member से deposit लेना कल रिविजन कर ले उसका चुछो अचा कल तो charges जाए तो कल चार्जेस का रिविजिन करते हैं पर सो अपन डिपॉजिट का रिविजिन करेंगे, सुनो मेरी बात, सर, डिपॉजिट है सेक्शन 73 से लेकरके 76 तक, 76A, तुम आके मेरे से क्लास के बाद बात करना तो तुम मेरे को देख रहा है तुम किदर से आयो, कौन 76B, हट, सुन 73 क्या है, सर, 73 क्या है, सर, 73 क्या है, deposit from members, अगर तुम member से पैसे ले रहे हो, और 74 क्या है, 74 क्या है, जो deposit ले रहे हो ना, उसको time से repay कर देना, ठीक है, अगर तुमने 73 या 74 का contravention किया ना, तो law ने बोला, अगर deposit का contravention किया है ना, shareholder सुम को dividend नहीं मिलेगा, मतलब सर, a company is strictly prohibited from declaring dividend, if there is a default in section 73 or 74, पर सर, अगर वो default को ठीक कर दिया, if the default is made good, तो फिर आपका वो prohibition continue नहीं होगा, मतलब जब तक तुम default कर रहे हो, तब तक तुम dividend नहीं दे सकते, जब तुम सुधार दोगे, उसके बद तुम dividend दे सकते हो, सर, इस पर एक question आया है, एक company ने deposit के repayment में default किया, exam में यह लिखा था, एक company ने deposit के repayment में default किया, अब वो कहने dividend देंगे, क्या तुम dividend दे सकते हो, तो तुम को लिखना पड़ेगा, नहीं, a company strictly prohibited, so long as the failure continues, बतलब जब तक failure चल रहा है, जब तुम repayment कर दो ना deposit का, उसके बाद तुम dividend declare कर सकते हो गया, हाँ, उसके बाद तुम कर सकते हो, उसके बाद पस्चाताब हो गया, आगे में इसर, अब आपको बता है, unpaid dividend account होता है, unpaid dividend account में कितने दिन के अंदर transfer करना होता है, 7 दिन, 7 दिन कप से, जब 30 days खतम हुआ, unpaid dividend account में जब transfer करोगे, तो आपको एक statement भी बनाना पड़ता है, जिसमें आप 3 चीज़े द statement कहां पर डालोगे आप, company के website में, जो चाहे जाकर के देख ले, यही लिखा हुआ है sir, unpaid dividend account, अगर 30 days में आपने pay किया, sir, एक बात बताओ क्या, 30 days में आपने dividend अगर नहीं pay किया, उसके दो कारण हो सकते, या तो company के पास पैसे नहीं थे, उसने dividend दिया ही नहीं, या फिर म तो मोड़ी सा जाकर डालो, कईसा डालता मैं, तो मैं नहीं डालता, sir, वो मैंने नहीं डाला, पर वो company के point of view से तो unpaid रहे गया, तो अगर मेरी गलती है, तो उस पर कोई interest नहीं लगेगा, पर अगर company की गलती है, तो उस पर कितना interest लगता, 18% per annum, sir, dividend धिया ही नहीं, बहु तो sir, मैं आपको क्या समझा रहा था, website में डालोगे आप, उसके नीचे क्या लिखा हूँ है, payment of interest on default, अगर 7 दिन के अंदर unpaid dividend account में नहीं डाला, तो कितना percent लगेगा, 12%, sir, concept, concept समझो, sir, ये interest दे कौन रहे, bank, bank ही देगा न, अरे मैं access bank में account खोला हूँ, तो interest कौन देगा, sir, ये कोई fixed interest, saving interest की बात नहीं हो रही है, ये penalty का interest है, तो interest कौन देगा, company, तो company क्या करेगी, 12% जोड़के कहां पे डालेगी, unpaid dividend account में, sir, ये पैसे किसके होंगे, ये जो 12% है, ये किसके होंगे, law ने का, shareholders के, जो shareholder का dividend जाना बाकी है न, उनके पैसे होंगे, उनको उस proportion मे उनका dividend मिल जाएगा, ये ना bank का होगा, ना IEPF का होगा, must MCQ बन सकता है, ये जो interest है किसका है, bank का, company का, IEPF का या members का, answer है, members का, उसके बाद क्या करोगे, sir, 7 साल भी अगर unclaimed रहा, तो IPF account में डाल दोगे, और sir, एक point में आपको बताया था, transfer of shares का, अगर 7 consecutive years तक अगर dividend has not been paid or claimed, then the shares itself will be transferred to IEPF, sir, सुनो, कोई भी चीज आई पीएफ में डाला न, तो ये मत सोचना कि वो नेकी करो और दर्या में डाल, वो नहीं होता, अगर आपने IEPF में कोई पैसा डाला, मतलब ये नहीं कि भूल जाओ, वहां रहेगा, तुम कभी भी जाकर कर के IEPF से अपने पैसे वापस claim कर सकते हो, समझे, sir? Sir, एक penalty आप पढ़ लेना, ये penalty आप आजाओ, Investor Education Protection Fund में, Investor Education Protection Fund, important penalties में तुमको पढ़ाओंगा, उसका attention मतलो, ये सारे आते भी नहीं और क्या ही बता दूँगा तुमको, इतना रुपढ़े, इतना इतना इतना, सब रच्चा है, सुनो मेरी बात, Sir, Investor Education Protection Fund क्या है, simple मैं बत आता हूं, Investor का Education करता है, और उनको Protect करता है, वहाँ वहाँ करो, वहाँ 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 वाही आद, सुनो मेरी बात, क्या का मैंने, Investor Education Protection Fund, Investor को Educate करता है, अब मेरी बात, सुनना, Sir, ये IPF में पैसा किदर से आते है, एक तो तुमको पता है, अगर Unpaid Dividend Account में साथ साल तक पैसा पड़ा रहा, उसके बाद जो पैसा जाएगा, कहां जाएगा, IPF में जाएगा, और कहां से आता है भाई, तुमारा बताएगा, सुनना, अगर Central Government कोई grants दिया है, मतलब क्या, उन्होंने budget में बोला, सौ करोड रुपए IPF को जाएगा, तो वो सौ करोड रुपए IPF को जाएगा, उसके अलावा, किसी ने donation दिया है, कौन donation दे सकता है, सर, Central Government, State Government, Companies, कोई भी donation दे सकता है, अगर उन्होंने donation दिया, तो पैसे आएगे, मतलब Central Government से भी आएगा, Central Government के grant से भी आएगा, और donation से भी आएगा, सर, grants और donation में फरक क्या होता है, grants मतलब वो जो आप budget में proper बना के appropriate करते हो, कि इतना पैसा देना है, donation मतलब EDOC, अच्छा पैसा जाए यह ले रख ले, यह donation होता है, ठीके, यह दो क्या हो गया, यह दो क्या हो गया, आपका यहां से पैसा आएगा, उसके अलावा, Companies Act 1956 था, अभी 2013 आया, तो Companies Act 1956 में भी कुछ funds है, वो funds के भी पैसे क्या होंगे, यहां पर आजाएंगे, वो funds के भी पैसे यहां पर आजाएंगे, उसके अलावा, सर, आपका unpaid dividend account, जो हमने पढ़ा, unpaid dividend account में 7 साल तक पैसा रह उसके बाद सर, और भी चीज़ होती है, जैसे कि आपने deposit लिया था, अब deposit रीपे करना है, मैंने बोला है, ले ले भाई पैसे, तुम ले ही नहीं रहे हो, तो मैं अपने पास साल तक रखूँगा, साथ साल तक भी अगर तुम नहीं लिये तो मैं क्या कर दूँगा, आई प को दे दूँगा, मतलब सर, Unpaid Dividend Account, Deposit और Dividend, Dimension, Dimension, D3 हो गया है, दिल दोस्ती है, नहीं, Deposit, Dimension और Dividend, ये तीन चीज़े हो गया, उसके बाद सुनना मेरी बात एक और, अगर आपने कोई Merger या Amalgamation किया है, उसमें कुछ Fractional Shares जनरेट हुए थे, मैं बहुत डीटेल मे आपको अभी नहीं समझा पाऊंगा, पर सुन लो एक बार, अगर आपने कोई Merger और Amalgamation किया है, उसमें अगर कोई Fractional Shares जनरेट हुए थे, Fractional Shares मतलब क्या 0.75 Shares, तो इंडिया में Fractional Shares होते ही या, नहीं, तो उसके मतले में Cash देना पड़ेगा, वो Cash देने के लिए में मैंने बोला था, मेरा IPO आ रहा है, आप्लिकेशन दो, तो 100 लोगों को अपलाई करना था, 1000 लोगों ने अपलाई कर दिया, तो बाकी 900 लोगों को रिटर्न करना पड़ेगा, अब रिटर्न करने के लिए मैं बंदा ढूंड रहा हूं, बंदा नहीं मिल रहे, कितने साल करेगा क्या IPF का, थोड़ी अर्समें खर्च कर देगा, तो उसको इन्वेस्ट भी करेगा, उसको इन्वेस्ट करने से फिक्स डिपोसित आएगा, इंट्रेस्ट इंकम आएगा, कोई और गेन आएगा, ये सारा भी आपके उसी फंड्स में आता है, और सर कोई भी और अधर बहुत सारे और जगें, जहां से पैसे आते हैं, सर मेजरली क्या है, पॉइंट्स बड़े बड़े याद कर लो, पहला तो Central Government grants दे रहे हैं, ये से एक बार आके बन करो, सब एक बार आके बन करो, online वाले सब आके बन, एक बार ना, कहां से पैसा आ रहे हैं, कहां से पैसा जा कोई भी दे सकता है, वो सारा IPF में आएगा, पुराने जमाने में 1956 में जितने भी फंट से वो पैसे IPF में आएगे, उसके अलावा बहुत सारी चीजें, जैसे कि डिविडेंट अपने डिक्लेर किया, अनपे डिविडेंट अकाउंट में डाला, साथ साल तक क्लेम नहीं अगर कोई application money आया है, application money अगर आया है, तो वो भी अपने पास साथ साल तक रखोगे, पहले तो refund करोगे, नहीं हो पा रहा है, साथ साल के बाद IPF में डाल दोगे, और last में अगर ये सब पैसो से कोई भी other income आ रहा है, वो भी आपके IPF में आएगा, लेकिन ये IPF का करोगे क अगर हम कहीं class action suit file कर वा रहे हैं, तो उसमें legal expenses होते हैं, वो legal expense को reimburse करने के लिए काम आएगा, ये fund का पैसा, उसके बाद D, अगर D पे आते हैं, P पढ़ लो, सुनो, मेरे साथ एक बार आके कोलो, तुम लोगों को याद है कुछ, कि तुम लोग revision कर रहे हो कि रट्टा मार एक जना, में को समझ नहीं आया कैसे सुनाई दे रहे है, मेरा फ्लो टूटिया तेरको देखके, सुनो, सर सुनो, सुनो, मेरे को आखे सही में बंद कर लीनी चाहिती, सुनो, मैं क्या समझा रहा हूं आपको, utilization का, utilization का, क्या आपका, utilization कहां पे होगा, मैंने का 5 जगा आपका utilization होगा, C, D, Pro में, पहला मैंने का, C, Class Action Suits, अगर Class Action Suits फाइल हो रहे हैं, उसके legal expenses में, आप reimbursement करने के काम आएगा, D, अगर आपने कोई disgorged amount लिया, अच्छा, ये भी एक point है, आपके investor education protection fund में एक और जगे से पैसा आते है, कहां से disgorged amount, disgorged amount क्या होता है, हर्षद महिता स्काम किया, ठीक है, स्काम करके हर्षद महिता ने 5,000 क्रोड कमाई, अब 5,000 क्रोड के सामने तुम ने उसमे 500 रुपे की penalty मार दी, मानलो penalty लगा दी, वो 5,000 क्रोड क्या उसके पास ही छोड़ दोगे, नहीं, उसको आप जब्त कर लोगे, disgorged कर लोगे, तो ये जो disgorged fund होत पैसा के आएगा जो आपने disgorged किया है, और पैसा यूटलाइस कहा होगा, ये जो शेरोल्डर्स है ना, या जो आप्लिकेंट्स है जिनका नुकसान हुआ है, उन लोगों को पैसा reimburse करने में काम आएगा, समझे, तो पैसा कहां से आएगा जब्त करके, और पैसा जाएगा कह जिनका नुकसान हुआ है उनके पास, अगर उनको आप identify कर पा रहे हो तो, तो सर मैं आपको समझा रहा हूँ कहां कहां utilization होगा, पहला class action suits में, उसके बाद D, distribution of disgorged funds, distribution of disgorged funds, उसके बाद P, promotion of education awareness and protection, उसके बाद R, सर, IPF में इतने पैसे आ गए, पर कल को ये dividend वाले, deposit वाले debenture वाले पैसा मांगने आएंगे तो देना तो पड़ेगा, तो ये तो major expense होता है, IPF का, refund of such dividend deposit or debenture amount जो आपके पास आया है, और O, such other purpose incidental there too, sir, CD pro, C, class action suits, अगर कहीं class action suits file हो रहे हैं, उसके legal expenses होगा, उसका reimbursement करेंगे, D, distribution of disgorged funds, जो पैसे जप्त किये थे, वो distribute करोगे, क क्या का हमेने, eligible applicants who have suffered losses, उसके बाद P, promotion of investors, education and awareness, R, refund, यह सबसे बड़ा expense है, refund किस चीज़ का, deposit का, adventure का, dividend का, यह सारी चीज़ों का, और O, such other incidental matters में आपका यह utilization होगा, sir, यह important वा है, क्या है, important वा है, उसके बाद, sir, IPF मानलो, एक 1000 करोड का fund है, तो fund के ऐसे ही छोड़ दें क्या, नहीं, fund को manage करने के लिए एक बंदा आता है, उसको क्या कहता है, IEPF authority, क्या यह एक बंदा है, नहीं, sir, यह कमिटी है, इसमें कितने लोग होगे, इसमें एक chairperson होगा, एक CEO होगा, और कुछ members होगे, sir, chairperson कौन होगा, chairperson वही होगा, जो MCA में secretary है, MCA में secretary है, MCA में secretary है क्या चलती है, सोच में, श्री, माइक चाहिए है, यह ला ना, एक नहीं हो, मतलब MC और A के बीच में pause में तुने क्या interpretation निकाल दिया, बोले sir, हाँ, law की class है, सुनो, सुनो मेरी बार, मेरा flow टूड़ किया, सुनो sir, मैंने क्या कहा, IPF authority जो है, उसका composition क्या होगा, chairperson होगा, CEO होगा, और members होगे, chairperson कौन होगा, जो MCA का secretary होगा, अगर MCA का secretary बदला, इधर chairperson भी बदल जाएगा, sir, यह लोग क्या करेंगे, यह लोग मिल करके funds को manage करेंगे, अब sir, यह जो IPF authority है, यह किसकी authority है, मतलब यह central government का इक हिस्सा है, अब मेरे को एक बात बताओ sir, central government के जितने भी हिस से, उनका audit कौन करता है, comptroller and auditor general of India, तो यह जो IPF है न, IPF authority, इनको भी अपना books of accounts maintain करना पड़ेगा, audit करवाना पड़ेगा, audit कैसे होगा, जैसे CAG बोलेगा, और audit कौन करेगा, CAG audit करेगा, audit करने के बाद एक report बनता है, उसको कहते, audit report, वो audit report बना के किसको दोगे, central government को, central government ल रख देगा, विधान सभा और विधान परिशद, तो विधान सभा विधान परिशद किदर गए, यह state government गए, पता है न, वो लोग को भी पता है न, जिन्नोंने हामारा विधान सभा विधान परिशद में, सर, किदर जाएगा, बोथ houses of parliament, लोग सभा और राजिस अवा में जाएगा, कौन लेके जा रहा है, Central Government, मतला हम रिपोर्ट बनाएंगे, रिपोर्ट उनको देंगे, वो ले जाएंगे, लोग सभा और राज्यस अवा में, चलो, सर, सेक्शन 126 आपका हो गए, कब हुआ सर, अरे वो थोड़ी दिर पहले बताया, मुकेश, अनिल, मुकेश वो गुट का मुकेश नहीं, जो अपने मुवीस में पहले आता है, नहीं, मुकेश अपना ये अंबानी वाला, रिलाइंस का एक्जाम्पल में, मुकेश आ रहे त सेक्शन और सबसे इंपोर्टन सेक्शन, कोई भी पेनल्टी जिंदगी में याद करो ना करो, ये वाला जरूर कर लेना, सर, डिविडेंट, अगर एक कंपनी डिविडेंट डिविडेंट करती है, कितने दिन के अंदर देगी, 30 देस के अंदर, एक बहुत इंपोर्टेंट इंद ये concept बता रहे हूं, सुन लो, dividend देने के दो तरीके, या तो मैं तुमको cash में देदू, cash में मतलब बैंक कांग्वाrairement चेक, कोई भी, या मैं तुमको पोस्ट हो जाना चाहिए मतलब मैंने मानलो 1st January को dividend declare किया और 29th January को मैंने उसको post किया आपको मिला 28th February को कब अगले मैंने February को तो क्या मैंने default किया है नहीं मेरा काम किया था 30 दिन के अंदर warrant dispatch हो जाना चाहिए एक्जाम में confused हो जाओगे तुम तुम बोलोगे भाई उसको तो मिला तो 28th February को है ना कब मिला मेरे को घंटा फरक नहीं पड़ता मेरे को फरक पड़ते हैं मेरे को post करना है मैं 30 days के अंदर post करूंगा अब अगर company ने 30 days में dividend नहीं दिया या post नहीं किया तो उपड़ता होगा आप पर लगेगा penalty किस पर किस पर पेनिल्टी लगेगा शर्डी for officers पर और company पर कंपनी क्या पर पर अट्रा पर संट पर अनम का लगेगा fine कितना लगेगा minimum thousand rupees per day for each day the default continues मतलब 30 दिन तक दे देना चाहिए था उसके बाद हर दिन का 1000 रुपे लगेगा अब से सवाल यह उठता है क्या एक एक शेरोल्डर के पीछे हजार रुपे लगेगा मतलब मानलो एक लाग शेरोल्डर है नब्य अजार को बेज दिया दस हजार को नहीं दे पाए तो क्या एक एक शेरोल्डर के पीछे हजार रुपे मर जाएगी भाई कंपनी उसने क्या किया है बस default किया है तो default का दिन का 1000 रुपे कंपनी को 1000 रुपे कोई फरक पड़ता गया चलो सर अब लास्ट and the most important part of this chapter फिर अपना chapter mum हो जाएगा बट दी मोस्ट इंपॉर्टन पार्ट सर पनिश्मेंट कब होता है आपको फाइन कब लगता है अगर आपने 30 डेस के अंदर या तो पे नहीं किया या फिर पोस्ट नहीं किया पर पांच केसे जहां पे पांच केसे जहां पे आपको यह पनिश्मेंट नहीं लगेगा एक सीरियल आता था पहले तुमने देखा है ना आना इस देश लडो तो इसका शॉटकट है लडो एले डबल डियो क्या वाही याद है सुरो याद हो जाएगा पर सर पांच केसे जहां पे आपको यह वाला ओफिंस नहीं लगेगा पांच पहला लॉग अगर ऑपरेशन ओफ लॉग के वज़े से अब डिविडेंट नहीं पे कर रपाए मतलब क्या मेरे को इस बंदे को डिविडेंट देना था ठीक है I had to give you dividend I am reliance industries I had to give you dividend but court ने order मार रखा है court ने restraining order मार रखा है इसको कोई डिविडेंट नहीं मिलेगा तो भाई law अगर बोल रहे हैं नहीं मिलेगा तो मैं कईसा देगा उसमें मेरे पर क्यों penalty लगाओगे मत लगाओ तो पहला operation of law दूसरा A adjusted sir अगर मैं आपको dividend देना चाहता हूँ 50 रुपे का मैंने बहुत 50 रुपे के जगा जीओ का recharge कर देता हूँ क्या मैं कर सकता हूँ नहीं क्या मैं dividend के अगेंस्ट कोई amount adjust कर सकता हूँ law ने का सुनो कुछ चीजे lawfully allowed है जिसी कि पहला है calls in arrears calls in arrears calls in arrears lawfully allowed है मतलब क्या अगर मेरे को 50 रुपे dividend देना है और इसका 50 रुपे का call pending है तो वो दोनों को मैं क्या कर सकता हूँ आजस्ट कर सकता हूँ समझे तो calls in arrears हमेशा adjust हो सकता है अगर मेरे को 50 रुपे देने हैं और 50 रुपे लेने तो वह adjust हो जाएगा तो क्या मैं adjust कर दूँ तो मेरे को बोलोगे अरे dividend नहीं दिया 127 की penalty नहीं सर ये एक exception में आ जाता है मैंने वह पांच exception है अगर उसने मेरे को बोला था कि सर मेरे access नहीं मेरे HDFC bank account में आप पैसा डाल देना और में HDFC bank account में पैसा डालने गया पर HDFC bank account ने किसी कारण से वह पैसा return कर दिया और मैंने फिर इसको inform कर दिया कि भाई तुने जो अकाउंट में डालने बोला था उन्होंने पैसा return कर दिया और मैंने इसको communicate कर दिया कि भाई तुने जो मेरे को direction दिया था वो comply नहीं हो पाया exam में question आया था कि उसने मेरे को direction दिया कि HDFC में डाल देना में HDFC में डालने गया HDFC ने पैसा return कर दिया बस क्या मैं बच जाओंगा लॉने कहां नहीं बचेगा तु क्यों कि एक और step है तेरे को inform करना था उसको कि HDFC ने पैसे वापस कर दिया मतलब इतना minor detail पे exam में आ गया question दो नंबर का ठीक है कि L A D D O L operation of law कि वाज़े से मैं पैसा नहीं दे पा रहा हूं A lawfully adjust हो गया है किसके against calls and arrears or such other sums as may be prescribed D direction compliance communication direction compliance communication or next अगर कोई dispute मेरे चार बच्चे मान लो मेरे चार बच्चे और मेरी अच्छा बच्चे अलग अलग जगे से मतलब from अरे example है भाई मेरे तोड़ी है चार बच्चे मान लो अलग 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 वाइफ से तो अभी वह चार बच्चों मेरी जो जाइदा देवो किसके पास जाएगी वह अभी तक अगर दिस्प्यूट तो अगर दिस्प्यूट तो मेरे जो शेर्स पर डिविडेंट वह और कंपनी किसको देगी कंपनी को पता ही नहीं यह तो इस प्रफिट तो कंपनी डिविडेंट नहीं लगेगा एंड लास्ट जहां पर कंपनी की कोई गलती नहीं जेंरल पॉइंट है सर कोई भी अगर ऐसा केस है जहां पर कंपनी की गलती नहीं नहीं तो उस पर 127 की पेनल्टी नहीं लगेगी एल एड़ी दिओ एल लॉओ ए अडजस्ट डिडिक्शन्स compliance, communication, 4th, dispute, dispute, 5th, other, अभी चार बच्चे नहीं लिख क्या हना है भाई, dispute as to ownership of the shares लिख क्या हना है, last, other, कोई भी ऐसा mistake जहां पर कंपनी का default नहीं है, वहां पर आपको penalty नहीं लगेगी, this was a comprehensive revision of dividend chapter section 123 से 127, 123 बात करता है पूरा dividend के बारे में, कैसे declare करोगे, कौन declare कर सकता है, rate क्या होगा, यह सारी चीज़ है, 124 बात करता है, unpaid dividend account, 7 दिन के अंदर खोलोगे, अगर 7 दिन के अंदर transfer नहीं करोगे, तो 18% interest लगेगा, बाकी लोग, 18%, सुनो ना, 12% dividend interest लगेगा, और उसके बाद कितने साल तक रखोगे, 7 साल तक, उसके बाद काँ transfer कर दोगे, IEPF, तो 125 आ जाता है, IEPF, उसमें एक authority बनता है, उसका नामे, IEPF authority, IEPF authority में एक chairperson, एक CEO और members, chairperson में कौन बैठता है, MCA का secretary, और उसके बाद 126 में आपका share transfer हो गया है, registration pending है, तो company क्या करेगा, dividend को unpaid dividend account में डाल देगा, bonus और right shares को क्या करेगा, captain, अबे, ends, अबे, ends, उसके बाद section 127 क्या है, very important punishment, क्या punishment है, बोलो, आप company को 18% simple interest, officer in default को imprisonment, 2 साल तक की, and, एक बार बोलो, and, और नहीं लिखाए, and, fine, 1000 per day, minimum, up to a maximum of, continue, लिखाए, उसमें up to a maximum नहीं लिखाए, और 5 case में आपको penalty नहीं लगेगी, L-A-D-O, ठीके सर, याद हुआ, ओके, चलो सर, आपको ये notes, जो है, आप अगर print करना चाहो, तो आपको शुभम single.com पर मिल जाएगा, सर, आज हम क्या revision करने वाले हैं, Accounts of Companies, पढ़के आयो, अब कहां बच्च के जाओगे, पढ़के आयो, हाँ, पूरा एकदम, जीरो से, आखरी बार कब पढ़ा था, आखरी बार कब पढ़ा था, याद हो जाएगी, बहुत आसान भी है, और बहुत conceptual भी है, बहुत चारे changes भी है, अगर आपके बस कोई notes है, तो ध्यान रखना, काफी सारे चोटे-मोटे amendments भी है, तो कुछ अगर पुराने चीजें लिखी हुई अपने notes में तो update कर लेना, ठीक है, सब्सक्राइब है, सिर्ट, नाम है, चापटर 9, accounts of companies, कितने marks का आता है, यह चापटर यह चाप्टर आपके exam में आता है, 6-7 नंबर का, 6-7 नंबर का यह chapter आपके exam में आता है, और बहुत ही practically important chapter है sir, यह chapter जो है, यह आपको audit में भी काम आता है, एक second, तू छोड़ा परेले, करूँ, आगे बढ़ो, इसको भी छोड़ने, सुनो, sir, यह आपके, यह जो chapter है, यह आपके CA Inter के audit में भी आता है, थोड़ा बहुत, और आपके CA Final के भी audit में आएगा यह chapter, तो बड़े ध्यान से सुनना, मतलब यह चार जगा फस, तीन जगा फस सकता है, CA Inter के law में, CA Inter के audit में, CA Final के audit में भी यह फस सकता है, तो मेरी बात ध्यान से सुनना, sir, account जो chapter वो शुरू होता है, section 128 से लेकर के, 138 तक, 127 क्या था, sir, इसके पहले, कौन ज़़चाप्टर था इसके पहले, sir, अभी आपके 8 chapter पूरे revision हो गये है, chapter 1 था section 1 or 2, chapter 2 था section 3 से 22, 22 क्या था, authentication of negotiable instrument, 20 था service of documents हा, execution or authentication of wills of exchange, 23 क्या था, next chapter जो शुरू होता था, prospectus and allotment वाला चाप्टर, 23 से वो जलता था, 42 था, sir, वो जलता था, 42 था, sir, 22 था, 42 था, 42 था, 43 से शुरू होता था, क्या, share capital, वो जलता था, 72 था, वापस से 72 था, था, 73 से शुरू हो था, deposit, 73, deposit from members, 76, deposit from public, 76 A, पे खतम हुआ, फिर 77 से शुरू हुआ, management and ad, registration of charges, 77 से शुरू हुआ, registration of charges हो गया, 87 था, 88 से शुरू हुआ, management and administration, वो गया, 122 था, फिर से 122 था, फिर उसके बद, 123 से शुरू हुआ, dividend, जो खतम हुआ, 127 पे, तो एक चीज़ नोटस किया, chapter या तो 2 पे खतम हो रहा है या, 7 पे, 22, 42, थो, थोड़ी दिर, थोड़ी दिर बात खोलेंगे, अपन, disturbance हो रहा है, flow आने के बात खोलेंगे, Swanan, तो खोल देना, 10 मिन बात, चलो सर, सुनो, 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 सर, accounts and companies का chapter करेंगे, सुनो, मेरी बात, ध्यान से, याद करो, मेरे साथ, सुनते जाओ, समझते जाओ, याद करते जाओ, section 128 से लेकर के 138 तक पढ़ेंगे, 128 क्या है, books of accounts, Sir, यह chapter ना, broadly तीन चीजों के बारे में बात करेंगे, accounts के बारे में, books of accounts के बारे में, financial statement के बारे में, और board report के बारे में, और उसके अलावा, CSR, NFRA, यह सब की भी बाते अपन करेंगे, Sir, सबसे पहले आपको तीन चीजों का definition बताता हूँ, पहला, books of accounts, दूसरा, financial statement, और तीसरा, books and papers, पहला, books of accounts, दूसरा, financial statement, तीसरा, books and papers, financial statement का definition अपने एक बार पढ़ लिया, Sir, financial statement कहाँ पे defined था, section 2 clause, 40, financial statement में पांच चीजा आती है, balance sheet, P&L, cash flow statement, अरे बोलो, balance sheet, P&L, cash flow statement, notes, 4th, statement of changes in equity, और 5th, आपका explanatory notes, आपका notes to accounts होता है, profit and loss statement के जगा, NPO के case में हम बोलते हैं, income and expenditure statement, 4 companies ऐसे हैं, जिनको cash flow statement नहीं बनाना पड़ता है, 1 person company, small company, dormant company, और a private company, which is registered as a start-up, फिर से बोलो, 1 person company, small company, dormant company, private company, which is registered as a start-up, तो 5 चीजें आती हैं और ये 4 company को CFS नहीं बनाना पड़ता है, उनके बास option है, बनाना चाहें तो बनाना सकते हैं, नहीं बनाना चाहें तो नहीं बनाना सकते हैं, यह क्या है sir, यह है financial statement, अब sir, financial statement जो होता है, वो एकदम formatted must ऐसा, formal statement होता है, पर उसी के back-end पर जो working होती है, उसको हम कहते है books of accounts, books of accounts क्या होता है, sir, books of accounts मतलब है ऐसा accounts, जिसमें तुम कितने sales हुए, कितने purchases हुए, उसको record कर रहे हो, कितने assets है, कितने liabilities है, उसको record कर रहे हो, कितना cash आया, कितना cash गया, वो record कर रहे हो, sir, इन्होंने balance sheet, P&L और cash flow नहीं लिखा, क्यों, क्योंकि वो तो formal document है, ये informal है, इसलिए इन्होंने लिखा, कि records है, किस चीज का books of accounts क्या होता है, देखो, books of accounts includes, records maintained in respects of, sum of money received and expended, cash flow, sales and purchase, assets and liabilities, or items of cost under section 148, cost के records को भी books of accounts में माना जाता है, तो चार चीज़े books of accounts में आती है, चार चीज़े क्या आती है, बालेंशीट, P&L, cash flow statement, और आपका cost, cost का records, अब सर ये हो गया books of accounts, books and paper क्या है, books and accounts अगर ये है, तो books and paper बड़ा वर्ड है, books and paper में books of accounts include होता है, books and papers में books of accounts include होता है, तो उसके अलावा books and papers में और क्या आता है, बहुत चीज़े आती है, जैसे कि आपका deeds हो गया, vouchers हो गया, राइटिंग हो गया, documents, minutes, registers, ये सारी चीज़े आपके books of accounts में आ जाती है, books of, books and paper में आ जाती है, so books and paper includes books of accounts and other things, which is maintained on paper or electronic form, समझे सर, समझा क्या, क्या समझा, तीन डेफिनेशन आपने पड़ा, financial statement मतलब एक proper formal statement, books of accounts मतलब उसका back-end का working, और books and paper क्या होता है, books of accounts के अलावा और भी चीज़े से कि deeds, documents, writings, registers, ये सारे आपके books and paper में आ जाता है, अब उसके बाद हम क्या बढ़ेंगे सर, हम शुडू करेंगे section 128 से, section 128 किस बारे में बात करता है, सुनना, section 128 ब्रॉडली बात करता है, books of accounts के बारे में, books of accounts मतलब क्या सर, सुनलो, books of accounts, क्या मैं ये बोल सकता हूँ, ये वो records है, जो financial statement बनाने में help करते है, क्या मैं ये बोल सकता हूँ, books of accounts वो records हैं, जो financial statement बनाने में help करते हैं, सर, books of accounts कौन maintain करता है, shareholders की board of director, company का director maintain करता है, books of accounts की shareholder maintain करेगा, director, या तो director खुद manage करेगा, या किसी लोगों को assign करेगा, क्या मैं ये बोल सकता हूँ, company का जो CFO है, वो books of accounts maintain करेगा, CFO करेगा ना, सर, chief financial officer है, तो, sir, law में लिखा हुआ है, 4 लोग हैं, जो books को maintain करने करेगा, क्यों हैं, कौन है वो 4 लोग देखते हैं, books of accounts maintain करने करने करेगा, पहला responsible है, MD, दूसरा, whole time director in charge of finance, whole time director in charge of finance, CFO or any other person, as the of company, charged by board of director with such duty, ये लोग कौन है, ये लोग वो हैं, जो आपके books of accounts को maintain करने करने के लिए, कौन चाड़ लोग है, ये याद करना पड़ेगा, MD, सर, MD दुनिया में और चीज के लिए रिस्पॉंच लोग, सेल्स के लिए रिस्पॉंच लिए रिस्पॉंच लिए, जो है वो हर financial year बनता है books books of accounts में रहता क्या है it gives a true and fair view of the state of affairs of the company कि company में चल क्या रहा है वो चीज़े बताता है sir क्या books of accounts branch का भी बनता है हां sir branch का भी books of accounts बनाना पड़ेगा और उसमें आपको सारे transaction समझाने पड़ेंगे अब सर्में को एक बताओ books of accounts accrual basis पे बनता है कि cash basis पे अक्रूल पक्का और सर उसमें double entry होती है कि single entry law में भी यह लिखाए कि books of accounts accrual system पे बनेगा double entry basis पे बनेगा उसके अलावा कुछ नहीं तो अभी तक मैंने क्या बता है सर बुक्स बनाने के लिए responsible कौन है बुक्स को रखोगे कहां पे registered office में रखोगे और books में आप क्या दिखाओगे affair किसकी साथ चल रहा है दिखाओगे नहीं state of affairs दिखाओगे कि business कैसा चल रहा है क्या branch office का भी books of accounts बनाओगे नहीं शेरोल्डर को घंटा फरक नहीं पड़ता तुमने books of accounts कहां रखा है शेरोल्डर की responsibility नहीं है books of accounts किसकी responsibility है board of director की तो तुम आरो के जगह अगर कही books of accounts रखना चाहते हो तो उसके लिए आपको board meeting में बोर्ड का approval लेना पड़ेगा सर आपको याद है register of members बनता था उसको क्या मैं आरो के जगह कहीं और रख सकता हूं सर याद करो रख सकते हो लेकिन SR pass करना पड़ेगा और SR pass करकी या तो तुम within local limits कहीं भी रख सकते हो या फिर अगर आप यहां से बाहर जा रहे हो यहां से बाहर जा रहे हो तो ऐसी जगह जाना जहां पे 110 से जादा member रहते हैं तो मैंने आपको बोला था अगर 1000 member एं company में तो 101 चाहिए कितना 101 चाहिए 100 नहीं ठीक है चलो sir such books shall be kept on accrual basis यह आप समझ गए such books of accounts may be kept at such other place in India India के बाहर नहीं ले जाना भाई and inform ROC within seven days of such decision by filing AOC 5 यह पडोस वाली अंटी को सब पताना पड़ता ROC को sir ROC अभी तक 30 दिन और 30 दिन पर चल रहा था यह वाला देखो कहती है मेरे को साथ दिन में बता देना जैसे ही तुम्हारा books of accounts तुमने यहां से उठा के कहीं और डाला साथ दिन के अंदर अंदर मेरे को बता देना कि तुमने अपना books of accounts यहां registered office में नहीं कहां रखा है Sir shareholder का approval लगेगा नहीं क्यों क्यों क्योंकि books of accounts से shareholder को घंटा फरक नहीं पड़ता ठीक है Sir सुनो उसके बाद क्या books of accounts electronic form में maintain कर सकते हो तो आज के जमाने में शरम आ जाएगी अगर नहीं बोलोगे तो अगर electronic form में maintain करते हो ना दोस्स कुछ important conditions है और एक बहुत important amendment है जो 1st April 2022 से आया है मेरी बात सुनना सबसे बहले books of accounts अगर आप e-mode में maintain कर रहे हो e-mode मतलब क्या आसए ताली में maintain कर रहे हो ताली में अगर maintain कर रहे हो number one it should be accessible number one it should be accessible number two जो accounting software आप use कर रहे हो ना टाली मानलो वह accounting software में तीन चीज़ होनी चाहिए वह accounting software में तीन चीज़े होनी चाहिए इतीन चीज़ feature yang amendment है सबसे पेहला accounting software audit trail लरक सके ऐसा होना चाहिए audit trail मतलब आपने पहले transaction अज़ और और दिलीट किया और डाला। आ यह साक रा ट्रेसलों में एईम्राइन आपको थर हीण कहना और यह प्राइश अपेश्ले महते है इसार आपशन करने का ओप्सिं नहीं होना चाहिए यह देखो क्या लिखाए sir, for financial year commencing after 1st April 2022, every company using accounting software for maintaining books of accounts shall use only such software which has the following three features, पहला, audit trail, दूसरा, audit trail cannot be disabled, तीसरा, creating an edit log and date of such changes, आप जो भी changes कर रहे हो, उसका पूरा date बन रहे है, आप sir, मन में एक सवाल आता है, audit trail, और edit log में फरक क्या होता है, audit trail में ये भी आता है कि कौन सी entry पहले पास हुई, कौन सी entry बात में पास हुई, क्या entry थी, क्या entry किया तुमने, पर edit log में सिर्फ changes आते हैं, जैसे कि amount 10,000 था, उसको change करके आपने 11,000 किया, तो वो edit log में आता है, audit trail में पूरा आपने tally खोलने से लेकर बंद करने तक क्या किया, वो पूरा audit trail में आता है, उसके बाद, sir, मैंने पहले क्या कहा था, accessible होना चाहिए, sir, इसको याद नहीं करन थी, कि जो accounting software आप use कर रहें, उसके 3 features, audit trail, disable नहीं हो सकता, log maintain कर रहा है, along with the date, audit trail, disable नहीं हो सकता, log maintain कर रहा है, along with the date, ये 3 features हो गये, उसके अलावा और क्या चीज़ा होनी चाहिए, sir, अगर आप कोई e-mode में records रख रहे हो, तो original format में रखो, उसको बहुत जादा change मत करो, ऐ उसको आप edit करके update करें, आप उसको original format में रखो, sir, branch office होते है, branch office, branch office का भी books of accounts होते है, वो हमारे पास आ रहे है, तो वो भी ऐसे ही upload करना जैसे आया था, मतलब हम अगर पूछें कि क्या ऐसे ही आया था branch से, तो आप बोलोगे, हाँ, आप उसमें कोई भी addition या alteration नहीं it should be accessible, जो मैंने शुरू में बोला था, sir, एक बात बताओ, एक company ने na electronic mode में records रखा है, वो जो records है उसका server US में है, sir, electronic mode मतलब cloud में जा रहे है data, cloud मतलब वो नहीं, बादल नहीं, cloud मतलब server, server में जा रहे है data, अब sir, server में data जा रहे है, हमने company को जाके बोला, books of accounts दे, तो बला न जानता है, नहीं, sir, it should be accessible, हमने access किया, डाउनलोड किया, हमको Arabic language में financial statement मिला, चलता गया, नहीं, it should be legible, it should be legible, पढ़ने लाइक होना चाहिए, legible language होना चाहिए, और ऐसी चोटी-चोटी बाते होनी चाहिए, अब sir, एक चीज हिन्होंने और लिखा है, कि इसका backup इंडिया म में भी होना चाहिए, और sir, company को, ROC को annual basis पे चार चीज़े बतानी पड़ेगी, मानलो तुम अगर electronic mode में maintain कर रहो, तो sir, एक important picture में एक जना आ जाता है, वो है server, कौन, server, अब sir, server का नाम क्या है, service provider का, उसका IP क्या है, उसका location क्या है, और अगर books cloud में maintained है, तो address of the service provider, ये सारी चीज़ें आपको ROC को देनी पड़ती है, sir, याद नहीं करना है, याद, तीन चीज़े, audit trail, disable नहीं हो सकता, along with, edit log along with, date, बस, अब sir, सुनो, बहुत important point, बहुत important point, ये MCQ में आएगा आपके, सुन लो, sir, अगर एक branch office है मेरा, मैं या मुंबई में office कर रहा हूँ, मेरा एक branch Delhi में है, तो उसका भी books of accounts या maintain होगा, क्या, नहीं sir, practically possible नहीं है, उसका books of accounts वहीं maintain होगा, तो sir, पर books of accounts अगर वहाँ maintain हो रहा है, मतलब तुम registered office में books नहीं रख रहे हो, तो चलेगा, क्या, law ने बोला, हाँ चलेगा, अगर branch office अपना books of accounts उदर maintain करना चाहता है, चलेगा, पर उसको बोलो, समय समय पर क्या भेज़े हमको, बैककप भेज़े, तो sir, proper books of accounts are kept at that office, क्या लिखाई sir, where a company has branch office in India और, in India और, outside India, it shall be deemed to have complied with the provision of books of accounts, if proper books of accounts relating to transaction are kept at that office, and properly summarized periodical returns are sent to company at its ARO or other places, sir, बहुत important है, तुमको exam में question यही आएंगा, MCQ में, कि एक branch है US में, वो US ने बोला, मैं books of accounts US में रखूँगा, क्या वो रख सकते हैं, तुम बोलोगे नहीं, ARO within India, बोले नहीं sir, अगर branch office India के बाहर रखना चाहती है, तो रख सकती है, उसको बोलना क्या भेजेगा, summarized periodical returns, SRP, summarized returns periodically, SRP आपको भीजेगा sir, उसके बाद आगे बढ़ते है, sir, books of accounts inspection हो सकता है, गया, मैं जाके books of accounts inspect कर सकता हूँ, मैं company का shareholder हूँ, मैं company का shareholder हूँ, हट, नहीं कर सकता, sir, books of accounts and financial statement में एक फरक होता है, financial statement मेरे लिए, books of accounts किसका है, board of director का है, मेरा उससे कोई लेना देना नहीं है, तो financial statement inspect कर सकता हूँ, मैं books of accounts inspect नहीं कर सकता, तो सर, books of accounts कहुझ निश्म गेंकट करीका कमपणी के directors कर सकते हैं, पर तो कुम को is दिरेक्टर करेंगें, अगर Indian में है books of accounts लेने के लिए かशे oh unreal, ठीक है तुम देखके आजाओ, पर अगर इंडिया मेंगा नहीं तो तो यूएस जाओ किया, घूम किया हो किया, नहीं, अगर इंडिया में नहीं और तुमको books of accounts inspect करना है तो तुम company को request करोगे कि company मेरे को books of accounts मंगवा के दे, और जैसे ही request आईगा na company books of accounts 15 दन के अंदर मंगवा के तुमको दे देगी और तुम इंस्पेक्ट कर सकते हो sir मैंने क्या बोला मैंने बोला क्या books of accounts members inspect कर सकते हैं नई shareholder कर सकते हैं नई board of director कर सकता है हाँ अब sir इंडिया में अगर books of accounts है तो कही से inspect करेगा जा और इंस्पेक्टर ले business hours की business के बाद business hours यह काम दिन में होता है ठीक है और उसके बाद अगर इंडिया के बाहर है तो इंडिया के बाहर है तो company को request करो company मंगवा के देगी कितने दिन के इंदर 15 दिन के इंदर sir अगर मैं Reliance का director हूँ और मैंने Reliance को request कि books of accounts मंगवा के दो तो वो 15 दिन में मंगवा के देगा पर लॉन एक शर्ट लगाई है बोले शुवम director है बहुत बड़ा राजा नहीं है खुद जाके मांग लेना ऐसा नहीं होना चाहिए कि मैंने power of attorney देदी किसी को मैंने किसी को अपना यह बना दिया representative और मैंने बोला जा तू books मांग ले नहीं director को खुद को books मांगना पड़ेगा power of attorney ले करके कोई जाके books नहीं मांग सकता यह books of accounts अगर इंडिया के अंदर maintain हो रहा है तो कैसे inspection होगा और outside इंडिया होगा तो कैसे inspection होगा वो provision लिखा है जो मैंने आपको बताया यह last line देखो sir such information shall be shot by the director himself and not by or through his power of attorney holder और agent or representative समझे sir समझे अब सर आगे बढ़ते sir books of accounts किते साल क्ले maintain होगा मेरे तरफ देखो सुनो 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 मेरी आखो में देखो सुनो books of accounts किते साल क्ले maintain होगा 8 साल क्ले पर 8 साल से जाधा maintain हो सकता है क्या sir जब नीरव मोधी की company थी ना वहाँ पे raid पढ़ी थी वहाँ में investigation हुआ था तो central government के जो officers आये थे वह बोलके गए थे साले 20 साल तक ये books of accounts dispose मत करना तो वह 20 साल तक maintain करेगा तो usually कितने साल maintain होता है sir 8 financial year बट अगर central government ने investigation किया और order pass किया कि 8 साल से जाधा maintain करना है तो उतना maintain करना पड़ेगा आपको sir एक company को incorporate होके 5 साल हुए तो 8 साल के कई से maintain करेगी नहीं कर सकती ना तो तू 5 साल के maintain कर ले अब सर कौन responsible है मैंने बहुला चाड़ लोग responsible है मेरे साथ एक बार बोलो जुबाक एसरी पहला MD दूसरा whole time director in charge of finance तीसरा CFO fourth any other person concerned ये लोग क्या है ये लोग financial statement की financial statement के बार में 3 points तुम सोचो 3 points कितने बुले मैंने अगर ये 3 points about financial statement three points about board report करो ना Instagram के reels बना सकता हूं मैं लाखो हर जगा तीनी point है भाई अब 3 points financial statement के बार में पहरा point financial statement में दिखता किया है sir फिर से affair financial statement gives the true and fair view of the state of affairs of the company company के affairs का true and fair view देता है ये तो books of accounts भी देता है दूसरा it has to be prepared in compliance with accounting standard accounting standard कि दर से section 133 आज पढ़ेंगे उसके बाद सर इचल बी इन फॉर्म prescribed in schedule 3 तर एक चीज याद करोगे क्या मेरे साथ जब financial statement बना रहे हो ना दो चीजों को ध्यान रखना एक accounting standard under section 133 दूसरा schedule 3 ये दोनों को ध्यान रख्के आपको बनाना पड़ेगा उसके बाद सर ये जो financial statement का provision है ना वो चार तरह के special company को applicable नहीं होगा आपको नाम पता है insurance, banking, electricity, special act बस इचार कंपनी को applicable नहीं होगा अभी तक मैंने क्या पढ़ा है सर धंक का financial statement के बार में कुछ नहीं मैंने बस बोला financial statement gives a true and fair view of the state of affairs of the company तुम लोगों का audit होगे अगा पढ़के तो तुम लोगों को पता होगा true and fair view कितना important होता है उसका कितना significance होता है पर financial statement आपका true and fair view देगा about the state of affairs of the company जिनको पता है वोग वही लोग लिखते है T&F जिनको पता होता है audit वही लोग लिखते है T&F बड़े लोग सुनो उसके बाद मैंने क्या कहा financial statement बना के क्या करने का उसको annual general meeting में shareholder के सामने रख देने का क्यों क्योंकि shareholder आपको पता है sir आपको पता है ordinary business नाम की चीज होती है उसमें 4 चीज आती है financial statement पर पर पहला कंसे ओडिनरी बिजनस चार होते है बाकी सारे special business चार ओडिनरी बिजनस क्या consideration and approval of financial statement दूसरा declaration of dividend तीसरा appointment and fixing remuneration of directors चौथा auditors का appointment of director in place of retiring director and appointment in fixing remuneration of auditors अभी पढ़ाता नालाइको इती सी शरम करो हाँ sir चार business होते हैं आपके चार ordinary business होते हैं तो यह ordinary business में पहला गया था कि consideration and approval of financial statement कौन approve करता है shareholder's approve करते हैं तो shareholder's के approval के उनके सामने रखना पड़ेगा ना तो हम यह financial statement को AGM में place करते हैं अब sir बहुत important point consolidated financial statement CFS क्या होता है sir सुन लो ध्यान से अगर एक company है जिसकी एक या एक से जादा subsidiary है अगर एक company है जिसकी एक या एक से जादा subsidiary है तो वो company को क्या बनाना पड़ता है consolidated financial statement जिसमें वो अपने financials और अपने subsidiary associate joint venture सबका तो उसको बनाना पड़ता है CFS CFS में क्या होगा वो अपना और अपने subsidiary associate joint venture सबका financial statement consolidate करेगी अब sir आपना अपने financial statement में एक और must वाला important attachment लगाते हो क्या important attachment form AOC 1 क्या है sir AOC 1 मैं Reliance Industries हूँ अभी मेरे 180 subsidiaries है इतने सारे subsidiaries का financial कौन पड़ेगा कोई नहीं पड़ेगा तो law ने Reliance पे एक burden डाला बोले Reliance तो यह सारे subsidiary का सारे associate का एक salient feature बना मतलब एक salient feature जिसमें तु हर subsidiary के बारे में turnover क्या है debts क्या है यह सारी चीज़े बता दे और यह आप बनाते हो form AOC 1 में sir यह exam point of view का पताने पर practical point of view से बहुत-बहुत-बहुत important है आगे चलके जब आप audit करोगे तो form AOC 1 आपके पाले पड़े पड़े पड़ेगा ही अब सर उसके बाद next important question जो आपके law में नहीं तो audit में आएगा कि consolidated पर law कही syllabus है audit नहीं पढ़ा रहा हूं law कहीं पढ़ा रहा हूं सुनो consolidated financial statement नहीं बनाना पड़ता है अगर 3 cumulative condition satisfy होती है sir cfs नहीं बनाना पड़ता है अगर 3 cumulative condition satisfy होती है सर मेरे साथ एक बार याद कर लो यह देखो सर यह अगर company है H limited उसके नीचे company है S limited और H limited के ऊपर भी एक company है U limited यह U limited क्या है sir यह ultimate parent company है उसकी subsidiary है यह holding limited और उसकी subsidiary है subsidiary limited तो इस तरह का structure है sir अब मैं यह कह रहा हूँ कि यह जो S limited है इसको consolidated financial statement नहीं बनाना पड़ेगा मानलो S के नीचे भी और कुछ लोग है ठीक है तो S को consolidated नहीं बनाना पड़ेगा अगर 3 condition cumulatively satisfy होती है पहला उसने अपने अपने parent company से और बाकी members से पूछा कि मैं consolidated नहीं बनाऊंगा तो तुमको चलेगा क्या और उन्होंने okay कर दिया उन्होंने बला हमको चलेगा कोई बात नहीं तू मत बना दूसरा आपने आपकी company listed company नहीं है क्या नहीं है आपकी company listed company नहीं है और तीसरा आपकी parent company या ultimate parent company जो है वो consolidated financial statement बना रही है अगर यह तीन condition दोस्तों यह सब चीज़ें यह सारी चीज़ें आपका accounts का law का audit का सबका knowledge मिला के बनता है यह सारी चीज़ आपको यह सब basic understanding होना चाहिए हम लोग rapid revision कर रहे हैं ठीक है हम revision कर रहे है rapid word छोड़ दो हम भूल आये वो गलिया हो हम revision कर रहे है ठीक है सुनो सर मैंने क्या अगर एक company है क्या उसको cfs बनाना जरूरी है cfs कब बनाते हो अगर एक या एक से जाधा एक या एक से जाधा subsidiary है सर अगर मेरी company में एक भी subsidiary नहीं है एक associate company है क्या cfs बनाऊंगा घर जाना अपना account का book खोलना पढ़ना नहीं समझाएगा भाईया में भाईया जय भाईया को पूछना और फिर मेरे को बताना कि सर अगर एक company का सिर्फ एक associate company है क्या उनको क्या उनको cfs बनाना पड़ता है पर law में क्या लिखा है अगर आपका एक या एक से जाधा subsidiary है तो आपको cfs बनाना पड़ता है जब आप cfs बनाओगे तो आप अपने subsidiary का associate का joint venture का सबका financials मिलाओगे अगर तीन condition cumulatively meet होती है तो cfs नहीं बनाओगे पहला अगर आपने अपने members को request किया cfs नहीं बनाएंगे उनको बताया और उन्होंने कोई objection नहीं किया number two अगर आप listed company नहीं हो या फिर you are not in the process of getting listed नहीं आप listed हो नहीं आप listing के process में हो and number three आपके holding a holding company ultimate parent company ने consolidated financial statement बनाया है तो आपको नहीं बनाना पड़ेगा अब शर आगे बढ़ते हैं आपके financial statement में आप accounting standard का compliance करोगे सर में को एक बात बिताओ अगर आपको AS का भी compliance करना पड़ता है और आपको schedule 3 का भी compliance करना पड़ता है अब मानलो आपने AS का compliance आपको AS applicable नहीं था सर एस हर company को applicable नहीं होता है आपको AS applicable नहीं था तो law कहता है फिर सब्सक्राइब 3 का compliance कर लेना हम खुश है ठीक है अब सर आपको अगर AS applicable है तो आप accounting standard का compliance करोगे पर कभी-कभी आप क्या करते हो accounting standard से deviate करते हो तो आपको अपने financial statement में बताना पड़ेगा क्या तुमने कोई deviation किया है अगर किया है तो उसका reason क्या था और उसका financial effect क्या था सर आपको CFS बनाना पड़ता है accounting standard के इसाब से पर अगर आपने accounting standard के साब से नहीं बनाया मतलब तुमने क्या किया deviation अगर तुम deviate हुए हो तो तुमको तीन चीज़े बतानी पड़ती है क्या deviation है क्या reason था और क्या financial effect है मेरे को बताए तुमको नहीं आते है मेरे को कोई problem नहीं है बस इतना कर दो मेरे लिए कि मैं तीन बार चीज़े से repeat कर रहा हूं revision में भी तो मेरे साथ याद कर लो ताकि घर जाओ ना तो तुम्हारा कम से का 40% plane याद हो गया तुमको आगे का 60% तो अपने को खुद करना पड़ेगा पर मेरे साथ लगके याद कर लो मतलब बोल के बोल बोल के और तुम लोग जो घर पे वैठे हो या तो तुम लिख लिख के या तुम लोग खड़े के कूंक के बोलो ओलर चब तक त्म को यह नहीं बोले पागल हो गया है मेरा बिटा पड़ते बड़ते तब तक तुम पास नहीं होने बाले सुनो सुनो की कहाथ हासर सर बुक्स अपाउंट्स बनाने के लिए चार्ड लोग रिस्पॉंजबल थे MD, whole time directors, whole time directors in charge of finance, तीसरा, CFO, 4th, any other person concerned, सर इनके साथ चाथ अभी हम financial statement की अगर बात करें, तो यह चार्ड लोग तो responsible है, इसके साथ all the other directors if there are no above person, यहां पर क्या दिखाए सर, और in the absence of any officer mentioned above, यह लोग अगर नहीं होंगे, तो सारे directors responsible हो जाएंगे आपके financial statement को prepare करने के लिए, सर, एक बात बताओ, अगर अगर अपने books of accounts को धंक से नहीं बनाया, तो contravention हुआ, contravention की penalty, नहीं, सर, contravention की penalty क्या है, fine which shall not be less than 50,000 rupees which may extend up to 5,000,000 rupees, सर, 50,000-5,000,000 rupees तक का fine, क्या चीज़ के लिए, books of accounts के लिए, लेकिन अगर आप financial statement की बात करोगे, तो वहां पे fine है, jail up to one year, और fine minimum 50,000-5,000,000 rupees, मतब सर, books of accounts का contravention करोगे न, 50,000-5,000 है, लेकिन financial statement का contravention करोगे न, तो jail भी आजाएगा एक साल तक का, क्यों सर, क्योंकि financial statement is a public document, ठीक है, अब आगे बढ़ें सर, अब सर, बहुत easy और बहुत मज़िदार section, तुम लोगों को थोड़ा-थोड़ा पता होना चाहिए, section 129A, 129A क्या है, sir, periodical financial returns, periodical financial statements या, periodical financial results, sir, आपको बताए, लिस्टेड कंपनी न, अरे, लिस्टेड कंपनी न, financial year का तो audit करती है, पर quarterly limited review करती है, क्या करती है, quarterly limited review, हर quarter में, audit तो नहीं हो सकता, limited review होता है, पर यह किसके लिए applicable था, लिस्टेड कंपनी के लिए, लेकिन law ने बोला, लिस्टेड कंपनी से तो इतनी जादा हमारी unlisted public companies है, उनको भी हमको monitor करना पड़ेगा, कि तो law ने ये बोला, कि कुछ unlisted companies हम prescribe करेंगे, prescribe अभी तक उन्होंने किया नहीं है, बस उन्होंने power ले लिया है, Sir, section 129A, it clearly shows that it is an amended section, बाद में आया है, 129 बन गया, 130 बन गया, law पब्लिश हो गया, उसके बाद उन्होंने 129A आड किया है, तो Sir, यहाँ पर इन्होंने क्या बोला, जो unlisted companies होते हैं ना, उनको चार condition meet, चार चीज़े लगेगी, पहला, उनको हम बोलेंगे, तुम्हारा quarterly, या सच period का returns बनाने के लिए, हम तुमको बोलेंगे, तुम अपना returns बनाओ, दूसरा, हम बोलेंगे, उसको बोलेंगे, उसको बोलेंगे, उसको बोलेंगे, उसका audit करवाओ, या limited review करवाओ, या तो audit करवाओ, या limited review करवाओ, और चौथा, उसको 30 days के अंदर, ROC के पास file करो, यह चार चीज़े हम तुमको बोल सकते हैं, कौन से companies को वो अभी हम बताएंगे, और डिरेक्टर का अप्रूवल, तीसरा, audit और limited review, चौथा, चौथा ROC को 30 days के अंदर, filing करना पड़ सकता है, सर, quarterly नहीं बोला, इनोंने बोला, इनोंने बोला, पिरियोडिकल बेसिस पे आपको return बनाना पड़ेगा, क्या period होगा, हम बात में बताएंगे, होगा quarter ही वो, तीन महने वाला, ठीक है, सर, आगे बड़े, section 130 और 131, 130 क्या है, बहुत important है, 130 और 131, छोटा-छोटा difference है, सुन लेना, सर, सुन लेना नहीं, तो confused आज आओगे, ये देखो सर, 1, 1, 1, 130 क्या है, सर, 130 में कंपनी की बैंड बज रही है, क्या बज रही है, बैंड, भाई, मेरा मूझ से आवाज निकला नहीं, तुमने क्या सुना होगा, पता नहीं, मैंने बड़ा, कंपनी की बैंड बज रही है, ठीक है, अभी सर, 130 में क्या हो रहा है, समझना, कुछ लोग है, ठीक है, वो चले गए, उउवाग है, पकार 篩ार, के पास वे नहीं, किसके पास, फकार री नहीं बड़ा, और बड़ो सरे राइनिशा, को जाखे बोला, है कौट, है रैवीनल, यह जो Reliants Industry, does लिए रौच्ट हे है, हमको उसके बग पे शक हो हो रहा है, तो ज़रा इनका books of accounts reopen करवाओ और इनके financial statement को restate करवाओ क्या बोले sir books of accounts को reopen करवाओ और restate करो financial statement sir reopen मतलब खोल के वापस देखो books को और restate मतलब क्या? restate मतलब वापस से बनाओ financial statement को वापस बनाओ sir इसमें company कुछ कर रही है क्या? reliance तो चुपचप दूर बैटी हुई है बाहर वाले लोग आके court के पास जा रहे और court ऐसा order पास कर रहे है कि reopen करेंगे और restate करेंगे sir ये बाहर वाले लोग कौन है? सुनो, या तो CG हो गया income tax authority हो गया SEBI हो गया any other statutory body हो गया और any other person, कोई भी और concerned person कोई भी पडोस वाली आंटी किसी को भी तक्रीफ है ना तो तुम जा सकते हो किदर? तुम जाओगे court या tribunal के पास Sir, section 130 में company कुछ नहीं गर रहे है company बाहर बैठा हुआ है बाहर के लोग बाहर जाके band बजा रहे हैं company की court या tribunal के पास गया एक company का financial statement बनके सब फाइल हो गया, upload हो गया, सब कुछ हो गया अब बाहर वाले लोग जाके court या tribunal को बोल रहे है या financial statement गलत है इसको reopen करवाओ books of accounts को और restate करवाओ तो tribunal चेक करेगा उसको लगता है हाँ गड़बडे तो वो order पास करेगा कि reopen करो और restate करो सर आज है financial year 21-22 financial year 21-22 क्या मैं बोल सकता हूँ financial year 2007-8 2007-8 15-20 साल पहले क्या वो वाले financials को मैं restate करवा सकता हूँ क्या उनको मैं change करवा सकता हूँ मैं अगर reliance होता तो मैं tribunal को बोलता भाई तुने मेरे को अभी थोड़ी देर पहले बोला कि books of accounts को 8 साल के ले रखना मैं कैसे उतना पुराना books of accounts रखूंगा है ही नहीं मेरे पास तो इसलिए law ने क्या बोला कि restatement करवाने के लिए आप सर्फ पिछले 8 financial year का books खुलवा सकते हो पर अगर आपकी company का investigation हुआ था और आपको उससे जादा 20 नहीं है वह example था 20 नहीं अगर आपका investigation हुआ था और हमने बोला था कि उससे जादा रखने के लिए तो हम वह जादा पीरिट के लिए अकाउंट्स खुलवा सकते हैं सर दो एक बार फिरसा बोल रहा हूं एक question पूछूंगा गलत जवाब देना सीख लेना फिर आगे बढ़ेंगे ठीक है सर books of accounts कितने साल का हम reopen और restate करवा सकते हैं 8 साल का लेकिन अगर investigation हुआ एक company का और हमने लंबे समेक ले रखने के ले बोला था तो हम लंबे समेक ले भी रखवा सकते हैं अभी नहीं पूछूंगा अभी तुरंट पूछ दूँगा तो बता दोगे सुनो section 130 क्या है sir अगर central पांच लोगों होने central government, income tax, SEBI, statutory bodies और any other person सिसा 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 अभी अभी बना ताजा ताजा C central government, I income tax authority, S SEBI, S statutory authority और A any other person यह पांच लोग अगर जा रहें court या tribunal के पास तो court order देगा reopen करने के लिए और restate करने के लिए sir यह order कब देगा? tribunal order कब देगा court या tribunal जब उसको दोनों में से कोई चीज लगती है the relevant earlier accounts were prepared in a fraudulent manner जो पुराने accounts या तो fraudulently बने हैं या फिर affairs were mismanagement, casting doubt on reliability of financial statement law का language है sir law लग जाते हैं सुनो sir क्या लिखा है या तो तो तुमारे financial statement में fraud है या फिर तुमारी company का management इतना नलायक था कि उन्होंने जो financial statement बनाया है उस पर हम rely ही नहीं कर सकते तो दोनों case में वो क्या बोलेगा? भीया, books of accounts open करो और restate करो अब sir एक बार तुमने open करके restate कर दिया ना तो वो जो revision होगा, वो final होगा उसके बाद फिर से नहीं खुलेगा मतलब sir ऐसा नहीं हो सकता आज हमने बोला कि financial year 1920 का books open करो और restate करो फिर अगले सार फिर से बोल रहे है नहीं भाई, एक बार खुलवा के restate कर दिये that will be final and binding sir एक बात बताओ swanand, बताने एक बात मेरी company अगर 15 साल का financial statement maintain करती है हमने बोला 8 साल तो law कहता है हम 15 साल maintain करेंगी क्या company कर सकती है हाँ sir company कर सकती है अब sir maintain कर रहा था company ने अब tribunal के पास application गया कि इसके books को restate करना है कितने साल पहले का books को 14 years पहले के books को क्या tribunal open करवा सकती है नहीं साल का दिया है 8 साल का एक ही exception है कि अगर investigation हुआ और तुम लंबे समय के लिए रखने के लिए बोला गया है तो तुम पुराना वाला खुलवा सकते हो मैं खुद से चाहें 20 साल का क्यों ना रख रहा हूं Central Government नहीं पावर उसके पास नहीं खुलवा सकता Companies Act में Income Tax Authority नहीं खुलवा सकता Income Tax Act में वो ठीके सुनो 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 से Income Tax Act में कितना था मेरे तुमारे लें रेलमेंट है मेरे को याद नहीं आ रहे पर anyway सुनो सुनो तुमारी शकल देखके मेरे को लग रहा है या को हुई बात नहीं रहा है तेरा तो हो गया नहीं थेरा को याद रख के क्या करना है सुनो सेकून 131 क्या है सर Section 130 क्या था सर 130 था जिसमने लोग भार बजा रहे यह वो है जहां पर हम खुद आनी बज़्वाने जा रहे है क्या Section 131 Voluntary Revision सेक्शन सेक्शन 128 बुक्स अचांट 129 फाइनिशल स्टेटमें 129 ए पिरियोडिकल फाइनिशल रिटर्न 130 बाहर वाले मार रहे वन 1.31 हम बजाने जा रहे हैं तो फाइनिशल स्टेटमें बारे में का लिखा है 129 और बॉर रिपोर्ट के बारे में अब हम आगे पड़ेंगे section 134 में तो सर यहां पे दो चीज हो लिए 129 में financial statement और 134 में board report यहां पर क्या हो रहा है सर में Reliance Industries हो और तुम Reliance के directors हो ठीक है तुमने financial statement बना के file कर दिया उसके अगले ही साल तुमको बता चला यह पिछले साल के financial statement में कुछ तो गड़बड है तो तुम जो directors हो तुम क्या करोगे तुम जाओगे tribunal के बास और tribunal को बोलोगे tribunal Reliance का जो हमने financial statement बनाया था ना उसमें गड़बड है प्लीज हमको उसको alter करने दो change करने दो tribunal आपको approval देगा कि हां भाया change कर ले और तुम change कर लोगे तुम को लगा board report में गड़बड है तो तुम गए और तुम गए तो उसने तीन साल आट साल दस साल सर तीन साल तक के financial statement change कर वा सकते हो क्यों सर मैं तो आट साल का maintain कर रहा हूँ ना सर तीन साल logic है सुन लो मेरी बात सर ये अगर तीन साल का restriction नहीं लगाते ना तो तुम गलत use करते कैसे तुमने ना गलत financial statement जान मुझके बना दिया तुमने बहुत ज्यादा profit दिखा दिया क्यों क्यों कि तुमको चाहिए था share का price बढ़ जाए कि उसके बाद पांच साल बाद तुमको अचानक से realize हुआ कि भाई अब तो मोधी सरकार आ गई और मोधी सरकार आ गई तो हमारी band बच सकती हम पकड़े जा सकते हैं तो आपने क्या कि आपने पाइल कर दिया कि हरे error हो गया था हम अपना financial statement revise करना चाहते हैं लौने बुला बिटा गल्ती होती है तो तीन साल में पकड़ा जाती है नहीं पकड़ में आ रही है तो फ्रॉड है ठीक है तो लौने तीन साल का लिमिट दिया पर उपर 8 साल का लिमिट है सर यह मैं क्यों बत लौ में लिखा है वर्ड वॉलिंटरी लौ में लिखा है वॉलिंटरी पर आपको ट्राइबिनल का अप्रॉवल लगेगा अगर ट्राइबिनल अप्रॉव नहीं करेगा तो आप नहीं चेंज कर सकते सर एक बार और concept सुन लो promise है question पूछूँगा promise गलत जवाब दोगे शर् सुनो आपको क्रेडिट बालंस रखले ना च्रेडिट टिके दियू स्कोर रखले ना Section 131 voluntary revision of the board's report after tribunals approval if it appears to the directors of the company that financial statement do not comply with 129 or board report do not comply with 134 they may prepare revised financial statement or board report in respect of any three preceding financial year after board tribunals approval on application by the company and a copy of such order shall be filed with the ROC कि कहना क्या चाहते हो कहना यह चाहते हैं कि board of directors अगर चाहें तो ट्राइबिनल का application देंगे ट्राइबिनल अप्रूवल देगा ट्राइबिनल अप्रूवल जो देगा वह एक बार तुम पड़ोस वाली अंटी को तो बता नहीं है उसके बाद तुम क्या करो तीन कर सकते हो अब सर जैसे ही आप ट्राइबिनल के पास जाओगे ना सुनो ट्राइबिनल के पास खुद का कोई पावर नहीं है ट्राइबिनल एक तरह का मीडियेटर है जैसे ही तुम ट्राइबिनल के पास जाओगे वह जाके सेंट्रल गवर्मेंट और इंकम टैक्स अथर्टी के कान भर देगा कि रिलाइंस आया है रिविजिन के तेरको चलते है क्या वह दोनों अप्रूवल देंगे तभी ट्राइबिनल अपना अप्रूवल देगा अब सर यह लाइन क्या लिखा हुआ है सच रिवाइज फाइनि था हमानलो एक कंपनी ने बोला कि हम अपने फाइनिनिशल यहर 2021 के बुक्स को रिवाइज करना चाहते हैं क्या वह section 131 में रिवाइज कर सकते हैं सार आप बुक्स को रिवाईज नहीं कर सकते हैं, आप फैनेशल स्टेटमेंट और बोर्ड रिपोर्ट को रिवाईज कर सकते हो, यह तो मेरा trick question था भी नहीं, मैं आया भी नहीं हूँ आप अभी तक, यह तो बच्छो वाला सवाल था, बुक्स आफ अपकाउंट्स रिवाई होता है क्या 131 में नहीं दो ही चीज़ रवाइस होती है financial statement और board report तो पर सर time limit अगर देखोगे तो तीन साल तक के financial statement रवाइस कर सकते हो तो आप 2021 का रवाइस कर सकते हो गया हां तो सर यह शुरू हुआ financial statement 1st April को ठीक है financial year मैंने क्या क्या 31st में को 31st में को मैंने application दिया तो रवाइस financial statement for the financial year 2021 क्या मैं करवा सकता था हां हां सर क्यूंकि it can be revised one you can make one revision in a financial year तो मैं application दे सकता था पर उसके बाद मैं वापस वापस से समझो 30th June को गया कितने दन बाद 30 days बाद में गया और मैं tribunal को बुला tribunal मैंना अपना financial year 2021 same financial year का बोड रवाइस करना चाहता हूं क्या तुम कर सकते हो सर क्या तुम कर सकते हो अरे यह तो बता दो यार क्या तुम कर सकते हो अवे यह पड़ो तुम तो question पे भी नहीं आने दे रहो provided that such revised financial statement or report shall not be prepared or filed more than once in a year एक बार से जादा नहीं होना चाहिए तो क्या यह यह कर सकते हो तुम यह वाला दिया प्रपोर्ट्र रवाइस कर सकते हो साल में एक बार board report revise कर सकते हो, यहां पर हमने financial statement revise किया है, यहां पर हमने board report revise किया है, तो भले साल में एक बार है, पर दोनों चीज़ें revise हो सकती है, credits मेरे, ठीक है, चौला, आगे बढ़ते हैं, सर पर concept समझे, concept समझे, concept समझे इंपोर्टेंट है, क्या concept है, कि सा और, अच्छा, सर आप जबर्दस्ती interpretation कर रहे हो, ICI का MCQ आया था, same, must, no, can't revise, only once in a financial year, और वो इतने वो लोग नाला है कि पूरे, option में पूरा लिखते है, no such company cannot revise because revision is allowed only once in a financial year, तुम बोलोगे, हां यह तो provision ल this is given in my concept clarity check, वही तो problem है, सब चीज़े notes में लिखी होती है, so no, how much, sir, अभी आपना financial statement या फिर board report को alter कर रहे हो, law कहता है, भाई, थोड़ा limit में alteration करना, ऐसा नहीं कि अचानक से वक्त बदल दिया, जजबाद बदल दिया, ऐसा पूरा अचानक से मत बदल दिया, थोड़ा limited alter करना, limited alteration मतलब क्या, उतना ही correction करना, जितना compliance नहीं हो रहे है, मानलो तुमारा एक accounting standard से comply नहीं हो रहा था, तो सिर्फ उतना ही change करना, फूरा financial statement मत change कर देना, and make necessary consequential alteration, consequential alteration मतलब सर एक change के वज़े से कोई और change करना पढ रहे है, तो उतना ही करना, मतलब बहुत limited changes करना, उ उसके बाद सर और कुछ relevant नहीं है, section 131 खतम हुआ, sir section 131 क्या था, what was section 131, what voluntary revision, एक बर 130 और 131 का difference बता दो, 130 क्या था, बाहर से बाहर जाके लोग मेरी बजा रहे थे, 131 में में खुद की बजा रहे था, 130 में क्या था, 5 लोग जा रहे थे court or tribunal के पास, अगर उसको लगता थ या तो fraud हो रहे है, या management पर भरुसा नहीं कर सकते, तो वो आपको revision का order देता था, पर कौन सी चीज़ का revision का, sir, financial statement, books of accounts भी था गया, क्या reopening हो रहे है, books of accounts का, sir, reopening of books of accounts, books of accounts क्या होता है, आपका back-end work होता है, तो back-end work खोलो और उससे नया financial statement recast करो, पर books of accounts नहीं चेंज कर सकत तो sir, आप books of accounts कोलते थे और recast करते थे, कितने साल क्ले, आठ साल का change कर सकते थे, पर 131 में आप सिर्फ थीन साल का change कर सकते थे, sir, 130 में पांच लोग request करते थे, 131 में आप voluntarily खुद request करते थे, 130 में, penalty था, कुछ penalty था क्या, ने, penalty नहीं था, 130 में और क्या points है, हा, 130 में और क्य यह वैंक्ट में कुछ कि इंप जुंग इवापस विर्फटन विर्फोर की विर्फटनीर् Mog guiding वे इन तुमको कर दो और बोलेगा भाई, income tax authority ने application दिया है, तेरा कोई representation है तो दे, तेरा कोई representation है तो दे, और वो representation आने के बाद, वो order pass करेगा, तो sir, broadly आप समझ के 130 क्या है, 131 क्या है, exam point of view से इतना स्थाधा important नहीं है, पर sir, it takes only one attempt for them to ask the question, मतलब, तुम इतनी मेहनत करके जाओ, पूरा syllabus पढ़के जाओ, और उन्होंने एक attempt में randomly 131 का question पूछ लिया, out of course तो नहीं है, conceptually खराब भी नहीं है, अच्छे questions है, तो यह थोड़े कम पूछे जाते हैं, पर जब पूछे जाते हैं, तो दर्द दे के जाते हैं, आगे बढ़ 133, हाँ, correct, मुक्ता ने एक point add किया, मैंने जो 130 बता रहा था आपको, पांच लोग court और tribunal के पास जाते हैं, court से भी, CG से भी लोग के पास जाते हैं, और बोलते हैं, रप्रेजेंटेशन दो, उनको time होती है, रप्रेजेंटेशन देने की law में नहीं लिखाए, अगर उन्ह accounting standard बनाता है, central government, पर central government को सपना आएगा, क्या accounting standard कैसे बनाना है, नहीं, उसको recommendation देता है, ICAI, और ICAI किसके साथ मिलके recommendation देता है, NFRA, NFRA के साथ मिलते हो, examination करते हो, फिर आप accounting standard बता, recommend करते हो CG को, और CG वो accounting standard क्या करता है, notify कर देता है, और सारे companies को applicable हो जाते है, पर sir, आपने आपे NFRA लिखाए, पर NFRA तो अभी अभी आया है, NFRA तो अभी आया है, उसके पहले sir, एक national advisory committee होती थी, क्या होती थी, national advisory committee, कब जब NFRA नहीं था, तो national advisory committee होती थी, वो और ICAI मिल करके CG को recommendation देते थे, और CG notify कर देता था, sir, इसको याद करने की ज़रुरत नहीं है, पर आपको पता होना चाहिए, accounting standard, ना CG, अगर CG नहीं होता, तो तुमारा accounting standard ना होता, तुमारा course सोचो कितना अच्छा होता, पर जय सर मिल को मारते है, sir, section 134 का है, financial statement, section 134, financial statement और board report, sir, बहुत important है, बहुत tricky है, मेरी बात चुनो, sir, board report क्या होता है, आपने कभी class में board report देखा है, board report क्य होता है, हमारा जो Reliance का या किसी भी कंपनी का, जो annual return, annual report बनता है साल का, उसमें एक बहुत important section होता है, board report, उसमें board बताता है, बहुत सारी important important चीज़े, कि ये पिछले financial year में क्या हुआ हुआ हमारी company के साथ, तो ये board report किसका पाट होता है, sir, annual report का पाट होता है, अब board report में ए बहुत important provision यह आता है कि signature कौन करता है, sir हम लोग ना दो चीजों की signature की बात करने वाले हैं, एक financial statement की और एक board report की, सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ, financial statement कौन sign करता है, financial statement को sir, पहले, chairperson sign करता है, कौन sign करता है, company का chairperson, अगर company में chairperson नहीं है, या chairperson sign नहीं कर रहा है, तो उसके बदले में दो director sign करेंगे, जिसमें एक managing director होना चाहिए, जिसमें दो director में से एक managing director होना चाहिए, उसके अलावा, company का CEO, CFO, CS, यह सारे लोग sign करते हैं, आपके, किसमें, financial statement में सर, देखो, उदर मैंने क्या लिखा है, financial statement, कौन sign करता है, सबसे पहले, chairperson, chairperson के, अगर chairperson name sign कर रहा है, तो दो director, दो director में से एक MD होगा, उसके अलावा CEO, उसके अलावा CFO, उसके अलावा CS, क्या मैं यह बोल सकता हूँ, minimum 4 signature तो आएंगे, कैसे सर, यह 3 हो गए, यह 3 हो आएंगे, अगर company में नहीं है, तो अलग बात है, पर मानलो company में यह 3 है, तो 3 signature इनके, और 1 signature CP का, तो 4 तो आएंगे, पर अगर CP नहीं है, तो 5 हो जाएंगे, क्यों, क्योंकि एक 2 director sign करेंगे, उसमें से 1 managing director, sir, क्या free में एक और director का भी signature लगा सकते है, क्यों एक और director भी sign कर क्यों से देले, हाँ sir, लगा सकते हो, कोई problem नहीं है, ज़दा चलेगा, कम नहीं करना, तुम लोग ढरने लग गएऊ मेरे सवाल से, बोले sir, logically तो लग रहा है, लगा सकते हैं, पर भरोसा नहीं हो रहा है, सुनो मेरी बात, सुनो मेरी बात, उसके बाद, sir, मैंने क्या क्या क करने के बाद यह financial statement आपका तयार हो गया, board report का बता दू कि आभी, आगे है वैसे, पर board report का सर यही है, यह same जो है न, यह board report का भी है, पर नीचे कुछ नहीं है, मतलब क्या, board report sign करेगा दो chairperson, अगर chairperson नहीं है तो दो director, जिसमें से एक managing director होना चाहिए, बस उसके अलावा board report में CEO, CFO, CS का कोई लेना देना नहीं होता है, किसमें, board report में वो लोग क्या करेंगे भाई, उन लोगों का क्या लेना देना देना नहीं है, sir, यही exam में आएगा, board report, यह पूरे section में यह सबसे important part है, जो exam के लाइक दिख रहे है, क्या है, sir, financial statement यह लोग sign करेंगे, और board report यह अब sir, यह जो financial statement है, यह sign करने के बाद आप दे देना auditor को, क्यों, क्योंकि auditor audit करके audit report लगाएगा उसमें, और sir, one person company के case में सिर्फ एक director sign करेगा, तो काम हो जाएगा, one person company में, उससे ज़्यादा नातक नहीं है, हमारे, अब sir, उसके बाद सवाल यह आता है, board report में आप disclosure क्या कर लेना, बस आपको काम हो जाएगा, आपको याद करने की ज़रुरत नहीं है, sir, logically, social board report बना रहे, कौन report बना रहे, board, board of directors, बड़ी-बड़ी बाते करनी होगी उनको, तो थोड़ी-चोटी-चोटी बाते भी करते है, बड़ी-बाते भी करते है, sir, बड़ी-बड़ी बाते है, तो ये annual report कहां पर रखा हुआ है, उसका web address आप उसमें दोगे, उसके बाद आपने साल में कितनी board meeting की, उसमें director's responsibility statement, ये the most important statement है, क्या बोलो एक बार, director's responsibility statement, DRS, इसमें ये लोग बताते हैं, कि हम company के board of director है, हमारी क्या-क्या responsibility थी, उसके बाद सर, ये लोग बताते हैं, क क्या auditor ने कोई fraud report किया है, section 143.12 में, पढ़ेंगे हम, कल, क्या auditor ने कोई fraud report किया है, तो अभी तक क्या 4 चीज़े बताई, सबसे पहले इसने बताया, web address, बक्वास, उसके बाद board meeting का time, उसके बाद DRS, बहुत important, और fraud, मतलब, director's responsibility statement की बात कर रहें, और fraud की बात कर रहें, उसक के बाद, sir, इनों ने बोला, sir, सुनो, auditor अपना report देता है, तो auditor report में अगर लिख दिया, कि कताई वाहियाद financial statement बनाया है, सब कुछ गलत है, अगर auditor ने ऐसा लिख दिया, तो sir, auditor के report के ऊपर statement देना होता है, उनको बताना पड़ता है, कि भाया, क्या explanation है, क्या information है, वो सारी से देनी पड़ती है, वो कौन देगा, board, तो क्या लिखाए, sir, explanation and comments on every qualification, reservation or adverse remark by auditor in his report by the report or by CS in practice and secretarial audit report, sir, दो report बनता है, एक statutory audit report, तुम audit पढ़े हो क्या, नहीं अभीता है, जो audit पढ़े है, तुम लोग सुन लो, sir, एक statutory audit report बनता है, एक secretarial audit report बनता है, तो जो statutory audit report या secretarial audit report बनत अगर qualification है, reservation है, या adverse remarks है, मतलब गंदी-गंदी बाते लिखी हैं, auditor ने तुमारे बारे में, तो उसका explanation या comments तुमको देना पड़ता है, उसके अलावा state of companies affair, company की हालत कैसी है, particulars of loan guarantee or investment, company ने कितना loan ले रखा है, company ने, sorry, कितना loan दे रखा है, कितना guarantee, कितना investment कर रखा है, material change and commitment, से मैं ना, एक बात बता हूँ, मैं जब student था ना, मैंने ना बहुत बार, teachers को और ICI को गलत बोलाए, कैसे, for example, in generally speaking, यहां पर लिखा है, particulars of loan guarantee or investment, मैंने बोला, loan कितना दे रखा है, क्या लगता है, loan दे रखा है कि ले रखा है, loan क्या होता है, ले रखा होता है कि दे रखा होता है, ले रखा होता है, मैं को लगता था, अरे, दे रखा है क्या बोल रहा है, ले रखा होगा ना, पर यह से नीचे लिखावा देख रहा है, 186, यह किदर का section है, CA final का, उधर समझ में आता है कि यह loan लेता नहीं है, देता है लेने का नहीं देने का तो सर यह लोन जो है मतलब मैं आपको पॉइंट यह बता रहा हूं कि कई बार अभी वी जब तुम अपने स्टडी लीप पे होगे ना तुम आइसे का एंसर पढ़के बोलोगे अपर क्या लिखाए यह गलत है यह तो पर तुम ना वहां पर रुक के थ आपका material change हुआ है कोई ऐसा change material change जैसे की for example अगर मैं मास्क का business करता हूं और COVID थीक हो गया COVID इंडिया में रहा ही नहीं तो मेरे business के लिए material change है वो मेरे को यहां पर बताना पड़ेगा उसके अलावा कोई भी contract और arrangement जो section 188 में related parties के साथ कर रहे हो तुम सार नीचे क्या लिखाए डिविडेंड का amount कितना recommended है conservation of energy से related policy amount proposed to be carried on any reserve अभी तो सर ये इतने सारे disclosure तो act में है इतने ही और disclosure से इन्होंने rule में भी डाले बोले करो पर सर ICI आप और ऐसे question नहीं पूस्ता गए वो दिन चार साल पांत साल पहले ICI पूस्ता था कि भी अब बोल्ड रिपोर्ट का पूरा disclosure दो आजकर ICI strictly ऐसी चीज़े नहीं पूस्ता है इस तरह गाना बनाकर इसको याद करना अक्रणिम्स बनाना कुछ भी करने की जरुवत नहीं है क्या लिखा है सर ये policy on directors appointment and remuneration details of policy developed sir ये तीनों point जो है ये policy से related है ये तीनों pockets policy से related है ये तीनों point policy से related next company क्या है next customer important hour sir हीर क्या है यह सुनो ये लिखा हुआ है listed会 straight companies Wu कि 근षे अगर listed companies होते हैं वह अगर paid-up share capital 25 crore से जाधा है उनका a listed company or any other public company having paid-up shares capital of 25 60 crore or more shall make a statement indicating the manner of formal annual evaluation of board performance committee or individual directors. Sir, हम लोग क्या चाप्टर 9 पड़ रहे हैं? हम लोग chapter 9 पड़ रहे हैं. उसका एक section है section 134. Section 128 क्या था? FIFO. 128 क्या था? Books of Accounts. 129 Financial Statement. 129 A? Periodical Financial Returns. 130 बाहर से मर रही है. 131? 132? 132 NFRA है. Pending है. 133 Accounting Standard. 134 पड़ रहे हैं. जिसमें दो चीज़ों की बात होती है. Financial Statement और Board Report. मैंने बताया Financial Statement कौन साइन करेगा? मैंने बताया Board Report कौन साइन करेगा? अब मैं आपको बता रहा हूँ Board Report में क्या-क्या चीज़ें आती है? साइन के बारे में बताया. हम 3-4 पॉलिसी के बारे में बता रहे हैं. हमारे Risk Management Policy क्या है? यह वो सारी चीज़े. और एक important चीज़. अगर आप एक Listed Company हो या ऐसी कंपनी हो जिसका Paid Up Share Capital 25 करोडिया उससे जाधा है. अगर आप एक Listed Company हो या ऐसी आपके डिरेक्टर्स का. कब होगा? अगर मैं Listed Company हूँ या मैं वो कंपनी हूँ जिसका 25 करोड से जाधा. कितना? 25 करोड से जाधा. क्या है? Paid Up Share Capital है. और any other matters has may be prescribed. Sir, फिर से बता रहा हूँ, याद करने की ज़रूवत नको. ठीक है? आज कल नहीं आते वो questions. आपको बताए, ICI का old course से new course हुआ था, 2018 में. उसके वाद साधा, ICI ने ये सारी चीज़ा करनी बंद कर दी. कि भाई, आप 15 points है लिखके बता. आजकल ICI पूछता है कि अगर एक company है, ICI इसको तीन पार्ट में divide कर देगा. ICI पूचेगा एक company है, उसको अपने policies disclose करने हैं board report में, बताओ कौन-कौन से policies disclose करने हैं. वो जहाँ पर question बन सकता है, वहाँ पर case study based question बताएगा, तो आप बताओ के policies जो आपके risk management से related है, policies जो आपके independent director से related है, जो मन में है policies लिखना, पर सर्फ point यह है कि इस तरह के लंबे-लंबे questions आजकल नहीं आते हैं, पर कभी-कभी हमको लगता है कि हमारे videos ICI के लोग भी देख रहे हैं, बोले अच्छा नहीं आते हैं शुभा हम, ओ, इतना बड़ा होगा तुआ, अगले paper में, ऐसा एकाद बार final में हमने देखा है, ABC analysis, बोले अब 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 आजाओ, सबसे important चीज में Directors Responsibility Statement, पांच points है जो अपने को याद करना है, 6 points, और यह exam में आता है, Sir, Directors Responsibility Statement, मैंने तुमको क्या बताया था, मैंने तुमको क्या बोला था, तुम लोगों को बताना पड़ेगा कि Directors की Responsibility क्या है, मैं तुमको बताओ, Directors की Responsibility क्या है सबसे पहले सब अकॉंटिंग स्टनर्र का compliance करता तुम अपना फैनेशल स्टेपमेंट किसके हिसाब से बना होगे अकॉंटिंग स्टनर्र रेहों तो रिजुशन बतादे न Gibson क्यों क्यों कर रहें तूसरा accounting policies follow करना दूसरा account तुमको accounting standard और accounting policies में फरक पता है नो बोल तो क्या है हाँ जैसर की class में था न पूछना एक बार मैं भी बताता हूं सार को सर ऐसे ऐसे बेसिक रहता accounting policies में सर सुनो जयना जयना जयनेद जयना सथ accounting policies accounting standard सबसे पहले मैंने क्या बहुतिंग स्टैंडर का compliance करना फटा पे याद करते च्चाह पॉइंट फिर आगे बढ़ेंगे साड़े दौस्पच रएक प्सक्राइब पाई accounting policies को follow करना अब accounting policies जब तुम follow कर रहे हो तो यहाँ पर आपको यह बताना पड़ेगा कि कुछ accounting policies को apply करने के लिए हमको judgments बनाने पड़े हमको estimations लेने पड़े और वो estimations जो हमने लिए है वो बहुत reasonable है पहला आपने बोला accounting standard का compliance हुए जब accounting standard आता है तो एक word आता है deviation अगर accounting policies का हमने follow किया है accounting policies जब word आता है तो word आता है judgment तो जो judgments लिए है वो हम reasonable है तीसरा आपको यह बताना पड़ेगा कि directors have taken proper and sufficient care हमने पूरी शिदत से तीन चीज़े चेक किये पहला maintenance of adequate accounting records हमने records maintain किया है assets को safeguard किया है और fraud को prevent or detect किया है sir हमने records maintain किया है assets को safeguard किया है और frauds को prevent and detect कि किया है sir इसका shortcut MF M maintenance of accounts A assets का safeguard और F fraud का prevention and detection यह तीन चीज़े हमने की है इसका हमने पूरा care लिया है उसके बाद the directors have prepared annual account on a going concern basis आपने going concern के हिसाब से अपना annual accounts बनाया है और sir अगर आप एक listed company हो तो आपने internal financial controls ले किया है internal financial controls जब भी internal financial controls आते हैं यह दो वर्ड जरूर लिख देना adequate and operating effectively audit में रट लोगे यह सारी चीज़े पर audit जब तक नहीं पड़े हो तब तक यहां से रट लो जब भी internal financial controls आएंगे तो यहां पे लिख देना adequate और यहां पे लिख देना operating effectively sir आपने जो internal financial controls बेठाए है वो adequate है मतलब sufficient है और वो धंग से काम कर रहे है मतलब operating effectively है और उसके बाद last क्या है sir last यह है कि आपने proper system बेठा रखे हैं for all applicable laws sir आपको बहुत आप अगर एक company होते हो ना आपको हजारों laws लग जाते हैं LAWS law laws लग जाते हैं ठीक है तो जब आपको laws applicable हो जाते हैं तो आपको उसके लिए system बेठाना पड़ता है ताकि सारे law का compliance हो और sir जो system आपने बेठा है ना वो वापस है adequate है और self-service और operating effectively है sir 6 चीज़ है ASAP का मतलब पता है आपको ASAP as soon as possible going concern का मतलब पता है हमारी company के accounts going concern के इसाफ से बनते हैं तो ASAP केर लोगे तो going concern control में रहेगा sir ASAP केर लोगे जल्द से जल्द केर लोगे तो going concern control में रहेगा वरना company ढूब जाएगी ASAP AS accounting standard follow करना deviation हुआ तो reason बताना AP accounting policies follow करना judgment को जो भी judgment लिया वो reasonable होना चाहिए care तीन चीजों का care करोगे care नहीं करोगे तो माफी नहीं मिलेगी MAF M maintenance of your records A assets का safeguard F fraud को prevention and detection इसका care करो care करोगे तो क्या होगा going concern continue होगी annual accounts जो है going concern के इसाफ से बना है और going concern control होगी control मतलब क्या internal financial control जो है वो adequate है और operating effectively है और law के लिए आपको एक system बैठाना पड़ेगा जो system भी वापस से adequate और operating effectively है Rapid revision है revision भी नहीं होता तो तुम लोग को खड़ा करके पूछता क्या क्या याद हुआ अगर बोड के report में कौन sign करता है बता हो बोड के report में कौन sign करता है chairperson chairperson नहीं कर रहा है तो दो director जिसमें से 1 MD होना चाहिए one person company में एक जना sign करेगा काम हो जाएगा अगर company ने default किया तो company को लगेंगे तीन लाग की penalty और officer in default को पचास हजार की penalty company in default officer in default को पचास हजार company को तीन लाग तीन लाग सर एक प्रो टिप दे रहा हूं सुन लो अगर exam में penalty आई तो हमको तो नहीं आईगी तो लिखना दो पड़ेगा अगर MCQ में आया और कुछ नहीं आता अगर तो officer in default मतलब जो individual इंसान होता है ना उसके लिए पचास हजार पे टिक मारना और company पे तीन लाग पे टिक मारना पर अगर तीन लाग के जगा एक लाग का option दिया है तो एक लाग पे टिक मारना क्या कहा सर मैंने अगर कुछ नहीं आता penalty exam में आगया question और तो fine की बात करें तो officer in default पे पचास हजार और company पे तीन लाग पर अगर तीन लाग option में नहीं है भाई बहुत बड़ा कांड किया है क्या हां तो जेल लिख देना जेल में अगर लिखना पड़े भाई अगर नहीं आता तो पहला option है नहीं लिखो MCQ में क्योंकि negative marking नहीं है तो छोड़ने का नहीं तो जेल अगर आए जेल अगर पूछे जेल तो जेल में दो साल मेरे को पता है बहुत जगा एक साल छे में ना है पर इन जेनरल दो साल ठीक है fine officer in default पचास हजार जेल दो साल company के fine तीन लाग कंपनी का जेल तीन हां नहीं रहेगा ठीक है सर उसके अलावा आपको बहुत सारे और additional matter board में इंक्लूड करने पढ़ते हैं देखो यहां से शुरू होता है यहां तक आता है तो यह तुम्हारा homework है तुमको इसको बस read करना है कुछ भी आद नहीं करना है चलो छोड़ा ऐसी तो सर financial summary highlights आप बताओ आपके financial statement वहां लगा हुआ है पूरा लेकिन उसी का summary बना के highlight करो change in nature of business क्या तुमने अपना business change किया है क्या तुम्हारे directors कुछ appoint हुए थे या कुछ resign हुए है independent director के बारे में बाते बताओ आप यह बताओ कौन कौन सी company आपकी subsidiary या joint venture बनी है या हटी है मतब सर कौन लोग आपके director बने है या हटे है कौन सी company आपकी subsidiary या joint venture बनी है या हटी है यह सारे details दो deposits के बारे में details deposits के बारे में क्या sir की company ने कितना deposit accept किया था कितने का repayment हुआ है किसी का default किया यह सारी चीज़ें आपको बतानी पढ़ती है सर deposit के बारे में deposit अपने पढ़ा था सर तो उसमें कितना लिया है कितना दिया है कितना बचा है वो सारी चीज़ें बतानी पढ़ती है deposit अगर non compliance है तो उसके बारे में बताना कि deposit का हम ने compliance नहीं किया है significant and material orders passed by courts क्या court ने आप पे कोई ऐसा order passed किया है जिससे आपको affect हो रहे है जैसे कि मानलो reliance petrol बेशती है और court ने बोला अचकल petrol 50 रुपे से ज़्यादा नहीं बिकेगा मानलो मानने में क्या है मानी सकते हैं तो मानलो court ने बोला 50 रुपे से ज़्यादा में petrol नहीं बिकेगा तो इस तरह की चीज़ें अगर आपको affect करती है तो वो बताओ disclosure तो cost records के बारे में internal complaints के बारे में sexual harassment policies से related application अगर IBC में कहीं गया है तो और कोई भी difference in valuations यह सब इतनी कितने directors appoint हुए कितने resign हुए कितनी company आपकी वनी कितनी company आपकी subsidiary नहीं रही या joint venture नहीं रही उसके अलावा आप बता दो कि आपके deposits का क्या situation है यह सारी चीज़ें disclose कर दो तो यह सारी चीज़ें सर मैं आपको एक और pro tip दे रहा हूँ यह सारी चीज़ें याद तो रहती नहीं है तो इसका best time कब होता है पढ़ने का पता है जिस दिन आपका exam है उस दिन सुबह तो आप जब page पल्टा रहे हो ना exam के पहले revision में तो आप एक पतला सा वह sticky notes द पढ़ना है ठीक है अब जब आप exam के दो गंटे पहले आपका book का पूरा course खतम हो जाना चाहिए दो गंटा पहले आप book को लोगे और आप देखोगे कहां कहां पे मैंने वह चिपका रखाए और जहां-जहां चिपका रखाए वहां पर जो mark कर रखाए उसको एक बर रीड क है सर जब हम CSR की बात करते ना दो चीजों की बात करेंगे हम CSR committee CSR expenditure CSR committee CSR sir अभी तक भी नहीं आत किये कोई बात नहीं अभी रटलो 135 रटलो मेरे साथ बहुत conceptual बहुत easy बहुत interesting और बहुत practical है सर CSR में दो चीज़े बात करेंगे committee का एक expenditure का committee कौन बनाएगा sir CSR committee मतलब क्या वो committee जो CSR पे पूरा ध्यान देगी committee कौन बनाएगा हर company बनाएगी क्या नहीं law ने बोला वो companies जिसका net worth 500 करोड या उससे जादा है turnover 1000 करोड या उससे जादा है या net profit 5 करोड या उससे जादा है तुम देखो fluctuation 500 करोड 1000 करोड 5 करोड 500 करोड का net worth 1000 करोड का turnover और 5 करोड का net profit तीनों में से कोई भी equal to या जादा है तो क्या हो जाएगा आपको CSR committee लगे जाएगा sir ये तीनों कंडिशन मीट होने चाहिए कि any one of them any one of them net worth 500 क्रोड और मोर turnover 1000 क्रोड और मोर net profit 5 क्रोड और मोर ये तीनों में से कोई भी condition मीट हुए preceding financial level में तो आपको CSR committee बैठानी पड़ेगी उसके बाद sir एक बात बताओ CSR committee में कितने लोग होंगे तो मैंने कहा CSR committee में तीन डाइरेक्टर होंगे जिसमें से एक डाइरेक्टर independent होगा तीन डाइरेक्टर होंगे जिसमें से एक independent होगा पर sir अगर वो company को independent director का provision applicable ही नहीं है तो तो फिर मत बैठाना तो फिर बच्चे वे दो director बैठा लेनाव अगा अगर वह company private company अ have private company में सिर्फ दो director होते हैं सिर्फ दोड़ेक्टर होंगे तो तो दुनों director को committee में में होंगे तीन डालेक्टर थीन में से एक independent director होगा अगर ID नहीं है तो कोई बातलि डालेक्टर बैठा दो तो थो या 3 कुछ भी चलता है ठीक है अब सब्सक्राइब को यह बता हो एक exception दिया है लोग ने लोग ने बोला कि माना अगर तेरा net worth 500 करोड से जादा है turnover 1000 करोड से जादा है या profit 5 करोड से जादा है तो तुमको CSR कमिटी लगएगा पर अगर जो तुमारा CSR का expenditure है वो 50 या उससे कम कार है CSR का expenditure 50 ला की उससे कम का रहा है तो आपको CSR committee बठाने की ज़रूवत नहीं है CSR committee का काम क्या है CSR committee का काम यह है कि CSR अ जो खर्चा करना है न वह सही जगा खर्च हो रहाएं कि नहीं अब पचास लाग रुपे ले तो एक कमिटी बैठा देगा क्या लॉन ने बोला नहीं 50 लाग क्या उससे कम का CSR है ना तुमको कमिटी बनाने की ज़रूरत नहीं है सर एक कंपनी है उसका एक कमपनी उसका नेटवर्ट 400 करो ने पर उसका CSR का खळचा 20 लाग है आपसे बोलड डि क्या उसको CSR कमिटी बैठानी पड़ेगे नइतु रुपे अब सर यतो व गया CSR कमिटी का CSR कमिटी आपने बना ली वो ठीक है अब सर CSR कमिटी के बारे में कौन है CSR कमिटी में वो आप अपने Board Report में disclose करोगे Board Report में आप बताओगे कि CSR कमिटी में कौन-कौन लोग आते हैं उसके बाद समझो CSR कमिटी का function क्या है what is the function काम क्या है CSR कमिटी का सर सबसे बहला काम है CSR कमिटी एक CSR policy बनाएगी क्या बनेगी CSR policy policy बनाके Board को देगी Board उस policy को approve करेगा उस policy को approve होने के बाद उस policy के यहाब से खर्चा करना पड़ेगा वो खर्चा आप करोगे सर CSR policy में आप क्या लिखते हो CSR policy में आप लिखते हो कि मैं Reliance Industries हूँ तो मैं Reliance अपने CSR का खर्चा कहां पर करना चाहता हूँ क्या मैं Health को प्रमोट करना चाहता हूँ क्या मैं Education को प्रमोट करना चाहता हूँ वो सारी चीज़ आप अपने policy में लिखोगे और उस हिसाब से खर्चे करोगे यह policy बनाना अप्रूफ करवाना उसके हिसाब से खर्चा करना किसका काम यह आपके CSR कमिटी का काम उसके बाद सर मेरी बात सुनो the board of the company shall board of the company shall approve the CSR policy and ensure that activities are undertaken as per the policy board के पास जिब policy आएगा तो policy अप्रूफ करेगा और उसके हिसाब से काम हो रहे की नहीं देखेगा सर इंपोर्टेंट वो नहीं है इंपोर्टेंट अभी फिर से आया यह सर CSR में कितना खर्चा करोगे आप तो मैंने कहा पिछले तीन financial year का net profit का average का 2% से कम यह 2% से ज्यादा minimum 2% सर CSR खर्चा कितना करोगे average net profit of preceding three financial year निकालो उसका 2% निकालो उससे ज्यादा कितना खर्चा करोगे आप सर अगर मेरे पिछले तीन साल में net profit था 500 करोड़ 200 करोड़ 300 करोड़ तो मैं कितना खर्चा करूँगा करेंट यर में minimum कितना खर्चा करूँगा यह net profit है तो पहले मैं average निकालूँगा average कितना आ गया 200 crores 100 plus 200 crore तो 200 crore average net profit आ गया उसका 2% निकालूँगा 2% कितना होता है 4 crores तो minimum 4 crores का खर्चा करूँगा 4 crores का खर्चा तो सर यह मैंने इसलिए बताया क्यूंकि आप यह concept याद कर लो कि अगर 100 200 300 होता है तो मैं 4 crore का खर्चा करता हूँ हाँ क्यूंकि एक्जैम में आप confused हो सकते हो कि भाई 2% निकालना था net profit का average निकालना था तो आप ऐसे याद कर लो 100 200 300 करोड का अगर खर्चा होता है तो मैं 4 करोड का CSR करूँगा आ जाएगा online वाले रुको तुम आ जाएगा कि तब तक स्क्रीन देखो मेरी सुनो कि सर अब समझ गया average profit अब सर यह immediately three preceding financial year के अभी अगर एक company है उसको बन के दो साल हुआ है तो अगर एक company है उसको incorporate हुए दो साल हुआ है तो तो दो साल का average निकालो पर जितना है उतना बाहर जाके खर्चा करना क्योंकि हर company अपने local area को help करेगी न तो वैसे पूरा India grow हो जाएगा उसके बाद law ने कहा एक बहुत important चीज़ अगर एक company सर एक company CSR का खर्चा कब करेगी तो law ने कहा जब एक financial year खतम होता है न उसके 6 मैने के अंदर खर्चा कर देना अगर तुम 6 मैने के अंदर खर्चा नहीं कर पा रहे हो तो वह पैसा तुम अपने पास नहीं रखोगे तुम उसको दान दे दोगे कहां दान दोगे सर हमारे companies act में schedule 7 एक schedule 7 है उसमें एक fund बना हुआ है वो fund में पैसे दान दे दोगे सर मैने क्या कई और तुमने नहीं सुना क्या का जो मैने तुमने नहीं मैने कर पाए कि CSR का जो खर्चा रचा होता थे Central Government का fund होता है Schedule 7 में, वहाँ पे आप दान दे दोगे, पर सर, कभी-कभी क्या होता है, मैं बोल रहा हूं कि मैं अपने CSR में बहुत बड़ी building बनाऊंगा, वहाँ पे मैं education दूँगा, सर, मैं बोल रहा हूं, बहुत बड़ी building बनाऊंगा, तो building क्या 6 मेने में बन जाएगी क्या, नहीं, तो इसको हम कहते, ongoing projects, क्या कहते, ongoing projects, तो अगर ongoing project कोई है न, तो law कहता है, भाई, 3 साल तक ongoing project चल सकता है, तो उस case में क्या होगा, अगर कोई ongoing project चल रही है, तो सर, मानलो financial year 2021 2021 था, मानलो financial year, 21-22 था, ठीक है, इसका खर्चा मेरे को कब तक करना था, 6 मेने के अंदर, पर सर, मैं तो ongoing project में कर रहा हूं, तो मैं तो खर्चा करी नहीं पाऊंगा, तो law ने बोला, कोई बात नहीं, तो एक काम कर, अगर ongoing project का पैसा है न, तो जब financial year खतम होता है, उसके 30 द बाल देना उसको fund में, तुम नहीं समझे क्या, कि तुम समझे, screen guy हो गई, sir मैंने क्या बोला, financial year 21-22 है, 21-22 खतम होने के बाद, ideally 6 मेने तक खर्चा करना था, पर अगर ongoing project था, ongoing project मतलब क्या sir, थोड़ा लंबा समय लगेगा, 10 साल तक चला लूगया, नहीं भाई, 3 साल maximum, तो तो 30 दिन के अंदर किदर डाल देने का, fund में, कौन से fund में, schedule 7 वाले fund में, समझा sir, आपको, ठीके sir, एक next very important provision, very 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 important provision, sir अगर मैंने, मेरे को अगर, CSR का खर्चा पांच करोड का करना था, law ने बोला, पांच करोड का CSR का खर्चा करना है, मैंने 10 करोड का खर्चा कर दिया, तो क्या वो बच्चा, एक्स्ट्रा पैसा जो मैंने खर्च किया है, वो मेरे को बाद में set-off मिलेगा, हमको क्या पूछ रहे हैं, हमारा exam थोड़ी है, आप बताओ, हमारा क्या है, हम तो पढ़ वड़ के CA बन गए है, must job कर रहे है, सब sorted है, आप पढ़ो, ऐसा तुम मेरे को सेनो, नलायको, मैंने क्या बॉला है, ये पानशियर बेटी बैडी बेटीटी पांच करोड का कर्णा था, मैंने 5 ने दस करोड का कर दिया, कितना time,का फेने जमाने में अपने बीड़े बाई के जमाने में नहीं चलता था अभी चलता है जर अभी आप set off कर सकते हो कितने साल तक set off कर सकते हो जिंदगी पर set off करूगा law ने कहा set off करोंगे अगले तीन financial year तक वह भी succeeding तीन financial year उसके बाद set-off सकते पर आपको तो बोड का resolution लेना पड़ेगा, क्या लेना पड़ेगा, बोड का resolution, सर अब एक high level concept बता रहा हूँ, सुन लो, एक बर बताओंगा सर, repeat नहीं करूँगा, सुनो, सर, मेरे को अगर ये financial year 21-22 की बात करते हैं, प्लीज एक बार सुन लो, surplus का concept बता रहा हूँ, बहुत लॉजिकल है, बहुत लॉजिकल है, एक बार सुन लो मेरे से, सर अगर आपको पांच करोड का खर्चा करने बोले थे, पांच करोड का खर्चा करने के लिए, मैं यहाँ पे एक building बना रहा था, अब वो building बनाते बनाते, नीचे मैंने एक चंदा का डबबा रख दिया, मैंने बोला, donation डाल के जाओ, जिसको donation डालना है, अब मैं 5 करोड अपना खर्चा कर रहा हूँ, ठीक है, मेरे को, actually CSR का खर्चा सिर्फ 3 करोड का करना था, पर मैं 5 करोड कर रहा हूँ, तो मैं कितना एक्सेस कर रहा हूँ, 2 करोड एक्सेस खर्चा मैं अल्रेडी कर रहा हूँ, हुआ क्या, अब जब मैं 5 करोड खर्चा कर रहा हूँ, तो मैंने चंदा का डबबा रखा, वो चंदा डालते डालते वहाँ पर 1 करोड रुपय का donation आ गया, क्या आगया, 1 करोड का donation आगया, तो तो उस प्रोजजट में मैंने कितना खर्चा कर धिया, फर 5 करोड के जगा, 6 करोड का खर्चा हूँ गया, अब मैं अगले साल सेट ओफ मांग रहा हूं, तो मैं सेट ओफ कितने का मांगूंगा, 2 करोड का, 3 करोड का, शरेक्सेस कितना सपिंड हुए तीन करोड करोड एक्सेस हुए ना सेरेक्सेस मेरे जेव से टू थोय करोड गया ना वो करोड में ने खर्चा किया वो तोर ठाट्टा वो Leaknek इशा कुछ मेरे के इधर निए कुछ से आयाओ बॉल्यस प्रजिक्ट का नऄँ भाई मैंने यह concept आपको तीन concept समझाएं यह तीन अलग-अलग concept है पहला concept यह है कि आपको set-off मिलता है दूसरा concept यह surplus होता क्या है और तीसरा concept यह है कि surplus का set-off नहीं मिलता है ठीक है वो यहाँ पर लिखा है sir कैसे लिखा अगर यह यह पर नहीं होता है तो तुम समझो क्या लिखाए बिर अपना बचाया है यह अपना बचाया अब ही यह थोडी देर में समझेंगे क्या लिखाए सच excess amount shall not include the surplus arising out of CSR activities समझेंगे बचाये कि समझ लिया हो गया अरे अभी यही समझाना बिटा आपके excess amount में surplus नहीं आएगा sir यह जो rules थे ना मैं आपको बता दिता हूँ आपने आपको नहीं यह rules में question bank में एक भी question नहीं मिलेगा तो sir क्यों हम इतना पढ़ रहें अब एक question bank में इसलिए नहीं मिलेगा क्योंकि यह rule आया है दो साल पहले आपके module में इंक्लूड हुआ है देड़े साल पहले अब आना शुरू होगा ना एक बार तो रुकेगा नहीं तो यह मत सूचना rules हमारे question bank में नहीं मतलब exam में नहीं आया है यह आना बचा है due है इसलिए हम पढ़ रहें sir मैंने क्या आपको set of मिलेगा अब sir transfer ongoing project to a special account ongoing project क्या है sir जो मैंने 3 साल का project बोला तो वही मैंने बोला 30 दिन के अंदर एक special account में डालना special account का नाम है unspent CSR account क्या है unspent CSR account उसमें 3 financial year तक रखोगे उसके बाद अगर नहीं हुआ तो 30 दिन के अंदर क्या करोगे उसको 30 दिन के अंदर नए fund में उसको वह fund में transfer कर दोगे अब sir अगर default हुआ अगर contravention हुआ क्या हुआ अगर contravention हुआ तो company को liability लगेगी officer in default को भी liability लगेगी company को कितनी penalty लगेगी sir company को कितनी लगेगी lower of two times of the amount involved और one crore दोनों में से जो भी lower है और officer in default को lower of one tenth of the amount मतलब 10% और two lakh rupees company को कितना है sir दुगना दुगना लगान देना पड़ेगा पर officer in default को one tenth company का maximum कितना है दो करोड़ और officer का दो लाग दो करोड़ दो करोड़ देख वन करोड़ सो सौरी वन करोड़ और दो लाग समझे सर समझे आगे बढ़े सर यह तो था act अब है रूल्स बहुत आसान है कोई टेंशन नहीं है फटा-फट खतम हो जाएगा सर सुनो CSR के रूल्स में कुछ important definitions है सबसे पहले corporate social responsibility का मतलब क्या होता है CSR का खर्चे का मतलब क्या होता है सर मैं आपको थोड़ी चीज़े पूछू बताओगे अगर मैं इंडिया के बाहर जाके खर्चा कर रहा हूं क्या वो CSR माना जाएगा सर क्या मैं अगर मैं अपने employees के बच्चों के लिए मैंने एक school खुलवा दी मैंने एक school कुलवा दी जिसमें मेरे employees के बच्चे जाते education free में क्या वो CSR माना जाएगा नहीं माना जाएगा, क्यों? क्योंकि मैं employees को दे रहा हूँ, एक ना एक तरीकी से, मैं उनको salary में पैसे कम दे रहा हूँगा, तो उसको CSR नहीं माना जाएगा, और अगर सर मैंने एक cancer, cancer का एक campaign था, cancer का एक campaign था, मैंने उसको sponsor कर दिया, और sponsor में बड़ा-बड़ा banner लगा है, Reliance Industries Limited, क्या उसको CSR माना जाएगा, नहीं, तुम अपना marketing benefit निकाल रहे हो उसमें से, सर मैंने political contribution किया, नहीं, तो सर छे चीज़ें ऐसी होती है, जो CSR नहीं मानी जाती है, पहला sponsorship, अगर आपने sponsorship किया, जिससे आपको marketing benefits हो रहे है, दूसरा, अगर तुमने political contribution किया, section 182 है, जो political contribution की बात करता है, अगर तुमने political contribution किया, तीसरा, अगर employees के benefit के लिए खर्चा किया चौथा, अगर law के compliance के लिए खर्चा किया, अरे अगर मैं environment को damage करता हूँ, तो law ने बोला, तू 2 करोड रुपए खर्च करके यहां पे पेडूग आएगा, वो CSR है किया, नहीं भाई, वो तो law मेरे को बोल रहा है न, फोर्थ, अगर मैंने foreign में खर्चा किया, सर पर एक ब अहां पे अगर ले जाकर के training दे रहे हम, तो क्या वो training का खर्चा CSR माना जाएगा, फॉरें में उर्थ, खर्चा माना जाएगा, अगर आप sports, इंडिया के sportsman को, अगर इंडिया के बाहर, या फिर इंडिया में ही अगर national level या international level का training के ले लेके जा रहे हो, तो वो खर्चा माना जाएगा, ये law के लिए important ने है, लेकिन ये लिखा था और तुमारे लिए ये interesting है, ये chapter में इसके अलावा तुमारे लिए कोई चीज interesting थी क्या, नहीं ना, तुमने बहला विराट कोली का नाम आ गया ना, बस, आगे बढ़ो sir, business, अगर आप अपने ordinary course of business में कोई भी ख ये 6 में से कोई भी खर्चा अगर आप कर रहे हो, तो उसको CSR नहीं माना जाएगा, sir, net profit का definition, net profit मतलब जो हमारे companies act में निकलता है, वो net profit होगा, पर sir में को एक बात बताओ, मैं reliance हूँ, मेरी India से 100 crore का profit है, बाहर US से 50 crore का profit है, मेरा net profit कितना हुआ, 100 crore और 50 crore, net profit कितना 100 crore, net profit हुआ 100 crore, foreign profit मत लेना, sir, CSR का concept simple है, इंडिया के बाहर ना खर्चा करना, ना इंडिया के बाहर की कमाई को इंकलूड करना, इंडिया में जो कमाया, उसको इंडिया में खर्चा करना, net profit में वो चीज़े नहीं आएगी, एक और चीज़ बता दे रहाँ, sir, सुन लो, sir, सुन लो, please, यह H Limited है, यह S Limited है, sir, S Limited भी CSR करता है, H Limited भी CSR करता है, मैं बता रहाँ, H Limited का net profit calculate करना है अपने को, क्या calculate करना है, net profit, उसमें एक exception बता रहाँ, पहला, तुम foreign income मत लेना, foreign income मत लेना, दूसरा, ज्यान से सुनो, दूसरा क्या है, S Limited ने क्या किया, 10 करोड रु परे भी मत include करना, क्यों, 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 क्योंकि sir, यह 10 करोड किसका profit था, S Limited का profit था, और S Limited ने इस profit पे CSR का खर्चा तो कर दिया है, अरे sir, यह 10 करोड किसका profit था, यह S Limited का profit था, डिविदेने के पहले, उसने अपने profit का खर्चा तो कर दिया है, तो यह 10 करोड पे तुम व from other companies in India which are covered under and complying with provision of section 135 135 में already covered है और वो comply कर रहे है उनसे मिला हुआ dividend तुम अपने net profit में नहीं लोगे sir net profit में दो चीजे नहीं आती पहला outside India वाली जो income है और दूसरा अगर dividend अपनी किसी और company से मिला जो already 135 का compliance कर रहे है तो आपको नहीं देना पड़ेगा sir CSR implementation वगरा ठीक है CSR implementation sir मैं Reliance Industries Limited हूँ simple से concept चुन लो अगर मैं Reliance Industries Limited हूँ मैं अपने CSR का खर्चा मेरा आया 50 करोड का वो खर्चा मैं कैसे करूंगा या तो मैं खुद कर सकता हूं या तो फिर मैं दे दूंगा किसी section 8 company को या मैं दे दूंगा किसी public trust को मैं बोलूँगा तुम लोग ना खर्चा कर लो पर सर मैं अगर किसी section 8 company को दे रहा हूं ना पैसा वो लोग registered होने चाहिए registered कैसे तुम रोची के पास जाओ apply करो रोची तुमको एक registration देगा तुमको जब वो इंपक्त ला सकते हो education में health में समझ रहे हो समझी रहे हैं सर पहले इंटर क्लियर हो जाने तो फिर देखो आप कि फिर देखो सार फिर तो हम दुनिया में हमी बदलाव लाएंगे हमी आमें फिर तो नेक्स्ट रूल 5 CSR committee सर यह भी आमारे लिए बहुत जाद इंपॉर्टन नहीं है रूल 6 पर रूल 7 पर आजाओ CSR expenditure सुनो सर सर एक और important question इस पर question आ सकता है CSR expenditure मानलो मेरे को CSR का खर्चा करना है सौ करोड का law ने बोला जो तुमारा administrative overhead होता है administrative overhead मतलब क्या चाय मंगवाने का खर्चा director का खर्चा इसका खर्चा उसका खर्चा वो law ने बोला 5% से जादा यह सब खर्चा नहीं होना चाहिए बाकी पूरा 95% actual काम में जाना चाहिए तो law ने क्या कहा admin overhead जो है ना वो 5% से जादा नहीं होना चाहिए उसके बाद मैंने क्या का surplus कोई भी अगर surplus आ रहे है surplus मतलब क्या sir पांच करोड बाहर डबा रखा था एक करोड आ गया तो वो surplus क्या company का पैसा है नहीं तो company ने बोला वो जो it will be plowed back into the same project मतलब जिस project में लगे हुए हो उसी में वापस डाल दो अगर नहीं डाल पाई ना तो unspent CSR account में भी डाल सकते हो ongoing project ले पर कहीं भी नहीं खर्चा कर पा रहे हो ना तो schedule 7 के fund में आपको भीजना पड़ेगा आप उसको अपने पास नहीं रख सकते सर क्या एक company capital asset करीच सकती है नहीं क्या नहीं capital asset मतलब क्या अगर मैं CSR करना चाहता हूं 100 करोड का तो क्या मैं prestige point नहीं खरीद लू 100 करोड देखे क्यों नहीं खरीच सकता मैं मैं बोलूँगा यहां पर education देना है तुम खरीच सकते हो पर company अपने नाम पर मत करीदना फिर तू किसी sectionate company registered public trust के नाम पर खरीदना तो तू कर सकता है capital asset खरीच सकता है sir last and the most important CSR reporting sir CSR reporting क्या है आप CSR का काम कर रहे हो तो बताना तो पड़ेगा तो sir आपको बता है CSR का अलग से reports बनाती है company जिसे board report बनता है annual report बनता है वैसे ही CSR report भी बनता है जहां पर तुम बताओ तुमने क्या काम किया है क्या impact लाया है क्या impact लाया है you will have to show the impact अब sir एक important और बहुत unique और नया provision इस बार add हुआ है जो आने के बहुत ज्यादा chances है impact assessment sir impact assessment मतलब क्या हो रहे है company को आपने बोला company अपने profit का 2% कर्चा कर दे अपने profit का 2% कर्चा कर्चा कर दे अब company किये जा रही है 2% कर्चा 2% कर्चा Reliance का profit होता है 30,000 करोड का Reliance का profit होता है 30,000 करोड उसका 2% हो गया 600 करोड Reliance हर साल 600 करोड खर्चा कर दे अब वो किदर खर्चा हो रहा है वो खर्चा करके फाइदा क्या हो रहा है वो भी समझना जरूरी है तो law कहता है तुमको ना impact assessment करवाना पड़ेगा कि तुम जो खर्चा कर रहे हो उससे impact क्या हो रहा है तो Reliance ने एक project किया था पानी foundation का क्या project था सर उसमें उन्होंने एक area का पूरे water को clean करने का responsibility लिया था और water safe करने का responsibility तो उन्होंने वो project खतम होने के बाद एक must report बनाया था उसमें बताया था हमने कितना पानी बचाया है और पानी का quality कितना improve हुआ है इसको कहते है sir impact assessment पर sir क्या यह impact assessment हर company करेगी नहीं selected company जिनका selected CSR है क्या लिखा है company जिनका average CSR obligation दस करोड से जादा है पिछले तीन साल का average CSR obligation एक बर बोलो यह तीन वर्ड पिछले तीन साल का average CSR obligation तुमारा खर्चा जितना करना था न वह 10 करोड से जादा अगर उसका average आ रहा है तो आपको impact assessment करवाना पड़ेगा सर अभी मैं तो 50 project कर रहा हो सकता हूं पानी का education का health कौन से project का impact assessment करवा हूं कोई भी किसी का जिसका करवाने का मन है उसका करवा लो जिसमें एक करोड से जादा का खर्चा हुआ है और जिसका असेस्मेंट होके एक साल हो गया है असेस्मेंट खतम हो गया और एक साल हो गया है उसका आप क्या करवा एक साल हो गया है तो असेस्मेंट करवा होगे एक साल क्यों से क्योंकि एक साल लगता है ना इंपाक्ट पता चलने के लिए तुमने वाटर क परचा था and which has completed not less than one year before undertaking the impact एक साल पहले खतम हो गया है sir यह एक्जाइम में आने के चांसे है sir क्या यह आपके ICI module में है बिल्कुल है ICI module के बाहर कुछ भी नहीं आता मेरे को सुनो सर मैंने क्या कहा impact assessment कौन सी कंपनी करवाएगी वह कंपनी करवाएगी जिसका पिछले तीन साल में average CSR obligation दस करोडिया उससे जादा था वह एक इंडिपेंडेंट इजन्सी को हाइर करेगी बोली कि भाई यह मेरा करोड़ रुपे क्या CSR है वह 2 करोड़ रुपे जो उसने मांगे क्या वह CSR का खर्चा है लो ने बोला थोड़ा सा तो देना पड़ेगा इसे एक दम मना तो नहीं कर सकते क्योंकि कि वह CSR के ही Impact Assessment कर रहे कंपनी क्यों वह खर्चा बेर करेगा तो CSR की खर्चे में मानना पड़ेगा पर law ने बोला एक लिमिट लगा ते law ने बोला तुमारे CSR का current year के CSR का 5% और 50 लाक रुपे इसको हम CSR मान लेंगे उसके उपर का खर्चा तुमको CSR नहीं माना जाएगा सर क्या लिमिट है 5% of total CSR और रुपीज 50 लाक विचे विचेवर इस lower sir lower कम से कम कम से कम ज्यादा ने सर ये क्या पूछा मैंने जो independent agency का खर्चा है न क्या उसको CSR माना जाएगा sir CSR माना जाएगा उससे क्या फाइद है उससे मेरा 2% का condition खतम हो जाएगा अगर माननों उसको CSR मान लेंगे तो मेरा 2% का obligation मीट हो जाएगा सर शानती से घर में जाके सोचना तुम लोग के मन में यह आया क्या कि सर 2% का तो खर्चा ही करना है 5% कैसे अलाव कर दे रहो ऐसा कुछ आया तुम्हारे मन में सर नेट प्रॉफिट का 2% CSR होगा CSR का 5% आपका अलाव होगा पांच परसेंट और पचास लाग विचेवर इस लोवर सर आगे की चीज़े काट दो कोविट से रिलेटेड अभी हमको पढ़ने की जरुवत नहीं है अब सर आजाओ सेक्शन 136 और 137 में बाप रे 11 बच्च कि 6 मिनिट हो गए मैंने गेट बंद कर रखा था हमने किसी ने खोला स्वानन तु भूल गया सदो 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 सेक्शन 136 137 138 करते फिर अपन चलेंगे घर अपने अपने 136 क्या है सर राइट of members to copies of audited financial statement सर आप लोग members हो क्या आप लोग financial statement मांग सकते हो हा क्या आप लोग books of accounts मांग सकते हो नहीं books of accounts shareholders का होता है आप सर जैसे ही आपने books of accounts आपने financial statement मांगा क्या क्या मांग सकते हो आप FS, CFS, auditors report और every other document और वो member या trustee या कोई भी और इंसान मांग सकता है और आप जैसे ही मांगोगे ना मेरे को आपको देना भी पढ़ेगा meeting के 21 days meeting के कम से कम 21 days पहले मेरे को वह आपको notice देना पड़ेगा पर सर क्या 21 days से कम में दूंगा तो चलेगा क्या shorter period में दूंगा तो चलेगा सब चलेगा अगर आप डिपेंड करता है company having share capital की company not having share capital है अगर company having share capital है जिसमें majority numbers और 95% of paid up share capital वाले लोगों ने अप्रूव कर दिया तो चलेगा सब देजा चूँ हो रहा है कि जिंदगी में कि ऐसा कुछ पढ़ा है हमने हाँ if company has no share capital then 95% of the voting power sir ये क्या आप क्या क्या बोल रहा हूं sir members को meeting के 21 दिन पहले चीजें भिजवा देना यहां पर members के request करे या नहीं करे भिजवा देना मैंने बोला members मांग सकता है कि मांग तो सकता है लेकिन बिना मांगे भी general meeting के 21 days पहले sir 21 clear days नहीं लिखा है 21 days पहले लिखा है आपको भिजवाना पड़ेगा अगर आप क्या 21 days के जगा यह बोल सकते हो भाई 14 दिन पहले भिजवाऊंगा हां अगर share capital ले तो majority numbers 95% in paid up share capital का approval ले अगर share capital नहीं है तो 95% of share capital का approval ले ले voting power का approval ले ले तो हम क्या करेंगे तुम लोगों को ऐसे ध्यान लगता है तो 95% of voting power का approval ले ले तो 21 days से कम में चलता है अब sir सुनो ना सुनो ना आप समझो listed companies में एक लाग share older होते हैं सब लोगों को इतना मोटा मोटा financial statement annual return भीजवाई क्या पहले के जमाने में सोचो पहले के जमाने में तो printout जाता था तो law ने बोला मत भीजवाई एक काम कर तुना ये जो records है इसको अपने office में inspection के open कर दे कि जिसको भी चाहिए तुम आके देख लो पर सब लोगों को ना salient features भीजवादे चोटे-चोटे मतलब अगर ये 1000 पीज गए तो बदले में 20 पेज में एकदम की features जो है वो सब लोगों को भीजवादे ताकि तेरा cost कम हो अब उसके बाद अगर कोई shareholder पूरा मांग रहा है तो उसको पूरा भीजवादे ना तो सर ये ये क्या लिखा हुआ ह केस में मान लिया जाएगा आपने ये provision का compliance कर लिया है अगर आपने वो records को inspection के open कर दिया कि मैंने या पर रख दिया जिसको चाहिए आकर देख लो और उसके बाद मैंने salient features अब को form AOC 3 में बिजवा दिया और 21 days बिजवा दिया unless shareholders ask for full financial statement अगर वो पूरा मांगेंगे तो financial statements कैसे भिजवाएंगे financial statement कैसे भिजवाएंगे email से भिजवा सकते हो या physically भी विजवा सकते हो अगर listed company है या फिर वो public company है जिसमें net worth एक करोड से जादा या turnover 10 करोड से जादा है तो email से ही भिजवाना पड़ेगा अगर DMAT account में share से तो अगर DMAT account में share sold कर रहें तो कैसे भिजवाएंगे email से ही भिजवाएंगे आजकल को भी physically भिजवाता क्या अब sir इसमें हाँ सर सुनो ना आप अगर एक listed company हो तो आपको सरा financial statement भिजवा रहे हो क्या वो audit हो गया है हाँ आप audited financial statement भिजवाते हो उसको अपने website पे भी चढ़ाना सर एक important point है सुनलो फिरसर repeat हो गई है आप उसको अपने website पे भी चढ़ाना आप holding company हो अपना तो financial statement website पे चढ़ाओगे अप एक subsidiary है जो incorporated outside India है तो उसका अगर audit होता है तो audited financial statement चढ़ाओ अगर audit नहीं होता है ना तो unaudited चढ़ाओ चलता है पर आपको website पे चढ़ाना पड़ेगा तो सर मेंको एक सबसे पहले एक सवाल का जवाब दो क्या website पे audited financial statement चढ़ता है कि unaudit? Normal answer is audited ही चढ़ता है पर अगर एक foreign company है foreign company मतलब क्या? एक subsidiary जो इंडिया के बाहर है तो वो subsidiary का अगर audit नहीं हो रहे है क्यों नहीं हो रहे है वहां के लोगे इसाब से required नहीं है तो audit नहीं हो रहे है तो उसका unaudited चढ़ाओ बस शर्त एक ही है English language में होना चाहिए अगर English language में नहीं है तो English language में translate करवाओ पर English language में होना चाहिए अब सर यह जो financial statement है क्या इसको inspect कर सकते है हां सर business hours में आप इसको बिलकुल inspect कर सकते हो कोई problem नहीं है और penalty आपका homework इसको homework में टालना है Sir section 137 the most important section. What is section 137? What is section 137? Sir 92 or 137 आपको पता है हर जगा exception में आता है 92 annual return 137 financial statement. Sir बहुत simple है law कहता है 136 में law ने कहा financial statement member को दे देना 137 में law कहता है financial statement ROC को दे देना किसको दे देना ROC को दे देना ये वाले chapter में जितने भी sections है उसको दोतों के slot में पढ़ना 128, 129, 129 ने अलग, 130, 131 तो दोतों के couples में बना के पढ़ना, couples में आगे 136 और 137 136 ता financial statement member को दे देना, 137 ने ROC को दे देना, अब sir ROC को कब दोगे तो law ने कहा AGM खतम होता है na AGM, AGM खतम होने के 30 days के अंदर ROC को दे देना, पर sir मान लो, अगर AGM के 30 days बात क्यों, क्योंकि AGM में financial statement adopt होते है, shareholder accept करते है, फिर आप 30 days में फाइल करोगे, पर अगर AGM में financial, shareholder ने accept ही नहीं किया तो, तो फाइल नहीं करोगे, अगर shareholder ने accept नहीं किया, तो कई से फाइल क कि आदा ना उस चीज को 30 दिन के अंदर फाइल कर देना, उसके बाद जब भी shareholder approve करेंगे, उसके बाद 30 दिन के अंदर वापस फाइल कर देना, correct वाला, पर फाइल जरूर कर देना, provisional और बाद में final, पर sir अगर AGM time पे हुई नहीं तो, last date for holding AGM, जो भी आपका last date था, उस अगर आपकी कंपनी को in days applicable है, क्या बुला मैंने, आपकी कंपनी को in days applicable है, तो sorry, अगर आप financial statement के जगा consolidated financial statement बना रहे हो ना, तो आप फाइल करोगे AOC for CFS form में, sir एक है AOC for normal, एक है AOC for CFS, वो आप फाइल करोगे, अब sir अगर आप NBFC कंपनी हो ना, तो आपके लिए दो अल AOC for normal form है, अगर आप CFS file कर रहे हो तो AOC for CFS, यह दो form हो गए, अब अगर NBFC है ना, तो उनका NBFC, NBFC अड़ कर देना, दो form और बन गए, ठीक है, एक और आएगा, आगे, AOC for XBRL वाला form आएगा, सुनो, तो मैं क्या करो, job चुड़े, sir यह फिर वापस से वही line है, कि आप आप जो AOC को file कर रहे हो, हाँ, आप AOC को audited financial statement भेजोगे, subsidiary का भी audited भेजोगे, पर अगर एक foreign subsidiary है, मतलब इंडिया के बाहर subsidiary है, तो कोशिश करना उसका audited भेजोगे, पर उसका वहाँ audit नहीं होता है, तो un-audited भेज देना, तो काइदे से AOC को भी audited जाएगा, लेकिन foreign subsidiary, Sir, foreign subsidiary word नहीं है, आपकी एक subsidiary जो इंडिया के बाहर है, उसका अगर आपको भीजना है, तो आप un-audited भी भी भेजोगे, तो चल जाएगा, और क्या लिखाए, Sir, और क्या लिखाए, ROC को file करने के लिए कौन responsible है, MD, CFO, अगर MD या CFO में से कोई भी नहीं है, तो any other director who is in charge, और अगर वो भी नहीं है, तो सारे directors, तो Sir, ROC को file करने के लिए पहली बार ऐसा combination आया है, managing director और CFO, दोनों responsible होते हैं, ROC को file करने के लिए कौन लोग, Sir, दो लोग बोलो, MD, CFO, अगर द कोनों नहीं है, तो वो director जिसको in charge बनाया है, को in charge नहीं बनाया है, तो सारे directors responsible हो जाते हैं, Sir, last important section, section 138, Sir, बीच के छोटे-छोटे जो एक एक लाहिन में चोड़ रहा हो, वो आपके पढ़े हुए हैं या पढ़ाई हुए हैं, वो आप पढ़ सकते हो, section 132 में पढ़ा नही companies को applicable होता है, सबसे पहला question, which companies have to do internal audit, सबसे पहला हर listed company को करना पढ़ता है, every listed company, उसके अलावा unlisted public company को करना पढ़ता है, अगर वो चारो में से कोई limit meet करे, Sir, 25, 50, 100, 200, 25 याद कर लो, double, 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 25, 50, 50, 100, 100, 200, अब सर सुनो, एक मेरे को scheme मिला था, 25 दिन में पैसा double, तो मैंने आपे अपने पैसे deposit कर दिये, कितना deposit किया, 25 करोड, double हो कि कितना मिला, 50 करोड, वो 50 करोड मैंने अपने business में लगा दिया, business में लगाया, तो क्या बन गया, paid-up share capital, तो 50 करोड का paid-up share capital हो गया, अभी मेरे खुद के पैसो पे तो धंदा नहीं कर सकता, market से भी थोड़ा पैसा लेना पड़ेगा, तो मैंने market से borrow किया, 100 करोड, क्यों, क्योंकि सर कितना date is to equity ratio idle है, 2 is to 1 का, तो मेरा जब 50 करोड का capital है, तो मैंने 100 करोड का date लिया, idle ratio हो गया, अब इससे business किया, मैंने 200 करोड का turnover निकल के आया, समझे, सर, 25 दिन में पैसा double वाली scheme में पैसा deposit किया, कितना deposit 25 करोड, 25 करोड का पैसा, अभी double हो के 50 हा गया, 50 कितर लगाऊंगा, paid up share capital में, उसके साथ debt लूँगा, 100 करोड का, debt मतलब क्या borrowing, और ये दोनों मिला के turnover business किया, तो turnover कितना बन गया, 200 करोड का, ये चारो आपका limit है, ठीक है, 25, 50, 100, 200, पर private company के case में, सिर्फ आपको दो ही limit है loans और turnover, private company के case में, खुद का पैसा कुछ मत लगाऊ, बाहर से पैसा लो, double करगे turnover कमाऊ, ठीक है, समझे, और सर, internal auditor कौन बन सकता है, मैं बताओ, दुनिया में कोई भी internal auditor बन सकता है, सर, statutory auditor, वो सिर्फ एक CA बन सकता है, पर internal auditor, कोई भी CA, CS, कोई भी और professional जो है, वो internal auditor, बन सक करता है, emotional नहीं होने का, हाँ, सर, सारे internal auditor company के employee ही होते है, practically, आपको CA बन जाओगे न, हिंदुस्तान यूनिलेवर कॉल करेगा, नौकरी चाहिए, सालरी चाहिए, हाँ, क्या काम करना है, internal audit का काम करना है, तो आप employee ही होते हो, mostly, उसके बाद सर, क्या होता है ये role में, आपको internal audit करना पड़ता है, सर, an internal auditor may or may not be an employee, कोई problem नहीं है, अब सर, एक चीज में आपको बताऊं क्या, ये limits में हमने इसे तो याद कर लिया, 25,000, 100,200, पर सुनो, deposit more than or equal to 25 करोड है, paid up share capital more than or equal to 50 करोड है, पर जो outstanding loans है, borrowings जो है, वो more than 100 crore है, equal to 100 crore नहीं है, equal to 100 crore नहीं है, वो म 100 के बाद crore करके word art कर लो, ठीक है, चलो guys, class खतम करते है, चलो guys, फटा फट जो लोग YouTube पर आ रहा है, फटा फट इस वीडियो को एक बार like कर दो, जल्दी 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 like कर दो, ताकि मेरे को पता जल्दे attendance लग जाए, ठीक है, चलो guys, आज हम क्या करने वाले है आज अब एकदम short and sweet but detailed revision करने वाले कौन से chapter का, पूरा पूरा chapter, audit and auditors का, हमारा यह पढ़कर के पूरा खतम हो गया है, अगर आप लोग कोई नए लोग देख रहे है, YouTube पे तो यह notes हो है, आपको यह notes हो, आप यह purchase कर सकते है, पर sir, audit and auditors वाला chapter पूरा का, पूरा कोशिश कर करेंगे, एक गंटे के अंदर revise करने का, सारे important provisions के सार, यह chapter कौन से section से शुरू होता है, और आप लोग मेरे साथ पूरा participate करेंगे, जो लोग अभी यह video देख रहे है, वो last तक बैठे रहेंगे, कहीं भी नहीं जाएंगे, पूरा revision करोगे दोस्तो, sir, chapter 10 audit and auditors, यह शुरू ह होता है section 139 से, और यह कत्ब होता है section 148 पर शुरू होता है 139 पर खतब होता है 148 पर, सी कहें, mauicki 39 से शुरू करते हैं, section 139 में मैंने आपको यहाँ पर समझा दे रहा हूं सेक्षिन 139 में हमने एक चार्ट बनाया था हाहँ सबसे दो कमपनी की बात की चार्डoney और एक controlled entities पहले normal company की बात करते है normal company में first auditor कैसे appoint होता है जिस दिन आपकी company incorporate होती है उसके 30 days के अंदर अंदर कौन appoint करता है BOD appoint करता है कौन appoint करता है BOD अगर 30 days के अंदर board नहीं कर पाएगा तो अगले 90 days के अंदर आपका shareholder appoint करता है और इस तरीके से first auditor आता है सर किते दिन मिल गए total 120 days मिल गए यह जो auditor appoint हुआ है यह कब तक office hold करेगा सर यह office hold करेगा next AGM तक कब तक अगले AGM तक office hold करेगा यह हो गया सर आपका सबसे पहला पहला auditor उसके बाद सर हमने पढ़ा subsequent auditor subsequent auditor कैसे पॉइंट होता है जब आपका first AGM खतम हो जाएगा उसके बाद आपको auditor की जरुवत पड़ेगी तो audit committee अगर आपकी company में है तो audit committee board को recommend करेगा बोड को अगर वो recommendation जमा तो board को recommendation लेकर के shareholder के पास चला जाएगा और shareholder को तुम बोलेगा shareholder तुम अप्रूफ कर दो अगर तुम अप्रूफ कर दोगे तो यह जो auditor है ना यह 6 मैंने 6 साथ सॉरी sixth AGM तक रहेगा कब तक sixth AGM first AGM से लेकर के sixth AGM कितने साल होए बिटा पांच साल होए पांच साल तक रहेगा पर अगर board ने कर दिया मना तुम अप्रूफ करेगा shareholder के पास जाओगे पर अगर audit committee ने reconsider करने से मना कर दिया तो board क्या करेगा उसको reasons देगा कि क्यो मेर को audit committee का recommendation पसंद नहीं आया और साथ में खुद का recommendation जोड़ेगा और ले कर के चला जाएगा किसके पास shareholder मतलब सब्सक्राइब अगर audit committee और board में लड़ाई होगी तो जीतेगा कौन आपका हमेशा board of director जीतेगा सर जब audit committee एक नाम recommend कर रहा है बोड को तो वो क्या चीज़े ध्यान में रखेगा सर वो ध्यान रखेगा mcq के बारे में किसके बारे में mcq के बारे में इसको opposite reverse order में पढ़ो क्यों क्या है qualification जो auditor है वो well qualified होना चाहिए उसके बास proper qualification और expertise होनी चाहिए उसके बाद सर C commensurate qualification है वो आपके company के business से commensurate भी होना चाहिए एक auditor है जो 10 साल तर ट्रेडिंग वाले ट्रेडिंग वाले company का क्या कर रहें audit कर रहें और अब आप उसको उठा के बोल रहे हो भाई तो एक काम कर manufacturing वाले का audit कर ले नहीं सर नहीं चलेगा और m मतलब क्या misconduct का जो भी उसके उपर कोई भी misconduct का proceeding नहीं चल रहा होना चाहिए समझे क्या इस तरीक एस आपका subsequent auditor appoint होता है उसके बाद सर अगर casual vacancy हो जाती है casual vacancy मतलब क्या हलके में vacancy बस यूँ ही vacancy casual vacancy मतलब क्या casual vacancy मतलब अगर आपका tenure खतम होने के पहने या तो एक बात बताओ क्या casual vacancy अगर resignation के वज़े से हो रहा है किसके वज़े से हो रहा है resignation के वज़े से हो रहा है तो आपको तीन मेने के अंदर OR pass करवाना पड़ेगा मतलब आपको shareholder को भी involve करना पड़ेगा और उनका permission लेना पड़ेगा सर यह जो casual vacancy वाला डिरेक्ट ऑडिटर आया यह कितने समय तक office में रहेगा यह अगले AGM सर यह आपका casual vacancy वाला point हो गया उसके बाद government company की बात करते government company में एक इंसान होता है cndg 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 sir government company में incorporation के कित्ते दिन के अंदर क्या होगा 60 देस के अंदर cndg जो है पहला औडिटर लाएगा, कित्ते दिन के अंदर? 60 days के अंदर, पर अगर 60 days के अंदर नहीं लाप आप आया, तो उसके बाद board लाएगा 30 days के अंदर, और अगर board भी नहीं लाप आया, तो उसके बाद 60 days मिलेगा किसको shareholder को क्या लाने क्लिए auditor लाने क्लिए सर यहाँ उपर आपने board को 30 दिन दिया यहाँ पर नीचे आप C&AG को 60 दिन दे रहे हो ऐसा क्यों अरे यार सरकारी company है ना lunch break होता है कि नहीं है lunch break नाम की कोई चीज होती है कि नहीं है हाँ तो 60 दिन देना पड़ेगा उसके बाद board को 30 दिन और फिर उसके बाद shareholder को 60 दिन मतलब 150 दिन के अंदर appointment हो जाना चाहिए सर यह वाला जो auditor होगा यह कब तक office hold करेगा यह next AGM तक hold करेगा कब तक hold करेगा अगले AGM तक hold करेगा उसके बाद सर subsequent auditor कैसे appoint होगा आपके हर financial year के start में शुडू के 180 दिन के अंदर कौन appointment हो जाएगा subsequent auditor appointment हो जाएगा शुडू के 180 days के अंदर कौन appointment करेगा सर इसको CNDG appoint करेगा और सर यह कब तक office hold करेगा यह next AGM तक office hold करेगा इसमें कोई किच-किच नहीं है उसके बाद सर आगे अगर casual vacancy हो जाती है तो अगर casual vacancy हो जाती है तो casual vacancy कौन भरेगा सबसे पहले CNDG भरेगा कितने दिन में सर CNDG भरेगा 30 days में क्या बात कर रहे हो सर अब lunch break नहीं होगा अरे आप थोड़ा urgent काम है न casual vacancy होगे ना जल्दी जल्दी भरो ना तो आपको 30 दिन मिलेंगे 30 दिन में फिर भी अगर नहीं कर पाए तो बोर्ड आपको कितना दिन देगा 30 दिन देगा और 30 दिन के अंदर आपको casual vacancy भरना पड़ेगा यह जो भी ऑडिटर अपॉइंट हुआ यह तिल यह point number one हो गया appointment of subsequent auditor हो गया उसके बाद sir मैंने आपको बताया था कि appointment के पहले और appointment के बाद दोनों समय कुछ चीजे होती है appointment के पहले क्या होता है auditor को सबसे पहले return consent देना होता है कि हा मैं करेगा काम मैं auditor बनेगा और दूसरा उसको एक certificate देना पड़ता है जिसमें वो चार चीजे लिखेगा जिसमें वो चार चीजे लिखेगा क्या कर लिखेगा sir जिसका मैंने shortcut बनाया है let the proceedings begin अब sir मेरी बात सुलो क्या चीजे करेगा वो सबसे पहले sir आप limits के अंदर हो आप यह बताओगे आपको बताए companies act के अंदर limited 20 auditors का तो आप 20 के limit के अंदर हो वो आप बताओगे e आप eligible हो to be appointed as a director auditor आप disqualified नहीं हो यह आप बताओगे t आप जो law के terms है जो इस act के terms है उसका compliance कर रहे हो ऐसा बताओगे और उसके बाद proceedings आप यह बताओगे कि जो list of proceedings हमने दे रखा है वो true and correct है क्या है वो true and correct है चार चीज़े sir let the proceedings begin l limits e eligible t terms और p proceedings let the proceedings begin तो sir यह चार condition आपको पता है न यह exam में आया था तो चार point याद करने पड़ेंगे auditor अपने certificate में चार चीज़े लिखता है पहला l limits दूसरा e eligible तीसरा t terms और proceedings प्रोसीडिंग्स हो भी हमने list दिया है वो true and correct है आपको बताना पड़ेगा सर उसमें certificate shall include whether auditor satisfied criteria under 141 141 का जो criteria है कि एक individual होना चाहिए कर सकता है वो भी आप यहां पर लिख दोगे लिख देंगे यह तो क्या होगा before appointment दो चीज़े क्या होगे एक तो return consent हो गया और दूसरा और दूसरा आपका क्या हो गया है and file a notice in the form ADT-1 ADT-1 file करोगे रोसी के पास 15 दिन के अंदर अंदर जिस दिन appoint क्या उसके पंदरा दिन के अंदर-अंदर ADT-1 file करोगे वन से आप क्या कर रहे हो पॉइंट कर रहे हो उसके बाद से मैंने आपको क्या बोला था मैंने आपको एक चीज एक्स्रा concept बस यह समझा पड़ता है और कंपनी के लिए क्या है ADT-1 file करना पड़ता है 15 दिन के अंदर वहां पर VC था यहां पर CEO है कंपनी है उसके बाद सब्सक्राइब कंपनी मैंने आपको बोला था कि कुछ जो बड़े-बड़े कंपनी है उनके लिए थोड़ा एक्स्ट्रा प्रोविजिन लगाना पड़ेगा बड़े-बड़े कंपनी मतलब क्या या तो लिस्टेड कंपनी हो गए या फिर पब्लिक मतलब मार्केट से पैसा ले रखा है 50 करूरिय उससे जादा वो लोग क्या करेंगे शर इंडिविजल को जब आपोइंट करेंगे तो वो मैक्सिमम एक टरम क्ली पाइंट होगा 5 consecutive years क्ले मतलब यहां पे टोटल हो जाएगा 10 years यहां पे टोटल हो जाएगा 5 years अब सब उसके जब आपका term खतम हो गया, जब आपका tenure खतम हो गया, तो क्या होगा? जब आपका tenure खतम हो गया, तो क्या होगा? जब आपका tenure खतम हो गया, then that audit firm or that individual shall not be eligible for reappointment as auditor in the same company for a period of 5 years from the completion of terms. जब आपका term खतम हो जाएगा, उसके बाद 5 साल तक तुम उसी company में auditor नहीं बन सकते हैं, अच्छा सर, तो उसके subsidiary company में auditor बन सकते हैं, क्या हाँ, सर उसी company में auditor के जगा कुछ और काम कर सकते हैं, क्या हाँ, आपको बस यह बोला है, उसी company में auditor नहीं बनना, उसके अलावा कोई भी काम करना है, तो कर लेना, अब सर, उसके बाद मैंने आपको बोला था, तीन तरह के लोग, तीन तरह का firm जो है, disqualify हो जाता है, तीन तरह का firm जो है, वो disqualify हो जाता है, auditor बनने से, सबसे पहला, अगर जो firm छोड़ के जा रहा है, और जो नया firm आ रहा है, इनकमिंग firm के उनमें common partners है, क्या है, common partners है, तो जो firm, मानलो, PwC छोड़ के जा रहे, मानलो, PwC छोड़ के जा रहे, और KPMG आ रहे, और अगर ये दोनों में common partners निकले ना, तो PwC तो 5 साल के लिए disqualify ही, आपका KPMG भी 5 साल के cooling period में चला जाएगा, उसके बाद से, दूसरा कहे, आगे प farming auditor है, वो अगर same network firm का है, जैसे कि मैंने आपको बताया था, E&Y में SR बाटली boy है, और भी इस तरह के firms है, तो अगर आप एक same network firm के होते हो, तो सारे जो firms है, वो disqualify हो जाते है, सर, same network मतलब क्या, आपका same brand name, trade name है, common control है, same brand name, BTC, brand name, trade name, या common control, तो law कहते है, बेटा, तुम सब लोग क्या हो जाओगे, disqualify हो जाओगे, उसके बाद सर, मैंने आप से पूछा, replacement कैसे होगा, मानलो अगर PwC है, PwC का tenure खतम हो गया, वो जा रहे, अब नया KPMG आ रहे, तो वो कैसे होगा, तो सर, वही process होगा, जो नए auditor के appointment के होता है, audit committee inform करेगी, board को, board को ठीक लगा तो board shareholder के पास लेके जाएगा, नहीं ठीक लगा, तो board recommend reconsider करने के लिए बोलेगा, वही सारी चीज़े होती है, उसके बाद सर, क्या आप joint auditor appoint कर सकते हो, हाँ जोइंट auditor बिल्कुल appoint कर सकते हो, पर मानलो आपने PwC और KPMG को joint audit करेगे बोला, तो बस इतना ध्यान रखना, कि दोनों का rotation एक ही साथ नहीं हो जा रहे, दोनों का rotation एक ही AGM में नहीं हो जा रहे, दोनों में फरक है, मानलो आज अगर PwC retire किया, तो उसके अगले साल KPMG retire करें, दोनों का एक साथ retirement नहीं होना चाहिए, बस इतनी सी चीज़ का ध्यान रखना, Sir, break in the term for 5 consecutive year shall be considered as fulfilling the requirement of rotation, Sir, मतलब क्या, अगर आपको मैंने appoint किया था as an auditor 5 साल के लिए, तीन साल के बाद आपने क्या कर दिया, तीन साल के बाद आपने resign कर दिया, उसके बाद एक साल के बाद आप आपके बोल रहे हो, अरे यार मेरा वो दो साल बचा था था ना, वो दे दे साल के बाद चला गया, वो तेरी गलती थी, उसके बाद, Sir, अगर कोई partner है, जो वहाँ पर sign करता था, who is in charge of audit firm, and who also certifies the financial statement, अगर वो retire करके, किसी और firm में join कर लेता है, तो वो other firm भी जो है, वो भी ineligible हो जाती है, बतलब अगर एक partner छोड़ के जा रहा है, तो वो अकेले नह सानक से बोला, अब से तुम maximum क्या कर सकते हो, पांत साल के या दस साल के ले audit कर सकते हो, तो उस समय जितने भी firms थे, जो 20-20 साल चा audit कर रहे थे, उनको एक transition period दिया गया, कितने समय का, तीन साल का, बोले, तीन साल तक maximum अब और तुम कर सकते हो, उससे जादा तुम मत नहीं कर सकते हैं, मतलब 2014 को हमने बोला, तुमारे जितने भी clients हैं, तुमारे जितने भी clients हैं, या तो तुम उनका 3 साल तक audit कर होगे, या फिर जो actual period बचा है, whichever is lower, whichever is lower, तो तुम समझ रहे हो, मतलब अगर Deloitte है, Deloitte Reliance का audit कर रहा है, और वो 10 साल से audit कर रहा है, तो 10 साल तो तुम लोग भी न, तुम लोग भी न, क्या कर रहे हो, minimum 3 साल तो हम तुमको दे रहे हो, तर लोग करना है तो 3 साल, तो transition period क्या है सर, अगर आपके पास, अगर आपने 7 साल तक audit कर ली, तो आपके बस 3 साल और बचा है, अगर आपने 8 साल तक audit कर ली, फिर भी हम आपको 3 साल हम चाहते है, 3 साल तक तुमको मिल जाए, यह सदमा को सहने के लिए, तो सर, 3 years और actual period, whichever is higher है, ध्यान रखना, समझे क्या सर, उसके बाद rotation of partners, internally in an audit firm, मेरी बात, प्लीज ध्यान से सुनना, कभी-कभी shareholder को इत्ती चुल होती है, वो क्या करेंगे पता है, वो गोलेंगे जाकर resolution pass करके, कि हम चाहते हैं, हमारे auditors का internal rotation हो, मतलब क्या, अगर Deloitte है, उसमें 10 partner है, तो एक साल एक partner करें, दूसरे साल दूसरा partner करें, इस तरह का internal rotation भी मांग सकते हैं, देखो सर, shareholder है, उनके पैसे लगे, उनके बाप की company, उनके बाप की भी चोड़े, उनकी खुद की company है, तो वो तो कुछ भी मांग सकते हैं, और दूसरा, मेरी बात प्लीज ध्यान से सुनना, the audit shall be conducted by more than one auditor, ऐसा भी बोल सकते हैं, कि joint audit करवा हो, तो दो अलग-अलग बात है सर, पहली बात ये कर रहे हैं, कि firm के अंदर internal rotation होगा, और दूसरी बात ये कर रहे हैं, कि joint audit भी मांग सक और 10 साल का था, ठीक है, first term, second term, first term जब खतम हो गया, तो आप उसको second term के लिए reappoint करोगे, तो जब आप second term के लिए reappoint कर रहे हो ना, तो तीन चीजों का ध्यान रख लेना, सबसे पहला, he is not disqualified, वो firm के disqualified तो नहीं हो गया, दूसरा, he has not been given notice of unwillingness, कहीं उसमें सामने से लिखके तो नहीं दे दिया, जा जा मेरे को देरी कंपनी में auditor, नहीं बनना है, और तीसरा कहीं, ऐसा तो special resolution नहीं पास हो है, जहां तुम बोल रहे हो, कि किसी और firm को auditor बनाना है, या, provided expressly that he or she, he shall not be reappointed, मतलब आपने क्या बोला, या तो हमको नहीं चाहिए, या आपने expressly ये बोला, कि जो ये auditor है, ये हमको नहीं चाहिए, अगर ऐसी चीजे हो रही है, तो आप उनको reappoint नहीं कर सकते हो, वरना आप reappoint कर सकते हो, सर क्या आप retiring director को reappoint कर सकते हो, हाँ, अगर वो disqualified नहीं है, अगर उसने अपना unwillingness लिक करके नहीं दिया है, और तीसरा SR pass नहीं हुआ है, जहां अपने बोला कि कोई और auditor appoint करे, या उस वाले auditor को appoint ना करे, मतलब उसके खिलाफ कोई भी नहीं चाहरा है, तो आप उसको appoint कर सकते हो, समझे, सर अगर AGM में auditor appoint या reappoint नहीं हुआ, तो जो existing auditor है वो continue करेगा, सर अगर उसका term खतम हो गया, मतलब दो consecutive year खतम हो गया, फिर भी क्योंभी auditor ही नहीं आया है ना दूसरा, और सर सुनो, उसके अलावा आपको penalty तो लगी जाएगी, उसके बाद सर मैंने आपको क्या बोला, बस इतना ही है, सर क्या एक auditor जो है, क्या यह auditor जो है, क्या वो चार साल क्ले appoint हो सकता है, नहीं सर अगर आप auditor appoint करे तो उसको 5 साल क्ले appoint करोगे, वर सर क्या 5 साल खतम होने के पहला auditor छोड़ के जा सकता है, बिलकुल हाँ, वो बिलकुल हो सकता है, सर क्या एक audit firm, internal auditor बन सकती है, cooling of period के दौरा, बतला Deloitte जो है, वो Reliance का का काम करता था, अब Reliance का auditor का tenure खतम हो गया, सर Deloitte बोल रहा है, चल मैं auditor तो नहीं बन सकता ह है, उसकी अलावा, समझे, अरे बोलो समझे की नहीं, हाँ सर, बहुत बड़ा section था यह, याद हुआ तुमको, सर, अब second part में move करते हैं, मेरी बात ध्यान से सुनना, दोस्तो, अब सर, बात करते हैं section 140 के removal, resignation और notice, यह मैं आपको chart form में पढ़ा देता हूँ, दोस्तो, देखो, मैंने आपको class में यह बताया था, कि removal, resignation और notice की क्या 3 parts है, यह देखो सर, auditor हो गया, प्लीज मेरी बात ध्यान से सुनना, आप notes से भी पढ़ सकते हो, यहां से भी पढ़ सकते हो, एक बर concept समझ लो, तो आपको notes से पढ़ते बन जाएगा, मेरी बात सुनो, सर, auditor जो है, उसको remove भी कर सकते हो, प्रिजाइन भी कर सकता है, remove मतलब क्या हमने धक्का मारके निकाल दिया, resignation मतलब क्या, वो गोलता है, तू क्या निकालना चाहता हूँ, तो कैसे निकालेगा सर, 3 तरीके है, या तो board निकाल सकता है, या फिर shareholder निकाल सकता है, या फिर tribunal निकाल सकता है, सर, board के से निकालेगा, board को अगर निकालना है, तो सबसे पहले board, board resolution pass करेगा, board resolution pass होने के 30 days के अंदर-अंदर, आप central government के approval के ले चले जाओगे, सर, central government का approval कौन से form मैं मांगोगे, ADT2, ADT2, तू क्यों सर, 2 निकल, 2 निकल, उसको निकालने के ले आप बोल रह board के पास गए, board के बाद से, cg के पास गए, cg के बाद आप shareholder के पास गए, और फिर आपने shareholder के पास जाने के बाद उसको निकाल दिया, क्या आपको मेरी बात समझ आई, अरे बोलो, did you understand this, board resolution, central government और फिर shareholder, समझेए, हाँ सर, central shareholder जो है, मेरी बात ध्यान से सुनना, shareholder जो है, उसका approval कौन सा लगेगा, SR format में लगेगा, ये तो हो गया सर, जब board निकाल रहे, shareholder अगर निकाल रहे तो क्या, विटा, अगर shareholder निकालना चाहता है न, तो सबसे पहले shareholder को, एक special notice देना पड़ेगा, ये सबसे important point है, ध्यान से सुनना, shareholder जो है न, वो company को special lotus देगा, Tata Motors को special lotus देगा, सर, special lotus कौन से section में पढ़ा था हमने, 115 में, special lotus मतलब कितना, 1% of the voting power, और paid up share capital of 5 lakh rupees, इतना आपको special lotus देना पड़ेगा, तो Tata Motors को जैसे ही special lotus मिलेगा, at least 14 days पहले, या फिर maximum 3 मेना पहले, 3 मेना से जादा पहले नहीं मिलना चाहिए, Tata Motors वो notice लेके जाएगा auditor के पास, और बोलेगा KPMG तू तो गए हो, KPMG तू तो गए हो, KPMG के पास जब यह notice आएगा, तो वो पढ़ेगा, या कितना बुरा-बुरा बोल रहे है मेरे बारे में, मेरे को निकालना है, निकाल तो पर घटिया-घटिया बाते क्या कर रहे हो, तो अब KPMG के पास दो rights जागरूत हो जाएगे, पहला हो जाएगा आपका oral representation, दूसरा written representation, oral मतलब क्या, representation, मतलब क्या, आप stage में जाओगे AGM के और वहां पे आप क्या, अपना जो भी आपको बोलना है, वो आप बोल सकते हो, और written representation मतलब क्या, written representation मतलब आप एक paper में लिखोगे, सारी चीज़े समझाओगे, और समझाने के बाद आप क्या करोगे, ये written representation देदोगे company को, और company को बोलो कि company सुनो ना, ये जो written representation मैंने दिये लिखा है, तुझ नोटिस बेजेगा ना shareholder को, कि हमको KPMG को निकालना है, उसी notice में लिख देना, कि KPMG ने written representation दिया है, और इसको please attach करके बिजवा देना, तो sir, Tata Motors क्या करेगा, कम से कम साथ दिन पहले सारे shareholder को, ये written representation भ तो क्या होगा sir, तो एक power है, कि जो भी concerned person है, वो central government के पास जा सकता है, और central government को बोलेगा, कि central government सुनो, ये जो written representation है, it is being abused to secure needless publicity, for defamatory matters, मतलब क्या, वो abuse कर रहा है, उसमें गलत-गलत बाते लिख रहा है, तो central government क्या करेगा, order देगा, कि जो written representation है, इसको कहीं पे भी नहीं भीजा जाएगा, पर sir, written representation भीजने से तो आपने रोक लिया, oral representation और से रोग सकते हो गया, सर इस तरीके से आपका पूरा का पूरा स्पेशल नोटिस का प्रोविजिन चलेगा बोलो समझला काई अरे बोलो समझला काई हाँ सर उसके बाद मैंने आपको इस चीज बताई दी सर अगर मालो रिटेन रिप्रेजेंटेशन जो है वो किसी भी कारण से नहीं बेच पाई क्य होता है आप अभी भी औरल रिप्रेजेंटेशन कर सकते हो अरे बोलो समझागी नहीं पिटा अरे हां की नहीं हां सर तो इस तरीके सा अपना शेरोल्टर निकालता है और सर तीसरा मेजर पावर है ट्राइबिनल के पास ट्राइबिनल भी अगर गुस्सा हो जाएंगा ना त अगर अगर उसको अगर उसको चुछ से या फिर उसको से इसको गवर्मेंट या किसी कंसर्ण पर्षन ने अगर अगर आप्लिकेशन की तो वह क्या करेगा तो वह क्या करेगा कंपनी को एक नोटिस बेजएगा ओडर बेजएगा कि कंपनी में साटिसफाइड हूँ कि यह जो तुमारा ओडिटर है या तो वह फ्रॉड कर रहा है या फिर फ्रॉड में या तो वह फ्रॉड कर रहा है या फिर फ्रॉड में बोलो ना बच्चो क्या कर रहा है अपने मू आप्लिकेशन दिया है ट्राइबिनल को और गुले ट्राइबिनल सुन अभी हमारे पास समय नहीं है हमको फकाफ़ एक नहीं अधर लाना पड़ेगा और हम कंपनी पर भरुसा नहीं कर सकते क्योंकि कंपनी का मैनेजमेंट वैसी दूद का दुला नहीं है तो सर्फ ट्राइब पावर देदेगा सीजी को कि पेटा तुँ अपॉइंट कर ले पर अभी वाला जो ऑडिटर है न वो वित इमीडियेट इफेक्ट उसका ओफिस खतम हो रहा है सर जब इस तरह का ओड़ेटर किसी ओड़ेटर पर आता है न मालनो पीड़ूसी पे इस तरह का अगर और साथ में 447 के फ्रॉट के भी लायबल हो जाएगा बोलो तुमको समझा क्या में क्या बूला सर ये का रिमूबल का रिमूबल थेको पहला वाला थोड़ा सौफट अप्रोच है दूसरा वाला हार्श अप्रोच में क्या है हमने बोला सेंटरल गवर्में तुम कंपनी को दे दो कंपनी अपने ताफ से को निकाल के नया बढ़ा ले आएगा अगर तुमका हार्श अप्रोच लेना है सत्यम्स प्रेंप देगा कि अपसे काम नहीं करेगा और एक नया को resign करना है तो वो company को resignation देगा और 30 दिन के अंदर अंदर ROC को board of director को और C&A को C&A मतलब किस case में government company के case में 30 दिन के अंदर एक form file करेगा ADT3 ADT3 जोने 3 क्या निकालोगे मैं खुद छोड़के जा रहा हूं मतलब तुम क्या निकालोगे मैं कुद छोड़के जा रहा हूं ADT3 सर ADT3 सर गंदया है पर मेरे को पता है गंदे से भी याद होता है सर ADT3 fine करोगे आप reasons दोगे उसमें और आप क्या बताओगे आप reasons दे करके सर आप लोगों को अगर चाहिए तो एक बार पॉस करके पूरा प्रोविजिन जो है नोट से पढ़ लेना पर मेरी एक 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 पॉइंट आपका और मैं अभी स्क्रीन पर देख भी रहां सारे पॉइंट्स कवर हो गया ठीक है अब सर अगले section के और बढ़ते हैं बहुत ही बहुत इंपॉर्टन सेक्शन है सेक्शन 141 क्या है सेक्शन 141 वोट इस सेक्शन 141 क्या बता सकते हैं सेक्शन 141 है eligibility qualification दिस्क्वालिफिकेशन सर चलो जरा लिख करके देखते हैं लिख पाएँगे क्या सर सक्षन 141 क्या है मेरी बात ध्यान से सुनना 141 क्या है 141 यह कहता है दो चीजों के बारे में बात करता है कि आप eligible हो दो चीजों के बारे में बात करता है पहला कब आप eligible हो और दूसरा कब आप disqualify होते हो पहला कब आप eligible हो और दूसरा कब आप disqualify होते हो क्या line बनाया है भाई क्या line मारा है मैं देख रहे हो तुम ऐसा line कभी मारा है तुमने ओ भाईसा मेरे को लगा कितना सीधा line मारा हूँ में चलो सुनो सुनो मैंने क्या गोला है sir eligibility or disqualification eligibility के बारे में सुनो कोई भी इंसान अगर auditor बनना चाहता है तो सबसे पहले उसको individual है अगर individual है अगर तो उसको CA रहना पड़ेगा और अगर firm है तो firm में majority के majority CA in practice in India होने चाहिए India के practicing CA होने चाहिए और सर जब ये firm appoint भी होगा न तो sign कौन करेगा वही इंसान जो CA है sign करेगा और इस तरीके से आपको eligible होना पड़ेगा मतलब CA होगे सर cost accountant या company secretary नहीं चलेगा सर disqualification क्या क्या है मेरे साथ याद करो सर सबसे पहला point ये था कि कोई भी BC कोई भी BC नहीं कर सकता audit मतलब body corporate audit नहीं कर सकता पर सर उसमें LLP को include मत करना मतलब क्या officer या employee अगर है न तो वो भी क्या नहीं कर सकता auditor नहीं बन सकता तीसरा जो हमारा officer और employee था उसका कोई partner या employee है न तो वो भी auditor नहीं बन सकता officer और employee का एक example दो जिसे अगर मैं Reliance के context में बात करूँ तो Mukesh Ambani हो गया officer अब Mukesh Ambani का कोई और partner है मालनो अने लंबानी partner है Mukesh Ambani का तो अने लंबानी भी disqualify हो गया उसके बाद सार हमने कहा ये fourth point सबसे important है अगर एक इनसान या उसका relative या उसका partner जो है वो securities नहीं hold करना चाहिए company associate subsidiary holding में या फिर subsidiary of holding में क्या नहीं hold करना चाहिए securities नहीं hold करना चाहिए लेकिन एक exception था सर कि जो relative है न वो relative जो है वो सिर्फ company में सिर्फ company में associate subsidiary holding नहीं सिर्फ company में एक लाख तक के face value तक का security hold कर सकता है सर क्या exact एक लाख का hold कर सकता है हाँ क्या एक लाख एक रुपए का hold कर सकता है नहीं और ध्यान दखना face value है और सर मानूलो अगर मेरे auditor appoint हो गया और उसके बाद मेरे किसी relative में एक लाग से जाधा share hold कर लिया तो सर corrective action लेने के लिए आपको 60 days का time दिया जाएगा 60 days के अंदर आपको माहोल ठीक करना पड़ेगा वरना 60 days के बाद आप जो हो ना आपकी office खाली हो गई माल ली जाएगी vacate हो गई माल ली जाएगी और उसको हम बोलेंगी casual vacancy उसके बाद सर मैंने क्या कहा यही same लोग जो है यह indebted नहीं होने चाहिए to the company associate subsidiary holding और subsidiary of holding इंडेटेड मतलब क्या सर इंडेटेड for an amount exceeding five lakh rupees यहां पर पांच लाग रुपे से जादा की बात करेंगे 10,000-20,000 की बात नहीं करेंगे और सर यही same लोग जो है ना they should not hold security in company associate subsidiary holding और subsidiary of holding क्या नहीं hold that they should not have given guarantee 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 नहीं होना चाहिए सर कितने से जादा एक लाग रुपे से जादा का guarantee बतलब सर इस तरह का goal भी conflict of interest नहीं होना चाहिए तुम्हारा सर इस तरफ देखो सारे लोगे इंसान उसका relative उसका partner और इस तरफ भी सारे लोगे company और उसका पूरा खांदा समझे इन तीनों में क्या नहीं होना चाहिए security indebted और guarantee यह तीनों point हमेशा साथ साथ चलते है सर security indebted और guarantee क्या आपको मेरी होना चाहिए, टो के साथ भी नहीं होना चाहिए, और साथ में sayは O.H. kts of holding के साथ होना चाहिए, बहुत वास्ट coverage है sir पर business relation मतलब क्या कोई भी commercial transaction कोई भी commercial transaction खरीदी विखरी, कोई भी commercial transaction नहीं हो पर सर इसमें दो चीज़े नहीं आती है अगर आप कोई arm's length price पे ordinary course of business में कोई transaction कर रहे हो तो वो इसमें count नहीं किया जाएगा और दूसरा कोई भी आप professional capacity में अगर transaction कर रहे हो तो उसको भी क्या नहीं count किया जाएगा उसको भी हम नहीं मानेंगे अरे बोलो क्या नहीं तो वो चल जाएगा हम अरे बोलो तुम समझे क्या उसको भी अरे तुम note से तुम बेटा अगर यहां पे note से तुम देखके एक पॉइंट पढ़ोगे न तो line से सारी चीज़े उसी keywords के साथ cover हो रही है तो तुम ऐसा मत्चो जो notes लिखने पे ध्यान मत तो तुम यहीं से read कर हो जाएगा चलो मैं आगे यही से read करवा दता हूं sir fghi चार पॉइंट तो बचे एफ क्या है sir आप relative आपका कोई relative डिरेक्टर या की मानेजरल परसन नहीं होना चाहिए company में क्या नहीं होना चाहिए तो क्या मैं उस कंपणी में तो क्या मैं उस कंपणी में auditor बन सकता हूं sir storekeeper ना तो director होता है ना तो key manager person होता है तो और अगर employee भी है तो फरक नहीं पड़ता मैं auditor बन सकता हूं मैं auditor बन सकता हूं चलो sir मैं लिख रहे हैं सब notes में very good उसके बाद sir उसके बाद तो फिर सुन लो उसके बाद एक इंसान जो है अगर वो full time employment में है तो वेटा audit करना ना कोई side job नहीं और दूसरा आपने अगर limit exhaust कर लिया है लिमिट क्या होता है sir आप 20 company में auditor बन सकते हो 20 से जाधा नहीं जब यह 20 का limit गिनोगे ना one person company को नहीं गिनना small company को नहीं गिनना और वो private company को नहीं गिनना जिसका paid up share capital जो है वो बहुत कम है कित्ते से कम है मेरे को बताओ कित्ते से कम है दस करोर पचास करोर सो करोर तुम नहीं बोलोगे तो मैं किसके लिए पढ़ा रहा हूं यार फिर दोस्तों प्लीज ना बताओ ना चैट पे कैसी बाते कर रहे हो यार प्लीज नो बिटा सर नेहा नलायक ध्यान दो थोड़ा अगर कम से कम याद नहीं आ रहे है तो ऐसा खोल करके देख लो 10 करोड लिग दे तो फट से पम से कम थोड़ा देख तो लो पिटा 100 करोड का आपका paid up share capital वैसे थो उनको private company को हटा ना था पर हमने एक तरह से क्या बोल रहे है private company अगर paid up share capital 100 करोड से जादा है ना तो तो इसВы ले लो यार लिमिट में पर 100 करोड से कम है न तो फिर उसको लिमिट में मतल्व पर सर ये जो 20 का limit है जब आप firm की बात करोगे ना तो यह 20 का limit एक partner का होता है किसका होता मेरी बात समझीए रहे हो它 जो है अगर आप प्रोइबिट आप फिर से disqualified हो जाओगे सर ये पूरा disqualification था पूरा in-depth disqualification का सारा provision था क्या आपको याद आया क्या मेरे से कोई point शूट गिया क्या हाँ एक point शूट गिया था अब person who has been convicted by any court for an offense involving fraud और जिस दिन से 10 साल नहीं निकला है पिर तोने के बाद 10 साल अगर नहीं निकला है तो फिर सर आप disqualified हो पर 10 साल के बाद आप eligible हो जाओगे सर मैंने आपको पहले भी समझाये था exam में ऐसा question generally नहीं आता है अभी institute ये मेरा video देखेगी तो ना देखेगी exam में पर generally ऐसा question नहीं आता है कि बेटा 10 point बताओ आज कल question आता है एक एक point पर गुस करके जो आपने question bank के practice से देखा भी है उसके बाद सर मैंने क्या कहा अगर आपका disqualification हो जाता है तो casual vacancy हो जाएगी और casual vacancy कैसे बरते है वो आपको already पता है उसके बाद सर मैं आपको 141 के बाद सीधा एक बार ले आता हूं section 144 पर क्या है section 144 बात करता है prohibited service के बारे में prohibited service के बारे में सर कुछ services prohibited है जो एक auditor अपने company को या फिर subsidiary को या holding को नहीं दे सकता मैंने आपको समझाया था associate को दे सकता है और उसका logic क्या था पर सर कौन से service ऐसे है तो मैंने आपको बोला किस अभी एफ ओम के क्या है सर बताओ मेरे को what is k सर मेरे आगे आगे चलना मैं शुरू कर रहा हूं मेरे आगे आगे चलना एक तो accounting और bookkeeping service i internal audit service s system का designing and implementation designing and implementation of financial information system a actually service b banking service investment advisory or banking service f financial services rendering of outsourced financial services o such other services as may be prescribed और m management consultancy services यह सारे services आप देने से prohibited हो sir याद रखना यह services ना तो आप directly दे सकते हो और ना ही आप indirectly दे सकते हो indirectly मतलब क्या अगर एट individual हो तो आपके relative के थू या कोई firm के थू या कोई भी और concerned person के थू किसी के थू भी नहीं दे सकते sir similarly अगर आप firm हो तो ना आप अपने partners के थू या partners के किसी और firm के थू किसी के थू भी नहीं दे सकते मतलब ना directly नहीं दे सकते पर sir में को एक बात बताओ अगर मैं मैं शुबम हूँ इसमें अगर क्या मैं तो हुई शुबम मैं ना मैं काम करता हूं reliance industry में as an auditor सर क्या में Reliance Industry ही में GST Auditor Tax Audit ले सकता हूँ जहां मैं Auditor हूँ वही पर GST Auditor Tax Audit ले सकता हूँ हाँ सर वो काम usually statutory auditor का ही होता है तो तुम बिंदास ले सकते हो कोई problem नहीं है सर क्या में cost auditor बन सकता हूँ cost auditor बेटा बन तो सकते थे पर अगर तुम सिर्फ CA होना तो तुम cost auditor नहीं बन सकते क्योंकि तुमको पता है cost auditor बनने के लिए क्या बनना पड़ता है आपको पहले cost accountant CA में cost management accountant बनना पड़ता है समझे सर यह आपका पूरा provision था section 144 का अब सर वापस आ जाते हैं हमारे sequence में वापस आ जाते हैं 143 सबसे हम last में पढ़ेंगे पर 142 और आगे बढ़ते हैं पर 142 क्या था सर दोस्तों मेरे साथ बने रहे ना बस जब एक बार थोड़ी देर में ही जब lecture खतम हो जाएगा ना तो जित्ते लोगों ने जित्ती चीजे सुनी तुमको जो मजा आएगा ना हमने एक गंटे में दो गंटे वर के पढ़ाई कर ली अगर तुम अकेले पढ़ रहे होते ना इतनी चीज जित्ती में तुमको पढ़ाई अभी बहुत मजा आएगा कसम से और मेरे को पता है इतनी जफ्म इतनी चीजें लिक लिक करकता अगर बता रहा हूं ना तो में दे लिए को पकड़ो को विकरदस • अगर तुमको Рільки-10 だन में रिविजिन गया खू रे पूरे लॉ गई सबिक्टा तभी तो तीस नंबर देदो वरना तुम नहीं लापा होगे ठीक है अब मेरी बात सुरो सर 139 हो गया 140 हो गया 141 हो गया और साथ में 144 भी हो गया 142 बचाए 143 बचाए 145 146 147 148 देखो सर एक एक करके खथम करते 147 क्या क्या है 142 क्या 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 था रेमिनरेशन सिम्पल सी बात है स één अगर उसी बत रीकि хорош ऐसे अगर ईप और कपैसि बर कोय और के पैसितीं मतलब जैसे आप उडिटर की और expenses भी add करोगे, यह आपका remuneration का provision हो गया, देखो sir, remuneration का provision में क्या लिखाए Remuneration में, अच्छा, remuneration का सबसे important part भाई, fix कौन करेगा, sir मैं आपको हिंदी में बोलू, जो appoint करता है, वो fix करता है अगर किस ने appoint किया है, अगर आपका board of director ने appoint किया है, तो board fix करेगा, अगर shareholder ने appoint किया है, तो chairholder fix करेगा मतलब अगर आपकों करता है, बोल्ट fix करेगा, subsequent AGM में shareholder आपकों करता है, उसमें क्या include होगा और раск width करता है, वो मैंने आपको बता दिया कि आगे चलके mutually decide होगा law केता है yes आप इस तरह का engagement लेटर बना सकते हो कोई भी बांदे नहीं है कोई भी problem नहीं है समझा आपको सर उसके बाद 143 हो गया 142 हो गया अपना 143 बचा तो बाज़ा 145 पे 145 क्या कहता है सर देखो यह पूरा law के sequence में है पहले आपने अपने पूरे मन की बात रखोगे जो भी चीज आपको लगता है कि आपको जो भी चीज आपको लिखनी है वो लिखोगे और फिर audit report को sign करोगे सर क्या लिखाए देखो section 145 में देखो section 145 auditor to sign audit report, auditor पहले audit report बनाएगा उसमें वो अपनी सारी बातें लिखेगा और फिर वो sign करेगा फिर क्या लिखाए सर QOC, QOC मतलब qualification, observation और comments कोई भी qualification, observation या comments है on any financial transaction that has adverse effect on the functioning of the company उसको अपने report में लिखना पड़ेगा sir इसमें मैंने आपको example दिया था, अडानी ने Australia में एक बहुत बड़ा coal mine करीदा था, इतने हजारो करोड दे करके बहुत ही वाहियात financial transaction था sir क्या वो financial transaction से कोई adverse effect होगा, हाँ, तो auditor उसको अपने report में उसके बारे में लिखेगा और उसको वो read out करेगा general meeting में general meeting में जाके सबके सामने वो transaction पढ़ेगा और inspection ले भी खुला चोड़ेगा कि आओ ना पढ़ो ना और पढ़ो आडानी के बारे में, उसके बाद सान हमने क्या कहा, अगर audit report बनाएगा, sign करेगा, general meeting में जाके पढ़ेगा, तो general meeting में जाने का power भी तो होना चाहिए ना, तो हम हो जाता है क्योंकि वो meeting attend करेगा, उसके लिए कंपल सरी है, the auditor shall, shall मतलब mandatory है, unless otherwise exempted, अगर company ने माफ कर दिया तो अलग बात है, वरना वो general meeting फूद attend करेगा, या उसके बिहाफ में किसी और को बेजेगा, और sir, उसका right to be heard होगा on such business, which concerns him as an auditor, auditor से related जो भी business transact कर रहे हो, आप उ तुमको हर बार बोलता हूँ, मैं तुमको तुमारी सोच से मिलाता हूँ, sir, मेरा काम है में वो जरिया हो जो तुमको तुमको तुमारी सोच से मिलाता है, और कुछ भी ले, ठीके, चलो मेरी बात चलो, sir, 145 हो गया, 146 हो गया, 147, sir, 147 contravention की बात करता है, मेरी बात ध्यान स से सुनो पेनल्टी के अंदर का नंबर आपको मैं नहीं बताऊंगा पर ध्यान से सुनना सर किस तरीके से कॉंट्रवेंशन लिखा है पहले लिखा है अगर पूरे चाप्टर का 139 से 146 का अगर कॉंट्रवेंशन होता है तो कंपणी पे चलो फाइट भी बताहिता है पांच लाग पार ऊफिसर इन डीफोल्ट पे फाइब लगेगा दस हजार से लेकर एक लाग तका कम फाइल लगेगा पर कंपड़ेंशन किया कंपड़ेंशन किया पर कभी-कभी शर ओडिटर भी कांट् क्रिशां से लिंक किया तो मिनिमम क्या है आपका 25 हुद मैंसिमम मैं क्या है विचेवर लेकिन अगर जो आपने कोण्टरवेंशन किया न वह आपने फ्रॉड करने के इरादे से या गर दोखा देने के इरादे से किया तो लॉग के था अब तो तुम को एक साल का जे вол भी होगा and and मतलब जेल तो हो गई होगा साथ में फाइन जो है 25,000 के जगा 50,000 से लेकर के 25,000 और 8 times of the remuneration मतलब normal case में 25,000 5,000 और 4 times of the remuneration पर fraud के case में 50,000 और 25,000 और 8 times of the remuneration whichever is lower तुम समझे लो कितना significantly penalty बढ़ गया उसके बाद सर अगर आप convict हो गए ना मतलब अगर आप दोशी पाए गए ना तो आपको बिटा सर फाइन नहीं देना पड़ेगा आपको अपना remuneration भी refund करना पड़ेगा और साथ में आपको damages भी भरने पड़ेगे आप लोग जो बच्चे daily practice question लिखते हैं मैं कसम से बता रहा हूँ तुमको लिखवा के ले लो मैंसे तुमको हर एक provision में जितना मजा आएगा क्योंकि आपने एक बर अपने हाथ से लिख लिया तो आपको लगेगा हाँ यह दिसरे तो क्या शानदार confidence आपने को और आपको तो यह भी पता रहेगा मेरी यहाँ पर गलती हुई है सर जो बच्चे नहीं जानते daily practice question क्या है daily practice question वो है जो हम अपने exam oriented batch में रोज एक question का practice करते है सुनो सर अब मैंने क्या बोला उसके आगे मैंने बोला pay damages आप refund करोगे और साथ में damages भी pay करोगे damages पे करोगे जिनका loss हुआ है जिनको compensate करना पड़ेगा उसके बाद सर जो यह damages आपको pay करना है न उसके लिए central government आपके पीछे एक officer छोड़ देगा बोलेगा जा company से damages पे करवा और जब company damages पे कर देगी तो आके मेरे को एक report देके बता दे और officer क्या करेगा company के पीछे लग जाएगा अगर audit firm होता है audit firm में कौन liable होता है अगर audit firm में और यह prove हो गया कि fraudulent manner में काम कर रहे है या collude किया है तो sir liability जो है shall be of the partners concerned of the audit firm and the firm jointly and separately मतलब जो partners concerned थे उनकी भी liability रहेगी और पुरे firm की भी liability रहेगी किस case में sir civil के case में और अगर criminal liability की बात है मतलब सर्फ jail जाने की बात है तो sir उसमें firm थोड़ी ना jail जाएगा उसमें सर्फ concerned partners jail जाएगे मतलब सर्फ civil liability में पुरा firm भी responsible होगा लेकिन criminal liability में जो है सर्फ और सर्फ आपके concerned partner responsible होगे क्योंकि firm को jail थोड़ी ना भी जोगे समझे क्या उसके बाद sir last section में आपको बहुत simple बताया था second last section 148 के आई sir cost audit एकदम ध्यान से सुनना central government क्या कर सकता है कभी कभी notify कर सकता है कि अगर आप prescribed goods और services goods और services अगर sell करते हो क्या prescribed है वो हमारे syllabus में law के नहीं है audit के में वहाँ पे आप जाकर के पढ़ोगे पर अगर आप prescribed goods और services क्या करते हो अगर आप supply करते हो तो आपको क्या maintain करना पड़ेगा cost records और यह जो cost records है ना यह आपके books of accounts का part बनेगा आपको याद है books of accounts में क्या क्या आता था assets and liability का statement income and expense का statement receipts and spent का statement वैसे ही चौता गया था cost records if relevant, if applicable तो sir cost record किसको applicable होगा बहुत selected companies को जिसको central government को इच्छा होती है पर sir मानलो आप अगर cost record applicable करवा रहे हो, किसी ऐसे company पे, जिसका कोई और regulator है, जिसका कोई और regulator है कोई ये notification देने के पहले आपको इस regulator से consult कर लेना चाहिए जिसे कि banking company हो गया आप banking company को बोलते हो cost record maintain कर अरे तो banking company का राजा already RBI है एक बार RBI से बात कर लियो और RBI से बात करने के बाद order दे रहा क्योंकि banking company सिर्फ तेरी बात नहीं मानता है, उसके बाद सर आपने जब cost record maintain कर लिया, उसके बाद further CG prescribe करेगा, further CG prescribe करेगा, कि अगर आपका net worth एक limit के जादा जा रहा है ये turnover अगर एक limit के जादा जा रहा है तो आपको क्या करवाना पड़ेगा, cost audit भी करवाना पड़ेगा, सर देखो दुनिया में अगर इतने सारे companies है तो इतने सारे क्या maintain करते है, cost record और उसमें से इतने सारे क्या करते है cost record का audit करवाते है, depending on the net worth and turnover depending on the net worth and turnover, अब सर्थ सवाल ये cost audit करेगा कौन, उसको appoint करेगा और उसका remuneration क्या होगा सर, cost audit करेगा, cost auditor cost auditor कौन होगा सर, ये होगा CA, या मैं बोल लो CMA, cost management account CA को हम cost audit नहीं करने देंगे क्यों, तूने मेरे को statutory audit करने दिया तू मेरे को करने दिया, नहीं ना तो cost audit मैं करेगा, तू नहीं करेगा उसके बाद सर, CMA बनेगा, CMA मतलब कौन सर, जो institute of cost accountant of India, institute of cost accountant of India वाला जो CMA है, उसके बाद मेरी बात सुनो दोस्तो सर, उसको ICMAI नहीं कहते है, उसको भी वैसे ICAIE कहते है, पर वो cost accountant वाला है, सर ये appoint कैसे होगा cost auditor, तो सर देखो अगर company में audit committee है, तो audit committee जाएगी board के पास, और board को बोलेगी board, तू appoint कर दे, तो board appoint कर देगा, और उसका remuneration decide कर लेगा, पर सर, ये जो remuneration decide हुआ ना, ये shareholder approve करेगा पर सर, अगर audit committee नहीं है तो board खुदी appoint कर देगा, और remuneration decide कर लेगा, और ये जो remuneration है ना, आप जाकर के shareholder से approve कर वा ले ना, बतलब सर, आपको shareholder का intervention सिर्फ, और सिर्फ remuneration के लेगा, appoint कौन होगा, cost auditor कौन होगा, वो कौन decide करेगा, board कुट decide करेगा, उसमें shareholder की कोई ज़रुवत नहीं है समझे, हाँ सर, CMA ने जाकर के CMA को क्या बोला, TTMM, statutory auditor तू तेरा, cost auditor मैं मेरा, अब मेरी बात सुनो सर, मेरी बात फ्लीज ध्यान से सुनना, आपने central government को क्या किया, intimate कर दिया, कि central government, sorry, आपने shareholder को intimate कर दिया, कि इतनी salary होगी, आप मेरी बात सुनो, सर, report का क्या होगा, आप cost auditor जो है, वो audit करेगा, audit करने के बाद वो क्या करेगा, एक report बना के देगा, आप सर, ये जो report बना के देगा न, ये सबसे पहले board को देगा, board के पास जैसे ही report आएगा, 30 days के अंदर board ये report ले करके चला जाएगा, C&DG के पास, किस के पास, C&DG नहीं बैटा, CG के पास, मैं क्यों confused हुआ, CG के पास, CG के पास, सर, CG के भी आप्ट में किस के पास जाएगा, वो अपन देखेंगे, पर आप CG के पास चले जाओगे, और CG के पास जाओगे 30 दिन के अंदर-अंदर, मेरी बात सुनो, मेरी बात प्लीज ध्यान से सुनो, सर, बोड कैसा, क्या लेके जाएगा, यह जो रिपोर्ट उसको मिला है, वो लेके जाएगा, और अगर रिपोर्ट में, कोई qualification, observation या remarks है, कोई भी तरह का qualification है, तो यह qualification का पूरा information, और पूरा explanation देगा, और फिर लेकर के जाएगा, CG के पास, अब जब आप जाओगे, तो CG को ऐसा और फर्दर, information और explanation की ज़रूरत पढ़ सकती है, तो वो मांगेगा, और आपको वो provide करना पड़ेगा, तो यह चलता रहेगा, सर, पर एक बात ध्यान रखो, सर, cost audit आप shareholder के लिए नहीं करवारे हो, statutory audit आप किसके लिए करवाते हो, shareholder के, पर cost audit आप CG के कहने पर करवारे हो, तो report CG को देदो, वो खुश रहेगा, बात खतम, समझे, और सर, अगर आपने कोई confirmation किया, default किया, इस section के अंडर, तो आपको penalty लगीगी, company और officer in default 147 में liable होंगे, और auditor जो है, वो 147 सब section 2 में, मतरब जहाँ normal auditor liable होता है, वही पर statutory auditor भी liable होगा, समझे क्या, कोई point छूटा गया, नहीं सर, चलो सर, आगे बढ़ते, सर अब आपके last section for the day, और इससे आपका पूरा chapter खतम हो जाएगा, दोस्तों, एक बार section 143, सुन के देखना क्या मज़ा आती है, सर 143 में हम बात करने वाले, power and duties of auditor, किसकी बात करने वाले, power and duties of auditor, सबसे पहले सर में इसको parts में split करता हूँ, सुनते जाना, सबसे पहले बात करते, power of auditor की, क्या power होता है सर auditor का, auditor का power होता है, कि वो सारे books of accounts को क्या कर सकता है, access कर सकता है, सारे books of accounts को access कर सकता है, सर वो officer और employee से, जो भी information चाहें मान सकता है, और तो और सुनो, वो ना books of accounts, अपने subsidiary company का, और associate company का भी access कर सकता है, लेकिन सिर्फ उतना ही access कर सकता है, जितना consolidation के लिए नीडिए है, जितना consolidation के लिए नीडिए है, ये तीन power है आपके auditor का, क्या तीन power है? access करे books of accounts, officer और employee को से information मान सकता है, और books of accounts जो, subsidiary और associate का है, उसको भी access कर सकता है, सर दूसरा point चुरो, दोस्तों, दूसरा point चुरो, उसके बाद सर आपके duties में क्या आता है, duties में ये आता है, कि auditor जो है न, inquiry करेगा, सर बागी सब चीज़ों में तो inquiry करेगा, पर छे ऐसी बाते हम बताने वाले जिसमें आपको inquiry करना पड़ेगा, सबसे पहरा सर, loans and advances, loans and advances अगर आपने security दिया है, मतलब आपने loan दिया है, और बदले में security लिया है, तो सबसे पहले ये देखना, क्या वो properly secured है, मतलब अगर मैंने 100 करोण का loan दिया है, और सामने मैंने 5 करोण की security लिये, sense बनता है या नहीं, तो क्या वो properly secured है, and whether the terms are prejudicial, loans के जो terms है, क्या वो prejudicial है company को या उसके members को, मतलब क्या तुमने loan दे रखा है 2% interest पे, क्या ये sense बनता है, नहीं सरी तो prejudicial है, तो ये चीज़े चेक करना किसका काम होगा, आपकी auditor का, दूसरा जो loans and advances आपने दे रखा है, क्या आप उसको deposit के तरह दिखा रखे हो, क्या आप उसको deposit के तरह दिखा रखे हो, भाई deposit के तरह मत दिखाना, उसके बात सरा हमने क्या बोला, shares के बारे में हमने थोड़ी सी बात की, आपके company में अगर कोई assets है, जो shares के form में, या debenture या security के form में, और अगर आपने वो assets sell किया, क्या आपने उसको purchase price से कम में sell किया, मतलब अगर आपने 100 रुपे में खरीदा था, तो क्या 80 रुपे में बेचा, अगर उसका कम में बेचा ना, तो auditor का दिमाग खराब हो जाएगा, वो बोलेगा, क्या यार, तो investment company है क्या, तेरा काम है क्या investment company, invest करना, क्या तू banking company है क्या, नहीं न, अगर तेरा काम रोज रोज का investment का नहीं है, तो फिर तू क्यो loss में investment कर रहा है, जो भी मैं उस पे inquiry करूँगा, और inquiry करके मैं अपने shareholder को बताऊंगा, पर अगर investment company है या banking company है न, तो फिर ये वारा inquiry में नहीं करूँगा, उसके बाद सर, आप अगर ये बोल रहे हो कि इस साल हमने share capital issue किया for cash, cash लेकर करके हमने share capital issue किया, तो आप ये चेक करो क्या cash actual में received हुआ था, और अगर cash actual में received नहीं हुआ, तो भाया तुम धर-थरा जाओगे, अंदर से पुरा हिल जाओगे, कि जो balance sheet मेरे को दिया गया है, क्या वो सही में true है, क्या वो सही में fair है, क्या मैं उस पर rely कर सकता हूँ, you will question the reliability of the balance sheet that you have received, अब मेरी बात सुने, sir, उसके बाद मेरी बात सुनो, please, पुक रिलेटेट्री से रिलेटेड है, क्या आपने जो mere book entries है, मतलब जैसे कि आपका revaluation entry हो गया, क्या वो prejudicial है, मतलब आपने जबर दस्ती का revaluation entry पास कर दिया, क्या वो prejudicial है और last sir क्या आप अपने personal expense को revenue account में hit मार रहे हो मतलब क्या आप अपने expenses को company का expenses दिखा रहे हो ये 6 common problems होते है sir industry में और हमने auditor को बोला auditor तेरी ये duty है ये 6 चीजों को एकदम ढंक से टोकना मैं 6 चीजों को याद करने के perspective से मैंने तीन पार्ट में divide कर दिया पहला loans and advances दूसरा shares और तीसरा book entries तीसरा book entries ये तीन points आपको 6 points याद आ जाएंगे बोलो समझा क्या हाँ sir ये आपका duty हो गया inquiry करना उसके बाद sir आप क्या करोगे आप अपना audit report दोगे audit report में sir अब बहुत सारी चीजे लिखनी होती है तो audit report में आप क्या क्या चीजे लिखोगे sir सबसे पहला बाई ध्यान से सुन लो सारे point याद हो जाएंगे information and explanation देना तो आप ये बताओगे that information and explanation were sought जो मांगा था आपने वो मिल गया और जो नहीं मिला हमको उसका impact क्या होगा financially on the books of accounts ये आपको बताना पड़ेगा बी आप ये बताओगे कि क्या company books of accounts properly maintain करती है और अगर कुछ books of accounts branch में maintain होता है तो क्या adequate time पे returns हमको मिलते रहते है क्योंकि branch office पर return बना बना के head office को दीती है तो क्या adequate time पे हमको returns मिलते रहते सी अपनी auditor के अलावा अगर कोई branch auditor है कोई branch auditor है और उस report को आपने अपने report में कैसे dealt किया वो आपको बताना पड़ेगा अगर company auditor के अलावा कोई और auditor अगर branch का audit कर रहा है तो क्या आपको branch auditor का report मिला बी जद तेरी की यार क्या तुम्हारा balance sheet और P&L जो है क्या तुम्हारा books of accounts और financial statement जो है वो match नहीं करेगा जद तेरी की whether the financial statement are in compliance with the books of accounts क्या इतना भी नहीं match करोगे यार उसके बाद next point यू तुम्हारा financial statement तो accounting standards से नहीं match कर रहे है यू क्या बात कर रहे हो सर जित्ता गंदा है उतना भी प्यार से याद होता है A information explanation देना B books of accounts का क्या हो सी company auditor के अलावा कोई auditor है तो D ठत तेरी की यार E यू तुम्हारा financial statement accounting standards से भी match नहीं कर रहा है उसके बाद सर एफ क्या कोई ऐसा financial transaction है जिसका adverse effect है on the going concern of the company you will give your you will give your comments on any financial transaction that has an adverse effect on the functioning of the company क्या मेरी बात समझे उसके बाद जी जी हाँ तुम्हारा director जो है न 164 subsection 2 में disqualified है समझे क्या यार अरे तुम कुछ समझ रहे हूं क्या क्या समझ रहे हूं सर हम लोग क्या पढ़ रहे तुम लोग जो लोग notes से refer कर रहे हो तुम लोगों को बता दू यहां पे section 143 है कहा गया कहा गया भाई कहा गया यह रहा 143 पहले हमने power पढ़ा फिर हम inquiry पढ़ रहे और अब हम पढ़ रहे क्या audit report के बारे में पढ़ लेंगे पर अब हम क्या पढ़ रहे audit report में क्या लिखेगा तो सर मैंने आपको क्या बोला जी हाँ 164 में आपका auditors disqualified है एच क्या था सर एच था हद यार तुम लोग जो है books of accounts धंग से maintain ने कर रहे हो धंग से books of accounts ने maintain करोगे न तो बहुत सारे points है सर्थ qualification observation और remarks with regard to maintenance of the books of accounts आई आपका जो internal financial control है क्या design implementally है और क्या वो design properly और क्या उसको implement properly कर रहा है हमने और उसके बाद जे sir such other matters as may be prescribed ये सारी बाते आपको कहा पे लिखनी पड़ेगी ये सारी बाते आपको audit report में लिखनी पड़ेगी पर दोस्तो एक point सुन लो एक point सुन लो दोस्तो ये मैंने आप आपको class में exam oriented वाले class में नहीं बता पाया में शायद आप अगर जब internal financial control से related reporting कर रहो ना तो ये जो reporting है ये apply नहीं होगा वो private company को जो या तो OPC है या फिर वो private company जिसका turnover 50 करोड से कम है and borrowing 25 करोड से कम है मतलब सब चोटी private company है या तो one person company है small company है या फिर वो company जिसका turnover 50 करोड से कम और borrowing 25 करोड से कम है and word use किया है सर तो आपको IFC पर report नहीं देना पड़ेगा उसके अलावा सर आपको बाकी matters में भी report देना पड़ेगा ये बाकी matters सुन लो खुछ से read मार लेना कोई rocket science नहीं है बाकी matters साब प्रीज कुछ से read मार लेना उसके बाद सर मैंने आपको next point क्य क्या बताना है मैंने आपको audit report के पारे में पूरा बताया अब अगला point क्या है सर government company के case में क्या होगा ध्यान से सुनना government company के case में CNDG जो है न वो auditor को पूरा-पूरा instruction देगा अब सर auditor क्या है उस instruction के basis में audit करेगा और एक report बना करके CNDG को देगा जिसमें वो ये बताएगा कि मेरे को क्या-क्या directions में ले थे वो directions के यसाब से मैंने क्या-क्या action लिया और वो action के वज़े से मेरे audit में क्या impact हुआ यह तीन चीज़े बता करके आप CNDG को report दोगे अपना audit report अब सर CNDG के पास जब ये report आएगा तो उसकी इच्छा हो सकती है supplementary audit करवाने का supplementary audit बदद क्या थोड़ा और audit करवाने का तो CNDG सर उसके लिए किसी person को appoint करेगा और इस person को भेज़ देगा company के पास और बुलेगा तो थोड़ा और audit कर क्या अब सर थोड़ा audit करने के बाद उसको जो भी information चाहिए हो मांगेगा और audit करेगा और audit करने के बाद supplementary audit report भी आ जाएगा तो आपक उसके भी shareholder से उनको भीजा जाएगा और अगर किसी को inspection करना है तो उसके लिए भी open करवाया जाएगा किसी को अगर inspection करना है तो inspection कर सकता है और हर entit member को भीजा जाएगा साथ में sir government company में कभी-कभी CNDG जो है वो test audit भी बोल सकता है test audit मतलब क्या sir जैसे अपना exam में surprise test होता है पैसे यह surprise audit है CNDG क्या करेगा सीधा किसी company को बुलेगा बेटा तेरा test audit होगा और वो company को test audit करवाना पड़ेगा समझे सर समझे क्या हा सर यह पूरा आपका government company का provision था सर आगे बढ़ते हैं आगे आपका एक branch branch की बात है सर सर में को एक बात बताओ क्या company के बहुत सारे branches हो सकते हैं हाँ सवाल यह branch का audit कौन करेगा depend करता है branch इंडिया में है कि branch outside इंडिया है आपको पता है न सर outside इंडिया अगर of accounts maintain कर सकते हो सर अगर इंडिया में branch है न तो audit या तो हमारे company का company auditor करेगा मतलब जो main company का audit कर रहे है या तो वह audit कर देगा या फिर आप क्या करोगे इंडिया के कोई और auditor कोई और auditor जो audit करने के लिए eligible है इंडिया में उसको आप appoint करेगे मतलब कोई भी सी है जैसी कि आप देखते हो banks के बहुत सारे audit होते इतने सारे चोटे-चोटे branches होते हैं यह हर branch का audit company auditor नहीं कर सकता तो वह क्या करते हैं चोटे-चोटे और auditor अपॉइंट करते हैं पर सर अगर branch इंडिया के बाहर है न तो या तो company auditor खुद कर लेए जो भी इंडिया का auditor है वो कर लेए या फिर वहां के law के हिसाब से मानलो अग का provision है बोलो समझा गया अरे बोलो समझा गया हा सर उसके बाद वाला जो main provision है सबसे main और सबसे important fraud का provision सर फ्रॉड के बार में कहां लिखा है 143 subsection 2L में कहां लिखा है 143 subsection 2L में ध्यान से सुनना अगर एक auditor है वो auditor को during the course of statutory audit during the course of statutory audit अगर उसके सामने कोई ऐसा information आता है जिसस के against fraud हुआ है company के against fraud हुआ है और जो fraud हुआ है ना उसका individually individually जो है amount कितना है उस पर depend करता है वो क्या action लेगा अगर individually amount जो है एक करोडिया उससे जादा है एक करोडिया उससे जादा है तो क्या होगा और एक करोडिया उससे कम है तो क्या होगा सर एक करोडिया उससे जादा लब क्या दो दिन के अंदर-अंदर audit committee या board को भीजेगा कि बेटा देखो हमको ये fraud नजर में आया है हमारे इसाब से ये amount है तुम बताओ क्या तुम्हारा explanation है sir audit committee और board के पास 45 days का time होगा इसको reply करने के लिए auditor को अपना comments देने के लिए अपना report देने के लिए क्या देने के लिए अपना report देने के लिए या फिर मैं यह बोलूँगा remarks देने के लिए auditor ने दिया report fraud का सामने वाले ने दिया remarks अब sir अगर 45 days के अंदर reply आ गया ना तो auditor क्या करेगा अपना खुद का report और जो ये remarks आया वो और इस remarks पर जो उसका खुद का और comments है ये तीनों चीज़े मिला करके किसको भेज़ देगा MCA के पास MCA के पास Ministry of Corporate Affairs के पास Ministry of Corporate Affairs में कौन sir Secretary के पास भेज़ देगा कितने दिन के अंदर 15 दिन के अंदर जैसे ही comments जैसे ही remarks आये ना उसके 15 दिन के अंदर अंदर भेज़ देगा मतलब maximum कितना दिन हो गया sir ये 2 दिन ये 45 देस और ये 15 दिन मतलब maximum 62 देस के अंदर अंदर आप Central Government यानि की Ministry के पास पहुँच गए कैसे भेज़ोगे sir या तो Registered Post Acknowledgement Due से भेज़ देना या फिर Fraud के पारे में information भीज़ाए जरा चेक कर ले ना सर आप Secretary के पास भेज़ोगे अब सर में को एक बात बताओ जब आप Secretary के पास भेज़ोगे तो आप एक letter में भेज़ोगे ये जो letter होगा ना इसमें तुमारा Membership Number इसमें तुमारा Signature इसमें तुमारा Letterhead सब कुछ होना चाहिए एकदम एक formal letter होना चाहिए जो Ministry of Corporate Affairs के पास जा रहा है क्या तुमको मेरी बात समझाई हाँ सर इस तरीके साब Ministry of Corporate Affairs तक पहुँच जाओगे और उसके बाद Ministry action लेगा पर सर अगर वही चीज का amount एक करोर से कम है तो Ministry को परिशान करने का मतलब बनता है क्या नहीं सर अगर एक करोर से कम है तो आप क्या करोगे auditor जो है ना अच्छा सर अगर 45 days के अंदर reply नहीं आया तो 45 days के अंदर reply नहीं आया तो तुम अपना report लेना और उसके साथ ये बोलना कि हमने ये report बेजा है audit committee को तो auditor क्या करेगा auditor उसको जाएगा सबसे पहले audit committee और board को बताएगा कित्य दिन के अंदर सर दो दिन के अंदर immediately आप यहां पर तीन चीज़े बताओगे NAP क्या सर N nature of fraud किस तरह का fraud मेर को पकड़ में आया है उसका amount मेरे हिसाब से approximately क्या है और कौन कौन से person involved है अब सर क्यूंकि एक परोड से कम का amount है तो CG को परिशान करने का मतलब नहीं बनता तो law केता है बेटा तू ना इस पर action ले और तिरको ना अपने board report में डालना पड़ेगा किसमे board report में जो सब को ही बहुत important होता है और पढ़ते हैं वहां पर तिरको डालना पड़ेगा कि हमारे company में एक fraud highlight किया था हमारे statutory auditor ने उसका nature यह था उसका amount यह था और अगर सर आपने कोई remedial action लिया remedial action मतलब क्या कोई corrective action लिया लिख देना पर अगर तुमने remedial action नहीं लिया है ना तुमको गौतम अड़ानी का नाम बता के खराब करने की जरुवत लिए पर अगर तुमने कोई remedial action नहीं लिया ना तो फिर तुमको नाम बताना पड़ेगा तो या तो या तो यह आएगा या फिर यह आएगा और इस तरीके से तुम बोड रिपोर्ट में disclose कर दोगे उससे क्या हो जाएगा सारे share order को पता चल जाएगा सर यह फ्रॉड का प्रोविजिन था बोलो समझा गया वही mutatis, mutandis, cost auditor और sectorial auditor को भी अप्लाई हो जाएगा, cost auditor मतलब जो CMA है और secretarial auditor जो CS है वो भी अगर अपने audit के दौरान कोई fraud बिलता है उनको तो यह उपर का प्रोविजिन अप्लाई करना पड़ेगा, sir अगर आप fraud को रिपोर्ट कर रहे हो तो आपके उपर कोई, अगर reason of his reporting the matter, if it is done in good faith, और sir अगर आपने अपना काम धंसे नहीं किया, आपने अगर fraud report नहीं किया, तो sir listed company के case में auditor को पांचलाग रुपे की penalty लगेगी और other company के case में एक लाग की, listed company के case में 5 लाग की, other company के case में एक लाग की, और last question sir, sir अगर यह auditor है और यह अडानी company का क्या कर र है हम, sorry हमसे गलती होगे, sir वो fraud का amount क्या था, 10 करोड था, कितना था, 10 करोड, मेरे को एक बात बिताओ, क्या auditor जा करके MCA में report करेगा, sir क्या auditor जा के MCA में report करेगा, the answer is no, sir क्या यह fraud auditor को खुद से मिला है, नहीं, यह fraud तो सामने वाले ने आ करके सामने से बता दिया, आपको थोड़ा illogical लगेगा, पर law के literal interpretation के हिसाब से यही आता है, auditor को audit के दौरान, खुद से जो fraud मिलता है, वो fraud बस उसको बताना पड़ते है, खुद से जो fraud मिलता है, बस बही fraud उसको क्या करना पड़ता है, intimate करना पड़ता है, thank you so much for watching guys, I hope you really really enjoyed the revision, I hope you revision videos आपके help किये है, रोज तो जाते जाते एक बात बता दू कि हमारे जो efforts होते हैं, जितने भी efforts हम हमारे exam के लिए करते हैं, चाहे वो regular class लेना हो, उसके बाद उसको खुद से एक बर self study करना हो, revision videos देखना हो, questions practice करना हो, यह सारे efforts अभी आपके काम में आ सकेंगे, अगर आप अपने content को पूरा का अगर आप उसको longer time के लिए retain करना चाहते हैं, for that you will have to rely a lot on yourself study, जितना आप बैट करके, याद करे, मगब करे चीजों को, और उसके बाद जितनी बार आप उसको आखे बंग करके, बुग बंग करके, रीकलेक करने की कोशिश करे, उतना जादा आपको याद करने की शमता Only point is that, आप आगे बढ़ते रहो, पढ़ते रहो, करते रहो और आगे पढ़के, एक्जाम लिखके वापस आजाओ, और जब अपका एक्जाम खतम हो जाएगा, आपको समझ आ जाएगा, कि हाँ मैने अच्छे से महनत करी थी, और मेरा रिजल्ट अच्छा आएगा, तो यहा अगले लेगा, लिखके ज़रूर जाना, तो दोस्तों इस बार आप एक्जाम क्लियर करोगे, और मुझसे अगले लेवल के इक्जाम में ज़रूर मिलोगे, मिलता हूँ अप आप से अगले वीदियो में, This is your CA बड़ी शुबम सिंधल, signing off.